नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज हमारी ये एक मास्टर वीडियो होगी जिसमें हम क्रमवार उत्तराखंड का पूरा इतिहास एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ यहाँ पर कवर करेंगे। इस मास्टर वीडियो में हम बिल्कुल शुरुआत से शुरू करेंगे, उत्तराखंड के प्राचीन स्थलों से शुरू करेंगे, उसके बाद एक एक करके आगे बढ़ते हुए प्राचीन उत्तराखंड, मध्यकालीन उत्तराखंड, आधुनिक उत्तराखंड, राज्य गठन करवाने के बाद राज्य के प्रतीक चिन्हों को भी इसी मास्टर वीडियो में कवर कर जाएंगे। इस मास्टर वीडियो में आपको नोट्स बिल्कुल टू द पॉइंट और सीरियल वाइज यहां पर देखने को मिलेंगे। साथ-साथ में उत्तराखंड की जितनी आपकी इंपॉर्टेंट बुक्स आती हैं, चाहे परीक्षा वाणी वाली बुक हो, अजय रावत जी की बुक हो, बलोदी जी की बुक हो या बी एस नेगी बुक के फैक्ट हो, सारे तथ्य आपको एक सिंगल वीडियो में यहां पर देखने को मिल जाएंगे। पूरा उत्तराखंड का इतिहास एक सिंगल वीडियो में आपका कवर हो जाएगा, क्योंकि अभी तक उत्तराखंड के हिस्ट्री को पढ़ने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है कि किस घटनाक्रम के बाद आपको क्या चीज यहां पर पढ़नी है। तो पूरा इतिहास उत्तराखंड का एक सिंगल वीडियो में आपका यहां से कवर हो जाएगा। इसमें हम उत्तराखंड के प्राचीन स्थल, कुणिंद वंश, पौरव वंश, katyuri vansh, चंद वंश, पंवार वंश, गोरखा शासन, ब्रिटिश शासन, उनकी व्यवस्था, महत्वपूर्ण अधिकारी, सारे तथ्यों को कवर करेंगे। चाहे वो ब्रिटिश काल के भूमि बंदोबस्त हो, कमिश्नरों को कवर करेंगे, कमिश्नर वाइज कवर करेंगे, स्वतंत्रता आंदोलन हो, कुली बेगार प्रथा हो या फिर पत्र पत्रिकाएं, राज्य आंदोलन, राज्य गठन और उसके बाद प्रतीक चिन्हों को यहां पर कवर कर जाएंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, आज की मास्टर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे प्राचीन स्थलों में देवी धुरा की। ठीक है, देवी धुरा कौन से जनपद में है? पहला क्वेश्चन चंपावत में है। ठीक है, यहां से प्रागैतिहासिक काल की समाधियां प्राप्त हुई हैं। क्वेश्चन बनेगा, प्रागैतिहासिक काल की समाधियां सर्वप्रथम कहां से मिली थी? देवी धुरा से मिली थी। इन समाधियों की खोज किसने करी थी? ये करी थी हैनवुड ने 1856 में, और इसीलिए हैनवुड को उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक बोला जाता है। सीधा क्वेश्चन बनता है, देखिए चार लाइन में चार क्वेश्चन हो गए। प्रागैतिहासिक काल की समाधियां सबसे पहले कहां से मिली? आप बताएंगे देवी धुरा। किसने खोजा? हैनवुड ने खोजा। कब खोजा? 1856 में खोजा, और इसीलिए हैनवुड को उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक माना जाता है। ठीक है, इन समाधियों को जो बुर्ज होम है, जो कि कश्मीर में आपका पड़ता है, वहां से जो समाधियां मिली हैं उनके समान माना गया है। क्वेश्चन किस तरीके से डिजाइन करता है एग्जामिनर, आपको पूछेगा राज्य में किस स्थान से कश्मीर के बुर्ज होम जैसी समाधियां मिली हैं, कहां से मिली हैं? देवी धुरा से, जिनकी खोज हैनवुड ने करी थी, इसको ध्यान रखेंगे। ठीक है, देवी धुरा में कपमार्क्स की खोज किसने करी थी? तो इनकी खोज करी थी एमपी जोशी ने। इनका नाम भी आपने याद करना है। ठीक है, दोनों आपसे पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट है द्वाराहाट समाधियां। द्वाराहाट समाधियों की बात करें तो द्वाराहाट से भी हमें समाधियां मिली हैं। इनकी खोज कर्नाक के द्वारा करी गई 1877 में इसने इनकी खोज करी थी, ठीक है। द्वाराहाट आपके अल्मोड़ा में है, यहीं से द्वाराहाट में ही एक मंदिर है चंद्रेश्वर मंदिर। इसी चंद्रेश्वर मंदिर से हमें कप मार्क्स भी मिले हैं। क्वेश्चन बनता है द्वाराहाट के किस मंदिर से हमें कप मार्क्स मिले हैं? चंद्रेश्वर मंदिर, ठीक है। इसके अलावा जो चौदह नर्तकों का सुंदर चित्रण है ये भी हमें कहां से मिला है? अल्मोड़ा के कसार देवी से मिला है। इसको भी आपने याद करना है। तीन लाइन में तीन से चार प्रश्न हमने देखे, ठीक है। नेक्स्ट है लाखू गुफा, ये जिसे हम लाखू उडियार भी कहते हैं। इसको लेकर बहुत सारे क्वेश्चन आपके बन चुके हैं पेपर में। लाखू उडियार की बात करें, ये आपके कौन से जनपद में है? लाखू गुफा आपके अल्मोड़ा में है। कौन सी नदी के तट पर है लाखू गुफा? अगर हम बात करें सुयाल नदी। और ये सुयाल नदी किसकी सहायक नदी है? कोसी नदी की सहायक नदी है। इसको भी याद रखना है, ठीक है। इसकी खोज किसने करी थी? तो लाखू गुफा की खोज 1968 में एमपी जोशी के द्वारा करी गई। कई बार हम किसको कर चुके, ठीक है। मुख्य विषय क्या है यहाँ का? लाखू उडियार की अगर हम बात करते हैं, इसका मुख्य विषय है सामूहिक नृत्य, ठीक है। जो लाखू उडियार है इसका जो यहां से हमें शैलाश्रय मिले हैं ये पूरा किस आकार में है, ठीक है, ये आपके नागफनी आकार में है। इसको भी याद करेंगे। इसे राज्य का सर्वोत्तम शिलाश्रय माना जाता है। क्वेश्चन बनेगा किस शिलाश्रय को राज्य का सर्वोत्तम माना जाता है? लाखू उडियार से जो हमें शिलाश्रय मिले हैं, ठीक है। यहां से हमें मानव पशुओं के रंगीन चित्र देखने को मिलते हैं, रंगीन शैल चित्र देखने को मिलते हैं, ठीक है। यहां से मिले शैल चित्रों की तुलना मध्य प्रदेश के भीमबेटका के चित्रों से की जाती है। भीमबेटका की गुफाएं आपकी कहां है? मध्य प्रदेश में हैं। और वहां से जो हमें शैलचित्र मिले हैं उनकी तुलना उत्तराखंड के लाखों उडियार से जो हमें मिले हैं उनके साथ की जाती है। क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। लाखू गुफा को प्रागैतिहासिक काल की पहली खोज किसने माना है? तो ये किसने माना? यशवंत सिंह कटोच ने लाखू उडियार को प्रागैतिहासिक काल की पहली खोज माना था। इसे भी आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ग्वारखिया गुफा, ठीक है, जिसे हम ग्वारखिया उडियार भी कहते हैं। देखिए ग्वारखा उडियार की बात करें, इसका गांव आपसे पूछा जाता है। ग्वारखिया उडियार आपके डुंगरी गांव में है, चमोली जनपद में है। यह आपके अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। चित्रकला की दृष्टि से सबसे सुंदर आकृतियां यहीं की मानी जाती हैं। कौन सी उडियार है, कौन सी गुफा है, कौन सा प्रागैतिहासिक काल का स्थल है जिसकी चित्रकला की दृष्टि से सबसे सुंदर आकृतियां मानी जाती है, वो है आपका ग्वारखिया उडियार, ठीक है। यहां से हमें मानव, भेड़, बारहसिंगा, लोमड़ी आदि के रंगीन चित्र मिले हैं, ठीक है। यहां से हमें टोटल 41 आकृतियां मिली हैं, जिसमें से लगभग 33 आकृतियां मनुष्यों की हैं और 8 आकृतियां पशुओं की हमें देखने को मिलती हैं।
यहां मनुष्य को त्रिशूल आकार में दिखाया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, ग्वारख्या उडियार में मनुष्य को किस आकार में दिखाया है या फिर किस स्थान में मनुष्य को त्रिशूल आकार में दिखाया है, तो इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन बनता है। मुख्य विषय क्या है यहाँ का? ग्वारख्या उडियार का मुख्य विषय है पशुओं को हाका देकर घेरना। जैसे लाखू उडियार का जो मुख्य विषय था वो सामूहिक नृत्य था, ठीक है, वैसे ही यहाँ का क्या है, यहाँ के जो चित्रों में दिखाया गया है ये पशुओं को हाका देकर यहाँ पर घेरा जा रहा है, ठीक है। ग्वारख्या उडियार को प्रसिद्ध करने का श्रेय किसको जाता है? तो ग्वारख्या उडियार को फेमस करने का श्रेय, दुनिया की नजरों में लाने का श्रेय, पुरातत्वविद की नजरों में लाने का श्रेय जो जाता है वो राकेश भट्ट को जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, सफेद रंग के शैलचित्र हमें कहां से मिले हैं? तो सफेद रंग के शैलचित्र हमें किमनी गांव से मिले हैं। इसे आपने याद करना है, कहां से मिले हैं? किमनी गांव। किमनी गांव आपके चमोली में थराली के निकट है और पिंडर घाटी में यानी पिंडर नदी के तट पर यह स्थित है। इसको भी आपने याद करना है। सफेद रंग के शैलचित्र हमें यहां से मिले हैं। नेक्स्ट है मलारी गांव। मलारी गांव की बात करें, यह आपके चमोली में है, ठीक है। यहां शवदान की खोज किसने करी थी? तो मलारी गांव से शवदान की खोज शिव प्रसाद डबराल ने करी थी 1956 में, ठीक है। ये एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, आपसे पिछले साल पूछा गया था कि मलारी गांव से किसने करी, तो कंफ्यूज मत हो जाना 1856 और 1956 में। 1856 में देवी धुरा से किसने करी है? हमने ऊपर देखा हेनवुड ने। और ठीक 100 साल के बाद मलारी से कौन करेगा शवदानों की खोज? आपके शिव प्रसाद डबराल, ठीक है। गढ़वाल विश्वविद्यालय ने यहां का सर्वेक्षण दो बार करवाया, एक बार उन्नीस सौ तिरासी में, दूसरी बार 2001 में। कब करवाया गढ़वाल विश्वविद्यालय ने इसका सर्वेक्षण? दो बार, 1983 और 2001, ठीक है। जब उन्नीस सौ तिरासी में यहां पर सर्वेक्षण कराया गया तो यहां से हमें एक पशु कंकाल मिला, ठीक है, जो माना गया कि हिमालय वृषभ का है। इसके बाद जब 2001 में दोबारा से सर्वेक्षण करवाया गया तो इस दौरान यानी 2001-2 के सर्वेक्षण के दौरान यहां से मानव कंकाल हमें देखने को मिले। इसके अलावा हमें यहां से एक स्वर्ण मुकुट भी देखने को मिला, ठीक है। 5.2 किलो का एक मुख आवरण यानी कि मुकुट हमें देखने को मिला। कब मिला यहां से? 2002 में। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है कि 5.2 केजी का मुख आवरण किस स्थान से मिला है, आप बताएंगे मलारी गांव से, ठीक है, इसको पूछा जाता है। इसके अलावा यहां से हमें बर्तन भी मिले, ठीक है, जो मिट्टी के बर्तन थे वो भी हमें यहां से मिले। इन मिट्टी के बर्तनों की तुलना पाकिस्तान की स्वात घाटी से जो हमें मिट्टी के बर्तन मिले हैं, जो वहां से शिल्प मिले हैं, उनके साथ की जाती है। क्वेश्चन कैसे पूछता है? क्वेश्चन पूछेगा उत्तराखंड के किस स्थान से पाकिस्तान की स्वात घाटी के जैसे मिट्टी के बर्तन मिले हैं, शिल्प मिले हैं, आप बताएंगे मलारी गांव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, मानव को शिकार करते हुए और नृत्य करते हुए दिखाया गया है। तो किस प्राचीन स्थल से मानव को शिकार करते हुए और नृत्य करते हुए, कैसे नृत्य करते हुए, हाथों में हाथ डालकर नृत्य करते हुए दिखाया गया है मनुष्य को, कहां पर? लुईथाप अल्मोड़ा में यह आपका स्थित है। तो लुईथाप प्रागैतिहासिक स्थल आपके अल्मोड़ा में है और यहां पर मनुष्य को शिकार करते हुए और डांस करते हुए दिखाया गया है। लुईथाप को लेकर आपको एक बात और याद करनी है। ला से लुईथाप को याद कर लीजिए और ला से लाखू उडियार को याद कर लीजिए। लुईथाप से लाखू उडियार दिखाई देती है, जिसके आधार पर जो इतिहासकार है वो ये मानते हैं कि जब यहाँ पर लोग रहते थे तो इनके बीच में आपस में बातचीत होती थी, इनके बीच में आपस में संपर्क था। क्वेश्चन बन सकता है कि लुईथाप से कौन सा प्रागैतिहासिक स्थल दिखाई देता है, तो लाखू उडियार, लाखू उडियार से लुईथाप, ठीक है, दोनों आपके अल्मोड़ा में है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, नीले रंग के शैलचित्र हमें कहां से मिले हैं? तो नीले रंग के शैलचित्र बहुत बार क्वेश्चन आता है, हम यहाँ पे सारे प्राचीन स्थलों को देख रहे हैं, तो नीले रंग के शैलचित्र हमें उत्तरकाशी के हुडली से मिले हैं। योग मुद्रा में मानव आकृतियां कहां से मिली हैं? तो योग करते हुए मानव आकृतियां, योग करोगे तो ही फल मिलेगा, कहां से मिली है? फलसीमा से अल्मोड़ा में जो कि स्थित है। तो योग करते हुए मानव आकृतियां कहां से मिली हैं? फलसीमा अल्मोड़ा से, ठीक है। नेक्स्ट है, आठ ताम्र मानव आकृतियां हमें कहां से मिली हैं? तो आठ ताम्र मानव आकृतियां, इनकी खोज 1989 में हुई थी और ये हमें पिथौरागढ़ के बनकोट से मिली हैं। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। फड़कानौली और पेटसाल शिलाश्रय कहां स्थित हैं? तो दो महत्वपूर्ण शिलाश्रय, एक है आपका फड़कानौली शिलाश्रय जिसकी खोज 1985 में हुई, एक है आपका पेटसाल शिलाश्रय जिसकी खोज उन्नीस सौ उन्नबे में हुई। दोनों आपके अल्मोड़ा में हैं और दोनों की खोज यशोधर मठपाल के द्वारा करी गई थी, ठीक है। लोकेशन भी याद करनी है, वर्ष भी याद करना है और खोजकर्ता का नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। यशोधर मठपाल ने नैनीताल के खुटानी नाला से 1986 में पूर्व पाषाणकालीन प्रस्तर उपकरणों की खोज भी करी थी। इसको भी याद करना है, किसने करी थी? खुटानी नाला से यशोधर मठपाल ने 1986 में। इसे भी आपको याद करना है। जो आपका पेटसाल शिलाश्रय है अल्मोड़ा में, इसी के निकट एक और प्राचीन स्थल है अल्मोड़ा में जिसका नाम है कफरकोट, ठीक है। तो क्वेश्चन बनेगा कफरकोट प्राचीन स्थल, यहां से भी हमें मानव आकृतियां मिली हैं, तो कहां है कफरकोट? आपके अल्मोड़ा में है, इसे भी याद करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट है बहादराबाद हरिद्वार। 1951 में यहां से ताम्र उपकरण और मृदभांड प्राप्त हुए थे। क्वेश्चन डायरेक्ट बनेगा कि हरिद्वार के बहादराबाद से ताम्र उपकरणों की खोज कब की गई थी? आप बताएंगे 1951। यहां पर नहर खुदाई का काम चल रहा था और उसी खुदाई के दौरान यहां से ताम्र उपकरण निकले। बाद में इस जगह का उत्खनन करवाया गया और ये उत्खनन उन्नीस सौ तिरपन में यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा करवाया गया, जब हमें यहां से फिर पाषाण काल के उपकरण देखने को मिले। तो दोनों बातें याद करेंगे, ताम्र उपकरण कब मिले? हमें उन्नीस सौ इक्यावन में मिले और बाद में इसका उत्खनन उन्नीस सौ तिरपन में किसने करवाया? विस्तृत उत्खनन यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ तिरपन में करवाया, जब हमें पाषाणकालीन उपकरण यहां से फिर देखने को मिले। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे पौराणिक काल या पौराणिक स्रोतों के बारे में। उत्तराखंड के बारे में जानकारी हमें अलग-अलग पौराणिक जगहों से मिलती है। हर जगह पर उत्तराखंड को कुछ नाम दिए गए हैं, उन सब की जानकारी अब हम यहां पर देखेंगे। इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा। अगर प्राचीन स्थलों से कोई क्वेश्चन बनेगा तो इन्हीं में से आपका बनेगा। अब हम बात करेंगे पौराणिक स्रोतों के बारे में। चलिए, उत्तराखंड का पहला उल्लेख हमें कहां मिलता है? तो उत्तराखंड के बारे में जो हमें प्रथम उल्लेख मिलता है वो ऋग्वेद में मिलता है। ये क्वेश्चन पेपर में बन चुका है। ठीक है, ऋग्वेद में उत्तराखंड को क्या बोला गया है? तो ऋग्वेद में उत्तराखंड को देवभूमि या मनुष्यों की भूमि बोला गया है। तो दोनों आपको याद रखने हैं। सीधा क्वेश्चन पूछेगा आपसे, किस ग्रंथ में उत्तराखंड को देवभूमि बोला गया है? आप बताएंगे ऋग्वेद। किस ग्रंथ में उत्तराखंड को मनुष्यों की भूमि बोला गया है? आप बताएंगे ऋग्वेद। इसके अलावा जो अन्य पौराणिक ग्रंथ हैं उनमें उत्तराखंड को पूर्ण भूमि, ऋषि भूमि, पवित्र भूमि, इन सब नामों से भी बोला गया है। ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखंड को क्या बोला गया है? तो ऐतरेय ब्राह्मण ऋग्वेद का ही ये ब्राह्मण ग्रंथ है और इसमें उत्तराखंड को उत्तर कुरु यानी जो कुरु हैं उनकी भूमि बोला गया है। तो कुरुओं की भूमि उत्तर कुरु उत्तराखंड को किस ग्रंथ में बोला है? ऐतरेय ब्राह्मण में बोला गया है। यह क्वेश्चन भी पेपर में बन जाता है। बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड को क्या बोला गया है? बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड को हिमवंत बोला गया है। लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया था, तब आयोग ने आंसर हेमवंत को माना था। इसको भी याद रखिएगा, इसको भी याद रखिएगा। पिछले बार आयोग ने इसे सही माना था, हिमवंत या हेमवंत। ठीक है, इसको ध्यान करेंगे। इसके अलावा बौद्ध ग्रंथों में उत्तराखंड के लिए उसी नगर भी बोला गया है, इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, स्कंद पुराण में उत्तराखंड के लिए क्या बोला गया है? तो स्कंद पुराण में उत्तराखंड के लिए मानसखंड और केदारखंड का नाम हमें देखने को मिलता है। देखिए, मानसखंड यानी कुमाऊं और केदारखंड यानी गढ़वाल। स्कंद पुराण में हमें पांच हिमालयी खंड के बारे में जानकारी मिलती है। हिमालय के कितने खंड की जानकारी मिलती है स्कंद पुराण से? पांच। कौन कौन से? एक आपका नेपाल हिमालय, ठीक है, दूसरा आपका मानस खंड, एक आपका नेपाल खंड, दूसरा आपका मानस खंड, तीसरा केदार खंड, चौथा जालंधर और पांचवा आपका कश्मीर। तो इनमें से जो आपका मानस खंड और केदारखंड है, इसी से मिलकर बना है आज का उत्तराखंड, जिसमें केदारखंड आज का गढ़वाल है, मानसखंड आज का कुमाऊं है। ठीक है, अगर हम इनके क्षेत्र की बात करें तो माया क्षेत्र से लेकर के हिमालय तक, माया क्षेत्र यानी कि हरिद्वार, हरिद्वार से लेकर के हिमालय तक का जो इलाका है उसी को केदारखंड यानी गढ़वाल बोला जाता है। और आपका जो नंदा देवी पर्वत है वहां से लेकर के कालगिरी पहाड़ी तक जो कि चंपावत में है, वहां तक के इलाके को मानसखंड बोला गया है। ठीक है, नेक्स्ट है कुबेर की राजधानी और मनु का निवास स्थान। देखिए जो मनुष्यों के आदि पूर्वज है मनु और कुबेर की राजधानी, इन दोनों का कहां से संबंध है? अलकापुरी से इनका संबंध है, इसे भी आपने याद करना है। गणेश गुफा, नारद गुफा, मुचकुंद गुफा, स्कंद गुफा, ये सारी गुफाएं आपकी कहां हैं? बद्रीनाथ के निकट आपकी स्थित हैं। यहां से भी क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट है वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ आश्रम, ये तीनों कहाँ हैं? तो चाहे आपसे गुफा पूछे, चाहे आपसे कुंड पूछे, चाहे आपसे आश्रम पूछे, ये तीनों आपके विशोन पर्वत पर हैं, टिहरी गढ़वाल के अंदर। ठीक है, भगवान राम ने अपने अंतिम समय में कहां पर तप किया था? क्वेश्चन बनता है, भगवान राम ने किस स्थान पर तपस्या करी थी? इन्होंने देवप्रयाग में तप किया था। ठीक है, समस्त तीर्थों का शिरोमणि, समग्र पापों का विनाशक किसे बोला जाता है? तो समग्र तीर्थों का शिरोमणि, समग्र पापों का विनाशक, ये देवप्रयाग को बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको याद करना है। ठीक है, भगवान राम ने यहां पर तपस्या करी थी और देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि बोला जाता है और समग्र पापों का विनाशक भी बोला जाता है। ठीक है, लक्ष्मण जी ने कहां पर तपस्या करी थी? तो इन्होंने टिहरी के तपोवन में तपस्या करी थी। ठीक है, रामायण काल का एक असुर था जिसका नाम था बाणासुर। ठीक है, एक दैत्य था। इसकी राजधानी कहां थी? तो रामायण काल का जो बाणासुर है इसकी राजधानी जोशी मठ में थी। इसको भी आपने याद करना है, ये क्वेश्चन भी आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट है, मानस खंड के अनुसार भगवान शिव ने किस स्थान पर तपस्या करी थी? यह भी आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। मानस खंड के अनुसार भगवान शिव ने जागेश्वर धाम में तपस्या करी थी। पिछले साल आपसे क्वेश्चन बना था कि जागेश्वर धाम किस भगवान को समर्पित है, तो अगर आपने ऐसा क्वेश्चन पढ़ा होगा तो आपको इजीली पता चल जाएगा ये भगवान शिव को समर्पित है। ठीक है, यहीं पर इन्होंने तपस्या भी करी थी, भगवान शिव को ये समर्पित है। जागेश्वर धाम को उत्तराखंड का पांचवां धाम बोला जाता है और भगवान कार्तिकेय का जन्म भी यहीं पर हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है, महाभारत का वह पर्व जिसमें पांडवों के बद्रीनाथ यात्रा का उल्लेख हमें मिलता है। तो पांडवों के द्वारा बद्रीनाथ यात्रा करने का उल्लेख हमें महाभारत के वन पर्व में देखने को मिलता है, ठीक है। इसी वन पर्व में यह भी बताया गया है कि पांडवों ने बद्रीनाथ की यात्रा तो करी ही करी, साथ में भृंगतुंग की यात्रा भी करी, ठीक है। कहां से कहां तक? गंगा द्वार यानी हरिद्वार से वो निकले थे केदारनाथ और बद्रीनाथ की यात्रा पे। तो गंगा द्वार हरिद्वार को बोला गया है वन पर्व में और केदारनाथ को भृंगतुंग बोला गया है। ये क्वेश्चन पेपर में बहुत बार आता है कि पुराणों में, प्राचीन ग्रंथों में केदारनाथ को क्या बोला गया है, तो केदारनाथ को भृंगतुंग बोला जाता है। और कहां पर बोला है अगर एग्जैक्ट पूछ लिया जाए, महाभारत के वन पर्व में बोला गया है, ठीक है। इसी वन पर्व में जो ऋषि धौम्य है ये युधिष्ठिर को भारत के तीर्थों के बारे में बता रहे हैं, इसको भी आपने याद करना है। महाभारत के आदि पर्व में उत्तर कुरु और दक्षिण कुरु का वर्णन हमें देखने को मिलता है। कौन से वाले पर्व में? याद रखना वन पर्व में नहीं, आदि पर्व में। आदि पर्व में हमें उत्तर कुरु और दक्षिण कुरु के बारे में जानकारियां मिल जाती हैं। नेक्स्ट है, पांडवों की ओर से युद्ध करने वाला कुणिंद राजा कौन था? यह भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। पांडवों की ओर से युद्ध करने वाला कुणिंद राजा था सुबाहु। इसकी राजधानी थी श्रीनगर में। महाभारत में हमें उल्लेख मिलता है कि यहाँ पर एक पुलिंद राजा, जिसे इतिहासकार कुणिंद मानते हैं, कि एक पुलिंद राजा यहाँ का शासक था जिसकी राजधानी श्रीनगर में थी। इसने पांडवों की अधीनता स्वीकार करी और फिर उनकी तरफ से इसने महाभारत के युद्ध में भाग लिया था, ठीक है। महाभारत में कुणिंदों को क्या बोला गया है? तो महाभारत में कुणिंदों को द्विज बोला गया है। और कुणिंद नरेश को क्या बोला गया है? कल भी हमने देखा था, कुणिंद नरेशों को द्विज श्रेष्ठ बोला गया है। तो दोनों आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, यक्षों के निवास की पुष्टि कहां से होती है? डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, उत्तराखंड के किस मंदिर से यक्षों के निवास की पुष्टि होती है? तो यह है आपका जाखन देवी मंदिर जो कि अल्मोड़ा है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन भी बनता है कि अल्मोड़ा के जाखन देवी मंदिर से किसके निवास की पुष्टि होती है? तो आप बताएंगे यक्षों के निवास की, ठीक है। वैदिक काल में उत्तराखंड में किस जन का शासन था? प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। वैदिक काल में उत्तराखंड में त्रित्सु जन का शासन था, ठीक है। देखिए वैदिक काल में जो आर्य लोग थे पांच जनों में विभाजित थे, पांच जातियों में विभाजित थे, जिसमें आपका पुरु था, एक अनु था, यदु, त्रिवसु और त्रित्सु। तो उत्तराखंड में कौन सा वाला जन था? उत्तराखंड में त्रित्सु जन था, इसे आपने याद करना है, ठीक है। यानी कि जो उत्तराखंड वाला इलाका था यहां का शासक कौन था? त्रित्सु जन, ठीक है। चलिए, तो यह हमने उत्तराखंड के पौराणिक स्रोतों के बारे में बात करी। अब हम उत्तराखंड के आदि निवासियों के बारे में बात करते हैं। चलिए, उत्तराखंड में निवास करने वाली पहली जाति कौन है? तो उत्तराखंड में निवास करने वाली पहली जाति, उत्तराखंड आने वाला पहला जातीय समूह किसे माना जाता है? ये कोल को माना जाता है। इसे आपने याद करना है, ठीक है। अगर हम बात करें कोल को साहित्यिक ग्रंथों में क्या बोला गया है, तो कोल को मुंड या शबर बोला गया है। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन यहां से बन जाता है, ठीक है, कि कोल को साहित्यिक ग्रंथों में क्या बोला गया है, मुंड या शबर। जो शिवप्रसाद डबराल हैं वो कोल जाति को ही उत्तराखंड की मूल जाति मानते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन भी बने उत्तराखंड की मूल जाति कौन है, आप कोल को ही बताएंगे। मूल जाति यानी आदि निवासी, मूल निवासी कौन है, कोल जाति, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे। और इनको क्या नाम से जाना जाता है, कोलों को मुंड या शबर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, कोल के बाद कौन आए थे? तो उत्तराखंड में कोलों के बाद आए थे किरात वंशीय, ठीक है, इसको भी याद करेंगे। किरात जाति उत्तराखंड में कोल के बाद आई थी, लेकिन जो गियर्सन है वो किरात को यहाँ की प्राचीनतम जाति मानता है। तो अगर आपसे ओवरऑल पूछा जाए या डबराल जी का नाम लेकर पूछा जाए तो आप आंसर कोल करेंगे, लेकिन अगर आपसे गियर्सन का नाम लेकर पूछा जाए कि गियर्सन के आधार पर या गियर्सन के अनुसार उत्तराखंड की प्राचीनतम जाति कौन है, तब आप किरातों का नाम बताएंगे, ठीक है। स्कंद पुराण में किरातों को क्या बोला गया है? तो स्कंद पुराण में किरातों को भिल बोला गया है, इसे भी याद करेंगे, ठीक है। किरातों के बारे में हमें जानकारी अलग-अलग ग्रंथों से भी मिलती है। महाभारत में भी किरातों के बारे में हमें जानकारी मिलती है। महाभारत का जो वन पर्व है वो ये कहता है कि किरातों ने, किरातों के नेता कौन माने जाते हैं? पहला क्वेश्चन तो यही है, किरातों के नेता माने जाते हैं भगवान शिव। महाभारत का वन पर्व इसके बारे में जानकारी देता है कि किरातों के जो नेता थे भगवान शिव, इनके झंडे के नीचे किरातों ने अर्जुन के साथ युद्ध किया था। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है, क्वेश्चन बन सकता है। इसके अलावा जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसके दरबार में एक यूनानी राजदूत रहता था जिसका नाम था मेगास्थनीज। मेगास्थनीज की एक किताब है जिसका नाम है इंडिका, और उस इंडिका से ये जानकारी मिलती है कि उत्तराखंड के इस इलाके में किसका शासन था या यहाँ पर कौन सी जाति का आधिपत्य था, तो किरात जाति का आधिपत्य था, ठीक है। किरातों की भाषा की बात करें तो किरातों की भाषा को मुंडा बोला गया है, ठीक है, भिल नाम से जाने जाते हैं, इनकी भाषा को मुंडा बोला गया है। अब बात करेंगे किरातों के बाद कौन आया। किरातों के बाद आए थे खस, ठीक है, क्वेश्चन बन सकता है किरातों के बाद कौन आया, खस आए थे, यहाँ पे खस जाति आई थी।
खसों को शूद्र वर्ग में कब शामिल किया गया था? तो खसों को शूद्र वर्ग में अठारह में शामिल किया गया था, ठीक है, इसे भी आपने याद करना है। खसों को शूद्र वर्ग में अठारह में शामिल किया गया। खसों से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रथाएं हैं जो आपसे पूछी जाती हैं, जैसे टिकुआ प्रथा, झटेला प्रथा, देवदासी प्रथा कौन सी जाति में प्रचलित थी? तो ये आपके खसों में प्रचलित हैं, ठीक है, इसे याद करेंगे। टिकुआ प्रथा, झटेला, देवदासी, ये सब किस में है? आपके खसों में प्रचलित हैं। टिकुआ प्रथा की अगर हम बात करते हैं, टिकुआ प्रथा में क्या था कि अगर कोई ऐसी स्त्री जिसके पति का निधन हो चुका है वो किसी और पुरुष के साथ अगर रहना शुरू कर देती है तो उसी प्रथा को, इसी प्रथा को बोला जाता था टिकुआ प्रथा। इसी प्रकार झटेला प्रथा थी खसों में प्रचलित कि अगर कोई स्त्री किसी दूसरे व्यक्ति से शादी कर लेती है तो जो उसके पहले पति से उत्पन्न पुत्र को झटेला वहां पर बोला जाता था। और तीसरी प्रथा थी देवदासी प्रथा, जिसमें जो खस जाति के लोग होते थे ये अपनी बड़ी बेटी को मंदिरों में दान कर देते थे। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, ज्यादा डिटेल में नहीं आता, केवल बस ये पूछेगा ये प्रथाएं किस जाति से संबंधित हैं, आप बताएंगे खस जाति से। नेक्स्ट है, अब हम प्रमुख अभिलेखों के बारे में बात करेंगे, ठीक है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट अभिलेख हैं उनके बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट है आपका कालशी का अभिलेख जो कि सम्राट अशोक मौर्य का है, ठीक है। कब का है ये अशोक का अभिलेख? आपका दो सौ सत्तावन ईसा पूर्व का है, ठीक है। जो अशोक का अभिलेख हमें मिला है कालसी से, ये कब का अभिलेख है? दो सौ सत्तावन ईसा पूर्व का। इस अभिलेख की खोज कब की गई थी? 1860 में इसकी खोज करी गई। इसके खोजकर्ता जॉन फॉस्टर थे। कहीं पर जॉन फॉरेस्टर लिखा है, कहीं पर जॉन फॉरेस्ट लिखा है, दोनों एक ही व्यक्ति हैं, इसको याद करेंगे, ठीक है। 1860 में इसकी खोज होती है, जॉन फॉरेस्ट इसकी खोज करते हैं। इसकी लिपि और भाषा की बात करें तो यह आपके ब्रह्म लिपि में है और प्राकृत भाषा में है। पाली भाषा को अब अपने दिमाग से निकाल दीजिए, आपको क्या पूछा जाएगा, कौन सी भाषा में है, आप बताएंगे प्राकृत भाषा में है, ठीक है। इसमें जो निवासी हैं यहाँ के, अशोक का जो ये अभिलेख है, यहाँ के निवासियों को इसमें पुलिंद बोला गया है और यहाँ के क्षेत्र को अपरांत बोला गया है। तो इसको भी याद करना है कि अशोक के जो अभिलेख मिला है उसमें इस क्षेत्र के लोगों को क्या बोला गया है, पुलिंद। इस क्षेत्र को क्या बोला गया है, अपरांत, ठीक है, दोनों याद करने हैं। नेक्स्ट जो हमें मिला है वो है राजकुमारी ईश्वरा का लाखा मंडल शिलालेख, ठीक है। क्वेश्चन बनता है लाखा मंडल शिलालेख किससे संबंधित है? राजकुमारी ईश्वरा से। इस शिलालेख से किसके राज्य की पुष्टि होती है? तो लाखा मंडल शिलालेख जो है राजकुमारी ईश्वरा का, इससे हमें यादवों के राज्य की जानकारी मिलती है, ठीक है। यानी कि लाखा मंडल वाले इलाके में, इस क्षेत्र में जो देहरादून वाला इलाका है, यहाँ पर यदुवंशी राजाओं का शासन था। इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है? तो राजकुमारी ईश्वरा के लाखा मंडल शिलालेख से मिलती है। ये इसी यादुवंशी राजाओं की थी, इन्हीं वंश से संबंधित थी राजकुमारी ईश्वरा।
क्वेश्चन बनता है, यदुवंश का संस्थापक कौन था, जिस वंश की ये थी, ठीक है। इस वंश का संस्थापक था श्रीसेन वर्मन, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, पूछा जाता है। और इनकी राजधानी कहाँ थी? यादवों की सिंहपुर इनकी राजधानी थी, ठीक है। अगला है हमारा, राज्य में त्रिशूल लेख कहाँ से मिले हैं? तो राज्य में हमें प्रमुख त्रिशूल लेख दो जगहों से मिले हैं, एक आपके गोपेश्वर से मिला है और एक आपके बाड़ाहाट से मिला है। गोपेश्वर के रुद्रशिव मंदिर से हमें यहाँ पर एक जो त्रिशूल लेख है, यहाँ से मुख्यतः दो त्रिशूल लेख हमें मिले हैं रुद्रशिव मंदिर से, ठीक है। इन त्रिशूल लेखों की अगर हम बात करें तो एक त्रिशूल लेख नागराजा गणपति नाग का है और दूसरा अशोक चल का है, ठीक है, इसको याद करेंगे। जो गोपेश्वर से त्रिशूल लेख मिले हैं इनमें ब्रह्म लिपि का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। और जो बाड़ाहाट से मिला है इसमें शंख लिपि का इस्तेमाल किया गया है। ये क्वेश्चन बनता है ये बाड़ाहाट का त्रिशूल लेख कौन सी लिपि में है, तो ये आपका शंख लिपि में लिखा गया है। और बाड़ाहाट त्रिशूल लेख से हमें अशोक चल के बारे में भी जानकारी मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट है, कत्यूरी राजा भूदेव का शिलालेख हमें कहां से मिला है? तो कत्यूरी राजा है भूदेव, कत्यूरी वंश के बारे में हम कल बात करेंगे, लेकिन इसका भी एक शिलालेख मिला है जो कि हमें बागेश्वर से मिला है। काफी इंपॉर्टेंट ये शिलालेख है क्योंकि इसमें हमें आठ कत्यूरी राजाओं के नाम देखने को मिलते हैं और इसी अभिलेख में ये बताया गया है कि कत्यूरी वंश का पहला राजा कौन था, बसंत देव इसका पहला राजा था। कहां से जानकारी मिलती है? बागेश्वर शिलालेख से, ठीक है। धारशील शिलालेख किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है। धारशील शिलालेख आपके पंवार राजा, ये अनंतपाल कौन है? ये पंवार राजा है, इससे संबंधित है धारशील शिलालेख। इसको भी आपने याद करना है, अनंतपाल से संबंधित है। अब हम बात करेंगे कुणिंद वंश के बारे में, ठीक है। कुणिंद वंश कौन थे? देखिए, उत्तराखंड पर शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति कौन थी? तो उत्तराखंड पे शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति है कुणिंद शक्ति, ठीक है, इसको याद करेंगे। पहला ऐतिहासिक शक्ति पूछेगा तो कत्यूरी या कार्तिकेयपुर को बताएंगे। पहली राजनीतिक शक्ति पूछा है हम कुणिंद को बताएंगे। कुणिंदों को कहीं पर कुणिंद बोला गया है, इन्हीं को कहीं पर कुलिंद बोला गया है, कहीं पर इनको पुलिंद भी बोला गया है, तो सारे इन्हीं के नाम हैं, ठीक है। जो कुणिंद थे ये किसके अधीन थे? तो माना जाता है जो कुणिंद राजा थे ये मौर्यों के अधीन थे जब मौर्य शासन चल रहा था, ठीक है। अगर हम कुणिंदों के काल की बात करते हैं, कुणिंदों का जो शासन काल था काफी लंबा शासन काल इनका माना जाता है, हजार ईसा पूर्व से लेकर के 300 ईस्वी तक कुणिंद काल उत्तराखंड में माना जाता है। और हम जानते हैं 300 ईसा पूर्व में यहाँ पर मौर्यों का शासन आता है और तब की बात है कि मौर्यों के अधीन थे कुणिंद, इसको आपने याद करना है, ठीक है।
इनके इतिहास का एकमात्र स्रोत इनकी मुद्रा है, इसे भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनता है। कुणिंद वंश की इतिहास की जानकारी हमें, या जो इनका इतिहास लिखा गया है इनके राजाओं के बारे में, वो हमें इनकी मुद्राओं से पता चलता है। हालांकि महाभारत में भी उल्लेख है, लेकिन वहां पर केवल सुबाहु के बारे में उल्लेख है, बाकी ज्यादा डिटेल हमें इनके मुद्राओं से ही देखने को मिलती है। ठीक है, तो मुद्राओं को भी हम यहाँ पे कवर करेंगे। जैसा मैंने आपको बोला, कुणिंद काल काफी लंबा काल था, ठीक है, 1000 ईसा पूर्व से लेकर के तीसरी सदी तक इनका शासन था। तो इनके काल को तीन भागों में बांटकर पढ़ा जा सकता है। कौन-कौन से भाग हैं? पहला है प्रारंभिक कुणिंद काल। प्रारंभिक कुणिंद काल आपके 1000 ईसा पूर्व से शुरू होता है और 500 ईसा पूर्व तक चलता है। इसके बाद आता है आपका मध्य कुणिंद काल, जो कि 500 ईसा पूर्व से शुरू होता है और 200 ईसा पूर्व तक चलता है। और उसके बाद आता है आपका उत्तरवर्ती कुणिंद काल, जो कि 200 ईसा पूर्व से शुरू होता है और 300 ईडी तक जाता है। उनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले प्रारंभिक कुणिंद काल की बात करते हैं, ठीक है। महाभारत में कुणिंद राजा का सुबाहु का वर्णन हमें देखने को मिलता है। इसकी राजधानी श्रीनगर में थी। इसने पांडवों की अधीनता स्वीकार करी और पांडवों की तरफ से इसने युद्ध में भाग लिया, जैसा हमने ऊपर बात करी थी, ठीक है। फिर आता है आपका मध्य कुणिंद काल। मध्य कुणिंद काल की बात करें तो इसकी जानकारी का जो मुख्य स्रोत है वो अष्टाध्यायी है, जो कि पाणिनि की रचना है। और इससे हमें यह पता चलता है कि इनकी राजधानी कालकूट में थी, यानी कालसी में थी। यहीं पर एक क्वेश्चन और याद कर लेना, क्वेश्चन बनता है कालसी का प्राचीन नाम क्या है? तो कालसी का प्राचीन नाम है आपका कालकूट, ठीक है। और ये कब थी? जब मध्य कुणिंद काल चल रहा था, इसको भी आपने ध्यान रखना है। फिर आता है आपका उत्तरवर्ती कुणिंद काल। उत्तरवर्ती कुणिंद काल की बात करें तो ये कुणिंदों का चरमोत्कर्ष काल माना जाता है, ठीक है, क्योंकि शुरुआत में जब हमने प्रारंभिक की बात करी तो महाभारत में ये पांडवों के अधीन थे, फिर मध्यवर्ती में आए तो फिर ये मौर्यों के अधीन थे। अब था उत्तरवर्ती कुणिंद काल, जो इनका चरमोत्कर्ष काल माना जाता है। इस काल में इनकी राजधानी शत्रुघ्न नगर में थी और इसके बारे में जानकारी, उत्तरवर्ती कुणिंद काल की जानकारी हमें अधिकतम टॉलमी से मिलती है। क्वेश्चन बनता है कि किस विदेशी लेखक ने कुणिंद शासन का वर्णन किया है? टॉलमी ने किया है, ठीक है। टॉलमी की किताब है ज्योग्राफिका, इसी में इसने इस वंश के बारे में बताया है, ठीक है। अब बात करेंगे कुणिंद मुद्राओं के बारे में। कुणिंद मुद्राएं जैसे मैंने आपको बोला, इनके इतिहास का बहुत ही इंपॉर्टेंट स्रोत है, एकमात्र स्रोत है जहां से हम इनके राजाओं के बारे में इनके सारी जानकारियां हमें मिलती हैं।
कुणिंद मुद्राएं हमें तीन प्रकार की मिली हैं। कितने प्रकार की कुणिंद मुद्राएं हमें मिली हैं? तीन प्रकार की। कौन कौन सी हैं? देखिए, सबसे पहले है अमोघभूति प्रकार की। एक और चीज याद करना, हमने ऊपर तीन कालखंड पढ़े, प्रारंभिक कुणिंद, मध्यवर्ती और उत्तरवर्ती। ध्यान रखना, प्रारंभिक काल की हमें जो मुद्राएं मिली हैं उनमें केवल कुणिंद अंकित होता था, ठीक है, केवल कुणिंद। वो आपके ताम्र से बनी होती थी, ब्रह्म लिपि उसमें इस्तेमाल होती थी, जो शुरुआत की है। जो ये तीन प्रकार की मुद्राएं हम पढ़ने जा रहे हैं ये आपके उत्तरवर्ती काल की हैं। तो प्रारंभिक और मध्यवर्ती में हमें ज्यादा मुद्राएं नहीं मिली हैं और जो मिली हैं उनमें किसी राजा का नाम नहीं है, केवल कुणिंद का नाम हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो उत्तरवर्ती की जो कुणिंद मुद्राएं हैं वो तीन प्रकार की हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है अमोघभूति प्रकार, ठीक है। अमोघभूति प्रकार की मुद्राओं की बात करें, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? अमोघभूति। अमोघभूति के इस लाइन से आपके दो क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं, सिर्फ इसी लाइन से। पहला, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा का नाम बताइए, और दूसरा, अमोघभूति किस वंश का शासक है। दोनों आपको याद करना है, ठीक है। सबसे ज्यादा मुद्राएं हमें इसी की प्राप्त हुई हैं। हमने बात करी ना कि तीन प्रकार की मुद्राएं मिली हैं, अमोघभूति प्रकार की, अल्मोड़ा प्रकार की और छत्रवेश्वर प्रकार की। सबसे ज्यादा मुद्राएं हमें अमोघभूति की मिली हैं। इसकी मुद्राएं ताम्र और रजत इनकी बनी होती थी, इसे भी आपने याद करना है। जो आपके बाकी की कुणिंद मुद्राएं हमें मिली हैं वो केवल ताम्र की बनी होती थी, लेकिन अमोघभूति की मुद्राएं ताम्र और रजत दोनों की बनी हैं। इसकी लिपियों में अमोघभूति की जो मुद्राएं हैं इनमें ब्राह्मी और खरोष्टी दोनों लिपि का इस्तेमाल किया गया है, जबकि जो अन्य मुद्राएं हैं कुणिंदों की उसमें केवल ब्रह्म लिपि देखने को हमें मिलती है, लेकिन इसमें हमें दोनों लिपियां इसकी मुद्राओं में मिल जाती है। इसको भी याद करेंगे। अमोघभूति प्रकार की मुद्राओं पर किसका अंकन हमें देखने को मिलता है? तो देवी और मृग का अंकन हमें देखने को मिलता है, इसे भी आपने याद करना है। एकमात्र कुणिंद जिसकी मुद्राओं में महाराज लिखा गया है। जैसा हमने ऊपर बात करी कि अधिकांश कुणिंदों में, खासतौर पे जो प्रारंभिक काल की मुद्राएं हैं कुणिंदों की, उसमें केवल कुणिंद लिखा गया है, ठीक है, लेकिन जो अमोघभूति की मिली है इसमें हमें महाराज भी देखने को मिलता है, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे जो दूसरे प्रकार की मुद्राएं मिली हैं अल्मोड़ा प्रकार की। यहां से भी क्वेश्चन बनते हैं। अल्मोड़ा प्रकार की मुद्राएं ये भी कुणिंद वंश से संबंधित हैं। पहला क्वेश्चन तो आपका यही बन जाता है कि कुणिंद जो अल्मोड़ा प्रकार की मुद्राएं हैं ये किस वंश से संबंधित हैं? कुणिंद वंश।
किसकी बनी है? तो ये ताम्र की बनी है और इनमें केवल ब्रह्म लिपि का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। इनमें लिखे राजाओं के नाम, देखिए अल्मोड़ा से हमें शुरुआत में चार मुद्राएं मिली थी। इन मुद्राओं में चार राजाओं के नाम थे, ठीक है। कौन कौन से वो रा, राजा थे जिनके नाम हमें यहां पर मिलते हैं? मगभतस, शिवदत्त, हरिदत्त और शिवपालित। तो अल्मोड़ा से मिली मुद्राओं में हमें किन राजाओं के नाम मिलते हैं? इन राजाओं के नाम हमें देखने को मिलते हैं, मगभतस, शिवदत्त, हरिदत्त और शिवपालित। इन मुद्राओं को जिसमें इन चारों के नाम हैं, वर्तमान में लंदन संग्रहालय, जो ब्रिटिश संग्रहालय है लंदन में, वहां पर रखा गया है, ठीक है। बाद में अल्मोड़ा से हमें चौवन मुद्राएं और मिली। इन चौवन मुद्राओं में अगर हम बात करते हैं तो एक मुद्रा शिवदत्त की मिली, इसके अलावा एक मुद्रा हमें आशिक की मिली और बाकी की सारी मुद्राएं गौमित्र की मिली। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। अगला है छत्रेश्वर प्रकार। छत्रेश्वर प्रकार की मुद्राओं की अगर हम बात करते हैं तो इसमें भगवत छत्रेश्वर महात्मन अंकित है, तो इसीलिए इसे छत्रेश्वर प्रकार बोला गया है। और छत्रेश्वर को भगवान शिव का रूप यहां पर माना गया है और इसी आधार पर माना जाता है कि जो कुणिंद लोग थे ये शिव भगवान को मानते थे, यानी कि ये शैव धर्म को मानते थे, ठीक है। दूसरा, इन मुद्राओं में कुषाण प्रभाव देखने को मिलता है। आगे हम बात करेंगे, आगे हम पढ़ेंगे अभी कि कुषाण काल की जो मुद्राएं थी उनमें शिव और नंदी के चित्र अंकित होते थे और इनमें भी छत्रेश्वर जो भगवान शिव का रूप माना गया है उनका चित्र देखने को मिलता है। तो ये मुद्राएं कुषाण प्रभाव इनमें हमें देखने को मिल जाता है, इसको भी याद करेंगे। इनकी लिपि की बात करें तो ब्राह्मी है और इनके धातु की बात करें तो ताम्र है। जैसा हमने ऊपर बोला कि केवल अमोघभूति की होगी जो दो लिपियों में होगी और दो धातु की बनी होगी, बाकी सबकी हमें केवल एक एक मिला है, ठीक है, एक ही लिपि में एक ही धातु में। एक बहुत इंपॉर्टेंट किताब है कुणिंदों के सिक्कों को लेकर के, मॉर्फोलॉजी ऑफ कुणिंद कॉइन्स। ये किताब किसकी रचना है? तो ये किताब एम पी जोशी की रचना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। कुणिंदों के कुल कितने अभिलेख हमें अभी तक मिले हैं? कुणिंदों के हमें अभिलेख भी मिले हैं, पांच अभिलेख मिले हैं, जिसमें से चार अभिलेख हमें भरहुत जो कि मध्य प्रदेश में है यहां से मिले हैं। इसके अलावा एक अभिलेख हमें इनका मथुरा से भी मिला है, इसको भी आपने याद रखना है, आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। हालांकि इन अभिलेखों में पुलिंद शब्द का इस्तेमाल है और इसमें पुलिंद राजाओं के द्वारा दान किए जाने का, यानी कि इन्होंने काफी सारे दान दिए, उसके साक्ष्य हमें देखने को मिलते हैं। किसका? पुलिंद का। और जैसे हमने बोला इन्हीं पुलिंदों को कुणिंदों के साथ जोड़कर देखा जाता है, इसको भी याद करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट है, कुणिंदों के बाद कौन आए थे? हमने कुणिंद वंश के बारे में बात करी, कुणिंद वंश की मुद्राओं के बारे में बात करी, उनके काल के बारे में देखा, स्रोत के बारे में देखा। कुणिंदों के बाद शक यहां पर आए थे, शकों का शासन यहां पे रहा था। कई बार आपसे क्रम पूछ लेता है। देखिए, जब कुणिंद वंश का जो सबसे शक्तिशाली राजा था अमोघ भूति, उसकी मृत्यु हो जाती है, उसके बाद कुणिंदों के पास अभी जो मैदानी इलाका था और जो पर्वतीय इलाका था, दोनों अभी कुणिंदों का था। लेकिन जैसे ही अमोघ भूति की मृत्यु होती है, जो ये मैदानी इलाका था यहां पर शकों का अधिकार हो जाता है। पर्वतों पर अभी भी कुणिंद वंश का शासन चल रहा है, ठीक है, तो उसको अभी हम नहीं छेड़ेंगे। अब जो भी घटना घटेगी वो मैदानों में घटेगी, ठीक है। अमोघ भूति की मृत्यु के बाद मैदानी इलाकों में शकों का अधिकार हो गया था और इस क्षेत्र में उत्तराखंड में शकों का भी शासन रहा। इसकी पुष्टि कहां से होती है? तो जो हमें कुमाऊं में सूर्य मंदिर देखने को मिलते हैं, चाहे वो कटारमल सूर्य मंदिर क्यों ना हो, तो ये मंदिर पुष्टि करते हैं कि यहां पर शकों का भी शासन रहा था, ठीक है। चलिए, शकों के बाद कौन आए? तो शकों के बाद यहां पर कुषाण वंश आया। तराई क्षेत्र यानी कि जो मैदानी इलाका है वहीं पर, पर्वतीय इलाकों में अभी भी कुणिंद वंश चल रहा है, उतना शक्तिशाली नहीं है लेकिन चल रहा है। तो शकों के बाद कुषाण आया। कुषाण कालीन मुद्राएं हमें कहां कहां से मिली हैं? तो देखिए वीरभद्र, जिसे ऋषिकेश के नाम से जाना जाता है, ठीक है, मोरध्वज कोटद्वार या इसके आसपास के इलाके को बोलते हैं, और गौविषाण काशीपुर का प्राचीन नाम। इन जगहों से हमें कुषाण काल की मुद्राएं मिली हैं। एक क्वेश्चन गौविषाण को लेकर क्वेश्चन बन जाता है, गौविषाण के जो सिक्के हमें मिले हैं कुषाण वंश के, इनकी खोज कब हुई और किसने करी? तो गौविषाण से जो सिक्के मिले हैं इनकी खोज 1960 में के पी नौटियाल के द्वारा की गई। इसको भी याद कर लेंगे यहीं पर, ठीक है। कुषाणों का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो कुषाणों का सबसे शक्तिशाली राजा कनिष्क था, ठीक है। कनिष्क जो है इसकी राजधानी कहां थी? इसकी राजधानी थी पुरुषपुर, ठीक है। और यहाँ का जो तराई वाला इलाका था, उत्तराखंड का जो मैदानी इलाका था, वहां पर भी किसका शासन था? कुषाणों का, यानी कनिष्क का शासन था। पुरुषपुर इसकी राजधानी थी। पुरुषपुर आज का पाकिस्तान में जो आपका पेशावर है, ठीक है। अगर हम बात करें कुषाणों की जो मुद्राएं होती थी उनमें शिव और नंदी का चित्र हमें देखने को मिलता है, जैसा हमने ऊपर बात करी, और यही प्रभाव हमें किस पे देखने को मिलता है? कुणिंदों की छत्रीश्वर प्रकार की मुद्राओं में। कुषाणों का दमन किसने किया? तो कुषाणों का दमन यौधेय शासकों ने किया, इसको भी याद करेंगे। तीन महत्वपूर्ण शक्तियां, देखिए मैदानों में कुषाण शासन कर रहे हैं, पर्वतों में कुणिंद शासन कर रहे हैं। तभी आती है तीसरी शक्ति यौधेय, जो कि कुणिंदों को पराजित, जो कुषाण थे उनको पराजित कर देती है और यहां पर यौधेय शासन स्थापित हो जाता है। क्वेश्चन बनता है यौधेय शासक किसके समकालीन थे? तो इधर अब कौन आ गए? यौधेय शासक, और इधर कुणिंद चल रहा है, तो ये कुणिंदों के समकालीन थे। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनता है कुषाणों का दमन किसने किया और ये किसके समकालीन है, ठीक है।
यौधेय शासकों की मुद्राएं हमें कहां से मिलती हैं? तो यौधेय शासकों की मुद्राएं हमें जौनसार भाबर और कालो डांडा, जो कि पौड़ी में आप जानते हैं लैंसीडॉन का पुराना नाम है, यहां से हमें यौधेय शासकों की मुद्राएं देखने को मिलती हैं। इसके बाद आपसे क्वेश्चन बनता है, बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण किसने करवाया था? ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, पिछले साल ही पूछा गया था। बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका आपके देहरादून के जगत ग्राम में है और इसका निर्माण शीलवर्मन ने करवाया था। ठीक है, दो मित्र राजाओं, जिसमें आपका एक मित्र राजा है मातृ मित्र और एक है पृथ्वी मित्र। ठीक है, तो मित्र वंश के राजा भी हमें यहां पर देखने को मिलते हैं। दो मित्र राजा, इन दोनों का उल्लेख हमें कहां से मिलता है? तो इन दोनों मित्र राजाओं की जानकारी हमें काशीपुर से देखने को मिलती है। ठीक है, कृतपुर राज्य की स्थापना किसने करी थी? तो कृतपुर राज्य की अगर हम बात करते हैं, देखिए हमें ये देखने को मिलता है कि उत्तराखंड में कृतपुर राज्य भी स्थापित हुआ, जिसके संस्थापक कुडिंदों को ही माना जाता है। यानी कि जो पर्वतों में राज कर रहे थे कुडिंद, उन्हीं में से कुछ कुडिंदों ने फिर से कृतपुर राज्य स्थापित किया उत्तराखंड के मैदानी इलाकों में। इसको आपने याद करना है। और ये जो कृतपुर राज्य था ये गुप्त साम्राज्य के अधीन था, इसे भी आपको याद करना है। ये जानकारी कहां से मिलती है? देखिए समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति लेख है उसमें यह बताया गया है कि ये जो कृतपुर राज्य है गुप्त साम्राज्य की ही एक क्या है, सीमा है। इसको भी आपने ध्यान रखना है। ठीक है, बाद में जो ये कृतपुर राज्य था इसको पराजित कर देते हैं और यहां पर नागवंश का शासन हो जाता है, इसको भी याद करेंगे। ठीक है, नागवंश का शासन हो जाता है पांचवी सदी में। नागों के बाद कौन आते हैं? नागों को पराजित करते हैं कन्नौज के मौखरी। ठीक है, कन्नौज में मौखरी वंश का शासन था। अंतिम मौखरी नरेश कौन था? ग्रहवर्मा। और इस ग्रहवर्मा जब यहां पर नागों को यह पराजित कर देता है ये वंश, तो ग्रहवर्मा के अधिकार में आ जाता है। लेकिन हमने हिस्ट्री में पढ़ा है कि ग्रहवर्मा की हत्या हो जाती है, ये कन्नौज का शासक था। जैसे ही इसकी हत्या होती है, इसका जो पूरा शासन था, इसका जो पूरा एरिया था, किसके अधिकार में चला जाता है? हर्षवर्धन के काल में वो हर्षवर्धन के अंडर चला जाता है। तो वैसा ही यहीं पर होगा। यहां पर अब कन्नौज के जो राजा था मौखरी राजा, इसका अधिकार था, लेकिन इसकी हत्या हो जाती है। आखिरी मौखरी राजा था। ग्रहवर्मा की हत्या के बाद यहां का शासक हर्षवर्धन बन गया। अब हम हर्षवर्धन तक पहुंच चुके हैं। ठीक है, हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? हर्षवर्धन का दरबारी कवि था बाण भट्ट, जिसकी रचना है हर्षचरित, और इसी से हमें उत्तराखंड में कौन-कौन आया उसकी जानकारी मिलती है। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनता है। अब हम बात करेंगे ह्वेनसांग की, क्योंकि हम हर्षवर्धन तक आ गए, नाग, नाग के बाद मौखरी, मौखरी के बाद हर्षवर्धन, और हर्षवर्धन के ही बाद उत्तराखंड पे तीन प्रमुख शासन स्थापित होते हैं, जिसमें एक होता है पौरव वंश, उसके बारे में हम बात करेंगे और फिर आज की वीडियो को विराम करेंगे। देखिए, हर्षवर्धन के काल को लेकर के आपसे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होइनसांग से पूछे जाते हैं। होइनसांग उत्तराखंड आया था हर्षवर्धन के काल में, ठीक है। होइनसांग ने उत्तराखंड को क्या बोला? होइनसांग ने उत्तराखंड को पोली ही मोपुलू बोला। इसको नाम याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि इसने हरिद्वार को भी नाम दिया तो इन दोनों में कंफ्यूजन हो जाएगा। जो जो लंबा वाला नाम है ये उत्तराखंड को बोला। ये जो नाम होइनसांग ने दिया उत्तराखंड के लिए, कनिंघम कहता है कि होइनसांग ब्रह्मपुर कहना चाह रहा था, या इसका जो अर्थ है वो ब्रह्मपुर है, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। हरिद्वार को इसने मोयुलू का नाम दिया, गंगा को होइनसांग ने महाभद्रा बोला। ये दोनों बातें आपको याद करनी है, ठीक है। हरिद्वार ये 634 में गया और काशीपुर यानी गौविषाण ये 636 में गया। गौविषाण के बारे में जानकारी भी हमें सबसे पहले ह्वेनसांग के द्वारा ही प्राप्त होती है, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। हरिद्वार कब गया? 634। और पिछले साल ये क्वेश्चन बना था कि ह्वेनसांग ने काशीपुर की यात्रा कब करी? 636 ईस्वी में करी थी, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। फिर होता क्या है, ह्वेनसांग हर्षवर्धन के काल में आया। जब हर्षवर्धन की मृत्यु हो जाती है तो उत्तराखंड में कई सारे छोटे-छोटे राज्य स्थापित हो जाते हैं। इसमें तीन प्रमुख राज्य थे, ठीक है। पहला राज्य था आपका ब्रह्मपुर, ठीक है। दूसरा राज्य जो बनता है वो शत्रुघ्न बनता है और तीसरा राज्य बनता है गौविषाण, ठीक है। इनसे आपके जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं वो ब्रह्मपुर से बनते हैं। अब उसी के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो हमने हर्षवर्धन का काल और अब हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद हम आगे चलेंगे। देखिए, पौरव वंश के बारे में बात करते हैं। हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद जो सबसे बड़ा राज्य था वो था ब्रह्मपुर, और इसी ब्रह्मपुर पर शासन करते थे पौरव नरेश। इसीलिए पौरव वंश हम पढ़ेंगे क्योंकि ब्रह्मपुर को लेकर क्वेश्चन बनता है। जो पौरव वंश था इसका उद्भव कब हुआ? उत्तरवर्धन काल में, यानी कि हर्षवर्धन के बाद, ठीक है। पौरव वंश का संस्थापक कौन था? तो विष्णुवर्धन पौरव वंश का संस्थापक माना जाता है। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। इसकी अवधि की बात करें तो छठी सदी से लेकर आठवीं सदी तक पौरव वंश का शासन हमें देखने को मिलता है, ठीक है। इसको भी याद करेंगे। इनकी राजधानी यानी कि कहां पर ये शासन कर रहे थे, ये ब्रह्मपुर में शासन कर रहे थे। ह्वेनसांग के अनुसार जो ब्रह्मपुर था, जिसका हमने ऊपर नाम देखा कि इसने पोली ही मोपुलू बोला, ठीक है, इसके अनुसार ये जो ब्रह्मपुर था ये पर्वतों से घिरा हुआ था, इसीलिए जो ब्रह्मपुर है इसे पर्वताकार वंश भी बोला जाता है, ठीक है। जो ये पौरव वंश है इसे पर्वताकार वंश भी बोला जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन बने पर्वताकार वंश का संस्थापक कौन है, तो आप बताएंगे विष्णुवर्धन। अगर आपसे क्वेश्चन बने पर्वताकार वंश की राजधानी बताइए, तो आप बताएंगे ब्रह्मपुर। पर्वताकार वंश यानी पौरव वंश की आपसे बात होगी, ठीक है।
एक और चीज याद करेंगे, जैसे मैंने आपको बोला कि हर्षवर्धन के बाद उत्तराखंड तीन राज्यों में जो था मेनली विभाजित हुआ, जिसमें आपका शत्रुघ्न था, जिसमें आपका ब्रह्मपुर था और जिसमें आपका गौविषाण था। इनमें सबसे बड़ा ब्रह्मपुर था। और ये जानकारियां कि ये सारी चीजें घटित हुई कहां से मिलती हैं, होएन स्वांग का जो यात्रा वृतांत है सीयूकी के नाम से, यहां से हमें ये जानकारी मिलती है। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। अल्मोड़ा से मिले तालेश्वर ताम्रपत्र किससे संबंधित हैं? जिस प्रकार कुणिंद वंश के इतिहास की जानकारी का जो मेन सोर्स है वो उनकी मुद्राएं हैं, उसी प्रकार पौरव वंश की जानकारी का जो मेन स्रोत है वो इनके ताम्रपत्र हैं। अल्मोड़ा से हमें तालेश्वर ताम्रपत्र मिले हैं जो कि पौरव वंश से संबंधित हैं। इन ताम्रपत्रों की खोज 1915 में हुई थी, यानी कि 1915 में मिले थे। वाई के गुप्ते या कहीं पर वाई आर गुप्ते इनका नाम दिया गया है, इन्होंने इनको ढूंढा था, इसको भी याद करेंगे। तालेश्वर ताम्रपत्र किससे हैं? 1915 पौरव वंश, ठीक है। ये जो ताम्रपत्र हैं किन शासकों के हैं? तो ये आपके दो महत्वपूर्ण राजा द्युतिवर्मन और विष्णुवर्मन द्वितीय के ताम्रपत्र हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि कितने राजाओं के नाम हमें देखने को मिलते हैं इस वंश के, तो जैसे मैंने आपको ऊपर बोला संस्थापक विष्णुवर्धन, उसे विष्णुवर्मन करना, ठीक है। तो विष्णुवर्मन इस वंश का संस्थापक, उसे विष्णुवर्मन प्रथम कर दीजिए। दूसरा शासक इस वंश का वृषवर्मन बोला गया है, तीसरा अग्निवर्मन बोला गया, चौथा द्युतिवर्मन और अंतिम राजा यहाँ का विष्णुवर्मन द्वितीय को माना गया है। यानी कि पहला भी विष्णुवर्मन और अंतिम भी विष्णुवर्मन माना गया है। तालेश्वर ताम्रपत्र मुख्यतः इन दो राजाओं से संबंधित था, ठीक है। अब बात करते हैं इनके शासन प्रबंधन की। पौरव वंश ने हर्षवर्धन की शासन व्यवस्था को अपनाया, क्योंकि हर्षवर्धन के बाद ही इनका वंश आगे बढ़ा था, तो हर्षवर्धन के काल की जो शासन व्यवस्था थी वही हमें यहां पर देखने को मिलती है। पौरव वंश में आय का मेन स्रोत क्या था? तो पौरव वंश में आय का मुख्य स्रोत था भूमि कर, ठीक है, जिसे भाग बोला जाता था। अब चूंकि भूमि कर को भाग बोला जाता है और इस टैक्स वसूलने को क्या बोला जाएगा? भागिक बोला जाएगा। क्वेश्चन बनता है कि पौरव काल में भागिक कौन होता था? कर वसूलने वाला अधिकारी। कर को बोला जाता था भाग और वसूलने वाले को भागिक, ठीक है। यहां पर अन्न के रूप में लिया जाता था भूमि कर, जो कि छठवां भाग होता था। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका पौरव वंश में भूमि को लेकर बनता है। देखिए, पौरव वंश में भूमि दो वर्गों में विभाजित थी। कौन कौन सी? एक थी केदार भूमि और एक थी सारी भूमि। केदार भूमि को सिंचाई वाली भूमि को बोला जाता था और सारी भूमि बिना सिंचाई वाली भूमि को बोला जाता था। यह क्वेश्चन पेपर में बना है कि पौरव काल में सिंचाई वाली भूमि को क्या बोला जाता था? आप बताएंगे केदार भूमि। पौरव काल में बिना सिंचाई वाली भूमि को क्या बोला जाता था? आप बताएंगे सारी भूमि। दोनों नाम आपने याद करने हैं, पेपर में आ चुका है।
नेक्स्ट है भूमि नाप की विधियां। पौरव काल में भूमि नापने की कौन-कौन सी विधियां प्रचलित थी? द्रोणवापम, खारीवापम, कुल्यवापम। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि द्रोणवापम, खारीवापम, कुल्यवापम क्या है, तो ये भूमि मापने की विधियां थी, ठीक है, इसको ध्यान करेंगे। अब लास्ट में हम यहां पर देखेंगे जो हमें अलग-अलग अभिलेख मिले हैं, चाहे वो पौरव वंश के हों या अलग-अलग राजाओं के, कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारियों के हमें नाम देखने को मिलते हैं, कौन किससे संबंधित है उसको यहां पर देख लेते हैं, ठीक है। आमात्य की बात करें तो अभिलेखों में जो वर्णित है आमात्य, ये प्रधानमंत्री को बोला जाता था। सेना का प्रमुख बोला जाता था बलाध्यक्ष। राजमहल यानी कि जिसको कोट बोला जाता था उसके रक्षक को कोटाधिकरण बोला जाता था, ठीक है। क्वेश्चन बनता है कि राजाओं के जो पौरव वंश के राजा थे उनके निवास स्थल को क्या कहते थे? उनके निवास स्थल को कोट कहते थे, और कोट यानी राजमहल, और उसके रक्षक को कोटाधिकरण कहते थे। राज परिवार का रक्षक कौन होता था? राज परिवार का रक्षक प्रतिहार होता था। आने जाने वालों की देखरेख करने वाला, उन पे नजर रखने वाला राज तवारिक होता था। विदेश मंत्री संधि विग्रहक को बोला जाता था, ठीक है। लेखक वर्ग का जो प्रधान होता था उसे दिव्यपति बोला जाता था। राजाओं की की गई प्रार्थनाएं गंतव्य तक ले जाने वाला उसे कारगिक बोला जाता था। यानी अगर राजा कोई डिसीजन लेता है तो उसे जनता तक पहुंचाने का काम कौन करता था? कारगिक करता था। और इसके बाद भोजनालय की व्यवस्था देखने वाला कौन होता था? यानी कि जो मेन रसोईया होता था, जो मेन शेफ होता था, उसे सुपकारपति बोला जाता था। इसके अलावा प्रशासनिक इकाई की अगर हम बात करते हैं तो प्रशासनिक इकाई का जो प्रमुख होता था उसे विषयपति बोला जाता था, और जो प्रांतों का मुख्य अधिकारी होता था उसे भौतिक बोला जाता था। इसको भी आपने याद करना है, ये सारे नाम आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे उत्तराखंड पे शासन करने वाला पहला ऐतिहासिक राजवंश। डायरेक्ट क्वेश्चन की फॉर्म में मैंने सारे नोट्स बनाए हैं और इसी क्वेश्चन की फॉर्म में हम इनको कवर करेंगे। सीधा क्वेश्चन बनेगा, उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश कौन था? आप बताएंगे कार्तिकेयपुर राजवंश, और इसे ही कत्यूरी राजवंश भी बोला जाता है, ठीक है। कई सारे विद्वान मानते हैं कि दोनों अलग-अलग वंश थे, कई मानते हैं दोनों एक ही वंश थे। उस डिबेट में आपको नहीं जाना है, आपको केवल इनसे रिलेटेड जो फैक्ट है उनको याद करते हुए चलना है, ठीक है। तो उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक राजवंश कार्तिकेयपुर राजवंश या कत्यूरी राजवंश को माना जाता है। सबसे पहले कार्तिकेयपुर राजाओं के लिए कत्यूरी शब्द का इस्तेमाल किसने किया था? यह क्वेश्चन पेपर में बन चुका है। तो कार्तिकेयपुर राजाओं के लिए कत्यूरी शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले एटकिंसन के द्वारा किया गया था, ठीक है। इस वंश की अगर हम स्थापना की बात करते हैं तो लगभग 700 के करीब इस वंश की स्थापना मानी जाती है और 1050 कहीं पर 1030 ईस्वी तक इस वंश का काल माना जाता है, ठीक है।
अगर हम इस वंश की राजधानी की बात करें तो इस वंश की राजधानी शुरुआत में कार्तिकेयपुर नामक जगह पे थी, जो कि आपके जोशीमठ के नजदीक मानी गई है। और बाद में लगभग 300 साल के बाद ये राजधानी यहां से बदलकर बैजनाथ के कत्यूर घाटी में चली जाती है और फिर वहीं से नाम आया कि इसीलिए इनको कत्यूरी राजवंश भी बोला गया। राजधानी आपने याद करनी है, शुरुआत में कार्तिकेयपुर और बाद में कत्यूर घाटी। इसके बारे में और ज्यादा डिटेल में हम आगे बात करेंगे, ठीक है। एक और चीज, जब हमने राजधानियां डिस्कस कर ही ली हैं, कत्यूरी वंश की शीतकालीन राजधानी ये आपसे पूछी जा सकती है। इनकी शीतकालीन राजधानी ढिकुली थी, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। चलिए अगला है यहां पर जो आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कार्तिकेयपुर राजाओं का मूल कहां माना जाता है? तो इनका मूल अयोध्या माना है। किसने माना है? लक्ष्मीदत्त जोशी के द्वारा, जो कार्तिकेयपुर राजा थे, इनका मूल अयोध्या माना जाता है। लेकिन जो कत्यूरी राजा हैं, इनका मूल राजस्थान माना जाता है। तो दोनों आपने याद करना है। लक्ष्मीदत्त जोशी के अकॉर्डिंग पूछेगा तो अयोध्या और ओवरऑल में पूछेगा तो राजस्थान, आप इसका आंसर करेंगे, ठीक है। जो बद्रीदत्त पांडे हैं, बद्रीदत्त पांडे कार्तिकेयपुर राजाओं को वो भी अयोध्या का ही मानते हैं, वो इनको सूर्यवंशी मानते हैं। क्वेश्चन बन जाएगा। जो कार्तिकेयपुर राजा थे, कार्तिकेयपुर राजा यानी कि जो भी कार्तिकेयपुर राजधानी में शासन कर रहे हैं, जब ये कत्यूर घाटी में जाएंगे हम इन्हें कत्यूरी कहेंगे, ठीक है। ये आपके गिरिराज चक्र चूड़ामणि की उपाधि धारण करते थे और ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा गया था कि कौन से शासक गिरिराज चक्र चूड़ामणि की उपाधि धारण करते थे, तो वो थे आपके कार्तिकेयपुर या कत्यूरी, ठीक है। अगर हम इनकी राजभाषा की बात करें, कार्तिकेयपुर राजाओं की राजभाषा क्या थी? इनकी राजभाषा संस्कृत थी और इनकी लोक भाषा पाली थी। यानी जो राजकाज का काम होगा, जो ऑफिशियल वर्क होगा, वो संस्कृत में होता था और जो आम बोलचाल की भाषा थी वो पाली थी, ठीक है। इनके आदि पुरुष कौन माने जाते हैं? कार्तिकेयपुर राजाओं के आदि पुरुष शालिवाहन देव माने जाते हैं। इसके अलावा इनके इष्ट देव की बात करें तो भगवान कार्तिकेय इनके इष्ट देव माने जाते हैं। इनकी राजधानी हमने ऊपर देखी कि 300 साल तक जोशीमठ के नजदीक जो कार्तिकेयपुर माना गया है वहां पर इनकी राजधानी मानी जाती थी और उसके बाद राजधानी बैजनाथ में कत्यूर घाटी में चली जाती है। इनके ताम्रपत्र हमें कहां कहां से मिले हैं यह भी पेपर में बन चुका है, ठीक है। कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्र हमें बागेश्वर, कंडारा, पांडुकेश्वर और बैजनाथ इन स्थानों से मिले हैं। इन सभी ताम्रपत्रों की लिपि क्या है? तो इनकी लिपि है कुटिला लिपि, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। टोटल कितने ताम्रपत्र हमें अभी तक कार्तिकेयपुर राजाओं के मिले हैं? देखिए, पहले बोला गया कि इनके आठ ताम्रपत्र मिले हैं, लेकिन अब मैक्सिमम बुक में आपको नौ देखने को मिलेगा। अब आपको नौ याद रखना है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कितने ताम्रपत्र मिले हैं, नौ मिले हैं, जिनकी लिपि कुटिला लिपि है, ठीक है।
अब बात करेंगे इनके राजाओं के बारे में, सीधा क्वेश्चन बेस वैसे ही पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए, कार्तिकेयपुर वंश में तीन परिवारों के, जब यहां की राजधानी कार्तिकेयपुर में थी तो तीन परिवारों ने यहां पर शासन किया। तो इन शासकों में पहले परिवार का पहला शासक कौन था, जिसे हम कह सकते हैं कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक कौन था, यह माना जाता है बसंत देव को, ठीक है। कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक बसंत देव था। बसंत देव ने परम भट्टारिक महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि धारण करी थी। क्वेश्चन बन सकता है। बागेश्वर के समीप इसने स्वर्णेश्वर नामक एक ग्राम दान में दिया था। इसको भी याद रखेंगे, किस कत्यूरी ने दिया था, आपके बसंत देव ने। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बसंत देव को पूछा जाता है, दो ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसको लेकर के। पहला, कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक है, और दूसरा, जोशी मठ में जो नरसिंह मंदिर है इसका निर्माण इसी बसंत देव ने करवाया था। तो इसको आपने याद करना है, ठीक है। जो पहला परिवार था ये बसंत देव का परिवार, इसके बाद बसंत देव के बाद इसका पुत्र राजा बनता है, दूसरा राजा, ठीक है, इस वंश का। लेकिन उसका नाम जो बागेश्वर लेख है, जहां से हम इसके बारे में जानकारी मिलती है, स्पष्ट पढ़ने लायक वहां पर नहीं है। तो सीधा तीसरे राजा का नाम हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तीसरा राजा कौन था बसंत देव राजवंश का? यह था खरपर देव। खरपर देव के बारे में बोला जाता है कि ये ललित आदित्य मुक्तापीड़ के आक्रमण के समय यहां का शासक था। हालांकि ज्यादातर माना जाता है कि जब ललित आदित्य मुक्तापीड़, ये कौन था ललित आदित्य मुक्तापीड़? ये कश्मीर का राजा था। माना जाता है जब इसने यहां पर आक्रमण किया तो उस समय यहां का शासक बसंत देव था, ठीक है। लेकिन कुछ जगहों पर इसे खरपर देव के समकालीन माना गया है, तो हम इसे खरपर देव के समकालीन मानेंगे क्योंकि हमने मैक्सिमम टाइम इसी को कवर किया है। परीक्षा वाणी में आपका इसी को दिया गया है, साथ में बीएस नेगी में, तो ज्यादा रेफरेंस हमें खरपर देव का मिलता है। अगर ये ऑप्शन में ना हो तो आप फिर उसको भी ध्यान में रखें, इसीलिए मैंने आपको ये सारी चीजें यहां पर बताई, ठीक है। ललित आदित्य मुक्तापीड़, इसके आक्रमण की जानकारी हमें कहां से मिलती है कि इसने गढ़वाल पर आक्रमण किया था, यह जानकारी हमें रास तरंगिणी से मिलती है। रास तरंगिणी कल्हण की रचना है। कल्हण का जो संबंध रहा है वो कश्मीर से रहा है। रास तरंगिणी कश्मीर के इतिहास से संबंधित एक महत्वपूर्ण पुस्तक है और जो ललित आदित्य मुक्तापीड़ है ये कश्मीर का राजा है, तो इसके आक्रमण की जानकारी हमें रास तरंगिणी से मिलती है। किसकी रचना है? कल्हण की रचना है। अगर हम खरपर देव की बात करें, इसके पुत्र का नाम कल्याण राज था, हो सकता है पूछ लिया जाए, ठीक है। इसके बाद यही राजा बनता है। अब बात करेंगे खरपर देव वंश का अंतिम राजा कौन था? यह था त्रिभुवन राज। खरपर देव वंश, ठीक है, यानी कि जो आपका बसंत देव ने वंश स्थापित किया था, पहला परिवार, उस वंश का अंतिम राजा त्रिभुवन राज था। इसने व्याघ्रेश्वर देवता यानी बागेश्वर के मंदिर को भूमि दान करी थी। इसका नाम भी याद करना है भूमि दान में, ठीक है।
अब यहां पर कार्तिकेयपुर में दूसरे परिवार का शासन होगा। हमने बात करी ना, तीन परिवारों ने शासन किया था, पहला परिवार खत्म, अब आता है दूसरा परिवार। देखिए, पाल नरेश धर्मपाल ने गढ़वाल पर आक्रमण किया। जो पाल नरेश था, बंगाल में पूरा पाल नरेशों का शासन था और इसमें एक सबसे जो इनका प्रमुख राजा था पाल नरेशों का, वो था धर्मपाल। इसने गढ़वाल पर आक्रमण किया और इसके आक्रमण की जानकारी हमें नालंदा अभिलेख से मिलती है। जब इसने यहां पर आक्रमण किया तो उस समय माना जाता है कि यहां पर आपका त्रिभुवन राज का ही शासन था, लेकिन इसके आक्रमण के बाद सत्ता पलट चुकी थी और कार्तिकेयपुर राज्य में दूसरे परिवार की स्थापना हो चुकी थी, जिसका संस्थापक निम्बर देव था। इसको याद करेंगे, प्रथम परिवार का संस्थापक बसंत देव, दूसरे परिवार का संस्थापक निम्बर देव। निम्बर देव ने पालों से संधि करी थी। क्वेश्चन बनेगा, किस कार्तिकेयपुर राजा ने पालों के साथ संधि करी थी, पाल नरेश धर्मपाल के साथ संधि करी थी, तो वो था आपका निम्बर देव। निम्बर देव किस धर्म को मानता था, किस का अनुयायी था, पूछा जा सकता है, तो यह शैव धर्म को मानता था। इसने जागेश्वर में विमानों का निर्माण करवाया, इसको भी याद करेंगे। विमानों का निर्माण यानी कि मंदिरों के शिखर का निर्माण जागेश्वर में किसने करवाया, निम्बर देव ने करवाया। इसे शत्रुहंता के नाम से भी जाना जाता है। डायरेक्ट क्वेश्चन कि इनमें से किस राजा को शत्रुहंता के नाम से जाना जाता है, तो वो है आपका निम्बर देव। ठीक है, उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किसने किया था? तो पूरे उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास इष्टगण देव के द्वारा किया गया। ये इष्टगण देव निम्बर देव का बेटा था। ठीक है, निम्बर देव के बाद ही ये गद्दी पर बैठता है और इसने उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था। ये भी क्वेश्चन पेपर में बन चुका है। इसी इष्टगण देव ने जागेश्वर में नवदुर्गा महिषमर्दिनी, लकुलिश मंदिर, नटराज मंदिरों का निर्माण भी करवाया। तो जागेश्वर में विमानों का निर्माण यानी मंदिरों के शिखरों का निर्माण निम्बर देव ने करवाया और जागेश्वर में इन प्रमुख मंदिरों का निर्माण इष्टगण देव ने करवाया। इष्टगण देव को लेकर आपको दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहां पर याद करने हैं। जो हमने यहां पर देखा, पहला इसने प्रयास किया एक सूत्र में बांधने का, सबसे पहले इसी ने किया। दूसरा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसको तो याद करना ही करना है, लेकिन जो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम जानते हैं आदि गुरु शंकराचार्य उत्तराखंड में आते हैं और केदारनाथ में 820 ईस्वी में वो अपने प्राण त्याग देते हैं। माना जाता है कि वो इष्टगण देव के काल में ही उत्तराखंड में आए थे। तो क्वेश्चन बन सकता है, याद करेंगे। ठीक है, अभी तक सिर्फ इतना पूछा गया है किन राजाओं के काल में आए थे, तो कार्तिकेयपुर राजा। अब अगर राजा का नाम पूछ ले तो इष्टगण का नाम आपने याद करना है। ठीक है, नेक्स्ट है, इष्टगण देव का पुत्र कौन था? ललित सूरदेव। आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कार्तिकेयपुर राजवंश का सबसे प्रतापी राजा कौन है, तो आप बताएंगे ललित सूरदेव। कौन था ललित सूरदेव? इष्ट गणदेव का बेटा था, ठीक है। सबसे ज्यादा ताम्रपत्र जो हमें मिले हैं वो ललित सूरदेव के ही मिले हैं, इसको भी आपने याद करना है। सबसे ज्यादा ताम्रपत्र हमें किसके मिले हैं? ललित सूरदेव के मिले हैं। इसके हमें दो ताम्रपत्र पांडुकेश्वर से भी मिले हैं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका जो पांडुकेश्वर से हमें ताम्रपत्र मिले हैं उसमें ललित सूरदेव को क्या बोला गया है? ललित सूरदेव को धरती के उद्धार के लिए वराह अवतार बोला गया है। ये क्वेश्चन बनता है, इनमें से किस राजा को जो पांडुकेश्वर ताम्रपत्र है उसमें धरती के उद्धार के लिए वराह अवतार बोला गया है? ललित सूरदेव। कार्तिकेयपुर वंश का सबसे प्रतापी राजा, सबसे ज्यादा ताम्रपत्र इसी के मिले हैं, इसको याद करेंगे, ठीक है। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, बैजनाथ में नारायण मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो बैजनाथ में नारायण मंदिर ये बनवाया सामा देवी ने। सामा देवी कौन थी? देखिए, ललित सूरदेव की दो पत्नियां थी, एक का नाम था लया देवी और एक का नाम था सामा देवी। तो कई बार ऐसा होता है, जैसे हमने पंवार वंश का एक क्वेश्चन है उसमें भी देखा कि जो आपका विश्वनाथ मंदिर है उसका जीर्णोद्धार किसने करवाया था? महारानी खनेती ने। महारानी खनेती कौन थी? सुदर्शन शाह की पत्नी। तो जब पेपर में क्वेश्चन आया उसने ऑप्शन में खनेती को ना देकर सीधा उनके पति को ही यानी कि सुदर्शन शाह का नाम डाल दिया। तो हो सकता है पूछ लिया जाए नारायण मंदिर का निर्माण बैजनाथ में किसने करवाया, तो आप ललित शूरदेव या उसकी पत्नी सामा देवी को याद करेंगे, ठीक है। बनाया सामा देवी ने था, ललित सूरदेव की पत्नी थी, ठीक है। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म का विरोध करने वाला कार्तिकेयपुर नरेश कौन था? तो कौन सा राजा था जिसने बौद्ध धर्म का विरोध किया? भूदेव। भूदेव ललित सूरदेव का पुत्र था, ठीक है। बैजनाथ मंदिर के निर्माण में इसने सहयोग किया, इसको भी याद करनी है, ठीक है, पूछा जाता है। अगला है, अब तीसरा वंश आएगा सलुणा आदित्य वंश। इस वंश की स्थापना किसने करी? इसकी स्थापना इच्छर देव ने करी और ये एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। कार्तिकेयपुर में तीसरे परिवार था, उसका नाम है सलुणा आदित्य वंश और इस वंश का संस्थापक इच्छर देव था, ठीक है। इच्छर देव ने भुवन विख्यात की उपाधि धारण करी थी। भुवन विख्यात के नाम से किसे जाना जाता है? इच्छर देव को जाना जाता है। इच्छर देव के बाद देसादेव राज बना, उसके बाद पदमदेव राजा बना और उसके बाद आता है कार्तिकेयपुर का अंतिम शासक कौन था?
कार्तिकेयपुर का अंतिम शासक सुभिक्षराज देव था और यह भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। हाईकोर्ट 2019 में यह क्वेश्चन पूछा गया था, कार्तिकेयपुर वंश का अंतिम शासक का नाम बताइए। सही आंसर जो माना गया सुभिक्षराज देव को माना गया, क्योंकि इसके बाद राजधानी कहां चली जाएगी? कत्यूर घाटी में। तो कार्तिकेयपुर में शासन करने वाला अंतिम राजा कौन है? सुभिक्षराज देव। ठीक है, इस वंश के अवसान पर कहा जाता है कि सूर्य अस्त हो गया और रात्रि हो गई। कौन से वंश के बारे में बोला जाता है? कार्तिकेयपुर राजवंश। ठीक है, ये क्वेश्चन भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। ठीक है, शंकराचार्य ने केदारनाथ में प्राण कब त्यागे थे? तो कब त्यागे थे? 820 ईस्वी में उन्होंने प्राण त्यागे थे। ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। किन राजाओं के काल में आए थे? कार्तिकेयपुर राजा, और एग्जैक्ट राजा का नाम हमने ऊपर देखा इष्टगण के काल में। ठीक है, कत्यूर घाटी में आसंती देव ने राज्य स्थापित किया था। इसके बाद क्या हुआ, जो राजधानी कार्तिकेयपुर में थी वहां से राजधानी हटाकर कौन ले गया? आसंती देव। और इसने राजधानी जो जोशीमठ में थी यानी जो कार्तिकेयपुर में थी वहां से हटाकर ये रणचुला कोट जो कि बैजनाथ कत्यूर घाटी में है वहां ये राजधानी ले गया। ठीक है, इसको भी याद करेंगे, आसंती देव इसका नाम था। ठीक है, कत्यूरी वंश का अंतिम शासक कौन है? अब ये कत्यूरी वंश का है जो बैजनाथ में कत्यूर घाटी में कत्यूरी वंश स्थापित हुआ, वहां का अंतिम शासक कौन था? ब्रह्मदेव। और ये ठीक अंतिम शासक नहीं था, अंतिम शक्तिशाली शासक अगर पूछा जाएगा, अंतिम प्रभावी शासक, क्योंकि उसके बाद कत्यूरी जब कार्तिकेयपुर से बाहर निकले तो कत्यूरी कई सारी शाखाओं में टूट गए थे, अलग-अलग शाखाओं में ये राज कर रहे थे। जो मेन कत्यूरी थे वो आपके रणचुला कोट यानी कि जो कत्यूर घाटी है वहां पर शासन कर रहे थे, लेकिन उसके अलावा भी ये इधर उधर फैले हुए थे, लेकिन शक्तिशाली नहीं थे। तो शक्तिशाली अंतिम राजा कौन था? ब्रह्मदेव। इसका नाम भी आपने याद करना है। अब कुछ कत्यूरी प्रशासन के अधिकारियों के नाम हम यहां पर देखेंगे, यहां से भी क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। गिरिद्वार के रक्षक को क्या बोला जाता था? तो कत्यूरी काल में या कार्तिकेयपुर काल में गिरिद्वारों के रक्षक को घटपाल बोला जाता था। सीमाओं के रक्षक को बोला जाता था प्रांतपाल। अपराधी को पकड़ने वाले को दोष प्राधिक बोला जाता था। भूमि की नाप करने वाले को प्रभातार बोला जाता था। जो कर अधिकारी होते थे कार्तिकेयपुर काल में या कत्यूरी काल में, उनको भोगपति या शौल्किक बोला जाता था। पशुओं से दूध आदि प्राप्त करने वाले को आभीर बोला जाता था। कार्तिकेयपुर काल में पैदल सेना का जो प्रमुख होता था उसको क्या बोला जाता था? तो उसे गौलमिक बोला जाता था। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तहसील स्तर की प्रशासनिक इकाई को क्या बोला जाता था कार्तिकेयपुर काल में? तो तहसील स्तर की जो प्रशासनिक इकाई होती थी उसे कर्मांत बोला जाता था और ये एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। नदी घाटों पर आगमन सुविधा एवं कर वसूली का कार्य कौन करता था? इसका नाम था नरपति। काम क्या था इसका? वसूली करना नदी घाटों पर और उसकी देखभाल करना कि लोगों को आने जाने में कोई दिक्कत ना हो। व्यक्तियों पर निगरानी रखने का काम कौन करता था? ये करता था वर्मपाल। राज्य के कृषि की उन्नति का ध्यान कौन रखता था? क्षेत्रपाल रखता था। भूमि के अभिलेख कौन रखता था? तो ये रखता था उपचारिक। ठीक है, जो उपचारिक नामक अधिकारी होता था ये भूमि के अभिलेखों को अपने पास संभाल कर रखता था। इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, खनिजों व वनों की रक्षा कौन करता था? तो ये करता था खंडपति। इसको भी याद करेंगे। तो कार्तिकेयपुर के ये कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी जिनको हमने देखा। और एक और चीज फ्रेंड, ये हमारी एक रिवीजन सीरीज है जिसमें हम सारे शॉर्ट नोट्स को यहाँ पे कवर कर रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट बुक्स की। अगर आप इन टॉपिक्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो ऑलरेडी हमारी अलग-अलग सीरीज हैं, आप उनको जाके वहां पे देख सकते हैं। लेकिन एग्जाम टाइम पे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो कहां से पढ़ें, कौन सी किताब को पढ़ें, तो सभी किताबों का मिक्सचर आपको यहाँ पे इस सीरीज में देखने को मिल जाता है रिविजन के तौर पे। अब हम हमारे तीसरे टॉपिक पर चलेंगे। दो टॉपिक हमने कर दिए, कत्यूरी राजवंश पढ़ लिया और उनके अधिकारियों को देख लिया। अब हम कुमाऊं के चंद राजवंश के बारे में बात करेंगे। सभी राजाओं की बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट हैं, उनसे केवल फैक्टों की बात करेंगे और फिर इनके टैक्सेस के बारे में, किलों के बारे में, प्रशासन के बारे में बात करेंगे। चलिए, चंद वंश का संस्थापक कौन था? देखिए, चंद वंश का संस्थापक सोमचंद था। चंद वंश की स्थापना कब हुई थी? सीधा क्वेश्चन। बद्रीदत्त पांडे कहते हैं चंद्रवंश की स्थापना 700 ईस्वी में हुई। एटकिंसन कहते हैं नौ सौ तिरपन में हुई। अजय सिंह रावत कहते हैं 1025 में हुई। जो सबसे ज्यादा उपयुक्त माना जाता है, जो आयोग मानता है, वो बद्रीदत्त पांडे को फॉलो करता है। 700 ईस्वी ज्यादातर आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो 700 ईस्वी में बद्रीदत्त पांडे के अनुसार ज्यादातर सही माना जाता है। तो चंद वंश की स्थापना 700 ईस्वी में मानी जाती है। सोमचंद इस वंश का संस्थापक था। ठीक है, माना जाता है कि शुरुआत में ये इतने शक्तिशाली नहीं थे, ये एक तरीके से यहाँ पर कौन थे, एक सामंत राजा यानी कि एक मांडलिक राजा के रूप में ये शासन करते थे। हालांकि जो इनकी डेट लाइन है, अगर हम इनके काल की बात करें, कत्यूरियों के साथ मैच नहीं खाती है, लेकिन फिर भी आपको इसी को लेकर पढ़ना है और इसी को लेकर के आपको सारे फैक्टों को याद करना है। ठीक है, सोमचंद को लेकर के दो तीन क्वेश्चन आपके बनते हैं, उन सबको देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन, चंद वंश का संस्थापक। इसको लेकर बहुत कंफ्यूजन होता है कि चंद वंश का संस्थापक सोमचंद है या तोहरचंद है, तो इसको आपने टिक नहीं करना है। आयोग सोमचंद को ही चंद वंश का संस्थापक मानता है। तोहरचंद इस वंश का तेईसवां राजा था। ठीक है, सोमचंद कहां से आया था? तो सोमचंद झूसी प्रयाग से आया था। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, पूछा गया है। सोमचंद किसका उपासक था? तो सोमचंद भगवान शिव का उपासक था। सोमचंद की राजधानी यानी कि चंद वंश की प्रारंभिक राजधानी कहां थी? तो चंद वंश की शुरुआती राजधानी चंपावत में थी। ठीक है, सोमचंद ने चंपावत में किले का निर्माण करवाया था जिसे हम राजबुंगा का किला कहते हैं। क्वेश्चन बनता है, राजबुंगा का किला कहां है? चंपावत। किसने बनवाया? सोमचंद ने बनवाया। ठीक है, ग्रामों में बूढ़ा और सयानों की नियुक्ति की शुरुआत किसने करी? तो ये भी शुरुआत करी थी सोमचंद ने। ठीक है, यानी गांवों में जो पंचायत व्यवस्था है कुमाऊं के अंदर, इसको शुरू करने का श्रेय भी चंदों को जाता है और चंदों में सोमचंद को जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर का है, पेपर में बना है। तत्कालीन डोटी नरेश कौन था? जब सोमचंद कुमाऊं में आया तो सोमचंद के समकालीन डोटी नरेश था जयदेव मल, और यही माना जाता है कि यही डोटी नरेश था जिसके अंडर में सोमचंद एक मांडलिक राजा के रूप में शासन करता था और इसको नियमित टैक्स देता था। चौथानी ब्राह्मणों की नियुक्ति किसने करी? तो चौथानी ब्राह्मणों की नियुक्ति सोमचंद ने करी थी। ठीक है, इसके अलावा चाराल का गठन किसने किया? चाराल यानी कि चार किलेदारों का गठन किया गया जिसमें बोरा, कार्की, तड़ागी और चौधरी शामिल थे। ये चार किलेदारों को नियुक्त किया था सोमचंद ने और इन्हीं किलेदारों को चाराल बोला जाता था। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, सोमचंद के द्वारा जो ये चाराल को गठन किया गया था, जो ये चार किलेदार नियुक्त किए गए थे, मूलतः ये लोग कहां के थे? तो ये आपके नेपाल के थे, इसको भी याद करेंगे। ठीक है, सोमचंद ने दूनकोट के राजा रावत राजा को पराजित किया था, ये भी बन सकता है, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, तो ये सोमचंद को लेकर के बिल्कुल टू द फैक्ट हमने यहां पर देखे। अब बात करेंगे आगे के राजाओं के बारे में। कुमाऊं में रेशम के कारखाने किसने लगवाए थे? तो कुमाऊं में रेशम के कारखाने इंद्रचंद ने लगवाए थे। इंद्रचंद चंद वंश का चौथा राजा था और इसी के काल में कुमाऊं में रेशम के कारखाने लगवाए गए थे। हम सभी जानते हैं रेशम सबसे पहले जो उत्पन्न हुआ था, सबसे पहले जब ये प्रोड्यूस हुआ, ये चाइना में हुआ था। चाइना से होते हुए ये जो रेशम था आपका नेपाल गया और फिर वहां से होते हुए ये भारत में आया। क्योंकि जो इंद्रचंद था इसके नेपाल के साथ जो वहां की रानी थी उनके साथ अच्छे संबंध थे, जिसकी वजह से जो चाइना का रेशम था नेपाल के थ्रू India में आया, कुमाऊं के अंदर आया। तो क्वेश्चन बनेगा, कुमाऊं में रेशम के कारखाने किसने लगवाए? इंद्रचंद ने लगवाए। और कई बार ऐसा क्वेश्चन भी बन जाता है रेशम के कारखानों से रिलेटेड कि इनमें से किस चंद राजा का चाइना के साथ व्यापारिक संबंध था, तो वो भी इंद्रचंद को ही माना जाता है, हालांकि डायरेक्ट नहीं था, नेपाल के माध्यम से था। ठीक है, जो रेशम बुनकर होते थे उनको पटुआ बोला जाता था, ठीक है। जो रेशम बुनकर होते थे, जब इसने रेशम के कारखाने लगवाए तो देश विदेशों से इसने रेशम बुनकरों को बुलवाया और उन्हीं को पटुआ बोला जाता था। और रेशम के अच्छे उत्पादन के लिए एक प्रथा उस समय प्रचलित हुई जिसे पटरंग वाली प्रथा बोला जाता था। पटरंग वाली प्रथा का संबंध किससे है? इसका संबंध है अच्छा रेशम उत्पादित करने से या ज्यादा रेशम उत्पादन से, ठीक है। तो पटरंग वाली प्रथा रेशम उत्पादन से संबंधित है। इसमें होता क्या था? तो जितना आप झूठ बोलेंगे उतना अच्छा रेशम होगा, उतना ज्यादा रेशम का उत्पादन होगा, इस प्रथा में माना जाता था। तो आपको झूठ फैलाना है, जितनी आप हो सके झूठी बातें आपको फैलानी है। किसके तहत? पटरंग वाली प्रथा। क्वेश्चन बनता है, इसको याद करेंगे। अगला है, खसों से पराजित होने वाला चंद राजा कौन था? तो खसों से पराजित हुआ था वीणा चंद। दो राजाओं के नाम आपने याद करने हैं, एक वीणा चंद और एक वीरचंद, ठीक है। वीणा चंद की बात करें, वीणा चंद का शासनकाल लगभग 856 के आसपास माना जाता है और वीरचंद के शासनकाल की बात करें तो ये लगभग 1065 से शुरू होता है। ये दोनों एक के बाद एक राजा बने थे, लेकिन अंतर यहां पर 200 सालों का है। कारण क्या है वो यहां पर आपको दिख रहा है। देखिए, खसों का जहां पर पराजित हुआ खसों से वीणा चंद, उसके बाद कुमाऊं के ऊपर चंदवंश खत्म हुआ थोड़े समय के लिए और लगभग 200 सालों तक खस शासन कुमाऊं में स्थापित हो गया। 200 सालों तक खस शासन चला। पहला खस राजा उसका नाम बीजड़ था, अंतिम खस राजा उसका नाम सौपाल था। इस सौपाल को वीरचंद ने पराजित किया और कुमाऊं में दोबारा से चंद वंश की स्थापना करी। तो दो क्वेश्चन, कौन खसों से हारा और किसने खसों को हराया, दोनों आपको याद करने हैं, ठीक है। खसों को किसने पराजित किया तो हमने देख लिया, वीरचंद ने किया। पुनः चंद वंश की स्थापना करी वीरचंद ने और इसमें इसका सहयोग करा इसके सेनापति श्री सोन खड़ायन ने। क्वेश्चन बन जाएगा, श्री सोन खड़ायन किसका सेनापति था? यह आपके वीरचंद का सेनापति था जिसने दोबारा से यहां पर चंद वंश की स्थापना करी थी, ठीक है। अशोक चल का आक्रमण कुमाऊं पर कब हुआ था? तो अशोक चल नेपाल का ये शासक था, इसने कुमाऊं पर आक्रमण किया था 1191 में। इसे आपने याद करना है, ठीक है। कौन था उस समय चंद राजा? नानकी चंद उस समय शासन कर रहा था। नानकी चंद जो 1177 से लेकर 1195 के काल में राजा था और उसी के काल में अशोक चल जो नेपाल का था उसने यहां पर आक्रमण किया था। इसे आपने याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, हर्षदेव जोशी चंद वंश का संस्थापक किसे मानते हैं? तो हर्षदेव जोशी के द्वारा चंद वंश का संस्थापक थोहर चंद को माना जाता है, लेकिन हम ऊपर क्लियर कर चुके हैं, थोहर चंद आपने याद नहीं करना। अगर हर्षदेव जोशी का नाम लेकर पूछेगा तो आप आपका यहां पर थोहर चंद कर देंगे।
एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर याद करना, एक इंपॉर्टेंट किताब है रिपोर्ट ऑन कुमाऊं और गढ़वाल। इस किताब के रचयिता है डब्ल्यू फ्रेजर, और डब्ल्यू फ्रेजर भी थोहर चंद को ही चंद वंश का संस्थापक मानते हैं। इसको भी याद करना है, पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भीमताल में किले का निर्माण किसने करवाया था? तो भीमताल में किले का निर्माण त्रिमल चंद ने करवाया था। भीमताल आप जानते हैं नैनीताल में है। नैनीताल को पूर्व काल में छकाता बोला जाता था, छकाता परगना के अंतर्गत ये आता था और चंद राजा त्रिमल चंद ने छकाता परगने को जीता और यहां पर भीमताल में एक किले का निर्माण करवाया था, ठीक है। पहला चंद शासक जिसने अपने अभिलेख उत्कीर्ण करवाए कौन था? तो अपने अभिलेख यानी चंद वंश का प्राचीनतम जो हमें अभिलेख मिला है वो किसका मिला है? तो वो हमें अभय चंद का मिला है। इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। चंद वंश का प्राचीनतम अभिलेख ये हमें लगभग 1360 का अभिलेख है, अभय चंद का अभिलेख है और चंद वंश का सबसे प्राचीनतम, सबसे पहला अभिलेख इसे माना जाता है, ठीक है। दिल्ली जाने वाला पहला चंद राजा कौन था? तो दिल्ली जाने वाला पहला चंद राजा गरुड़ ज्ञानचंद था। गरुड़ ज्ञानचंद को ज्ञानचंद प्रथम भी बोला जाता है। तो ज्ञानचंद प्रथम या गरुड़ ज्ञानचंद दिल्ली जाने वाला पहला चंद राजा था। दिल्ली में गया, उस समय दिल्ली में फिरोज शाह तुगलक शासन कर रहा था। फिरोज शाह तुगलक ने इसे गरुड़ की उपाधि दी थी। क्वेश्चन बनता है, ज्ञानचंद प्रथम को गरुड़ की उपाधि किसने दी? फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है, इसको भी याद करेंगे। चंदों का जो राज्य चिन्ह था, आगे हम पढ़ेंगे, चंद राजाओं का राज्य चिन्ह गाय था, ये पेपर में पूछा गया है। लेकिन जो ये गरुड़ ज्ञानचंद था, इसका राज्य चिन्ह भी गरुड़ था, ठीक है, इसको भी ध्यान करेंगे, ठीक है। सर्वाधिक अवधि तक रहने वाला चंद राजा भी कौन था? गरुड़ ज्ञानचंद। ये लगभग आपका 1374 में शासक बन जाता है और लगभग 1419 तक, यानी कि लगभग 45 से 46, क्योंकि कहीं पर 1420 है इस तरीके से, तो 45 से 46 सालों तक ये राजा बना रहता है। सबसे लंबी अवधि तक राज करने वाला चंद राजा कौन है? गरुड़ ज्ञानचंद है, ठीक है। इसके सेनापति का क्या नाम था? तो सेनापति था इसका नीलू कठायत, ठीक है। नीलू कठायत को लेकर क्वेश्चन बनते हैं, काफी प्रतापी इसका ये सेनापति था जिसकी हत्या खुद गरुड़ ज्ञानचंद करवाता है, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। इसने नीलू कठायत को कुमैया खिल्लत की उपाधि दी थी। क्वेश्चन बनेगा नीलू कठायत को, पहला क्वेश्चन किसका सेनापति था? गरुड़ ज्ञानचंद। और नीलू कठायत को कुमैया खिल्लत की उपाधि किसने दी? गरुड़ ज्ञानचंद। हत्या किसने करवाई? गरुड़ ज्ञानचंद, ठीक है।
नेक्स्ट है, बालेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जो चंपावत में बालेश्वर मंदिर है, कहा जाता है इसका निर्माण या कहें इसका जीर्णोद्धार की बात करें, उद्यान चंद ने करवाया था, ठीक है। उद्यान चंद ने इस मंदिर का निर्माण या जीर्णोद्धार शुरू तो करवा दिया था, लेकिन पूरा नहीं कर पा पाया। जल्द ही इसकी मृत्यु हो जाती है। बहुत छोटा इसका कार्यकाल था, 1420 में राजा बनता है, 1421 में इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। इसके कार्य को पूरा करवाता है इसका पोता विक्रमचंद। इसको आपने याद करनी है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, पूछा जाता है यहां से भी। समस्त जातियों की एक सेना बनाने वाला चंद शासक कौन था? तो समाज में जितने भी लोग थे सभी की मिलाकर एक बड़ी सेना तैयार करी थी भारती चंद ने। क्यों तैयार करी थी? क्योंकि इसने डोटी से 12 वर्ष युद्ध लड़ा था। हमने ऊपर बात करी जो सोमचंद था, सोमचंद से लेकर के भारती चंद से पहले तक के सभी राजा डोटी के नरेश के अधीन थे, उसको टैक्स देते थे। लेकिन भारती चंद स्वतंत्र होना चाहता था। 1437 में यह राजा बनता है और 1450 तक यह गद्दी पर रहता है, ठीक है। इसने डोटी पर आक्रमण किया। आक्रमण करने के लिए इसने समस्त जातियों की एक सेना का निर्माण किया। डोटी पर इसने आक्रमण किया, 12 वर्षीय युद्ध लड़ा और फिर वहां से इसने डोटी के राजा को पराजित किया और पहला स्वतंत्र शासक बना। तो क्वेश्चन बनेगा, चंद वंश का पहला स्वतंत्र शासक कौन था? आप बताएंगे भारती चंद था। 12 वर्षीय युद्ध किसने लड़ा? भारती चंद ने। समस्त जातियों की एक सेना बनाने वाला, या फिर इनमें से किस राजा की सेना में समाज के या समस्त जातियों के लोग थे? भारती चंद, ठीक है। जब इसने डोटी पर आक्रमण किया उस समय डोटी का नरेश जयमल था। इसको भी याद करेंगे, पूछा जाता है, ठीक है। जयमल को कहीं पर यक्षमल भी लिखा गया है, इसको भी याद करना है, ठीक है। जयमल था, जब हमने ऊपर बात करी सोमचंद के काल में, जब सोमचंद यहां पर आया था, चंदवंश की स्थापना हुई, तब कौन था? तब जयदेव मल था और अब जयमल था, ठीक है। नायक जाति की उत्पत्ति इसी के काल में होती है, भारती चंद के काल में, जिसका कारण चंद सैनिक माने जाते हैं, ठीक है। इसको भी आपने याद रखना है, पूछा जा चुका है पेपर में कि नायक जाति की उत्पत्ति का कारण कौन थे, तो चंद सैनिक थे, ठीक है। प्रसिद्ध वीरांगना भागा धौनियान के साथ द्वंद्व युद्ध का विवरण मिलता है भारती चंद का। क्वेश्चन बनेगा, जो प्रसिद्ध कुमाऊं की एक वीरांगना है भागा धौनियान, इनके साथ जो द्वंद्व युद्ध है इसका विवरण या इसकी जानकारी हमें किसके साथ मिलती है, कौन से चंद राजा के साथ? भारती चंद के साथ, ठीक है। चंदों का पहला भूमि बंदोबस्त किसने करवाया था? देखिए, चंद राजाओं में पहला भूमि बंदोबस्त रतन चंद के द्वारा करवाया गया था। रतन चंद भारती चंद का बेटा था। भारती चंद के बाद ये गद्दी पर बैठता है। हालांकि भारती चंद की मृत्यु होती नहीं है, जो हमने बात करी ना 1450 में वो गद्दी से हट जाता है, उसकी मृत्यु नहीं होती है, वो रतन चंद को राजा बना देता है, क्योंकि रतन चंद ने इसकी काफी मदद करी थी डोटी को जीतने में।
अब हुआ ये कि चंद राजा पहले छोटे से एरिया में शासन कर रहे थे, अब इन्होंने डोटी को भी अपने अधिकार में ले लिया, तो अब इनको भूमि बंदोबस्त की आवश्यकता पड़ी और चंद राजाओं में पहला भूमि बंदोबस्त रतन चंद ने किया। यह क्वेश्चन पेपर में बन जाता है, ठीक है। प्रथम चंद शासक जिसने गढ़वाल पर आक्रमण किया था, तो गढ़वाल पर आक्रमण करने वाला पहला चंद राजा कीर्ति चंद था, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। कीर्ति चंद 1488 में राजा बनता है और 1503 तक रहता है। इससे पहले के जितने सारे चंद राजा थे, जैसे हमने बात करी भारती चंद से पहले सब डोटी के अधीन थे, उसको टैक्स देते थे। लेकिन जब भारती चंद स्वतंत्र हो गया, उसके बाद आत्मचंद आया, उसने भी क्या करा, रतन चंद आया, रतन चंद ने आके भूमि बंदोबस्त कर दिया, प्रशासनिक में उसने सारा काम किया। हालांकि रतन चंद के काल में डोटी में फिर से विद्रोह हुआ था, नागमल्ल ने वहां पर विद्रोह किया था, लेकिन उसने उसको भी दबा दिया था, वापस डोटी को अपने अधिकार में कर दिया था, ठीक है। लेकिन उसके बाद रतन चंद के बाद राजा बनता है कीर्ति चंद। अब चंद वंश गढ़वाल की तरफ एक्सपेंशन के बारे में सोचते हैं, विस्तार के बारे में सोचते हैं। गढ़वाल पर पहला आक्रमण करने वाला चंद राजा कीर्ति चंद था और इस समय गढ़वाल का राजा कौन था? इस समय गढ़वाल का राजा था अजयपाल, ठीक है। पहले युद्ध में कीर्तिचंद अजयपाल को पराजित कर देता है, चौदह सौ इक्यानवे में यह हुआ था। अगले साल दोबारा से अजयपाल जो है वो अब कीर्तिचंद पर अटैक करेगा और इस युद्ध में अजयपाल कीर्तिचंद को पराजित कर देता है। तो चंद वंश का पूछेगा पहला राजा जिसने गढ़वाल पर आक्रमण किया कीर्तिचंद, गढ़वाल का पूछेगा पहला राजा जिसने कुमाऊं पर आक्रमण किया तो अजयपाल, ठीक है। चलिए, सूरवंश के विद्रोही खवास खान को किसने शरण दी थी? सूरवंश का एक विद्रोही खवास खान, ये भागकर उत्तराखंड में आया, कुमाऊं में गया और इसे शरण दी थी माणिक चंद ने। इसका नाम भी आपने याद करना है। माणिक चंद का उल्लेख हमें अब्दुल्ला की किताब तारीख ए दाऊदी में देखने को मिलता है, क्वेश्चन बन सकता है। वह चंद राजा जो राजधानी आलमनगर ले गया था, तो आलमनगर यानी अल्मोड़ा की बात हो रही है। अल्मोड़ा राजधानी ले जाने वाला कौन था? भीष्म चंद था। इसने अल्मोड़ा में खगमरा किले का निर्माण भी करवाया। यह क्वेश्चन भी बनता है, अल्मोड़ा में खगमरा किले का निर्माण किसने करवाया था? भीष्म चंद ने करवाया था। हालांकि पूरी राजधानी ये स्थापित नहीं कर पाया, उसी से पहले एक खस सरदार था जिसका नाम था गजूबा, वो इसकी हत्या कर देता है। तो इसको भी आपने याद करना है। लेकिन राजधानी कौन लेकर गया? यहां पर भीष्मचंद लेकर गया और खगमरा किले का निर्माण इसने करवाया। लाल मंडी किले का निर्माण किसने करवाया था? तो अल्मोड़ा में लाल मंडी किला है, इसका निर्माण बालो कल्याण चंद ने करवाया।
भीष्मचंद के बाद ये गद्दी पर बैठता है। भीष्मचंद जिसने राजधानी ट्रांसफर तो कर दी थी लेकिन पूरी बना नहीं पाया। राजधानी बनती कब है चंद वंश की? अल्मोड़ा ये बनती है बालो कल्याण चंद के काल में, इसको भी आपने याद करना है। और इसी ने वहां पर लाल मंडी किले का निर्माण भी करवाया, इसको भी याद करेंगे। इसके अलावा नीलपोखर में महल का निर्माण, जिसे वर्तमान में पलटन बाजार कहा जाता है, इसका निर्माण भी बालो कल्याण चंद ने करवाया था। ठीक है, तो दो इंपॉर्टेंट आपको याद करने हैं, नीलपोखर में महल और लाल मंडी का किला। और अल्मोड़ा राजधानी कब बनी? इसी के काल में पंद्रह में। ठीक है, किसके शासन काल में हुसैन खां टुकड़िया ने तराई क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? तो किसके शासन काल में किया था? यह किया था रुद्रचंद के काल में। ठीक है, अकबर से रुद्रचंद की भेंट कब होती है, कहां होती है? तो अकबर और रुद्रचंद ये दोनों समकालीन थे। रुद्रचंद और अकबर की मुलाकात 1588 में होती है और ये मुलाकात लाहौर में होती है। इसे आपने याद करना है, जगह पूछी जाती है। तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन, रुद्रचंद ने अकबर की अधीनता कब स्वीकार करी? तो इसने स्वीकार करी पंद्रह में। उसके बाद अगले ही साल 1588 में ये अकबर से मिला। और तीसरा क्वेश्चन कहां पर मिला? लाहौर में मिला। ठीक है, रुद्रचंद ने अकबर को तिब्बती याक, कस्तूरी, घोड़े आदि तोहफे में दिए थे। तो इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, नागौर की लड़ाई में हिस्सा लिया। जब ये अकबर से मिलने गया तो फिर अकबर के कहने पर इसने नागौर की लड़ाई में भी हिस्सा लिया। यहां पर इसने काफी ज्यादा वीरता दिखाई, जिससे अकबर इससे काफी ज्यादा खुश हुआ और फिर इसे तराई का सूबेदार वो नियुक्त कर देता है। फिर ये वापस आता है तराई भाबर में और ये फिर रुद्रपुर की स्थापना करता है। इसको भी आपने याद करना है। रुद्रचंद के सेनापति का क्या नाम था? रुद्रचंद का एक प्रसिद्ध सेनापति था जिसका नाम था पुरुषोत्तम पंत। इसे पुरखू पंत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इसी पुरुषोत्तम पंत की मदद से रुद्रचंद ने सिरा जीता था। ठीक है, रुद्रचंद का जो पिता था बालो कल्याणचंद, वो सिरा राज्य चाहता था, लेकिन सिरा राज्य उसे मिला नहीं। ठीक है, क्यों नहीं मिला, बहुत लंबी कहानी है। ऑलरेडी हम इसको जब हमने चंदवंश पढ़ा है एक मास्टर वीडियो में, उसमें मैं आपको बता चुका हूं। तो जो बालो कल्याण चंद था वो सिरा जीतना चाहता था लेकिन नहीं जीत पाया। रुद्रचंद की मदद करी सिरा जीतने में इसके सेनापति पुरुषोत्तम पंत ने। इसका नाम आपने याद करना है। ठीक है, किस युद्ध में पुरुषोत्तम पंत मारा गया? तो पुरुषोत्तम पंत आपके ग्वालदम के युद्ध में मारा गया, जिसे बधानगढ़ का युद्ध भी कहते हैं। ग्वालदम का युद्ध या बधानगढ़ का युद्ध 1581 में लड़ा गया। यह युद्ध रुद्रचंद और साथ में जो गढ़वाल का राजा था बलभद्र शाह और सुकालदेव, इनके बीच आपस में लड़ा गया। यानी एक तरफ रुद्रचंद था और दूसरी तरफ आपके बलभद्र शाह और सुकालदेव थे।
सुकाल देव को अंतिम कत्यूरी माना जाता है, अंतिम कत्यूरी शासक माना जाता है, इसको भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। हालांकि शक्तिशाली में कौन है? ब्रह्मदेव को माना जाता है, लेकिन अंतिम कत्यूरी राजाओं में शुकाल देव का नाम भी आपको याद करना है, ठीक है। इसकी हत्या रुद्रचंद ही करता है इसी युद्ध के बाद। इसी युद्ध में इसका सेनापति पुरुषोत्तम पंत माना मारा जाता है, इसे आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, इसके साम्राज्य का वर्णन विलियम फिंच ने किया है। तो विलियम फिंच ने रुद्रचंद के साम्राज्य के बारे में जानकारियां दी हैं। युवाओं को संस्कृत शिक्षा के लिए बनारस और कश्मीर किसने भेजा था? रुद्रचंद ने भेजा था। रुद्रचंद द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है? तो इसने एक ग्रंथ की रचना करी, त्रिवेणिक धर्म निर्णय जिसको बोला जाता है। इसके अलावा उषा रुद्र गोदिया और एक इसने पक्षी आखेट पर रचना करी जिसे सैनिक शास्त्र बोला जाता है। ये सारी रचनाएं रुद्रचंद की हैं। अल्मोड़ा में मल्ला महल का निर्माण किसने करवाया था? तो अल्मोड़ा में मल्ला महल का निर्माण रुद्रचंद ने ही करवाया था, ठीक है। इसके काल में सामान्य जनता के लिए पौड़ी पंद्रह विस्वा बोला जाता था। यह क्वेश्चन भी बन सकता है, रुद्रचंद के काल में सामान्य जनता को क्या बोला जाता था? पौड़ी पंद्रह, कहीं पर पंद्रह है कहीं पर पंद्रह है, तो पौड़ी पंद्रह विस्वा इसको बोला जाता था, ठीक है। गढ़वाल पर सात बार असफल आक्रमण करने वाला चंद राजा कौन था? यह था लक्ष्मीचंद। लक्ष्मीचंद ने गढ़वाल के ऊपर सात बार असफल आक्रमण किया। उस समय गढ़वाल का राजा मानशाह था। मानशाह के ये समकालीन था। सात बार इसने गढ़वाल पर आक्रमण किया, सातों बार ये मानशाह से पराजित हुआ। इससे संबंधित किला है आपका श्यालबुंगा का किला। क्वेश्चन बनता है जैसे राजबुंगा का किला किससे रिलेटेड है? सोमचंद से। इसी प्रकार श्यालबुंगा का किला लक्ष्मीचंद से संबंधित है। इसका उपनाम था लखुली बिराली। लखुली बिराली उपनाम से किसे जाना जाता है? लक्ष्मीचंद को जाना जाता है, क्योंकि ये जब मुगलों के सामने जाता था, कहा जाता है कि उनके सामने ये पूरी भीगी बिल्ली बनकर रहता था, इसलिए इसे लखुली बिराली के नाम से भी जाना जाता है। निवावली और बिष्टावली नामक कचहरियों का निर्माण इसी के काल में हुआ था। तो दो कचहरी, एक निवावली और बिष्टावली। पहली बात तो यही पूछ लेगा कि निवावली और बिष्टावली क्या हैं, क्या ये कर हैं, क्या ये भूमि के प्रकार हैं, क्या हैं? ये आपकी कचहरियां हैं, ठीक है। जो निवावली थी ये सामान्य जनता के लिए थी और जो बिष्टावली थी ये सैनिक मामलों के लिए थी, ठीक है। इनका निर्माण इसी के काल में होता है, ठीक है। बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने करवाया? तो इसी लक्ष्मी चंद ने करवाया, ठीक है। कहा जाता है कि सात बार इसने गढ़वाल पर आक्रमण किया, सातों बार यह पराजित हो गया। 1602 में ये बागनाथ मंदिर में गया, यहाँ का इसने जीर्णोद्धार करवाया, पूजा पाठ किया और उसके बाद इसने आठवीं बार ट्राई किया गढ़वाल के ऊपर अटैक का, और तब इसको थोड़ी सी जीत वहां पर मिली। जब इसने आठवीं बार जब आक्रमण किया तो जो गढ़वाल का सेनापति था जिसका नाम था खतर सिंह, उसकी इसने हत्या कर दी। उस युद्ध में खतर सिंह मारा गया। तो एक छोटी सी विजय इसको मिली क्योंकि लगातार सात बार यह हार रहा था। उस विजय को इसने इतने बड़े उत्सव के रूप में मनाया। कुमाऊं के अंदर खतड़वा त्यौहार की इसने शुरुआत करी और आज भी कुमाऊं में खतड़वा त्यौहार मनाया जाता है। पशुओं का एक प्रमुख त्यौहार के रूप में उसे मानते हैं। खतड़वा त्यौहार की शुरुआत लक्ष्मी चंद के काल में ही हुई थी, इसको भी आपने याद करना है। और क्यों हुई थी? जो गढ़वाल का सेनापति था खतर सिंह, उसकी मृत्यु के बाद, ठीक है, जब इसने आठवीं बार आंशिक विजय इसको मिली थी, ठीक है। जहांगीर से इसने भेंट करी थी। जहांगीर से मुलाकात करने वाला चंद राजा कौन था? तो वो था आपका लक्ष्मी चंद। तुजुक ए जहांगीरी में हमें लक्ष्मी चंद का नाम मिल जाता है। कुमाऊं का धृतराष्ट्र किसे बोला जाता है? कुमाऊं का धृतराष्ट्र बोला जाता है शक्ति गुसाई को। शक्ति गुसाई कौन था? शक्ति गुसाई कभी चंद वंश का राजा नहीं बना, ये आपके लक्ष्मी चंद का बड़ा भाई था। रुद्रचंद के दो प्रमुख बेटे थे। बड़ा वाले बेटे का नाम था शक्ति गुसाई। ये जन्म से ही अंधा था, इसीलिए इसे कुमाऊं का धृतराष्ट्र बोला जाता है। अब अंधे को तो राजा नहीं बना सकते थे, तो छोटा बेटा जो लक्ष्मी चंद था वो गद्दी पर बैठता है। लेकिन कहा जाता है कि राजा भले ही उस समय लक्ष्मी चंद था, लेकिन जो सारी नीतियां बनती थी, जो सारा प्रशासनिक कार्य चलता था, वो शक्ति गुसाई के द्वारा ही चलता था। यह भी बोला जाता है कि जो उसके टाइम पे जो हमने ऊपर कचहरियां देखी बनी वो लक्ष्मी चंद के काल में, लेकिन उसका श्रेय भी शक्ति गुसाई को जाता है। इसके अलावा जो जूलिया और सिरती नामक टैक्स थे, सबसे पहले वो भी शक्ति गुसाई के ही दिमाग की उपज थे। ये सारी चीजें आपको याद करनी है। काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति था लक्ष्मी चंद के काल में, ठीक है। कुमाऊं का धृतराष्ट्र इसको बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, क्षय रोग से मरने वाला चंद राजा कौन था? तो टीबी से मरने वाला चंद राजा था दिलीप चंद। इंपॉर्टेंट ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी सीक्वेंस में हम पढ़ रहे हैं तो सभी राजा जो आएंगे उनसे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे उनको देखते हुए चलेंगे। मल्ला महल के दरवाजों का निर्माण किसने करवाया था? मल्ला महल का निर्माण करवाया था रुद्रचंद ने, और इसके जो दरवाजे थे, द्वार थे, इनका निर्माण विजय चंद के द्वारा करवाया गया था। विजय चंद दिलीप चंद के बाद गद्दी पर बैठा था, ठीक है। जब विजय चंद गद्दी पर बैठा तो विजय चंद के काल में यह केवल नाम मात्र का राजा था। इसके टाइम पे दो व्यक्ति इंपॉर्टेंट थे, एक का नाम था आपके शकराम कार्की और एक था पीरू गुसाई, और एक और तीसरा व्यक्ति था जिसका नाम था विनायक भट्ट। इन तीनों के हाथों में वास्तविक सत्ता थी और इन्हीं की कठपुतली के रूप में काम करता था विजय चंद। लेकिन बाद में जब विजय चंद अपने अनुरूप काम करने लगा, इन तीनों को असुरक्षा महसूस होने लगी कि राजा हमारे हाथ से अब जा रहा है, तो इन्होंने विजय चंद की हत्या करवा दी थी, ठीक है।
जागेश्वर में किस चंद राजा की मूर्ति है? तो जागेश्वर में आपको त्रिमल चंद की मूर्ति देखने को मिलती है, साथ में दीपचंद की मूर्ति भी जागेश्वर से आपको मिलती है। दोनों राजाओं का नाम याद करेंगे कि जागेश्वर के मंदिरों में किस राजा की मूर्ति मिलती है, त्रिमल चंद और दीपचंद की। ठीक है, यहां पर हम केवल जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको कवर करते हुए चल रहे हैं। अगर आप पूरे चंद्रवंश को स्टोरी के रूप में पढ़ना चाहते हैं, स्टोरी के रूप में सुनना चाहते हैं, काफी वो आपका इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसको आप देख सकते हैं। उम्मीद है कई सारे फ्रेंड्स ने ऑलरेडी देख भी लिया होगा। हम केवल चंद्रवंश के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको यहां पर कवर कर रहे हैं क्विक रिवीजन के लिए। अगला जो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको त्रिमल चंद से याद रखना है, पहला तो यही जागेश्वर में इसकी मूर्ति है। दूसरा, महीपति शाह से इसने कोसी का युद्ध किया था। कोसी का युद्ध 1635 में होता है त्रिमलचंद और महीपति शाह के मध्य में, और इसी युद्ध में महीपति शाह वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। इसको भी याद करना है, महीपति शाह का निधन किस युद्ध में हुआ? कोसी के युद्ध में। किसके साथ हुआ था? त्रिमलचंद के साथ। ठीक है, कुमाऊं में जजिया कर किसने लगवाया था? तो कुमाऊं में जजिया कर लगाने वाला राजा था बाज बहादुर चंद। बाज बहादुर चंद की बात करें तो शाहजहां के समकालीन था, औरंगजेब के समकालीन था। शाहजहां के दरबार में यह गया था। शाहजहां ने इसको बहादुर की उपाधि दी, इसका नाम वैसे बाजा चंद था। ठीक है, तो बाजा चंद को बहादुर की उपाधि दी, बाज बहादुर के नाम से यह जाने जाने लगा। और फिर उसने अपने दरबार को, जो मुगल दरबार था, उसके समान बनाने का प्रयास किया। खुद को मुगलों की तरह इसने बनाने का प्रयास किया। और उसी क्रम में क्योंकि औरंगजेब ने जजिया कर दोबारा से शुरू कर दिया था, इसने भी कुमाऊं में जजिया कर लगाना शुरू कर दिया। क्वेश्चन बनता है, कुमाऊं में सबसे पहले जजिया किसने लगाया? बाज बहादुर चंद ने। ठीक है, तराई पुनः प्राप्ति के लिए ये शाहजहां से मिलने गया था। जैसा हमने बात करी तो शाहजहां से मिलना गया, शाहजहां ने इसको बहादुर की उपाधि दी, इसे तराई का जिम्मेदार नियुक्त किया, इसने आकर फिर तराई का प्रबंधन किया और फिर बाजपुर की स्थापना इसने करी। ठीक है, बधानगढ़ से नंदा देवी की मूर्ति लाया अल्मोड़ा के मल्ला महल में। बधानगढ़ पर इसने हमला किया, वहां से नंदा देवी की प्रतिमा ये कुमाऊं में लेकर आया और अल्मोड़ा में जो मल्ला महल था उसमें इसने इस प्रतिमा को स्थापित किया। इसको भी याद करेंगे। इसके अलावा कौन दूसरा राजा था जो बधानगढ़ से नंदा देवी की मूर्ति लाया था? इसका नाम था ज्ञानचंद द्वितीय। ठीक है, ज्ञानचंद द्वितीय भी वहां से मूर्ति लेकर आया था, वो स्वर्ण प्रतिमा लाया था, ये भी लाया था, इसको भी याद करेंगे। हुणों को इसने पराजित किया, ताकलखाल किले को इसने जीता और हुणों पर सीरती कर लगाया। तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हुणों को पराजित करने वाला, ताकलखाल किले को जीतने वाला। ताकलखाल किला जो था वो उस समय व्यापार का प्रमुख केंद्र था। जो तिब्बत के साथ व्यापार होता था भोटिया लोगों का, जो इधर के लोग थे कुमाऊं के, वो इसी किले के माध्यम से होता था।
तो यहाँ पर हूण जो थे ये काफी ज्यादा परेशान कर रहे थे और इसके अलावा जो यात्रा के लिए भी जो लोग जाते थे उनको भी काफी ज्यादा परेशान कर रहे थे हूण। तो इनको पराजित किया बाज बहादुर चंद ने, ताकलखाल किले पर कब्जा किया, हूणों के ऊपर इसने सिरती कर लगा दिया था। सिरती कर क्या था? एक प्रकार का नगद टैक्स, ठीक है। मानसरोवर यात्रियों के लिए गूंट भूमि दान देने की इसने शुरुआत करी। जो मानसरोवर की यात्रा पर जाते थे यात्री, उनके लिए इसने गूंट भूमि, गूंट भूमि क्या होती थी? ऐसी भूमि जिससे जो भी आय होगी, जो भी राजस्व जिससे मिलेगा, वो मंदिरों की देखभाल के लिए होगा या मंदिर के जो यात्री हैं, जो पुजारी हैं, उनके लिए उसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। तो ये मानसरोवर यात्रियों के लिए गूंट भूमि दान देने की शुरुआत भी किसने करी थी? इसी राजा ने करी थी, ठीक है। बागेश्वर में पिननाथ मंदिर और भीमताल में भीमेश्वर मंदिर का निर्माण भी बाज बहादुर चंद ने करवाया। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बाज बहादुर चंद को लेकर पूछा जाता है, पिथौरागढ़ में एक हथिया देवाल का निर्माण इसी राजा ने करवाया था। इस एक हथिया देवाल की बनावट एलोरा के कैलाश मंदिर जैसी है, इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनता है। इसे कुमाऊं का बलबन भी बोला जाता है। कुमाऊं का बलबन इसको क्यों बोला जाता है? देखिए, जब लक्ष्मीचंद गद्दी से हटा, लक्ष्मीचंद के बाद दिलीप चंद राजा बना, उसकी भी जल्दी मृत्यु हो गई क्षय रोग से। उसके बाद विजयचंद राजा बना, उसकी भी हत्या हो गई। फिर आया त्रिमल चंद, त्रिमल चंद भी उस तरीके से शक्तिशाली राजा नहीं बन सका, वो भी सारा टाइम डर डर के ही जिया कि कब उसकी भी हत्या कर दी जाए, ठीक है। तो उसके काल में जो चंद वंश था पूरी तरीके से हिल चुका था। चंद वंश को वापस से मजबूत करने का कार्य किसने किया? बाज बहादुर चंद ने। ठीक वैसे ही जैसे जब दिल्ली सल्तनत चल रही थी, इल्तुतमिश के बाद लगातार राजा बनते रहे, जाते रहे, रजिया सुल्तान बनी, रुकनुद्दीन फिरोज बना, लगातार बनते रहे। लेकिन जो गुलाम वंश था, जो दिल्ली सल्तनत का पहला वंश था, शक्तिशाली दोबारा से कब हुआ इल्तुतमिश के बाद? जब बलबन राजा बना। इसीलिए जो आपका बाज बहादुर चंद है, इसे कुमाऊं का बलबन भी बोला जाता है। इसका छायाचित्र न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन म्यूजियम में रखा गया है। ये क्वेश्चन पेपर में बन सकता है, किस चंद राजा का एक फोटो न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन म्यूजियम में है? बाज बहादुर चंद का। बूढ़ा अत्याचारी शासक इसे ही बोला गया है। देखिए, इसने धर्म के काफी सारे काम किए। जो हूण थे, जो व्यापारियों को परेशान करते थे, मानसरोवर यात्रियों को परेशान करते थे, उनको पराजित किया, उन पर टैक्स लगाया। जो मानसरोवर यात्री थे उनके लिए गूंट भूमि दान करी। तो धार्मिक कार्य इसने काफी किए। लेकिन जब ये बूढ़ा हुआ अपने अंतिम समय में, इसने फिर अत्याचार करने शुरू कर दिए और इसीलिए इसे बूढ़ा अत्याचारी शासक भी बोला जाता है। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, अल्मोड़ा में पार्वतीश्वर और त्रिपुरा सुंदरी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? त्रिपुरा सुंदरी मंदिर कहाँ है? अल्मोड़ा में, और पार्वतीश्वर मंदिर भी आपके अल्मोड़ा में है। इस मंदिर का निर्माण उद्योग चंद ने करवाया था। ठीक है, उद्योग चंद की बात करते हैं तो इसे तपस्वी शासक बोला जाता है। ठीक है, पूछेगा किस चंद राजा को तपस्वी शासक बोला जाता है? उद्योग चंद को बोला जाता है। किसने बोला था? तो एक प्रसिद्ध इतिहासकार हैं रुद्रदत्त पंत, इन्होंने ही इसे तपस्वी शासक बोला था। डोटी के राजा देवपाल से इसने खैरागढ़ी की संधि करी थी। यह क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, डोटी पर आक्रमण करने वाला पहला चंद राजा था भारती चंद, हमने ऊपर पढ़ा। डोटी पर दूसरा आक्रमण करने वाला जो राजा था वो था आपका उद्योग चंद, इसको भी आपने याद करना है। उस समय डोटी में देवपाल शासन कर रहा था, इसको इसने पराजित किया, इसके साथ एक संधि करी जिसे हम खैरागढ़ी की संधि कहते हैं। क्वेश्चन बनता है खैरागढ़ी की संधि कब हुई और किस किस के बीच हुई? उद्योग चंद देवपाल के बीच हुई, 1688 में हुई थी। ठीक है, इसको भी याद करेंगे। ऊपर हमने बात करी थी भारती चंद के बारे में और उसके बाद उसके बेटे रतन चंद के बारे में, और हमने देखा था कि रतन चंद भी डोटी में गया था, नागमल ने जब विद्रोह किया था, वो आक्रमण नहीं था। भारती चंद उसी समय डोटी को जीत कर आया था, वहां पर अपना सामंत नियुक्त करके आया था, लेकिन नागमल ने आवाज उठाई तो रतन चंद केवल वो जो आपका विद्रोह था उसे दबाने गया था, अटैक नहीं था कि कोई दूसरी सत्ता वहां पर स्थापित थी और उसे पराजित करने गया हो, जैसे भारती चंद गया था और जैसे यहां पर दूसरा राजा उद्योग चंद जाएगा। तो दूसरा राजा उद्योग चंद आपने टिक करना है, रतन चंद को टिक नहीं करना है। ठीक है, कुमाऊं में स्थायी छावनियों की स्थापना किसने करवाई? तो यह भी किसने करवाई थी? उद्योग चंद ने। यह भी क्वेश्चन पेपर में बनता है। कत्यूर में बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देखिए, बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण कत्यूर में ज्ञानचंद द्वितीय ने करवाया था। ठीक है, वही ज्ञानचंद द्वितीय जिसने 1699 में बधानगढ़ को लूटा और जैसा हमने ऊपर बात करी नंदा देवी की स्वर्ण प्रतिमा ये गढ़वाल से कुमाऊं लेकर चला गया। इसी के द्वारा कत्यूर घाटी में बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण भी करवाया गया था। ठीक है, इसी ज्ञानचंद द्वितीय के साथ फतेहपति शाह का युद्ध होता है, दुधौली का युद्ध जिसको हम कहते हैं, 1703 में यह युद्ध लड़ा गया था। ठीक है, कुमाऊं का स्वर्ण काल किसके काल को कहा जाता है? तो कुमाऊं का स्वर्ण काल जगतचंद के काल को कहते हैं। चंदवंशीय राजा जगतचंद के काल को कुमाऊं का स्वर्ण काल बोला जाता है। 1708 से लेकर 1720 तक ये राजा रहा था और इसी के बाद चंद वंश का पतन शुरू हो जाता है। तो चंद वंश का जो स्वर्ण काल माना जाता है वो जगतचंद के काल को माना जाता है, 1708 से लेकर 1720 तक। ठीक है, जुए पर टैक्स लगाने वाला राजा कौन था? तो जुए पर कर लगाने वाला पहला शासक भी जगत चंद था। चेचक से मरने वाला चंद राजा भी कौन था? जगत चंद था। ठीक है, हजार गायें इसने दान करी थी, तो हजार गायें दान करने वाला भी कौन था? जगत चंद था। जगत चंद ने फतेहपति शाह को पराजित किया था पूरे गढ़वाल यानी कि श्रीनगर पर, जो कि गढ़वाल की राजधानी थी, श्रीनगर पर इसने अधिकार कर लिया था। लेकिन फिर इसने किसी ब्राह्मण को वो दान में दे दिया और उस ब्राह्मण ने वापस फतेहपति शाह को दे दिया। तो क्वेश्चन बनता है, फतेहपति शाह को पराजित कर श्रीनगर पर किसने अधिकार कर लिया था? जगत चंद ने कर लिया था। ठीक है, इसको याद करेंगे। कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक किसे बोला जाता है? कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक देवी चंद को बोला जाता है। इसी के बाद क्वेश्चन बन चुका है पेपर में कि किसके काल से चंद वंश का अवनति काल या उसका पतन शुरू होता है। ये शुरू होता है देवी चंद के बाद से ही। ठीक है, देवी चंद जगत चंद का बेटा था। 1720 से लेकर 1726 तक ये राजा रहता है और इसी के काल से चंद वंश का पतन शुरू हो जाता है। ठीक है, इसे कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहते हैं। इसके अलावा इसे कुमाऊं का विक्रमादित्य भी बोला जाता है। तो विक्रमादित्य बनने की इसको चाह थी, बद्रीदत्त पांडे इसे विक्रमादित्य कहते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसे कुमाऊं का रंगीला बादशाह भी बोला जाता है, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, किसके समय में गैड़ा गर्दी चरम पर थी? तो गैड़ा गर्दी चरम पर थी अजीत चंद के काल में। अजीत चंद कौन था, कहां से आया? हम तो देवी चंद पढ़ रहे थे। देखिए, देवी चंद 1720 में राजा बनता है। 1726 में दो बाप बेटे थे, एक माणिकमल गैड़ा और एक था आपका पूर्णमल गैड़ा। ये दोनों के दोनों बाप बेटे थे। इन दोनों ने देवी चंद की हत्या कर दी और अजीत चंद गद्दी पर बैठा। अजीत चंद केवल नाम मात्र का शासक था, वास्तविक सत्ता किसके हाथों में थी? इन्हीं दोनों के हाथों में, माणिकमल और पूरणमल। ठीक है, और इन्हीं के द्वारा काफी सारे अत्याचार कुमाऊं में किए गए, जिसे गैणा गर्दी के नाम से जाना जाता है। तो किसके काल में चरम पर थी? अजीत चंद के काल में थी। हालांकि बाद में ये दोनों मिलकर अजीत चंद को भी मार देते हैं। सभी चंदों के वंशजों को मारने का आदेश किसने दिया था? सभी चंद राजाओं के वंशजों को मारने का जो आदेश दिया था ये कल्याण चंद ने दिया था। इसे कहीं पर कल्याण चंद पंचम भी बोला जाता है, कहीं पर इसे कल्याण चंद चतुर्थ भी बोला जाता है। ज्यादातर जगहों पर इसे चतुर्थ बोला जाता है, तो चतुर्थ के अनुसार इसको आपको याद करना है। ठीक है, जो कल्याण चंद चतुर्थ था, जब यहां पर गैड़ागर्दी चरम पर थी तो जो दो धड़े थे कुमाऊं के प्रसिद्ध धड़े मेहरा और फर्तियाल, वो ढूंढ कर लाए कहीं से कल्याण चंद को और इसको राजा बना दिया, कल्याण चंद चतुर्थ को। अब ये पहले काफी गरीब था, काफी खराब स्थिति में ये अपना जीवन व्यापन कर रहा था। अब इसे आते ही राजा बना दिया गया तो इसके माइंड के अंदर एक डर था कि अगर कोई दूसरा वंशज निकल के आ गया जो मेरी कुर्सी पर आ जाए तो फिर इसका क्या होगा, इसे फिर वापस जाना पड़ेगा। ये डोटी में उस समय मजदूरी करता था, ठीक है, तो इसको फिर वो डर था। तो इसने क्या करा, गद्दी पर बैठते ही सबसे पहले इसने उन दोनों जो गैड़ा थे उनको मारा। उसके बाद इसने आदेश जारी कर दिया चंदों के वंशजों को मार दिया जाए। ठीक है, कुमाऊं पर रोहिल्ला आक्रमण कब हुआ था? तो कुमाऊं पर रोहिल्ला आक्रमण 1743-1744 में हुआ था, इसी कल्याण चंद के काल में। अगर हम इसके टाइम पीरियड की बात करें सत्रह से लेकर सत्रह तक ये चंद वंश का राजा रहता है। इसी के काल में कुमाऊं पर रोहिल्लाओं ने आक्रमण किया था। किसके नेतृत्व में रोहिल्लाओं ने आक्रमण किया था? अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए, इसको भी आपने याद करना है। जो रोहिल्ला सरदार था अली मोहम्मद, इसके नेतृत्व में रोहिल्लाओं ने कुमाऊं पर अधिकार कर लिया था। ठीक है, हालांकि प्रदीप शाह ने उस समय जो कल्याण चंद चतुर्थ था इसकी मदद करी, अपने खजाने से लगभग तीन लाख रुपए उन्होंने रोहिल्लाओं को दिए और लगभग आठ महीने रोहिल्लाओं का कुमाऊं पर अधिकार रहा। उसके बाद उन्होंने कुमाऊं को खाली किया। इसको भी आपने याद करना है। एक और चीज कल्याण चंद को लेकर पूछी जाती है। देखिए, कल्याण चंद के बारे में बोला जाता है, कल्याण चंद चतुर्थ के बारे में काफी ज्यादा अत्याचारी शासक था। ये लोगों की आंखें निकलवा लेता था और इसने इतने सारे लोगों की आंखें निकलवा ली थी कि सात घड़े इसने भरवा लिए थे लोगों की आंखों से, इसके बारे में बोला जाता है। यह है इसका बैकग्राउंड। ठीक है, मेन क्वेश्चन जो बनता है वो ये बनता है, किस चंद राजा के अंतिम समय में आंखों की रोशनी चली गई थी, तो वो था कल्याण चंद। इसको आपने याद करना है, इसीलिए मैंने आपको वो स्टोरी बताई। ऐसा क्वेश्चन नहीं बनता, लेकिन आपको वो पता होना चाहिए, आप इसको इजीली फिर याद कर जाएंगे। ठीक है, तो कल्याण चंद्र चतुर्थ ही था, अंतिम समय में इसकी भी आंखों की रोशनी चली जाती है, यानी इसकी भी आंखें फूट जाती हैं। ठीक है, शिवदेव जोशी को दीपचंद का संरक्षक इसने नियुक्त किया। जो कल्याण चंद था ये समझ चुका था कि जो इसका बेटा है दीपचंद वो एक शासक लायक नहीं था, वो एक अयोग्य शासक के तौर पर था, मंदबुद्धि टाइप का था। तो इसने शिवदेव जोशी को दीपचंद का संरक्षक नियुक्त कर दिया था। अब ये शिवदेव जोशी कौन है आप सभी अच्छे से जानते हैं, जिसे काली कुमाऊं का चाणक्य बोला जाता है। ठीक है, कुमाऊं का अलवरिक बोला जाता है, किंग मेकर बोला जाता है। हर्षदेव जोशी उसी का पिता था शिवदेव जोशी। ठीक है, इसको किसने नियुक्त किया? दीपचंद का संरक्षक कल्याण चंद ने नियुक्त किया। अब जब तक शिवदेव जोशी रहेगा तब तक चंदवंश सही से रहेगा। इसके जैसे ही निधन होता है चंदवंश अपनी उल्टी गिनती बहुत तेजी से गिनना शुरू कर देता है। अब देखते हैं आगे इसमें और चीजें आपको क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं। देखिए एक और चीज, इसने इसको संरक्षक तो नियुक्त कर दिया, इसीलिए शिवदेव जोशी को कुमाऊं का बैरम खान भी बोला जाता है। इसको भी आपने याद करना है, कुमाऊं का बैरम खान किसको कहते हैं? शिवदेव जोशी। एक हिस्टोरियन है, इतिहासकार है, जिनका नाम है नित्यानंद मिश्र। नित्यानंद मिश्र शिवदेव जोशी को कुमाऊं का शिवाजी भी कहते हैं, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, फ्रांसिस हैमिल्टन ने गूंगा शासक किसे कहा है? तो यह क्वेश्चन पेपर में बन चुका है। फ्रांसिस हैमिल्टन ने गूंगा शासक दीपचंद को बोला है। ये गूंगा ही शासक था, यानी कि एक तरीके से ज्यादा कुछ बोलता नहीं था, जो भी इसके पास आता था ये उनको मना नहीं कर पाता था, यानी कि केवल एक कह सकते हैं आप अयोग्य शासक था, ठीक है। तो इसे गूंगा शासक बोला है फ्रांसिस हैमिल्टन ने, इसको आपने याद करना है। होता यह है, इसका जो टाइम पीरियड था दीपचंद का, इसका टाइम पीरियड था ये आपके सत्रह सौ सैंतालीस में राजा बन जाता है और 1777 तक ये राजा बनता है। लेकिन सत्रह सौ चौसठ पैंसठ के टाइम पर शिवदेव जोशी का निधन हो जाता है। जैसे ही उसका निधन होता है, इसकी एक रानी थी जिसका नाम था श्रृंगार मंजरी। श्रृंगार मंजरी का जो दखल था इसकी राजनीति में, इसके शासन में, वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है। मोहन सिंह गोसाई को वो सेनापति नियुक्त कर देती है, दीवान नियुक्त कर देती है, सारे महत्वपूर्ण पदों पर गोसाई को बैठा देती है। कौन? श्रृंगार मंजरी। कौन थी? दीपचंद की पत्नी थी। वही मोहन सिंह गोसाई क्या करता है, दीपचंद को कैद कर देता है सिराकोट के किले में, जहां पर इसकी मृत्यु होती है, और मोहन सिंह गोसाई मोहन चंद के नाम से कुमाऊं की गद्दी पर बैठ जाता है। तो कहां से आया मोहन चंद? यहीं से आया, श्रृंगार मंजरी की मदद से आया, ठीक है। तो दीपचंद की मृत्यु कौन से किले में होती है? सिराकोट के किले में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। कुमाऊं में चंद वंश के काल का कुख्यात कारागार के रूप में प्रसिद्ध है सिराकोट का किला, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। चलिए, जो शिवदेव जोशी था इसकी मृत्यु सत्रह सौ चौंसठ में होती है, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। और उसी के बाद जो श्रृंगार मंजरी थी उसका दखल काफी बढ़ जाता है, जो सत्रह सौ सतहत्तर तक आपके काफी चरम पर पहुंच जाता है, ठीक है। गढ़ नरेश ललित शाह से बगवाली पोखर के युद्ध में कौन हारा था? देखिए 1777 में हम पहुंच गए थे, जब क्या हुआ, मोहन चंद गद्दी पर बैठ चुका था। जब मोहन चंद राजा बन गया, हर्षदेव जोशी गढ़वाल में गया। गढ़वाल में उस समय ललित शाह का शासन था। ललित शाह को उसने कुमाऊं पर आक्रमण का निमंत्रण दिया और सुझाव दिया कि आप अपने दूसरे बेटे को वहां का राजा बना दीजिए, मैं आपका पूरा सहयोग करूंगा। ललित शाह आक्रमण कर देते हैं सत्रह सौ उन्यासी में। मोहन चंद और ललित शाह के बीच एक युद्ध होता है, बगवाली पोखर का युद्ध सत्रह सौ उन्यासी में होता है और इस युद्ध में मोहन चंद पराजित हो जाता है, मारा नहीं जाता, पराजित होता है, ठीक है, इसको याद करना है। ललित शाह ने प्रद्युमन शाह को किसका दत्तक पुत्र बनाकर गद्दी पर बैठाया? तो इसने बनाया था दीपचंद का दत्तक पुत्र, ठीक है, दत्तक पुत्र यानी कि गोद लिया हुआ पुत्र। तो प्रद्युमन शाह को इसने इसका गोद लिया हुआ पुत्र बताया और प्रद्युमन चंद के नाम से गद्दी पर बैठा दिया और हर्षदेव जोशी को इसका प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया। दो बार गद्दी पर बैठने वाला एकमात्र चंद राजा कौन है? तो दो बार गद्दी पर बैठने वाला एकमात्र चंद राजा था मोहन चंद।
पहले ये 1777 से लेकर के सत्रह तक गद्दी पर रहा, फिर प्रद्युमन चंद आ जाता है 1780 से लेकर के 1786 तक या 79 से लेकर के 86 तक। उसके बाद जो जयकृत शाह था गढ़वाल में, हम सभी जानते हैं जयकृत शाह आत्महत्या कर देते हैं और प्रद्युमन शाह कुमाऊं की गद्दी छोड़कर गढ़वाल में चले जाते हैं। इसका फायदा मोहन चंद उठाता है। 1786 में दोबारा से ये कुमाऊं का शासक बन जाता है 1788 तक। तो दो बार चंद वंश का राजा बनने वाला एकमात्र राजा है मोहन चंद। ठीक है, किस चंद राजा को मिट्टी का महादेव कहा जाता है? अब मोहन चंद गद्दी पर दोबारा से बैठ गया 1786 में और 88 तक रहेगा। अब हर्षदेव जोशी दोबारा से प्रद्युमन शाह के पास जाता है कि आप वापस आइए, अपनी गद्दी को संभालिए। प्रद्युमन शाह आने से मना कर देता है। हर्षदेव जोशी एक सेना को तैयार करता है, अटैक करता है मोहन चंद पर और मोहन चंद को पराजित कर देता है। अब की बार मोहन चंद मारा जाता है। ठीक है, और फिर हर्षदेव जोशी क्या करता है, एक व्यक्ति को शिवचंद के नाम से गद्दी पर बैठा देता है। ये शिवचंद था, केवल नाममात्र का राजा था, वास्तविक शक्ति हर्षदेव जोशी के हाथ में थी, इसीलिए शिवचंद को मिट्टी का महादेव बोला जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करेंगे। ठीक है, गोरखों से हवाला बाग के युद्ध में कौन पराजित हुआ? देखिए, अब शिवचंद गद्दी पर बैठा हुआ था 1788 में, ठीक है, लेकिन जो मोहन चंद था उसका जो भाई था जिसका नाम था लाल सिंह गुसाई और मोहन चंद का बेटा महेंद्र चंद, ये दोनों फिर से सेना लेकर आते हैं। शिवचंद और हर्षदेव जोशी को पराजित कर देते हैं। शिवचंद, उसके बाद उसका कहीं अता पता नहीं चलता कि वो राजा कहाँ गया, लेकिन हर्षदेव जोशी वहां पर पराजित हो जाता है, जो लाल सिंह गुसाई था और जो महेंद्र चंद था। उसके बाद महेंद्र चंद को वो गद्दी पर बैठा देता है और महेंद्र चंद ही कुमाऊं में चंद वंश का अंतिम राजा था। इसको आपने याद करना है। हर्षदेव जोशी दोबारा से भाग जाता है, फिर वो गढ़वाल आता है, प्रद्युमन शाह फिर मना कर देते हैं। अब वो गोरखाओं को बुलाकर लेकर आता है। ठीक है, क्वेश्चन बनता है, अंतिम चंद राजा कौन था? महेंद्र चंद अंतिम चंद राजा था। गोरखाओं ने आक्रमण किया 1790 में, हवाला बाग का युद्ध हुआ, एक साधारण सा युद्ध था जिसमें महेंद्र चंद पराजित हो गया और फिर भाग गया, फिर वापस ये आया ही नहीं। ठीक है, इसको याद करना है, चंद वंश का अंतिम राजा। नेपाल का शासक कौन था उस समय जब इनका आक्रमण हुआ, जब इनका अधिकार हुआ कुमाऊं में? रण बहादुर शाह। प्रधानमंत्री कौन था? भीमसेन थापा उस समय प्रधानमंत्री था। अब कुमाऊं में गोरखाओं का शासन स्थापित हो गया। 1790 से लेकर 1815 तक कुमाऊं में गोरखाओं का शासन रहता है और फिर 1815 से लेकर उन्नीस तक यहां पर किसका शासन रहता है? अंग्रेजों का शासन रहता है। तो उसके बारे में जब हम गोरखा और ब्रिटिश शासन पढ़ेंगे तो वहां पे हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये चंद वंश था। अब इनके कुछ इंपॉर्टेंट प्रशासन, इनके कुछ शब्दावली हैं, उनको देखते हैं, फिर किलों के बारे में बात करेंगे, करों के बारे में बात करेंगे। चंद काल में राजधानी को क्या कहते थे? तो चंद काल में राजधानी को बुंगा या राजपुर बोला जाता था। चंद काल में महल को चौमहल बोलते थे। चंद शासन में जो प्रशासन होता था इनका, वो मंडलों में विभक्त था, यानी कि जो इनका साम्राज्य था वो कई सारे मंडलों में विभक्त था। जो परगने होते थे वो आपके गरखा या पट्टियों में विभाजित थे, इसको भी याद करना है। चंदों का राज्य चिन्ह गाय थी और चंदों के बारे में जानकारी हमें जहांगीर नामा और शाहनामा में मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं ये जो चंद काल में जो प्रधान होता था इसके अधीन कौन-कौन काम करते थे, ठीक है। चंद काल में प्रधान के अधीन कोटाल और प्रहरी काम करते थे। कोटाल जो होता था ये लगान का हिसाब किताब रखता था, प्रहरी चौकीदारी के साथ साथ डाकिया का कार्य भी करता था। इन दोनों को आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। प्रधान इसको बोला जाता था, यहां पर प्रधान लिखा है तो प्रधान याद करना, राजस्व एकत्रित करके जो जमा करता था, ठीक है। अब बात करते हैं चंदों के कुछ इंपॉर्टेंट टैक्सों के बारे में। देखिए चंद काल की अगर हम बात करते हैं, चंद काल के करों की जानकारी हमें मूनाकोट ताम्रपत्र से मिलती है। मूनाकोट ताम्रपत्र लक्ष्मी चंद का एक इंपॉर्टेंट ताम्रपत्र है, उसी से मैं इनके करों के बारे में ज्यादा जानकारी मिलती है। चंद काल में कुल मिलाकर अड़सठ कर यहां पर लागू थे उस समय, जिनको 36 रकम व 32 कलम बोला जाता था। क्वेश्चन बनता है 36 रकम 32 कलम किसके काल के टैक्स थे? चंद काल के। इनको चंदों ने लगवाया और गोरखाओं ने एक ही अच्छा काम किया था, इन टैक्सों को हटाया था, ठीक है। तो इन टैक्सों को 36 रकम और 32 कलम हटाया किसने? गोरखाओं ने, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट कर थे, इनमें से इनको देख लेते हैं। नदी पुलों पर कौन सा कर लगता था? जूलिया। जूलिया जो कर था, जिसे सांगा कर भी बोला जाता था, ये आपके नदी पुलों पर लगता था। नगद कर जो होता था उसे सिरती बोला जाता था। नगद के बदले में जो कर दिया जाता था उसे कूत बोला जाता था। युद्ध के समय कौन सा कर लिया जाता था? तो युद्ध के समय मांगा कर लिया जाता था। सेना के लिए कटक कर मांगा जाता था। राजसेवकों के लिए सुयुक कर मांगा जाता था, ठीक है। राजसेवकों के लिए कौन सा कर लिया जाता था? सुयुक। कामगारों से लिया जाता था, ठीक है, कामगारों के लिए नहीं, कामगारों से लिया जाता था मिझारी कर। राज नर्तकों के लिए, जो राजा के राज नर्तकी थे, नर्तके थे, उनके लिए बजनिया कर लिया जाता था।
अब बात करेंगे कुमाऊं के कुछ प्रमुख यहाँ पर किले। हालांकि दो इंपॉर्टेंट कर और हैं, एक जो लेखक के लिए लिया जाता था, जो लेखक आदि होते थे उनके लिए चंद काल में साहू कर लिया जाता था, ठीक है। और एक कर था टांड कर, जो कपड़ा बुनकर होते थे, सूती वस्त्रों के बुनकर होते थे, बुनकरों से लिया जाता था टांड कर, इसको भी आपने याद करना है। कुछ इंपॉर्टेंट किले हैं यहां पर कुमाऊं के, ज्यादातर चंदकालीन हैं, एक दो आपके गोरखाओं के भी हैं। चलिए इनको देखते हैं। सबसे पहला ऊपर हमने देखा था खगमरा का किला किसने बनवाया था? भीष्म चंद ने बनवाया था, आपके अल्मोड़ा में है। लाल मंडी का किला किसने बनवाया था? तो लाल मंडी का किला कल्याण चंद ने बनवाया, ये आपके अल्मोड़ा में है। मल्ला महल रुद्रचंद ने बनवाया, अल्मोड़ा में है। राजबुंगा का किला सोमचंद ने बनवाया, आपके चंपावत में है। नेथड़ा का किला ये अल्मोड़ा में है, गोरखा कालीन है, ठीक है। सिरमोही का किला ये आपके चंपावत में है, इसे भी आपने याद करना है। बाणासुर का किला जिसे मारकोट का किला भी कहते हैं, इसे आपके चंपावत में ये स्थापित है, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। गोल्ला चौड़ का किला ये कहाँ है? तो गोल्ला चौड़ का किला भी आपके चंपावत जिले में स्थित है, इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन यहां से बन जाता है। सबसे पहले बात करेंगे, बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे हम अभी तक करते आ रहे हैं, क्वेश्चन की फॉर्म में कवर करते हुए चलेंगे क्योंकि हम रिवीजन यहां पर कर रहे हैं। सबसे पहला प्रश्न बनता है, पंवार वंश का संस्थापक कौन था? तो पंवार वंश का संस्थापक कनकपाल था, इसे आपने याद करना है। अलग-अलग इसको लेकर क्वेश्चन बनते हैं, अलग-अलग इसके आंसर आपको अलग-अलग बुक्स में देखने को मिलते हैं, लेकिन इस चीज को याद रखना है, सोनपाल संस्थापक नहीं था, कनकपाल आयोग मानता है, इसे ही आपको टिक करना है, ठीक है। अगर हम पंवार वंश की स्थापना को लेकर बात करते हैं, क्योंकि स्थापना को लेकर भी संशय है, कहीं पर 688 दिया गया है, कहीं पर 888 दिया गया है। हरिकृष्ण रतूड़ी जो खुद पंवार वंश से ही संबंधित हैं, उनकी दो महत्वपूर्ण किताबें, एक किताब का नाम है उनका गढ़वाल का इतिहास और एक किताब का नाम है गढ़वाल वर्णन। गढ़वाल के इतिहास वाली पुस्तक में वो इस वंश की स्थापना 888 बताते हैं और अपनी ही दूसरी किताब में वो 688 बताते हैं, लेकिन जो इसका आंसर सही माना जाता है वो 888 को माना जाता है, इसे ही आपने टिक करना है, ठीक है। चलिए, तो पंवार वंश का संस्थापक कनकपाल था। ये कहां से आया था? तो कनकपाल धार नगरी गुजरात से आया था। ये क्वेश्चन पेपर में बन चुका है, कनकपाल कहां से आया था? धार नगरी गुजरात से आया था। भानु प्रताप जो कि एक कतूरी राजा था, उसकी बेटी के साथ कनकपाल का विवाह हुआ था। भानु प्रताप चांदपुर गढ़ी का शासक था। जब कनकपाल आता है, भानु प्रताप उसके साथ अपनी पुत्री का विवाह कर देता है और वो चांदपुर गढ़ी को अपनी राजधानी के रूप में स्थापित कर लेता है और यहीं पर पंवार वंश की स्थापना हो जाती है, ठीक है। पंवार वंश का आदि पुरुष भी कौन था? कनकपाल को ही पंवार वंश का आदि पुरुष माना जाता है, इसे भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है।
अगला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बनता है, कनकपाल ने अपनी राजधानी कहां बनाई थी? तो कनकपाल ने अपनी राजधानी चांदपुरगढ़ में बनाई थी। चांदपुरगढ़ आपका चमोली जनपद में स्थित है और इसी को इसने अपनी राजधानी बनाई थी। क्वेश्चन बनता है, पंवार वंश की शुरुआती राजधानी कहाँ थी? तो पंवार वंश की शुरुआती राजधानी भी चांदपुरगढ़ थी। यह आपके आटागाड़ नदी के तट पर है, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। किस पंवार शासक ने भिलंग घाटी को राजधानी बनाया था? कनकपाल संस्थापक था, उसके बाद कई सारे राजा आए, 888 में इसने स्थापना करी थी। कई सारे राजा आए लेकिन उनके विषय में कोई खास जानकारियां उपलब्ध नहीं है। इसके बाद डायरेक्ट आता है 24वां राजा सोनपाल। इसे भी संस्थापक माना जाता है कुछ किताबों में, लेकिन आपको इसे याद करना है ये पंवार वंश का 24वां राजा था। इसने राजधानी अपनी भिलंग घाटी को बनाया, इसीलिए इसकी राजधानी को सोनी भिलंग के नाम से भी जाना जाता है। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। क्वेश्चन याद करेंगे, किस पंवार शासक ने भिलंग घाटी को राजधानी बनाया था? सोनपाल ने। अजय पाल का पूर्ववर्ती शासक किसे कहा जाता है? तो अजय पाल का पूर्ववर्ती शासक ये भी सोनपाल को बोला जाता है। सोनपाल जो था इसने खसों को पराजित किया था और जब अजयपाल आता है ये भी खसों को पराजित करता है, तो इसीलिए जो सोनपाल है इसे अजयपाल का पूर्ववर्ती राजा माना जाता है, ठीक है। चलिए, अपने नाम से मुद्राएं छापने वाला पहला शासक कौन था? तो अपने नाम से मुद्राएं बनाने वाला पहला पंवार शासक था लखन देव। लखन देव पंवार वंश का 28वां राजा था। 1310 से लेकर 1330 तक इसने शासन किया। जो ये शुरुआती राजा हैं इनके आपको वर्ष नहीं पूछे जाते, प्रदीप शाह के बाद आपको सबके जो वर्ष हैं उनको याद करना है, ठीक है। प्रदीप शाह तक इनको इंपॉर्टेंट नहीं है। तो लखन देव की बात करें, 28वां राजा, इसकी हमें एक मुद्रा मिलती है जिसपे इसका नाम अंकित है और ये मुद्रा वर्तमान में पुराना दरबार संग्रह जो आपका टिहरी में है वहां पर इनको रखा गया है, इसको याद करेंगे। पुराना दरबार संग्रह का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण सुदर्शन शाह ने करवाया था, ठीक है। चलिए, धारशिल से मिला अभिलेख किससे संबंधित है? डायरेक्ट क्वेश्चन बेस पर पूरे पंवार वंश के इसी प्रकार आपको क्वेश्चन यहां पर देखने को मिलेंगे। धारशिल की अगर हम बात करते हैं, आपके रुद्रप्रयाग में है, ऊखीमठ के नजदीक है और यहां से हमें एक अभिलेख मिला है जो कि अनंतपाल द्वितीय का अभिलेख है, ठीक है। अनंतपाल द्वितीय की बात करते हैं तो लखन देव के बाद ये गद्दी पर बैठा 29वां राजा था और इसी अभिलेख में ये जानकारियां हमें मिलती है कि जो राजधानी शुरुआत में चांदपुर गढ़ थी वो राजधानी भिलंग घाटी में गई थी। कौन लेकर गया? सोनपाल लेकर गया। ये सारी जानकारियां हमें इसी अनंतपाल द्वितीय के अभिलेख से मिलती है जो कि धारसिल से मिला है।
क्वेश्चन डायरेक्ट बनता है, धारसिल अभिलेख किसका है? या तो वंश का नाम पूछेगा या राजा का नाम पूछेगा, आप बताएंगे अनंतपाल द्वितीय पंवार राजा। ठीक है, एक और चीज, ये अभिलेख मिला कब था? तो ये अभिलेख उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी खोज हुई थी, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, भिलंग घाटी से राजधानी वापस चांदपुर गढ़ कौन लेकर आया था? राजधानी किसने चेंज करी? सोनपाल ने। वापस राजधानी लेकर आया आसल देव, ये पंवार वंश का तैंतीसवां राजा था। तो वापस राजधानी चांदपुर गढ़ में कौन लेकर आया था? आसल देव लेकर आया था। ठीक है, बिल्कुल सीक्वेंस में हम पढ़ेंगे। देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर से किसका ताम्रपत्र मिला है? देखिए, पंवार वंश का प्राचीनतम अभिलेख पूछेगा तो आप बताएंगे अनंतपाल द्वितीय, और अगर प्राचीनतम ताम्रपत्र पूछेगा आप बताएंगे जगतपाल। जगतपाल पंवार वंश का चौंतीसवां राजा था, इसका हमें एक ताम्रपत्र रघुनाथ मंदिर से मिला है। इस ताम्रपत्र में जो जगतपाल है इसे रजबार बोला गया है, तो इसको भी याद रखना है ये किसका ताम्रपत्र है, कहां से मिला है, दोनों बातें पूछी जाती हैं। अगर हम जगतपाल की बात करते हैं, ये ताम्रपत्र कब का है, ये क्वेश्चन बनता है। जगतपाल का जो टाइम पीरियड था ये 1444 से लेकर 1460 था। इसी के बीच में एक वर्ष पड़ता है 1455 और इसी साल का था ये ताम्रपत्र। तो कब का है? 1455 का ताम्रपत्र जो हमें रघुनाथ मंदिर से मिला है। ठीक है, अजय पाल किसका पुत्र था? अजय पाल जिसे पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, ये पुत्र था आनंदपाल द्वितीय का। आनंदपाल द्वितीय पंवार वंश का छत्तीसवां राजा था और इसी का बेटा अजयपाल पंवार वंश का सैंतीसवां राजा था। ठीक है, इसी को पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, इसको आपने याद करना है। ठीक है, और जो राहुल सांकृत्यायन है वो तो अजय पाल को ही पंवार वंश का संस्थापक मानते हैं। राहुल सांकृत्यायन शुरुआत के जो 36 राजा हैं इनको वो नहीं मानते, वो शुरुआत ही अजय पाल से करते हैं, इसको भी आपने ध्यान रखना है। कुमाऊं पर आक्रमण करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? तो कुमाऊं पर हमला करने वाला पहला पंवार शासक अजय पाल था। कल के वीडियो में भी हमने बात करी थी कि कुमाऊं में कौन राजा था? कीर्तिचंद। कीर्तिचंद पहला चंद जिसने गढ़वाल पर हमला किया और अजयपाल पहला पंवार जिसने कुमाऊं पर हमला किया, इसको याद करना है। ठीक है, 1491 में कीर्तिचंद हमला करता है, 1492 में अजयपाल वापस हमला करता है। ठीक है, गढ़वाल के बावन गढ़ों को जीतने वाला शासक कौन है? जैसा आप सभी जानते हैं जो गढ़वाल है ये आपके बावन गढ़ों में विभाजित था। ठीक है, और हर गढ़ में अपना एक गणपति होता था, एक छोटा सा राजा होता था। जैसे चांदपुर गढ़ में भानु प्रताप था पहले। ठीक है, अभी की बात करें तो चांदपुर गढ़ में अब अजयपाल शासन कर रहा है। ठीक है, पंवार वंश के रूप में।
गढ़वाल के बावन गढ़ों को जीतने वाला पहला और एकमात्र राजा अजयपाल था, ठीक है। इनमें अगर हम प्रमुख गढ़ों की बात करते हैं, जैसे नागपुर गढ़, इन बावन गढ़ों में पहला गढ़ नागपुर गढ़ को माना जाता है। दूसरा प्रमुख गढ़ था आपका चांदपुर गढ़, जहां पंवार वंश की स्थापना होती है। तीसरा बधानगढ़ भी था, जहां पर आपका गढ़वाल और कुमाऊं का विभाजन पॉइंट था ये, ठीक है। बधानगढ़, यहां पर कई सारी लड़ाइयां भी हुई, जब हम पढ़ते हैं बधानगढ़ का युद्ध, ग्वालदम का युद्ध जो आपके पंद्रह सौ इक्यासी में लड़ा जाता है, ठीक है। तो बधानगढ़ गढ़वाल और कुमाऊं का विभाजन गढ़ था। मनीलागढ़ की बात करें तो कत्यूरी राजकुंवरों का एक प्रसिद्ध गढ़ था मनीलागढ़। देवलगढ़ भी इन्हीं बावन गढ़ों में शामिल था, जहां पर बाद में अजयपाल राजधानी लेकर जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट गढ़ थे बावन गढ़ों में जो शामिल थे। एक और गढ़ इंपॉर्टेंट था उप्पूगढ़, जहां का शासक कौन था? कफू चौहान। उसके बारे में भी हम यहां पर बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो बावन गढ़ों को जीतने वाला राजा था अजयपाल, और जब इसने बावन गढ़ों को जीत लिया उसी के बाद जो ये गणपति शब्द है वो इसके लिए इस्तेमाल किया गया, ठीक है। किसने बोला? राय बहादुर पातीराम। पातीराम को लेकर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनते रहते हैं। इनकी एक किताब है गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न। किसकी किताब है? इन्हीं राय बहादुर पातीराम की है, और इन्होंने ही सबसे पहले गणपति शब्द का इस्तेमाल किया अजयपाल के लिए। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। और फिर वहीं से निकल कर आया पंद्रह सौ पंद्रह में एक शब्द गढ़वाल, ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। नेक्स्ट है अजयपाल द्वारा स्थापित धूली पाथा, जिसे अजयपाल का धर्म पाथा भी बोला जाता था, इसका वजन कितना होता था? तो अजयपाल ने एक धूली पाथा की शुरुआत करी थी मापन के लिए, इसका वजन दो केजी होता था। अजयपाल ने चांदपुर गढ़ से अपनी राजधानी कहां स्थानांतरित करी थी? अजयपाल राजधानी को चेंज करता है और चांदपुर गढ़ से यह राजधानी देवलगढ़ में लेकर जाता है, इसको भी याद करेंगे। कहा जाता है पंद्रह सौ बारह में इसने राजधानी को चेंज किया था, चांदपुर गढ़ से देवलगढ़ लेकर गया, उसके बाद पंद्रह सौ सत्रह में देवलगढ़ से हटाकर श्रीनगर में लेकर गया। अगर हम पंवार वंश की राजधानी का क्रम देखते हैं तो पहली राजधानी इनकी चांदपुर गढ़ थी, बीच में कुछ समय के लिए भिलंग घाटी में गई लेकिन वापस चांदपुर गढ़ में आ जाती है। फिर वहां से आती है देवलगढ़ जो कि दूसरी राजधानी थी, यहां जाती है पंद्रह सौ बारह में। फिर जाती है तीसरी राजधानी श्रीनगर में पंद्रह सौ सत्रह में, कहीं कहीं पर इसे पंद्रह सौ पंद्रह भी दिया गया है और पिछली बार इसको सही माना गया था लेकिन ऑप्शन में सत्रह नहीं था, मैक्सिमम बुक में आपको सत्रह ही देखने को मिलता है। और फिर राजधानी कहां चली जाती है? टिहरी रियासत बन जाती है अठारह सौ पंद्रह में। तो ये राजधानी का क्रम आपको याद रखना है पंवार राजाओं का, ठीक है। कफ्फू चौहान से युद्ध। अजयपाल जो था बावन गढ़ों को जीत रहा था, उन्हीं में से एक गढ़ था उप्पूगढ़, जिसके बारे में हमने बात करी।
उप्पूगढ़ का राजा था कफू चौहान। कफू चौहान जो था एक स्वाभिमानी राजा था, वो अधीनता स्वीकार नहीं कर रहा था अजय पाल की। तो इन दोनों के बीच एक युद्ध होता है, ठीक है, और इस युद्ध को हारने के बाद कफू चौहान को जब अजय पाल के दरबार में लाया जाता है तो अजय पाल उसको कहता है कि तू मेरी अधीनता स्वीकार करे, लेकिन वो अधीनता स्वीकार नहीं करता और एक स्टेटमेंट देता है कि मैं पशुओं में शेर की तरह हूं और पक्षियों में गरुड़ की तरह हूं। ये स्टेटमेंट किसका था? ये स्टेटमेंट कफू चौहान का था। जब ये स्टेटमेंट दिया जाता है उसके बाद अजय पाल जो था वो कफू चौहान को मरवा देता है और उसके बाद अजय पाल को रियलाइज होता है कि उसने ये चीजें गलत करी। और जिस प्रकार इंडियन हिस्ट्री में अगर हम बात करें, जो कलिंग का युद्ध था उसके बाद अशोक का हृदय परिवर्तन होता है, उसी प्रकार उप्पूगढ़ के युद्ध के बाद कफू चौहान को मारने के बाद अजय पाल का हृदय परिवर्तन होता है और फिर वो युद्ध छोड़ देता है। इसीलिए अजय पाल को गढ़वाल का अशोक भी बोला जाता है। और फिर वो एक स्टेटमेंट देता है कफू चौहान के लिए कि वीर तुम जीते हम हारे। तो ये स्टेटमेंट कफू चौहान के लिए अजय पाल ने बोला और ये स्टेटमेंट कफू चौहान ने बोला। दोनों आपको याद करने हैं, ये छोटी सी हिस्टोरी जो आपको पूछी जाती है, ठीक है। यहां से आपको कोई इस स्टोरी को याद रखना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन जाते हैं कि स्टेटमेंट किसने दिया था। एक और चीज याद करनी है, कफू चौहान का एक सेनापति था जिसका नाम था दीपू, इसको भी याद करेंगे, हो सकता है नाम पूछ लिया जाए, ठीक है। किस पंवार शासक ने केंद्रीय सेना का निर्माण किया था? तो केंद्रीय सेना का निर्माण करने वाला पंवार राजा भी अजय पाल था, ठीक है। अजय पाल के गुरु का नाम क्या था? तो अजय पाल के गुरु का नाम था सत्यनाथ, ठीक है। और इनकी समाधि भी अजय पाल ने बनवाई थी, इनकी समाधि देवलगढ़ में स्थित है, ठीक है। अजय पाल को गढ़वाल का युधिष्ठिर किसने कहा था? देखिए, अजय पाल को गढ़वाल का युधिष्ठिर कवि भरत ने बोला था। कवि भरत जो मानशाह के दरबार में थे, जो जहांगीर के दरबार में थे, जहांगीर ने इनको ज्योतिक राय की उपाधि दी थी और इन्हीं की रचना है मानवोदय काव्य, ठीक है। इसी मानवोदय काव्य रचना में कवि भरत अजय पाल को गढ़वाल का युधिष्ठिर भी कहते हैं। और हमने बोला इसे गढ़वाल का अशोक भी कहते हैं, गढ़वाल में इसे इंद्र के साथ भी इसकी तुलना की जाती है, इसे भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। इसे गढ़वाल का नेपोलियन भी कहते हैं क्योंकि नेपोलियन भी अपनी विजयों के लिए प्रसिद्ध था, तो इसे गढ़वाल का नेपोलियन भी कहते हैं, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। गढ़पाल, गढ़वाल का बिस्मार्क, ये सारे नाम किसके हैं? अजय पाल के। ठाकुर सूरवीर सिंह के तांत्रिक विद्या ग्रंथ सांवरी ग्रंथ में अजय पाल को क्या बोला गया है? तो पहला क्वेश्चन तो आपका यही बन गया, शावरी ग्रंथ किससे संबंधित है? तांत्रिक विद्या से। किसका ग्रंथ है? ठाकुर सूरवीर सिंह का, ठीक है। और इस ग्रंथ में अजय पाल को आदिनाथ बोला गया है, इस नाम को भी आपने याद करना है, ठीक है। चलिए, अजय पाल अनुयायी था, तो अजय पाल किसका अनुयायी था? अजय पाल गोरखनाथ पंथ का अनुयायी था। एक व्यक्ति है जिनका नाम है जॉर्ज डब्ल्यू ब्रिक्स, इनकी एक किताब है जिसका नाम है गोरखनाथ एंड द कनफटा योगीज। ये किताब किसकी है? जॉर्ज डब्ल्यू ब्रिक्स की, ठीक है। इस किताब में यह बताया गया है कि जो अजयपाल था ये गोरखनाथ संप्रदाय में जो एक पंथ है उसका जनक था। इसको आपने याद करना है। तो किसका अनुयायी था? गोरखनाथ पंथ का। जानकारी कहां से मिलती है? गोरखनाथ एंड द कनफटा योगीज। और रचयिता कौन है? डब्ल्यू ब्रिक्स, ठीक है। सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति किसके द्वारा करी गई थी? तो गढ़वाल के अंदर सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति अजय पाल के द्वारा करी गई थी, ठीक है। इसको आपने याद करना है। जो जात पात व्यवस्था थी उसको खत्म करने के लिए अजय पाल ने सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति करी थी। अगर आपसे पूछा जाए सरोला सभा की नियुक्ति कब करी थी, तो सरोला सभा जो था ये उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ चार में बनी थी, जिसका गठन तारादत्त गैरोला ने किया था। दोनों याद करना है, ठीक है। सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति अजयपाल ने करी, सरोला सभा का गठन 1904 में हुआ और तारादत्त गैरोला ने इसका गठन किया था। बलभद्र शाह से पहले शाह की उपाधि धारण करने वाला शासक कौन था? देखिए, आयोग इस प्रश्न का उत्तर बलभद्र शाह को ही मानता है कि पहला पंवार राजा जिसने शाह की उपाधि धारण करी, इसका आंसर बलभद्र शाह ही है। लेकिन अगर क्वेश्चन बन जाए कि बलभद्र शाह से पहले किसके साथ हमें शाह देखने को मिलता है, तो ये था कल्याण शाह या कल्याण पाल, ठीक है। तो कल्याण शाह हमें इसका नाम मिलता है और इसी को माना जाता है कि बलभद्र शाह से पहले इसी ने अपने नाम के साथ शाह नाम जोड़ा। हालांकि कहा जाता है कि ये शाह नाम की उपाधि नहीं दी गई थी किसी के द्वारा, ये इसने जोड़ दिया था, क्योंकि इसके बाद जो राजा बनते हैं वो शाह की उपाधि नहीं लगाते। इसके बाद विजयपाल राजा बनता है, वो नहीं लगाता, सहजपाल बनता है, वो नहीं लगाता। बलभद्र शाह के बाद अगर हम देखेंगे सारे राजा अपने साथ शाह की उपाधि लगाते हैं, इसीलिए माना जाता है कि जो प्रॉपर उपाधि मिली थी इनको वो बलभद्र शाह को मिली थी। लेकिन अगर उससे पहले की बात होगी तो आप कल्याण शाह की बात करेंगे, ये अजयपाल के बाद राजा बना था, ठीक है। किसके काल में अकबर ने गंगा का स्रोत पता करने के लिए एक अन्वेषक दल को भेजा था? देखिए, अन्वेषक दल यानी कि खोजी दल, इन्वेस्टिगेशन टीम हम इसको कह सकते हैं। तो हम जानते हैं अकबर के जो रसोई घर था वहां पर गंगा जल का इस्तेमाल होता था। अकबर ने सहजपाल के काल में गंगा का स्रोत पता करने के लिए एक इन्वेस्टिगेशन टीम को भेजा था, लेकिन सहजपाल ने इस दल को गंगोत्री तक नहीं जाने दिया, हरिद्वार में ही उन्होंने इस दल को रोक लिया था। इसको भी याद करना है, क्वेश्चन बनता है किसके काल में यह दल आया था, तो यह आया था सहजपाल के काल में।
सहजपाल पहला राजा माना जाता है पंवार वंश का जो मुगलों के संपर्क में आया था, ठीक है। इसने अकबर के इस दल को रोका, फिर भी इसका अकबर के साथ कोई युद्ध नहीं हुआ, इसीलिए इसे राजनैतिक चतुर और प्रजा को सुख देने वाला शासक भी बोला जाता है। तो सहजपाल को लेकर ये दोनों बातें आपको याद करनी है। राजनैतिक चतुर भी कहते हैं और प्रजा को सुख देने वाला भी कहते हैं। देवप्रयाग के रघुनाथ मंदिर में घंटी किसने चढ़ाई थी? तो देवप्रयाग का जो रघुनाथ मंदिर है, यहां से हमें घंटी पर एक लेख मिला है और इस लेख के अनुसार इसे सहजपाल के द्वारा चढ़ाया गया था। सहजपाल की बात करें तो ये पंद्रह सौ सैंतालीस से लेकर पंद्रह सौ पिचहत्तर तक पंवार वंश का राजा था, अकबर के समकालीन था, ठीक है, और इसी ने रघुनाथ मंदिर में घंटी चढ़ाई थी। I think ये क्वेश्चन एक प्रीवियस ईयर का है, पेपर में एक बार पूछा जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है, शाह की उपाधि लगाने वाला पहला शासक कौन था? तो शाह की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक बलभद्र शाह था। इसे आपने याद करना है। अगर इससे पहले का नाम पूछेगा तो आप कल्याण शाह को पूछेंगे, उसका नाम बताएंगे। ओवरऑल अगर पूछेगा बताओ किसने सबसे पहले करी, तब आप कल्याण शाह नहीं करेंगे, तब आप बलभद्र शाह को करेंगे। माना जाता है लोधी वंश के किसी राजा ने इनको शाह की उपाधि दी थी, इसे भी याद करना है। शाह की पदवी धारण करने वाला ये पहला राजा था, पंवार वंश का तैतालीसवां राजा था बलभद्र शाह। ऊपर हमने सहजपाल के बारे में बात करी। सहजपाल को लेकर के एक फैक्ट और याद कर लेना, एक व्यक्ति है जिनका नाम है मेधाकर शर्मा। इनकी एक प्रसिद्ध रचना है जिसका नाम है रामायण प्रदीप, ठीक है। रामायण प्रदीप जैसे नाम से पता चलता है कि प्रदीप शाह के शासनकाल में रहते थे मेधाकर शर्मा। इनकी इस रचना में रामायण प्रदीप में सहजपाल को महाबली शासक बोला गया है। इसको भी याद करेंगे, हो सकता है पूछ लिया जाए, ठीक है। हम बात करते हैं बलभद्र शाह की। हमने देखा शाह की उपाधि धारण करने वाला यह पहला राजा था। अकबर के विद्रोहियों को पकड़कर दिल्ली भेजने वाला पंवार शासक कौन था? तो अकबर के विद्रोहियों को पकड़कर दिल्ली भेजने वाला भी कौन था? बलभद्र शाह। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। बलभद्र शाह की अगर हम बात करते हैं, सहजपाल के बाद ये राजा बना था, पंद्रह सौ पचहत्तर से लेकर पंद्रह सौ इक्यानवे तक ये राजा रहा, यानी ये भी अकबर के समकालीन था। कुछ जगहों पर बताया गया है कि जब इसने ये दल को पकड़कर दिल्ली वापस भेजा, अकबर के जो विद्रोही थे, अकबर ने फिर खुश होकर इनको शाह की उपाधि दी। हालांकि इसको सच नहीं माना जाता, लोधी को ही आंसर माना जाता है, कोई लोधी राजा था जिसने दी थी। लेकिन आपको अकबर को भी माइंड में रखना है, हो सकता है ऑप्शन में लोधी ही ना दे, अकबर दे दे, ठीक है, तो इसको भी ध्यान करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इस घटना के बाद घटी कि राजदूत भेजने की प्रथा शुरू हो गई मुगल दरबार और जो पंवार दरबार था इनके मध्य में। यह क्वेश्चन पेपर में बन चुका है कि मुगलों और पंवारों के बीच में राजदूत भेजने की प्रथा किसके काल से शुरू हुई? बलभद्र शाह के काल से, जब बलभद्र शाह ने इसके विद्रोहियों को पकड़कर वापस दिल्ली भेजा।
बलभद्र शाह का उल्लेख जो है बलराम शाह या राम शाह के नाम से अकबरनामा में भी देखने को मिलता है, इसको भी पूछा जा सकता है, ठीक है। किस युद्ध के बाद बलभद्र शाह ने बहादुर शाह की उपाधि धारण करी थी? तो बलभद्र शाह ने बहादुर शाह की उपाधि ग्वालदम के युद्ध के बाद धारण करी थी। ग्वालदम का युद्ध, जिसे बधानगढ़ का युद्ध भी कहते हैं, 1581 में लड़ा गया था, कहीं-कहीं पर 1591 है, उसे आपने याद नहीं करना है, आपने 1581 को ध्यान में रखना है। इस युद्ध में एक तरफ था आपका बलभद्र शाह, इसके साथ दे रहा था एक कत्यूरी राजा सुकाल देव और इनके खिलाफ लड़ रहा था चंद वंश का राजा रुद्रचंद। इनके मध्य में होता है आपका ग्वालदम का युद्ध, जिसे हम कहते हैं बधानगढ़ का युद्ध, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। और इसी युद्ध में रुद्रचंद का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेनापति पुरुषोत्तम पंत वो मारा जाता है, ठीक है। किस पंवार शासक की तुलना भीमसेन से की जाती थी? तो कौन सा पंवार राजा है जिसकी तुलना भीमसेन से की जाती थी? वो था बलभद्र शाह। कहा जाता है बलभद्र शाह में बल काफी ज्यादा था, उसी के आधार पर इसका नाम बलभद्र शाह था, ठीक है। इसकी तुलना भीमसेन के साथ एक कवि है, कवि देवराज, इन्होंने करी है। हालांकि इतना डिटेल में नहीं जाएगा, केवल याद करना है भीमसेन से किसकी तुलना होती है, तो जिसके नाम में बल है वही यहां पर भीम है, ठीक है। चलिए, किस पंवार शासक के काल में लक्ष्मी चंद ने सात असफल आक्रमण किए थे? लक्ष्मी चंद ने सात बार आक्रमण किया गढ़वाल पर। उस समय पंवार राजा मान शाह था। मान शाह की बात करें तो 1591 से लेकर 1611 तक ये गद्दी पर रहा, यानी कुछ समय ये अकबर के समकालीन था और कुछ समय के बाद ये जहांगीर के समकालीन था। इसे आपने याद करना है, ठीक है। जीतू बगड़वाल किसका सेनापति था या किसके समकालीन था? तो जीतू बगड़वाल जो सेनापति था मान शाह का, इसका नाम आपने याद करना है, ठीक है। जीतू बगड़वाल को लेकर भी क्वेश्चन बन जाता है। जीतू बगड़वाल आपके टिहरी का ही था और जो आंचरिया थी वो जीतू बगड़वाल को इसके बैलों के साथ हर ले गई थी, इसे भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। मान शाह का दरबारी कवि कौन था? तो मान शाह का दरबारी कवि था कवि भरत, जिसके बारे में हमने ऊपर बात करी। इसकी एक प्रसिद्ध रचना मानवोदय काव्य, इसे भी आपने याद करना है। पंवार काल का सबसे प्राचीन ग्रंथ या काव्य किसे माना जाता है? इसी मानवोदय काव्य को माना जाता है, ठीक है, जहां से हमें पंवार वंश की सबसे पहली जानकारियां मिलती हैं। इसकी भाषा संस्कृत है, रचयिता कवि भरत है। यही कवि भरत जो था जहांगीर के दरबार में भी रहता था। जहांगीर ने इन्हें ज्योतिक राय की उपाधि दी थी। यह क्वेश्चन भी पेपर में बनता है। कवि भरत जो कि मानशाह के समकालीन है, इनको ज्योतिक राय की उपाधि किसने दी है? जहांगीर ने दी है। दोनों बातें याद करेंगे। मानवोदय काव्य किस भाषा में है? संस्कृत में है। ये क्वेश्चन भी पेपर में बनते हैं, ठीक है।
यूरोपियन यात्री विलियम फिंच इसी के काल में गढ़वाल में आया था। देखिए, एक प्रसिद्ध यूरोपियन यात्री है जो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों जगह पर गया, विलियम फिंच। 1608 से लेकर के 1611 तक इसने यहाँ के दौरे करे, ठीक है। और मानशाह के काल में वो गढ़वाल आया था, रुद्रचंद के काल में वो कुमाऊं में गया था। इसे भी आपने याद करना है। जो ये विलियम फिंच है, इसके अनुसार जो गढ़वाल का राजा है वो सोने की थाली में खाता था। इसको भी याद करेंगे, हो सकता है क्वेश्चन बन जाए कि इनमें से किस यात्री ने यह वर्णन किया है कि गढ़वाल का राजा सोने की थाली में खाता था, तो वो कहा है विलियम फिंच ने। इस विलियम फिंच का जो यात्रा वृतांत है वो हमें किस पुस्तक में देखने को मिलता है? एक काफी इंपॉर्टेंट किताब जिसका नाम है the early travels in India. ये किताब किसकी है? The early travels in India. इस किताब में हमें विलियम फिंच का यात्रा वृतांत देखने को मिलता है। इस किताब के रचयिता की अगर हम बात करते हैं, इस किताब के रचयिता हैं फॉस्टर, ठीक है। किताब फॉस्टर की है, यात्रा वृतांत हमें फिंच का देखने को मिलता है, ठीक है, the early travels in India. चलिए, मुगलों से भेंट करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? देखिए, सहजपाल से मुगलों के साथ बातें शुरू हो गई थी, अकबर जो उनके संपर्क में आया था, ठीक है। बलभद्र शाह के काल में राजदूत भेजने की प्रथा शुरू हो गई थी, लेकिन मुलाकात नहीं हुई थी। मुगलों से मिलने वाला पहला पंवार शासक था श्याम शाह। श्याम शाह जहांगीर से मिला था, आगरा में मिला था, 1621 में मिला था। इसे आपने याद करना है, ठीक है। तो मुगलों से भेंट करने वाला पहला पंवार राजा कौन बताएंगे आप? श्याम शाह को बताएंगे। श्याम शाह ने 1611 से लेकर 1631 तक शासन किया था। जहांगीर ने हाथे हाथी व घोड़े उपहार में दिए थे। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था कि इनमें से किस पंवार राजा को जहांगीर के द्वारा हाथी व घोड़े उपहार में दिए गए थे, वो था श्याम शाह, ठीक है। जहांगीर की जो आत्मकथा है जहांगीर नामा, उसमें भी हमें श्याम शाह का नाम मिलता है, ठीक है। श्याम शाह ने जो कुमाऊं का चंद राजा था त्रिमल चंद, इसको शरण भी दी थी। जैसे हमने कल के वीडियो में बात करी थी कि काफी सारा लक्ष्मी चंद के मरने के बाद कुमाऊं में उथल पुथल हो जाती है, ठीक है। तो ये जो त्रिमल चंद था ये गढ़वाल में आके शरण ले लेता है। इसको शरण कौन देता है? श्याम शाह इसको शरण देता है। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनता है। वास्तु शिरोमणि ग्रंथ के रचयिता शंकर देव किसके राजगुरु थे? तो वास्तु शिरोमणि ग्रंथ की रचयिता कौन है? शंकर देव हैं, और ये आपके श्याम शाह के राजगुरु थे। गढ़वाल का तुगलक घमंडी राजा विलासी राजा किसे बोला जाता है? तो देखिए, कुमाऊं का तुगलक हमने कल बात करी थी, देवी चंद को कहते हैं। इसी प्रकार गढ़वाल का तुगलक घमंडी राजा विलासी राजा ये श्याम शाह को बोला जाता है। इसको आपने याद करना है, ठीक है, क्वेश्चन बन जाता है। किस पंवार शासक की मृत्यु अलकनंदा में डूबने से हुई थी? तो अलकनंदा में कहते हैं कि नाव में ये जा रहा था और इसकी नौका डूबने से इसकी मृत्यु अलकनंदा में हो जाती है। कौन था? श्याम शाह।
जब श्याम शाह की मृत्यु हुई तो इसका दाह संस्कार किया गया, उसमें एक पादरी था, पादरी अजय वैदो ये उपस्थित था। क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इसके साथ इसकी 60 रानियां भी सती हुई थी और ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है श्याम शाह से जुड़ा हुआ। क्वेश्चन बनता है किस पंवार शासक के काल में सती प्रथा का उल्लेख हमें देखने को मिलता है? तो सती प्रथा का उल्लेख इसी के काल में देखने को मिलता है जब इसके साथ इसकी 60 रानियां सती हो जाती हैं। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। यानी श्याम शाह के काल में सती प्रथा प्रचलित थी। महिपति शाह के द्वारा केशवराय मठ की स्थापना कब की गई? श्याम शाह के बाद जब श्याम शाह की मृत्यु हुई तो उसकी कोई संतान नहीं थी। श्याम शाह की मृत्यु के बाद उसका चाचा महिपति शाह गद्दी पर बैठता है और सबसे अधिक उम्र में राजा बनने वाला पंवार राजा कौन है? महिपति शाह। ये सबसे उम्र दराज राजा था। इसने केशवराय मठ की स्थापना 1625 में करी थी। हालांकि जब ये स्थापना करी उस समय राजा श्याम शाह ही था, लेकिन अपने नाम से इसने इसकी स्थापना करी थी। बाद में जाके 1631 में महिपति शाह गद्दी पर बैठते हैं, ठीक है। लोधी रिखोला किसका सेनापति था? तो लोधी रिखोला, माधो सिंह भंडारी, बनवारी दास ये महिपति शाह के सेनापति थे। इनके आपने नाम याद करने हैं, ठीक है। रोटी सूची प्रथा की शुरुआत किसने करी थी? तो दापा अभियान के दौरान ठंड को देखते हुए रोटी सूची प्रथा महिपति शाह के द्वारा शुरू की गई थी। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। महिपति शाह ने तीन बार दापा के ऊपर, दापा यानी कि जो तिब्बत है इसके ऊपर आक्रमण किया था और इस आक्रमण की जानकारी हमें कहां से मिलती है? तो एक रचना है जिसका नाम है early travels in Central Asia. ये रचना किसकी है? सी बेसिल की ये रचना है और इससे हमें जानकारी मिलती है कि महिपति शाह ने तीन बार दापा या तिब्बत पर आक्रमण किया था। इसको आपने याद करना है, ठीक है। दोनों बातें महत्वपूर्ण हैं। महिपति शाह को महाप्रचंड भुजदंड किसने बोला था? तो महिपति शाह के भी कुछ उपनाम हैं, इसे महाप्रचंड भुजदंड मौला राम ने बोला था। महिपति शाह को गर्व भंजन भी बोला जाता है। गर्व भंजन महिपति शाह को कहते हैं और गर्व भंजक ये कहा जाता है माधो सिंह भंडारी को। दोनों याद करने हैं, आपको पूछा जाता है, ठीक है। अक्खड़ राजा के नाम से भी महिपति शाह को बोला जाता है। इसको लेकर के बोला जाता है और ये क्वेश्चन पेपर में बना है कि मुगल लेखकों ने महिपति शाह को क्या बोला था या फिर मुगल लेखकों ने अक्खड़ राजा किस राजा के लिए बोला। तो मुगल लेखकों के द्वारा अक्खड़ राजा महिपति शाह को बोला गया है, ठीक है। इसको आपने याद रखना है। किस पंवार शासक ने नागा साधुओं की हत्याएं करवाई थी? तो नागा साधुओं की हत्याएं करवाई थी महिपति शाह ने, जिसका इनको काफी दुख हुआ बाद में। और कुमाऊं के युद्ध में, जिसे हम कोसी युद्ध के नाम से जानते हैं, ये इनका लड़ा गया और 1635 में इसी युद्ध में इनका निधन होता है, ठीक है। इसको आपने याद करना है।
पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका कौन थी? पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी रानी कर्णावती। रानी कर्णावती महीपति शाह की पत्नी थी और पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी, उनकी माता थी। इनको नागकाटी रानी के नाम से भी जाना जाता है और रानी कर्णावती की तुलना गोलकुंडा की रानी दुर्गावती से भी होती है। इनको भी याद करेंगे। रानी कर्णावती ने देहरादून में करणपुर नामक शहर बसाया था और देहरादून की जो राजपुर नहर है उसका निर्माण भी रानी कर्णावती ने करवाया था। ठीक है, इनको नागकटी रानी के नाम से क्यों जाना जाता है? हम जैसे जानते हैं कि जब महीपति शाह की मृत्यु होती है 1635 में, शाहजहां उस समय दिल्ली में शासन कर रहा था, उसे पता चलता है कि महीपति शाह की मृत्यु हो गई है और जो उसका पुत्र है वो काफी छोटा है उस समय, उसी की संरक्षिका के रूप में काम कर रही थी कर्णावती। तो वो गढ़वाल पर आक्रमण करवाता है, किसको भेजता है? नवाजत खान को भेजता है। नवाजत खान और उसकी सेना को पकड़कर उसको पराजित करती है कहा जाता है, और फिर उसकी वो नाक और कान कटवा देते हैं, जिसके बाद रानी कर्णावती नाक काटी रानी के नाम से जानी जाती हैं। इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, माधो सिंह भंडारी की मृत्यु किस युद्ध में हुई थी? तो माधो सिंह भंडारी की मृत्यु तुमुल युद्ध में हो जाती है, जो कि सतलज नदी के तट पर लड़ा गया था। ठीक है, इसे छोटा चीनी युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। पृथ्वीपति शाह और मानधाता प्रकाश के मध्य कौन सी संधि हुई थी? मानधाता प्रकाश की बात करें, ये सिरमौर का राजा था। सिरमौर यानी हिमाचल प्रदेश, वहां की साइड का ये राजा था। तो पृथ्वीपति शाह और मानधाता प्रकाश, इन दोनों के मध्य में एक संधि होती है जिसे हम हाट कोटी की संधि कहते हैं। इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, पृथ्वीपति शाह ने अपनी दूसरी राजधानी कहां बनाई थी? तो पृथ्वीपति शाह ने अपनी दूसरी राजधानी राजगढ़ी को बनाया, जिसका शासक इसने दिलीप शाह को नियुक्त किया। इसका नाम भी आपने याद करना है, पृथ्वीपति शाह की दूसरी राजधानी राजगढ़ी, और यहां पर कौन शासन कर रहा था? दिलीप शाह यहां का राजा था। ठीक है, 1655 में शाहजहां ने किसके नेतृत्व में गढ़वाल पर आक्रमण करवाया था? तो 1655 में शाहजहां ने दोबारा से गढ़वाल पर आक्रमण करवाया और अब की बार उसने खलीतुल्लाह को भेजा था। इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, मुगल सुलेमान शिकोह को किसने शरण दी थी? जो मुगल राजकुमार था सुलेमान शिकोह, दारा शिकोह का बेटा था और ये गढ़वाल में जब आया इसको शरण दी पृथ्वीपति शाह ने। औरंगजेब से डरकर ये गढ़वाल में आया था, तो इसे आपने याद करना है। शरण किसने दी थी? पृथ्वीपति शाह ने। हालांकि जो पृथ्वीपति शाह का पुत्र था मेदिनी शाह, उसको ये चीज पसंद नहीं आई और औरंगजेब के डर के मारे कि उसको लगता था कि औरंगजेब आक्रमण करवाएगा, वो उधर से प्रेशर बनवा भी रहा था, तो उसके डर के वजह से जो मेदिनी शाह था वो सुलेमान शिकोह को वापस कहां पहुंचा देता है? दिल्ली औरंगजेब के दरबार में पहुंचा देता है। ठीक है, इसीलिए जो मेदिनी शाह है उसे पराक्रमी राजा का डरपोक पुत्र भी बोला जाता है। ठीक है, किसका पुत्र था? पृथ्वीपति शाह का।
जो दारा शिकोह का बेटा है सुलेमान शिकोह, इसको शरण दी थी पृथ्वीपति शाह ने। इसी के साथ दो प्रसिद्ध चित्रकार श्यामदास और हरदास, वो भी गढ़वाल में आते हैं, जिन्हीं की पीढ़ी में आगे जाकर के कौन आते हैं, मौलाराम होते हैं, ठीक है। फतेहपति शाह की संरक्षिका कौन थी? तो फतेहपति शाह, इनकी संरक्षिका महारानी कटौची थी, ठीक है। कुछ पंवार राजाओं की संरक्षिकाओं को लेकर क्वेश्चन बनते हैं, तो कुछ यहां पर देख लेते हैं। फतेहपति शाह की संरक्षिका महारानी कटौची थी। पृथ्वीपति शाह की हमने देखी रानी कर्णावती थी। जो प्रदीप शाह आगे राजा बनेंगे उनकी संरक्षिका कनकदई थी। इसके अलावा कीर्ति शाह की रानी गुलेरिया और नरेंद्र शाह की रानी नेपालिया यहां पर संरक्षिका थी, ठीक है। गढ़वाल का स्वर्ण काल किस पंवार शासक के काल को कहा जाता है? तो गढ़वाल का स्वर्ण काल फतेहपति शाह के काल को बोला जाता है, ठीक है। 1688 में पवांटा के समीप बंगाड़ी का युद्ध इन्होंने लड़ा था। देखिए गुरु गोविंद सिंह जी के साथ इनके युद्ध का वर्णन देखने को मिलता है। कब लड़ा गया? 1688 में पवांटा के निकट भंगाड़ी का युद्ध। ये क्वेश्चन बनता है, भंगाड़ी का युद्ध किस किस के मध्य में हुआ? फतेहपति शाह और गुरु गोविंद सिंह। इस युद्ध का वर्णन जो गुरु गोविंद सिंह की आत्मकथा है विचित्र नाटक, उसमें भी देखने को मिलता है। गुरु राम राय को फतेहपति शाह ने तीन गांव दान में दिए थे। इसे भी आपने याद रखना है क्योंकि इन्हीं के काल में गुरु राम राय देहरादून में आते हैं। 1675 में वे श्रीनगर में आते हैं। 1676 में गुरु राम राय देहरादून में आते हैं और देहरादून में उनको तीन गांव दान में देते हैं कौन? फतेहपति शाह। आगे चलकर जो प्रदीप शाह थे वो कितने गांव देते हैं? जो गुरुद्वारा यहां पर बनता है उनको वो देते हैं चार गांव। ये दोनों बातें याद करनी है, ठीक है। किस पंवार शासक का घोड़े पर बैठा चित्र मिलता है? तो घोड़े पर बैठा चित्र भी हमें फतेहपति शाह को मिलता है। फतेहपति शाह ने छत्रपति शिवाजी महाराज को अपना आदर्श माना और उन्हीं के अनुकूल इन्होंने अपना शासन चलाया, इसीलिए फतेहपति शाह को गढ़वाल का शिवाजी भी बोला जाता है, ठीक है। किस पंवार राजा के दरबार में नवरत्न रहते थे? तो नवरत्न रहते थे फतेहपति शाह के दरबार में, और हम जानते हैं अकबर के दरबार में भी नवरत्न रहते थे, इसीलिए फतेहपति शाह को गढ़वाल का अकबर भी बोला जाता है नवरत्नों के अनुसार। हालांकि गढ़वाल का अकबर कीर्ति शाह को भी बोला जाता है, तो इसको भी आपने ध्यान रखना है, दोनों को आपने याद करना है, ठीक है। फतेह शाह के काल के प्रमुख ग्रंथ, पहला ग्रंथ है फतेह प्रकाश, इसकी रचना रतन कवि ने करी है। तो फतेह प्रकाश किसकी रचना है? रतन कवि की। रतन कवि को क्षेमराज के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसी रतन कवि ने फतेहपति शाह की काफी ज्यादा तारीफ करी है। रतन कवि ने फतेहपति शाह को हिंदुओं का रक्षक बोला है, सील का सागर बोला है, उदंडों को दंड देने वाला भी बोला है। तो क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। दूसरी रचना है वृत्त विचार, इसके रचयिता है कविराज सुखदेव मिश्रा।
फतेह शाह यशोवर्मन, इसके रचयिता रामचंद्र हैं। वृत्त कौमुदी जिसे छंदसार पिंगल के नाम से जाना जाता है, इसके रचयिता कवि मतीराम हैं। और इसी कवि मतीराम ने फतेह शाह के काल को गढ़वाल का स्वर्ण काल बोला था, ठीक है। फतेह शाह कर्ण की बात करें तो जटाधर या जटाशंकर के इनकी ये रचना है, ठीक है। फतेह शाह वर्ण, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। प्रदीप शाह की संरक्षिका कौन थी? तो प्रदीप शाह की संरक्षिका थी रानी कनक दई। प्रदीप शाह राजा बनते हैं 1717 में और इसे आपने याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, पेपर में पूछा गया है कि प्रदीप शाह किस वर्ष गद्दी पर बैठे थे। 1717 में बैठे थे और 1772 तक ये गद्दी पर रहते हैं। जब ये गद्दी पर बैठे थे तो काफी कम उम्र इनकी थी। इनकी संरक्षिका के रूप में रानी कनक देई ने कार्य किया और रानी कनक देई जब तक इनकी संरक्षिका रहती है, इनके काल को गढ़वाल का ब्लैक पीरियड बोला जाता है। क्वेश्चन बनता है किस रानी के काल को गढ़वाल का काला अध्याय यानी ब्लैक पीरियड ऑफ गढ़वाल बोला जाता है? कनक देई के काल को, ठीक है। गढ़वाल पर रोहिलों का आक्रमण कब हुआ था? तो गढ़वाल पर रोहिलाओं का आक्रमण अगर हम बात करते हैं, रोहिला सरदार था जिसका नाम था नजीब खान, तो इसने गढ़वाल पर आक्रमण किया सत्रह सौ सत्तावन में, ठीक है। इसने जो दून वाला इलाका था उस पर इसने अधिकार कर लिया था और 1770 तक इस क्षेत्र में नजीब खान ही शासन कर रहा था। तो गढ़वाल पर रोहिलाओं का आक्रमण सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। रामायण प्रदीप की रचना किसने करी थी? तो ऊपर हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। जो रामायण प्रदीप है इसकी रचना कवि मेधाकर शर्मा के द्वारा करी गई। कवि मेधाकर शर्मा किसके शासन काल में थे? प्रदीप शाह की। मुद्रा मोनाशाही तिमसा किस पंवार शासक से संबंधित है? तो एक मुद्रा हमें मिली है वर्तमान में, जो ये सिक्का है आपके लखनऊ संग्रहालय में रखा गया है, मोनाशाही तिमसा के नाम से जाना जाता है और इस मुद्रा का संबंध प्रदीप शाह से है, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। इसको यहां पर करेक्ट करना, जो ये सिख आक्रमण है ये प्रदीप शाह के काल में नहीं होते, सिख आक्रमण होंगे ललित शाह के काल में। ऊपर हमने प्रदीप शाह का काल देखा है, सत्रह सौ बहत्तर तक वो राजा रहते हैं, ठीक है, सत्रह सौ बहत्तर तक। ये लाइन यहां पर गलत लिखी गई है, इसने यहां पर आना है ललित शाह के काल में, ठीक है। ललित शाह राजा बनते हैं प्रदीप शाह के बाद और उनके काल में सिखों के दो आक्रमण होते हैं। किसके काल में? ललित शाह के काल में। एक होता है सत्रह सौ पिचहत्तर में और दूसरा सत्रह सौ अठहत्तर में। तो दोनों आक्रमण आपको याद करने हैं, ठीक है। चलिए, ललित शाह को कुमाऊं पर आक्रमण करने का आमंत्रण किसने दिया था? तो ललित शाह को कुमाऊं पर आक्रमण का जो निमंत्रण दिया था हर्षदेव जोशी ने दिया था। हर्षदेव जोशी को कुमाऊं का चाणक्य भी कहते हैं, ठीक है। बगवाली पोखर का युद्ध होता है, मोहन चंद को पराजित कर देते हैं ललित शाह और अपने बेटे को प्रद्युमन शाह को, ठीक है, प्रद्युमन चंद के नाम से कुमाऊं का राजा बना देते हैं। तो कौन सा युद्ध हुआ था? मोहन चंद और ललित शाह के बीच में बगवाली पोखर का युद्ध सत्रह सौ उन्यासी में यह युद्ध लड़ा गया था।
ललित शाह के चार पुत्र थे, चारों को लेकर क्वेश्चन बनता है। पहला पुत्र था जो सबसे बड़ा पुत्र था जयकृत शाह। जयकृत शाह ललित शाह के बाद गढ़वाल के राजा बनते हैं, लेकिन आंतरिक कलह इनके काल में बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जिसके बाद ये रघुनाथ मंदिर में जाके आत्महत्या कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो जयकृत शाह से बनता है कि किस राजा की मृत्यु रघुनाथ मंदिर में होती है, जयकृत शाह। दूसरे जो इनके पुत्र थे वो थे प्रद्युमन शाह, जो गढ़वाल के साथ साथ कुमाऊं के भी राजा रहे, उत्तराखंड के राजा रहने वाले, संपूर्ण उत्तराखंड के राजा रहने वाले एकमात्र व्यक्ति थे प्रद्युमन शाह, ठीक है। तो इनको लेकर भी क्वेश्चन बनता है, क्योंकि अगर हम आगे अभी हम पढ़ेंगे खुरबड़ा के युद्ध में यही शहीद होते हैं। तीसरा पुत्र था इनका पराक्रम शाह। पराक्रम शाह को पंवार वंश का चरित्रहीन राजकुमार बोला जाता है। यही सारे षड्यंत्र यहां पर रच रहा था राजा बनने के लिए, तो इसको आपने याद करना है। पंवार वंश का चरित्रहीन राजकुमार कौन था? पराक्रम शाह। और चौथा इनका पुत्र था प्रीतम शाह। प्रीतम शाह को लेकर के क्वेश्चन जो बहुत बार पेपर में बनता है कि कौन सा पंवार राजकुमार टिहरी से श्रीनगर जाता था चित्रकला सीखने के लिए, तो वो यही जाते थे, ठीक है। इनका नाम भी आपने याद करना है। चलिए, जयकृत शाह के समकालीन कुमाऊं का शासक कौन था? जब जयकृत शाह गढ़वाल में गद्दी पर बैठे 1780 में, उस समय कुमाऊं में प्रद्युमन चंद जो थे वो राजा थे। ये क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि दोनों भाई थे, दोनों ललित शाह के पुत्र थे। ललित शाह प्रद्युमन चंद को वहां का राजा बनाकर वापस लौट रहे थे और रास्ते में ही उनकी मृत्यु हो जाती है मलेरिया के वजह से। तब गढ़वाल में कौन गद्दी पर आता है? जयकृत शाह। और यहां पर कौन रहता है? प्रद्युमन चंद। दोनों को आपने याद करना है, ठीक है। सिख आक्रमण से बचने के लिए राखी नामक कर देना किसने शुरू किया था? तो जैसा हमने बात करी, सिख आक्रमण ललित शाह के काल से शुरू हो गए थे, तो उनसे बचने के लिए जयकृत शाह ने राखी नामक कर दिया था। क्वेश्चन बनेगा, किसने दिया था राखी नामक कर और किस लिए दिया था? तो जयकृत शाह ने दिया सिख आक्रमणों से बचने के लिए, ठीक है। इसके अलावा जयकृत शाह ने मौला राम को 60 गांव भी दान में दिए थे, इसको भी याद करेंगे। जयकृत शाह ने 1785 में कपरौली के युद्ध में प्रद्युमन चंद और पराक्रम शाह दोनों को हराया था यहां पर, इसको भी याद करना है, ठीक है। हुआ ये कि पहले जब ललित शाह थे यहां पर, ललित शाह ने एक तरफ अपने छोटे बेटे को राजा बनाया, उनके मरने के बाद इधर से जयकृत शाह राजा बन गया। तो दोनों की आपस में बातें नहीं बनती थी, दोनों एक दूसरे के खिलाफ थे। तो फाइनली 1785 में एक युद्ध हुआ, कपरौली का युद्ध, जो आपका जयकृत शाह और दूसरी तरफ इसके दोनों भाई थे प्रद्युमन और पराक्रम, ठीक है। इस युद्ध में जयकृत शाह की मदद करता है सिरमौर का राजा जिसका नाम था जगत प्रकाश। तो जगत प्रकाश जो कि सिरमौर का राजा था, उसकी मदद से कपरौली के युद्ध में वो इन दोनों को पराजित कर देता है। इन दोनों के साथ हर्षदेव जोशी भी था, ठीक है।
इस युद्ध के बाद, इस युद्ध को जीतने के बाद जैसे ही वो फिर से मंदिर में जाता है पूजा करने के लिए, वापस आता है तो देखता है यहाँ पर एक कांड हो चुका था जिसे जोशियाणी कांड के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन बनता है, गढ़वाल में जोशियानी कांड कब हुआ था? तो ये हुआ था सत्रह में, ठीक है, इसी युद्ध के बाद हुआ था। हुआ यह कि इस युद्ध को जीतने के बाद जयकृष्ण शाह मंदिर में गया पूजा करने के लिए, वही अपने जो उनका मेन मंदिर था रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में। उसी बीच जो हर्षदेव जोशी था वो गढ़वाल पर दोबारा से आक्रमण करता और भारी यहां पर वो उत्पात मचाता है, खून यहां पर वो करता है लोगों के, और इसी घटना को जोशियाणी कांड बोला जाता है। फिर कहा जाता है कि आंतरिक विद्रोह जो था वो और ज्यादा बढ़ने लगा, जिस चीज से आहत होकर जो जयकृष्ण शाह थे वापस उसी रघुनाथ मंदिर में जाते हैं और वहां पर उनके निधन या वो कहते हैं कि आत्महत्या उन्होंने वहां पर कर ली थी। तो इसको आपने याद करना है, ठीक है। जयकृष्ण शाह की मृत्यु कहां हुई थी? तो रघुनाथ मंदिर में इनकी मृत्यु हुई थी। गढ़वाल और कुमाऊं दोनों जगह शासन करने वाला एकमात्र शासक कौन था? तो गढ़वाल और कुमाऊं दोनों जगह शासन करने वाला राजा था प्रद्युमन शाह। इसको आपने याद करना है, ठीक है, क्वेश्चन बन जाता है। पंवार वंश का चरित्रहीन राजकुमार किसे कहा जाता है? तो पंवार वंश का चरित्रहीन राजकुमार पराक्रम शाह को बोला जाता है। पहले ये जयकृष्ण शाह के विरुद्ध षड्यंत्र करता रहता है प्रद्युमन शाह के साथ मिलकर। जब जयकृष्ण शाह की मृत्यु हो जाती है, इसको राजा बनना फिर भी नहीं मिलता, तो ये फिर प्रद्युमन शाह के खिलाफ भी षड्यंत्र शुरू कर देता है। जो ये पराक्रम शाह है और इसके षड्यंत्रों के बारे में कि गढ़वाल में किस तरीके की गतिविधियां उस समय चल रही थी आंतरिक विद्रोह के समय में, इन सब का वर्णन जो मौला राम है उनकी एक किताब है जिसका नाम है गढ़गीता संग्राम, उसमें देखने को मिलता है, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर में बता है गढ़गीता संग्राम किसकी रचना है, मौला राम की, और उसी में इन सब षड्यंत्रों के बारे में बताया गया है। प्रद्युमन शाह शासनकाल में किस वर्ष भीषण अकाल पड़ा था? तो प्रद्युमन शाह के शासनकाल में भीषण अकाल पड़ा था सत्रह सौ पिचानवे में, ठीक है, और इस घटना को इक्यावनवीं बावनवीं के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन बनता है इक्यावनवीं बावनवीं घटना किसके काल में हुई, कब हुई? तो प्रद्युमन शाह के काल में हुई, सत्रह सौ पिचानवे में यह घटना हुई थी। सत्रह सौ छियानवे में हार्डविक एक अंग्रेज अधिकारी गढ़वाल की यात्रा करता है और इस दुर्भिक्ष, दुर्भिक्ष यानी कि जो ये अकाल था इसके बारे में वो वर्णन करता है। तो कौन करता है? हार्डविक। हार्डविक को लेकर के ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि इसने गढ़वाल की यात्रा कब करी थी, तो अकाल के अगले ही साल इसने करी थी, ठीक है। मौलाराम ने दंपत्ति का चित्र बनाया है। देखिए मौलाराम एक चित्रकार था, ठीक है, इसने एक दंपत्ति का चित्र बनाया है। क्वेश्चन बनता है मौलाराम द्वारा बनाया गया दंपत्ति का चित्र किस दंपत्ति का है? तो ये प्रद्युमन शाह और उनकी पत्नी का है, ठीक है। खुड़बुड़ा का युद्ध होता है 14 मई 1804 को, जिसमें गोरखाओं के साथ लड़ते हुए प्रद्युमन शाह शहीद हो जाते हैं। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है।
प्रद्युमन शाह और गोरखाओं की बात करते हैं तो गोरखाओं ने 1790 में जब कुमाऊं को जीत लिया था, उसके बाद हर्षदेव जोशी उनको गढ़वाल की तरफ भी लेकर आया 1791 में, लेकिन लंगूरगढ़ से आगे वो नहीं बढ़ पाए कुछ गढ़वाली सैनिकों की बहादुरी की वजह से। और दूसरा जो कारण दिया जाता है कि नेपाल के ऊपर चाइना ने हमला कर दिया था तो सेना वापस बुला ली गई थी और एक संधि कर ली गई थी प्रद्युमन शाह के साथ, जिसे लंगूरगढ़ की संधि कहते हैं। तो लंगूरगढ़ की संधि भी सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में होती है। उसके बाद 1803 में एक और बहुत ही भीषण यहां पर भूकंप आता है, जिसके बाद गढ़वाल की जो स्थिति थी और ज्यादा खराब हो जाती है। एक तो आंतरिक विद्रोह, ऊपर से प्राकृतिक आपदाएं। उसके बाद 1803 में गोरखे दोबारा से आक्रमण करते हैं और इसको पराजित करके श्रीनगर पर अधिकार कर लेते हैं, लेकिन पूरी तरीके से पराजित नहीं होता। ये जाता है, दोबारा से सेना तैयार करता है और देहरादून के खुड़बुड़ा के मैदान में 14 मई को एक अंतिम युद्ध लड़ता है जिसमें ये मारा जाता है। इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। इस युद्ध का वर्णन, ये खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था, इस युद्ध का वर्णन हमें किताब में देखने को मिलता है जिसका नाम है वैली ऑफ दून। ये किताब किसकी है? तो valley of Doon A R Gill की रचना है, जिसमें हमें खुड़बुड़ा युद्ध के बारे में जानकारी मिलती है। दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। देखिए, कुमाऊं पर गोरखाओं ने शासन किया 1790 में, गढ़वाल पर अधिकार किया इन्होंने 1804 में, ठीक है। जब कुमाऊं पर आक्रमण किया था, कुमाऊं पर अधिकार किया गोरखाओं ने, उस समय कुमाऊं का राजा कौन था? उस समय कुमाऊं जो नेपाल था उसका राजा कौन था? उस समय नेपाल नरेश था रण बहादुर शाह। और जब गढ़वाल पर किया उस समय था विक्रम शाह। दोनों का नाम आपने याद करना है, ठीक है। तो ये प्रद्युमन शाह तक था और गोरखा काल यहां पे शुरू हो गया। गोरखा और ब्रिटिश के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। अब सीधा स्किप करेंगे जो 1815 में दोबारा से पंवार वंश आता है एक नए वर्जन में, एक रियासत के रूप में, ठीक है, टिहरी रियासत। टिहरी रियासत के अगर हम राजाओं की बात करें तो टिहरी रियासत में आपके छह राजा हुए। पहले राजा थे सुदर्शन शाह, दूसरे थे भवानी शाह, तीसरे प्रताप शाह, चौथे कीर्ति शाह, फिर नरेंद्र शाह और फिर मानवेंद्र शाह। अब इनके बारे में हम बात करेंगे और सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके इन्हीं छह राजाओं से पूछे जाते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा जो कार्य हुए वो इन्हीं के काल में हुए। क्योंकि अभी तक क्या था, इधर की साइड गढ़वाल है, इधर की साइड कुमाऊं है और इंडिया पाकिस्तान जैसा इनके बीच में लड़ाइयां होती रहती थी। अब क्या स्थिति थी, अब एक तरफ आपका टिहरी रियासत राज कर रही है और दूसरी तरफ आपका ब्रिटिश शासन है। अब ब्रिटिश शासन के साथ तो ये लड़ाई करते नहीं थे, उन्हीं के साथ ही रहते थे। अब ये सारे काम जो अच्छे काम हैं उन पर ये अपना समय लगाते हैं, ठीक है। अब आपको उनको याद करना है किस राजा ने क्या काम किया था। चलिए, सबसे पहले टिहरी रियासत की स्थापना कब की गई थी? तो टिहरी रियासत की स्थापना 28 दिसंबर 1815 को करी गई थी। किसने करी थी? सुदर्शन शाह ने। टिहरी रियासत का संस्थापक कौन था? सुदर्शन शाह। ठीक है, टिहरी के राजा के रूप में मान्यता कब दी गई सुदर्शन शाह को? 4 मार्च 1820 को। देखिए, जब 1815 में सुदर्शन शाह को टिहरी का नरेश घोषित किया गया या इसने टिहरी की स्थापना करी तो अस्थायी तौर पर था, यानी कि अंग्रेजों ने अभी स्वीकार नहीं किया था कि यहां पर इनके वंशजों का अधिकार होगा। औपचारिक तौर पर टिहरी रियासत में सुदर्शन शाह और इनके वंशजों का जो अधिकार माना गया वो 4 मार्च 1820 को माना गया। ठीक है, सुदर्शन शाह ने टिहरी का पहला भूमि बंदोबस्त कब किया था? तो टिहरी का भूमि बंदोबस्त, जैसे मैंने आपको शुरुआत में बोली थी, भूमि बंदोबस्त भी हम कवर करेंगे। टिहरी का पहला भूमि बंदोबस्त सुदर्शन शाह करता है। ये भूमि बंदोबस्त 1823 में होता है। टिहरी में टोटल 5 भूमि बंदोबस्त हुए थे। पहला भूमि बंदोबस्त सुदर्शन शाह ने 1823 में किया, दूसरा भूमि बंदोबस्त 1860 में भवानी शाह ने किया, तीसरा भूमि बंदोबस्त प्रताप शाह ने 1873 में किया, चौथा कीर्ति शाह ने 1903 में किया और पांचवा और अंतिम भूमि बंदोबस्त नरेंद्र शाह ने 1924 में किया था। ठीक है, रवाई परगने को किस वर्ष टिहरी में शामिल किया गया? जो रवाई परगना है इसे टिहरी रियासत में 1824 में शामिल किया गया, इसको भी आपने याद करना है। टिहरी राजभवन, जिसे पुराना दरबार के नाम से जाना जाता है, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो पुराना दरबार इसे 1848 में सुदर्शन शाह ने करवाया था और नया दरबार की बात करें उसकी स्थापना कीर्ति शाह करवाता है। ठीक है, प्रसिद्ध चित्रकार चैतू और माणकू किसके दरबार में रहते थे? तो चैतू और माणकू की बात करें तो काफी फेमस ये चित्रकार थे और ये दोनों सुदर्शन शाह के दरबारी चित्रकार थे। ठीक है, सात खंडों में सभासार नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो सात खंडों में सभासार नामक ग्रंथ सुदर्शन शाह के द्वारा लिखा गया है, इसे आपने याद करना है। किस नाम से लिखा था इसने? सूरत कवि के नाम से लिखा। क्वेश्चन बनता है किस पंवार राजा को सूरत कवि के नाम से जाना जाता है? सुदर्शन शाह। यह जो ग्रंथ है ये इसने ब्रज भाषा में लिखा है, 1828 में लिखा था। कितने खंडों में? सात खंड में। सुदर्शन शाह को कलाविदों का शिरोमणि किसने बोला था? देखिए, सुदर्शन शाह को कलाविदों का शिरोमणि ये बोला था मूर क्राफ्ट ने। मूर क्राफ्ट की तिब्बत यात्रा आपने पढ़ी होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता है क्योंकि तिब्बत जाने के समय सब किसी को अनुमति नहीं मिलती थी, तो ये अंग्रेज था, बिना अनुमति के तिब्बत पहुंच जाता है, जिसके बाद विवाद भी होता है। तो मूर क्राफ्ट तिब्बत यात्रा में गया था 1812 में, इसको तो याद करना ही है। ये टिहरी कब आया था? टिहरी आया था 1820 में, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, और इसी मूर क्राफ्ट ने सुदर्शन शाह को कलाविदों का शिरोमणि बोला था। ठीक है, अंग्रेजों की सहायता से गद्दी पर कौन सा शासक बैठा था? कौन सा पवार राजा था जो अंग्रेजों की मदद से गद्दी पर बैठा? यह था भवानी शाह। देखिए, सुदर्शन शाह की मृत्यु हो जाती है अठारह सौ उनसठ में। सुदर्शन शाह ने पहले ही अपना उत्तराधिकारी भवानी शाह को बनाने की सिफारिशें कर दी थी या उसको घोषित कर दिया था, लेकिन जैसे ही उसकी मृत्यु होती है, जो सुदर्शन शाह की पत्नी थी रानी खनैती, वो चाहती थी सुदर्शन शाह का जो दूसरा पुत्र था शेर सिंह, ये गद्दी पर बैठे और शेर सिंह शेर शाह के नाम से गद्दी पर बैठ जाता है। जिसके बाद भवानी शाह अंग्रेजों से, यानी कि जो समय कमिश्नर था कुमाऊं का हेनरी रैमजे, उससे मदद माँगता है और हेनरी रैमजे यहां आकर भवानी शाह को राजा बनाता है। तो ब्रिटिश की मदद से, अंग्रेजों की मदद से गद्दी पर बैठने वाला राजा कौन था? भवानी शाह। इसका नाम आपने याद करना है, ठीक है। रैमजे ने किस वर्ष टिहरी में बारह आना बीसी भूमि व्यवस्था लागू करी थी? तो बारह आना बीसी भू व्यवस्था इसे रैमजे ने लागू करवाया था टिहरी में अठारह सौ इकसठ में यह जो व्यवस्था थी लागू हुई थी, इसे आपने याद करना है, ठीक है। देवप्रयाग में संस्कृत हिंदी पाठशाला किसने खोली थी? तो संस्कृत पाठशाला की स्थापना देवप्रयाग में भवानी शाह ने अठारह सौ बासठ में करी थी। और ऐसे ही क्वेश्चन आपको बनते हैं, संस्कृत विद्यालय किसने खोला, पहला अंग्रेजी स्कूल किसने खोला, ये सारे महत्वपूर्ण कार्य, ठीक है। टिहरी में प्रथम अंग्रेजी स्कूल कब खोला गया था? तो टिहरी में पहला अंग्रेजी स्कूल अठारह सौ तिरासी में प्रताप शाह के द्वारा खोला गया था, ठीक है। प्रताप शाह भवानी शाह के बाद राजा बनते हैं और इन्हीं के काल में पहला अंग्रेजी स्कूल खोला गया। प्रताप शाह के काल में ही टिहरी में पुलिस विभाग की स्थापना होती है। प्रताप शाह के काल में ही टिहरी में वन विभाग, इसका तो वर्ष भी पूछा जाता है, अठारह सौ पिचासी में स्थापना होती है। और प्रताप शाह के काल में ही पहला खैराती दवाखाना भी खोला जाता है, इसको भी आपने याद करना है अठारह सौ छिहत्तर में, ठीक है। चलिए एक और चीज याद करनी है, पंवार जो ये प्रताप शाह था इसी के काल में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना भी होती है टिहरी के अंदर। ये सारे इंपॉर्टेंट काम किसके थे? प्रताप शाह के। प्रताप शाह द्वारा प्रताप नगर की स्थापना कब की गई थी? तो प्रताप नगर की स्थापना इसने अठारह सौ सतहत्तर में करी थी। जो प्रताप नगर है इसको लेकर के क्वेश्चन बनता है कि इसकी स्थापना किस वर्ष में हुई, आप बताएंगे अठारह सौ सतहत्तर। क्वेश्चन बनता है जो प्रताप नगर है इसका पुराना नाम क्या था? तो प्रताप नगर का पुराना नाम डांग धार था, ठीक है। क्वेश्चन बनता है कौन सी नदी के तट पर है, तो कहीं पर जलकूर नदी और कहीं पर जलकूट नदी इसे लिखा गया है, ठीक है। तो दोनों आपने याद करने हैं। प्रताप शाह ने टिहरी को कितनी पट्टियों में विभाजित किया था? प्रताप शाह ने टिहरी को 22 पट्टियों में विभाजित किया था, इसे भी याद करेंगे। और जैसा हमने ऊपर देखा था भूमि बंदोबस्त के बारे में, प्रताप शाह ने भी भूमि बंदोबस्त करवाया था तीसरा वाला अठारह सौ तिहत्तर में, तो इसने इसमें जूलिया पैमाइश का इस्तेमाल किया था। क्वेश्चन बनता है तो उसको भी आपने ध्यान करना है, ठीक है।
कीर्ति शाह की संरक्षिका कौन थी? कीर्ति शाह इनकी संरक्षिका रानी गुलेरिया थी, ठीक है। टिहरी में प्रताप हाई स्कूल की स्थापना कौन करता है? देखिए टिहरी में प्रताप जूनियर स्कूल की अगर हम बात करें वो करता है प्रताप शाह, लेकिन उस जूनियर स्कूल को हाई स्कूल कौन बनाता है? कीर्ति शाह। और इस हाई स्कूल को इंटरमीडिएट यानी कि प्रताप इंटरमीडिएट स्कूल वो कौन बनाता है? नरेंद्र शाह। तो तीनों नाम आपको याद करना है, ठीक है। कीर्ति शाह इससे हाई स्कूल करता है। स्वामी रामतीर्थ किस वर्ष टिहरी में आए थे? स्वामी रामतीर्थ की बात करें ये 1902 में टिहरी में आए थे। जापान में एक धर्म सम्मेलन का आयोजित किया जा रहा था 1902 में ही, और उसी सम्मेलन में भाग लेने के लिए कीर्ति शाह स्वामी रामतीर्थ को जापान भेजते हैं। क्वेश्चन बनता है किसके काल में आए थे और इनको कहां भेजा गया। इसके बाद स्वामी रामतीर्थ भिलंगना नदी में जल समाधि ले लेते हैं 1906 में। ये क्वेश्चन भी बनता है, ठीक है। कीर्ति शाह की तारीफ किस वाइसरॉय ने करी थी? देखिए कीर्ति शाह की तारीफ करी थी लॉर्ड लैंसडाउन ने, ठीक है, भारत का वाइसरॉय था। अठारह में इसने कीर्ति शाह की तारीफें करी और जो भारत के दूसरे राजा थे उनको कहा कि आप सभी को कीर्ति शाह की तरह राजा बनना चाहिए, इनकी तरह आपको कार्य करने चाहिए। तो किसकी तारीफ करी थी? ये करी थी कीर्ति शाह की। किसने करी? लैंसडाउन ने, ठीक है। कीर्ति नगर की स्थापना करते हैं कीर्ति शाह अठारह सौ चौरानवे में, ठीक है। कीर्ति शाह नगर का पुराना नाम क्या था? कीर्ति नगर का पुराना नाम बिलौली गांव था। टिहरी में किसान कल्याण बैंक की स्थापना ये भी कौन करता है? कीर्ति शाह। टिहरी में वैधशाला का निर्माण भी कौन करवाता है? कीर्ति शाह, ठीक है। कीर्ति शाह ने टिहरी घंटाघर का निर्माण कब करवाया था? तो टिहरी घंटाघर का निर्माण अठारह सौ सत्तानवे में कीर्ति शाह ने ही करवाया था, ठीक है। इसको भी आपने याद करना है। किस वर्ष इंग्लैंड में कीर्ति शाह को 11 तोपों की सलामी दी गई थी? ये क्वेश्चन पेपर में बना है कि किस पंवार राजा को इंग्लैंड में 11 तोपों की सलामी मिली थी, तो वो थे कीर्ति शाह, ठीक है। और कब मिली थी? 1900 में इनको मिली थी। इसके अलावा अंग्रेजों ने कीर्ति शाह को नाइट कमांडर की उपाधि भी दी थी और कंपेनियन ऑफ India empire की उपाधि भी इनको दी थी, ठीक है। टिहरी में जो पहला मदरसा खोला गया था उसके संस्थापक भी कीर्ति शाह थे और टिहरी के अंदर जो पीडब्ल्यूडी विभाग खोला गया था उसके संस्थापक भी कीर्ति शाह थे, ठीक है। कीर्ति शाह ने हिवेट संस्कृत पाठशाला की स्थापना कब करी थी? तो कीर्ति शाह के द्वारा हिवेट संस्कृत पाठशाला 1909 में खोली गई थी। इंपीरियल सफरमैन नामक सेना किसने बनाई थी? तो इंपीरियल सफरमैन नामक सेना का गठन कीर्ति शाह ने किया था, ठीक है। टिहरी में महिला अस्पताल जच्चा बच्चा केंद्र की स्थापना ये भी किसने करी? तो टिहरी में जो महिला अस्पताल है इसकी स्थापना भी कीर्ति शाह ने करवाई थी, ठीक है।
कीर्ति शाह के द्वारा कैंपबेल बोर्डिंग हाउस स्थापना कब की गई? तो कैंपबेल बोर्डिंग हाउस की स्थापना 1907 में होती है, कीर्ति शाह इसकी स्थापना करते हैं, ठीक है। किस पवार शासक के ने नवरत्र नवरात्रों में झोटा मारने की प्रथा समाप्त करी थी? तो झोटा मारने की प्रथा को समाप्त भी करवाया था कीर्ति शाह ने, इसे भी आपने याद करना है। राजमाता नेपालिया किसकी संरक्षिका थी? तो राजमाता नेपालिया की बात करें, ये नरेंद्र शाह की संरक्षिका थी, ठीक है। किस वर्ष टिहरी में पहली जनगणना हुई थी? तो टिहरी में पहली जनगणना नरेंद्र शाह करवाते हैं, 1921 में ये जनगणना होती है। नरेंद्र नगर का पुराना नाम क्या था? नरेंद्र नगर का पुराना नाम औड़ा थली था। इसकी स्थापना 1921 में होती है और राजधानी नरेंद्र नगर 1925 में बनती है, ठीक है। तीनों फैक्ट याद करने हैं, नाम, स्थापना, राजधानी। प्रताप इंटरमीडिएट कॉलेज की स्थापना किसने करी थी? तो जैसा मैंने ऊपर आपको बताया था, नरेंद्र शाह ने। नरेंद्र शाह ने युवाओं को प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए जर्मनी और फ्रांस भी भेजा था, यानी विदेशों में भी भेजा था। किसने? नरेंद्र शाह ने, ठीक है। उत्तराखंड का जनरल डायर किसे कहा जाता है? उत्तराखंड का जनरल डायर चक्रधर जुयाल को बोला जाता है, ठीक है। चक्रधर जुयाल जो टिहरी रियासत में दीवान के पद पर था, नरेंद्र शाह का ये दीवान था। जो रवाई कांड होता है, जिसे हम तिलाड़ी कांड भी कहते हैं, 30 मई 1930 को हुआ था, ठीक है, 30 मई 1930। इस घटना में जो गोली चलाने का आदेश दिया था वो इसी चक्रधर जुयाल ने दिया था, इसीलिए इसे गढ़वाल का जनरल डायर कहते हैं। और ये जो घटना होती है 30 मई 1930 को, इस तिलाड़ी कांड को उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड भी कहते हैं। इसे भी आपने याद करना है। क्वेश्चन बनता है, जब ये घटना घटी उस समय जो टिहरी के राजा थे नरेंद्र शाह, वो कहाँ थे? तो वो उस समय यूरोप यात्रा पे थे। दोनों बातें याद करनी है। टिहरी में समानांतर सरकार का गठन कब किया गया था? तो टिहरी में समांतर सरकार 1930 में बनाई गई थी। और इस सरकार की भी एक प्रमुख मांग क्या थी कि जो इनके वन अधिकार थे इनको वापस दे दिए जाएं, ठीक है। टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी? तो टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी 1934 में स्थापित की गई थी। नरेंद्र शाह द्वारा टिहरी हाईकोर्ट की स्थापना कब की गई? तो टिहरी हाईकोर्ट इसकी स्थापना 1938 में होती है। नरेंद्र शाह इसकी स्थापना करते हैं और टिहरी हाईकोर्ट का पहला जज, जो पहला मुख्य न्यायाधीश था, किसे बनाया जाता है? बैरिस्टर मुकुंदी लाल को बनाया जाता है। राज्य कुष्ठ विधान कब पारित हुआ था? तो टिहरी से ही यह पारित हुआ था, उन्नीस सौ उनतालीस में इसे लागू किया गया था। राज्य टीका विधान की बात करें तो इसे 1933 में लाया, 1943 में लाया गया था।
टिहरी प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? तो टिहरी प्रजामंडल की स्थापना की बात करते हैं, ये होती है 23 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस में देहरादून में श्रीदेव सुमन के नेतृत्व में। टिहरी में कन्या पाठशाला की स्थापना कब हुई? तो टिहरी में कन्या पाठशाला 1942 में नरेंद्र शाह के काल में शुरू हुई। टिहरी में डोरी पैमाइश भूव्यवस्था किसने शुरू करी? तो डोरी पैमाइश का अगर पूछेगा नरेंद्र शाह का आप नाम लेंगे, ठीक है। अंतिम पंवार शासक कौन थे? तो अंतिम पंवार राजा की अगर हम बात करते हैं, मानवेंद्र शाह अंतिम पंवार राजा थे, ठीक है। टिहरी रियासत के अंतिम राजा भी मानवेंद्र शाह थे। इनके काल में दो प्रमुख विद्रोह होते हैं टिहरी के अंदर। पहला सकलाना विद्रोह जो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ और दूसरा कीर्तिनगर विद्रोह जो 1948 में हुआ। टिहरी में शांति रक्षा अधिनियम कब बना था? तो शांति रक्षा अधिनियम 1948 में बनाया गया था। टिहरी रियासत का भारत में विलय कब किया गया? तो लगातार विद्रोह हो रहे थे टिहरी रियासत के खिलाफ, प्रजातंत्र की वो मांग कर रहे थे और इसी को देखते हुए 1 अगस्त 1949 को जो टिहरी के राजा थे मानवेंद्र शाह, वो विलय पत्र पे हस्ताक्षर कर देते हैं और टिहरी उत्तर प्रदेश का उस समय तो संयुक्त प्रांत था, यूपी का ये 50वां जिला बन जाता है 1 अगस्त 1949 को। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। पंवार काल की कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां या पंवार वंश से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, उनको यहां पर देख लेते हैं। सभी पंवार राजाओं के बारे में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट था हम ऊपर उनको कवर कर चुके हैं, ठीक है, टिहरी रियासत को भी शामिल करके। पंवार काल में राज्य का मुख्य अधिकारी कौन होता था? तो पंवार काल में राज्य का जो सर्वोच्च अधिकारी होता था वो मुख्तार कहलाता था। पंवार काल में परगने का सैनिक शासक कौन होता था? उसे फौजदार बोला जाता था। राजधानी की सुरक्षा की जिम्मेदारी किसकी होती थी? तो पंवार काल में राजधानी की सुरक्षा की जिम्मेदारी गोलदार की होती थी, ठीक है। परगनों का राजस्व वसूली करने वाला कौन होता था? तो परगनों से जो राजस्व वसूली करेगा वो थोकदार करता था। गांवों से जो राजस्व वसूली करता था वो प्रधान करता था। ये क्वेश्चन पेपर में बना है कि प्रधान का कार्य क्या होता था? गांवों से राजस्व एकत्रित करना। ब्राह्मणों को दी गई भूमि को क्या बोला जाता था? तो पंवार काल में भी ब्राह्मणों को जो भूमि दी जाती थी उसे संकल्प भूमि, विष्णु प्रीति या गूंट भूमि बोला जाता था। वीरता के लिए रौत दी जाती थी, राज्य अधिकारियों को जागीरें यहां पर दी जाती थी। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पंवार वंश को लेकर आपसे बन जाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे उत्तराखंड पर गोरखा शासन की। देखिए, उत्तराखंड पे गोरखा शासन ये शुरू होता है आपका कुमाऊं पे अधिकार के साथ, क्योंकि गढ़वाल और कुमाऊं दोनों पर अलग-अलग वो अधिकार करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कुमाऊं पर कब किया। गोरखाओं का कुमाऊं पर अधिकार 1790 में हुआ, जो कि 1815 तक रहा, यानी कि 25 साल तक गोरखाओं ने कुमाऊं पर शासन किया।
जब इन्होंने कुमाऊं पर अधिकार किया उस समय नेपाल का नरेश कौन था? रण बहादुर शाह। जब इन्होंने कुमाऊं पर आक्रमण किया, कुमाऊं पर अधिकार किया, अंतिम चंद राजा कौन था उस समय? महेंद्र चंद। इसी महेंद्र चंद को हवाला बाग के युद्ध में ये पराजित करते हैं और अल्मोड़ा पर ये अधिकार कर लेते हैं, यानी पूरे कुमाऊं पर अधिकार कर लेते हैं। गोरखाओं को कुमाऊं पर आक्रमण करने का निमंत्रण किसने दिया था? यह निमंत्रण हर्षदेव जोशी के द्वारा दिया गया। ये सारे क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट इसी तरीके से पूछे जाते हैं। हर्षदेव जोशी, जिसे कुमाऊं का चाणक्य बोला जाता है, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जिनका नाम है राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन ने हर्षदेव जोशी को विभीषण कहा है। इसे भी आपने याद करना है। विभीषण किसने बोला? हर्षदेव जोशी को राहुल सांकृत्यायन ने। ठीक है, जब इन्होंने गोरखाओं ने कुमाऊं पर अधिकार कर लिया था तो पहला सूबा किसे नियुक्त किया, यानी सूबेदार। तो कुमाऊं का पहला सूबा जोगा मल को बनाया गया, दूसरा सूबा काजी नरसाही को बनाया गया और आपको इसके बाद अंतिम सूबा याद करना है जिसका नाम था बमशाह। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, कुमाऊं का पहला गोरखा सूबा कौन था? जोगा मल। दूसरा सूबा कौन था? काजी नरसाही। और उसके बाद आपको बीच के याद नहीं करने, सीधा अंतिम का पूछा जाता है, बमशाह अंतिम सूबा था, इसको भी ध्यान रखना है। ठीक है, सूबा जोगा मल को लेकर के एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहीं पर याद कर लीजिए, क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं और चीजों को जितना जोड़कर पढ़ सके एक दूसरे से आपको उतना ज्यादा फायदा होगा इनको याद करने में। ठीक है, सूबा जोगामल से एक क्वेश्चन ये बनता है, गोरखाओं की तरफ से जो पहला भूमि बंदोबस्त किया गया था वो इसी जोगामल ने किया था सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में। इसको भी याद करना, पहला भूमि बंदोबस्त जो गोरखाओं की तरफ से करवाया गया वो इसी जोगामल ने करवाया था। ठीक है, तो ये था गोरखाओं का कुमाऊं पर अधिकार। अब चलते हैं गढ़वाल पर जब इन्होंने अधिकार किया। गोरखाओं ने गढ़वाल पर पहला आक्रमण कब किया था? तो गोरखाओं के द्वारा गढ़वाल पर पहला आक्रमण सत्रह सौ इक्यानवे में किया गया। जब हमने पंवार वंश पढ़ा था कि लंगूरगढ़ से यह आगे नहीं बढ़ पाते और यहीं पर होती है लंगूरगढ़ की संधि। क्वेश्चन बनता है, याद करेंगे। ठीक है, सत्रह सौ इक्यानवे में इन्होंने अटैक किया गढ़वाल पर, लेकिन लंगूरगढ़ से आगे नहीं बढ़ पाए। उसके बाद इन्होंने दूसरी बार आक्रमण किया गढ़वाल पर अठारह सौ तीन में। इसके बाद इनका अंतिम युद्ध होता है खुड़बुड़ा का युद्ध, जो कि चौदह मई अठारह सौ चार को होता है। तीन में आक्रमण हो गया था। जो पंवार नरेश थे प्रद्युमन शाह, वो श्रीनगर से चले गए थे, लेकिन वो देहरादून की साइड चले गए। वहां उन्होंने दोबारा से सेना संगठित करी और एक अंतिम युद्ध लड़ा। तो अगर आपसे आक्रमण पूछेगा आप अठारह सौ तीन बताएंगे और गढ़वाल पर अधिकार पूछेगा आप अठारह सौ चार बताएंगे। ठीक है, खुड़बड़ा का युद्ध होता है गोरखा और प्रद्युमन शाह के बीच। प्रद्युमन शाह यहाँ पे शहीद हो जाते हैं और गढ़वाल पर भी गोरखाओं का अधिकार हो जाता है 1804 में। यह अधिकार 1815 तक बना रहता है, लगभग साढ़े दस साल यह अधिकार रहता है। तो कुमाऊं पर गोरखाओं ने कितने साल शासन किया? 25 साल। गढ़वाल पर कितना किया? साढ़े दस साल। इसे आपको याद करना है। जब गोरखाओं ने गढ़वाल पर अधिकार किया उस समय राजा कौन था नेपाल का? विक्रम शाह। इसको याद करना, ठीक है। कुमाऊं के टाइम पे रण बहादुर शाह और गढ़वाल के टाइम पर विक्रम शाह वहां का राजा था। कुमाऊं के टाइम पे कुमाऊं का राजा, अंतिम राजा कौन था? महेंद्र चंद। गढ़वाल के टाइम पे प्रद्युमन शाह यहां का शासक था। खुड़बड़ा का युद्ध हम देख चुके, प्रद्युमन शाह यहां पे शहीद हुए थे। गोरखाओं को रक्त पिपासु किसने कहा था? तो गोरखाओं को रक्त पिपासु एक अंग्रेज अधिकारी कैप्टन हियरसे के द्वारा बोला गया था। इसका स्टेटमेंट भी आपको याद करना है कि किसने गोरखाओं की तुलना रक्त पिपासुओं से की थी, हियरसे ने करी थी। और एक और व्यक्ति जिनका नाम अजय सिंह रावत है, जिनकी हम किताब पढ़ते हैं, उन्होंने गोरखाओं के आगमन को यमराज के आगमन के समान बताया था। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे प्रमुख गोरखा जो सेना नायक थे, इनसे कुछ क्वेश्चन बनते हैं, उनको देखेंगे और बिल्कुल टू द पॉइंट देखेंगे, जिससे आपकी सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। नेपाल दरबार का कुमाऊं गढ़वाल में सर्वोच्च पद अधिकारी कौन था? देखिए नेपाल दरबार का गढ़वाल और कुमाऊं के अंदर, क्योंकि दोनों के दोनों अब नेपाल के अंडर में थे, गोरखाओं के अंडर में थे, उनकी तरफ से जो सर्वोच्च पद अधिकारी था यहां पर वो अमर सिंह थापा था। इसको याद करना है। नेपाल दरबार की तरफ से जो एक सबसे बड़ा उपाधि दी जाती थी, आप कह सकते हैं जो सबसे बड़ा पद होता था, काजी की उपाधि, वो भी किसको दी गई थी? अमर सिंह थापा को दी गई थी। इसे ही आपने याद करना है, ठीक है। दूसरा है, मौला राम ने किस गोरखा को दानवीर कर्ण कहा था? यह क्वेश्चन भी बनता है। कौन सा गोरखा था जिसको मौला राम के द्वारा दानवीर कर्ण बोला गया? इसका नाम था रणजौर सिंह थापा, ठीक है। इसी का पुत्र था कहा जाता है, तो इसको आपने याद करना है। रणजौर सिंह थापा जिसे मौला राम ने दानवीर कर्ण की उपाधि दी थी, ठीक है। कौन सा गोरखा सेना नायक कृषकों के प्रति उदार था, यानी कि कृषि के लिए उसने मदद करी काफी, यह था हस्तीदल चौतरिया। जो हस्तीदल चौतरिया था यह कृषकों के लिए उदार था, कृषि व्यवस्था को सुधारने के लिए, किसानों के लिए इसने काफी सारे अच्छे काम करे थे। इसको आपने याद करना है। एक और चीज आपको यहां पर याद करनी है, हम एक क्वेश्चन पढ़ते हैं ब्रिटिश काल से जुड़ा हुआ या गोरखा काल से जुड़ा हुआ, कि गोरखा काल में दासों की बिक्री का प्रमुख केंद्र कौन सा था? हम पढ़ते हैं हरिद्वार, ठीक है। गोरखा काल में दास बिक्री का प्रमुख केंद्र हरिद्वार था। पर्टिकुलर गोरखा का नाम पूछेगा कि किसके काल में प्रसिद्ध था हरिद्वार दास बिक्री के रूप में, इसी हस्तीदल चौतरिया के काल में। इसको भी याद करना है, ठीक है। चलिए रण बहादुर चंद्रिका किसकी रचना है? रण बहादुर चंद्रिका जो है यह आपके मौला राम की रचना है, ठीक है। एक गोरखा सेनानायक आता है यहां पर उत्तराखंड के अंदर जिसका नाम था भैरव थापा। भैरव थापा को लेकर के काफी सारे विवाद होते हैं मौला राम के उसके साथ, ठीक है। मौला राम फिर उसके खिलाफ आवाज उठाता है और जो नेपाल के नरेश थे उनको खुश करने के लिए उनके ऊपर एक रचना करता है रण बहादुर चंद्रिका। इसे आपने याद करना है, ठीक है, क्वेश्चन बन जाता है। बालेश्वर मंदिर जो कि चंपावत में है, इसका जीर्णोद्धार किसने करवाया था? तो बालेश्वर मंदिर इसका जीर्णोद्धार महावीर थापा के द्वारा 1796 में करवाया गया था। ये कुछ प्रमुख गोरखा व्यक्ति थे जिनको लेकर आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो महावीर थापा जिसने बालेश्वर मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया 1796 में। और एक और क्वेश्चन यहीं पर याद कर लेंगे, गंगोत्री मंदिर इसका निर्माण किसने करवाया था? हम पढ़ते हैं अमर सिंह थापा ने, इसको भी याद करना है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे गोरखा प्रशासन और न्याय प्रणाली के बारे में। गोरखाओं का प्रशासन कैसा था और इनकी न्याय प्रणाली, क्वेश्चन यहां से भी बनते हैं। गोरखाओं का प्रशासन फौजी प्रशासन था, यानी कि इनका जो प्रशासन था एक तरीके का सैनिक प्रशासन था, ठीक है। कार्यरत सैनिकों को क्या कहा जाता था गोरखा काल में? तो गोरखा काल में जो कार्यरत सैनिक होते थे, जो वर्किंग सोल्जर होते थे, उनको जागरिया या जागचा बोला जाता था। और ऐसे सैनिक जिनको रिटायर कर दिया जाता था, जिनको टेम्पररी के तौर पर लिया जाता था, फिर उनको हटा दिया जाता था, उनको ढाकरिया या ढाकचा बोला जाता था। तो जो परमानेंट होते थे, जो काम कर रहे हैं, उनको जागरिया, और जो सेवा मुक्त हो चुके हैं उनको ढाकरिया। इसे आपने याद करना है, ठीक है। एक और चीज याद करनी है, क्योंकि गोरखाओं का शासन फौजी प्रशासन था, सैनिक शासन था। गोरखाओं की सेना में समाज के सभी लोगों को शामिल किया जाता था, केवल ब्राह्मणों को शामिल नहीं किया जाता था। इसको आपने याद करना है, ब्राह्मणों को छोड़कर सभी लोग, सभी जाति के लोग इनकी सेना में शामिल थे, इसको याद करना है, ठीक है। गोरखाओं का मुख्य हथियार क्या था? तो गोरखाओं का मुख्य हथियार था खुकरी। और खुकरी निर्माण से कौन सी जाति संबंधित है? तो नेवार जाति संबंधित है, ठीक है, इसको भी याद करना है। गोरखा काल में शिल्पकर्मियों को क्या कहा जाता था? गोरखा काल में शिल्पकर्मियों को कामी बोला जाता था। इसके अलावा गोरखा काल में जो ब्राह्मण दास होते थे उनको कठुआ बोला जाता था। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। जो गोरखा होते थे, इनके जो एक दो ब्राह्मण होते थे जिनको ये मानते थे, बाकी ये किसी भी ब्राह्मण का सम्मान नहीं करते थे। तो ब्राह्मण को दास भी ये बनाते थे, ब्राह्मण दासों को कठुआ बोला जाता था। इसके अलावा ब्राह्मणों को लेकर के एक फेमस स्टेटमेंट गोरखाओं की तरफ से दिया गया था, जो आपसे पूछा जाता है कि ये किसने कहा था।
ब्राह्मणों के पैर पूजे जाते हैं, सिर नहीं। ये किसने कहा था? गोरखाओं ने कहा था। इसके अलावा गोरखाओं ने ब्राह्मणों के ऊपर एक टैक्स भी लगाया था जिसे खुसही कर भी बोला जाता है। इसी खुसही कर को कहीं कहीं पर कुराही भी लिखा गया है। आपको दोनों याद करने हैं, ज्यादा इंपॉर्टेंट है खुशही कर। खुशही कर गोरखाओं के द्वारा ब्राह्मणों पे लगाया गया था। सत्रह सौ सत्तानवे में इस कर को लगाया गया था। इसको भी याद करेंगे। और लगाया किसने था? बम शाह के द्वारा इसे लगाया गया था। ठीक है, चलिए, दास बच्चों को क्या कहा जाता था? तो गोरखा काल में दास बच्चों को केटी बोला जाता था। और ऐसे गुलाम जो खेतों में काम करते थे तो खेती करने वाले गुलामों को कैनी बोला जाता था। इसे भी याद करना है। गोरखा काल में जज को क्या बोला जाता था? जज यानी न्यायाधीश को क्या बोला जाता था गोरखा काल में? तो उसे विचारी बोला जाता था। और यह क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है। गोरखा शासन में सेवा के बदले दी जाने वाली भूमि को क्या कहते थे? तो गोरखा काल में सेवा के बदले जो भूमि दी जाती थी उसे मनोचौल बोला जाता था। इसको भी याद करना है, क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं गोरखाओं में न्याय प्रथा को लेकर के। यहां से जो क्वेश्चन बना था आपसे एक पेपर में बना था कि गोरखा काल में प्रचलित दिव्य प्रथा का संबंध किससे है? तो दिव्य प्रथा आपके न्याय से संबंधित है, इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बनता है। कितने प्रकार की दिव्य प्रथा प्रचलित थी गोरखा काल में? प्रमुखतः तीन प्रकार की थी, अदर भी थी लेकिन जो मेनली थी तीन प्रकार की दिव्य प्रथा प्रचलित थी जिससे गोरखा न्याय करते थे। पहली थी गोला द्वीप, जिसमें आपके हाथ में गर्म डंडा पकड़ा दिया जाता था और फिर आपको कहा जाता था चलने के लिए, अगर आपका हाथ जल गया तो आप दोषी, ठीक है, नहीं जला तो आप निर्दोष। दूसरी थी कढ़ाई द्वीप, जिसमें गर्म तेल में हाथ डाला जाता था, अगर जल गया तो दोषी, ठीक है। और तीसरी थी तराजू द्वीप, जिसमें वजन तोला जाता था, कुछ दिन बाद फिर उसको भूखा रखा जाता, फिर से वजन तोला जाता उन्हीं पत्थरों से, और अगर वजन कम हो गया तो दोषी। तो कुछ इस प्रकार की इनकी न्याय प्रथा थी जिसको दिव्य प्रथा बोला जाता था। ऐसा क्वेश्चन पेपर में बनता है, बन चुका है कि दिव्य प्रथा जो गोरखा काल में थी किससे संबंधित थी? तो न्याय प्रथा से संबंधित थी, ठीक है। अदर भी प्रकार के थे लेकिन वहां से क्वेश्चन नहीं बनते। इसके अलावा एक और चीज याद करनी है, क्वेश्चन बनता है कि इनमें से किन शासकों ने स्त्रियों के छत पर जाने पर प्रतिबंध लगाया था? तो महिलाओं के छत पर जाने पर भी प्रतिबंध लगाया था गोरखाओं ने। इसको भी आपने याद करना है। ऑप्शन दे देगा, चंद वंश ने लगाया था, अंग्रेजों ने लगाया, गोरखाओं ने लगाया। तो गोरखा आपको याद करना है कि महिलाएं छत पर नहीं जा सकती, ठीक है। चलिए, अब बात करेंगे गोरखाओं की कर नीति के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट कर इनके उनको यहां पर देखेंगे। सबसे पहला जो फैक्ट इनसे बनता है, चंदों के 36 रकम 32 कलम कर को किसने समाप्त किया था? चंद राजाओं के द्वारा 36 रकम और 32 कलम यानी कुल अड़सठ प्रकार के टैक्सेस लगाए जाते थे। इन टैक्सेस को समाप्त करने का काम गोरखाओं ने किया था। ऐसा क्वेश्चन भी पेपर में बना है कि इन टैक्सों को लगाया किसने और हटाया किसने। लगाया चंदों ने, हटाया गोरखाओं ने, ठीक है। हालांकि ये सभी के सभी गोरखाओं ने नहीं हटाए, लेकिन ज्यादातर उन्होंने हटा दिए थे, ठीक है। गोरखा काल के कुछ इंपॉर्टेंट टैक्स हैं, अब इनको देखेंगे। पहला है पुंगाड़ी कर। पुंगाड़ी कर गोरखा काल का एक प्रमुख कर था, एक भूमि कर था। और ये क्वेश्चन पेपर में आया है कि पुंगाड़ी किस प्रकार का कर था, तो यह एक भूमि कर था, ठीक है। तिमारी कर की बात करें तो फौजदार और सूबेदार इनको देने के लिए जनता से टैक्स लिया जाता था, उसे ही तिमारी कर बोला जाता था, ठीक है। टान कर की बात करें तो जो कपड़ा व्यापारी होते थे, जो कपड़ा बुनकर होते थे, उनसे लिया जाता था टान कर, ठीक है। तो कपड़ा बुनकरों से कौन सा कर लिया जाता था गोरखा काल में? टान कर। मिझारी कर की बात करें तो शिल्पकर्मी और ब्राह्मणों से मिझारी कर लिया जाता था, ठीक है। मरो कर की बात करें तो मरो कर पुत्रहीन व्यक्ति से लिया जाता था, इसको भी आपने याद करना है। रहता कर की बात करें तो गांव से भागे हुए लोगों से जो अलग-अलग स्थानों पर रहते थे उनसे भी टैक्स की वसूली करते थे, उसे रहता कर बोला जाता था। एक होता था इनका बहता कर, जो छिपाई हुई संपत्ति पर लिया जाता था, इसको भी याद करना है, ठीक है। जाया शून्य कर की बात करें तो अगर आप किसी कर्मचारी से लगान के बारे में कुछ बात करते हैं, कुछ पूछते हैं, तो उसका भी आपको टैक्स देना होता था, जिसे जान्य शून्य कर बोला जाता था। दोनिया कर की बात करें तो जो पहाड़ी पशु चारक होते थे गोरखा काल में, उनसे भी टैक्स लिया जाता था, उसी को बोला जाता था दोनिया कर। सीधा क्वेश्चन बनेगा, पहाड़ी पशु चारकों से गोरखा काल में कौन सा कर लिया जाता था? दोनिया कर। फिर है टीका भेंट। शादी व विवाह के अवसर पर जो टैक्स लिया जाता था उसे टीका भेंट कर बोला जाता था। तो गोरखा काल के ये कुछ इंपॉर्टेंट टैक्स जो आपको याद करने हैं, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे गोरखा के कुछ महत्वपूर्ण वन लाइनर के बारे में। गोरखाओं के अत्याचारी शासन को क्या बोला गया है? तो देखिए, गोरखाओं का शासन उत्तराखंड में काफी ज्यादा अत्याचारपूर्ण शासन था, काफी क्रूरतापूर्ण इनका शासन था। कुमाऊं में 25 और गढ़वाल में साढ़े दस साल का, ठीक है। और यही वजह थी मेनली कि अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति होती है उसका उत्तराखंड पर इतना प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि जो उत्तराखंड के निवासी थे गोरखाओं का शासन देख चुके थे और इनकी तुलना में अंग्रेजों का शासन जो काफी अच्छा व्यवस्थित शासन था, न्याय की उचित व्यवस्थाएं थी, वो उनको अच्छा लग रहा था। हालांकि वो भी उनके ऊपर उनका दमन करा, करे जा रहे थे, लेकिन गोरखाओं की तुलना में उनको अंग्रेजों का अच्छा लग रहा था। तो गोरखाओं का शासन जो अत्याचारी शासन था इसे गोरख्याली बोला जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर में बनता है कि राज्य में गोरख्याली किसका प्रतीक है? अत्याचार, क्रूरता का प्रतीक है। ठीक है, गोरखाओं का प्रमुख त्यौहार क्या था? तो गोरखाओं का प्रमुख त्यौहार दशहरा था, जिसे ये दशाई त्यौहार कहते थे। ठीक है, नेपाल का साहित्य किस भाषा में लिखा गया है? देखिए नेपाल की अगर हम बात करते हैं, यानी गोरखाओं की बात करते हैं, तो गोरखाओं की जो राजभाषा थी वो गोरखाली थी। ठीक है, लेकिन इनका जो साहित्य लिखा गया है वो नेवारी भाषा में लिखा गया है। नेपाल में पहला ब्रिटिश रेजिडेंट कौन था? तो जब यहां पर अंग्रेज आ चुके थे उसके बाद यह निश्चित किया गया कि काठमांडू कोर्ट में, यानी कि जो नेपाल की राजधानी है, वहां पर एक ब्रिटिश अधिकारी को रखा जाएगा। तो पहला ब्रिटिश रेजिडेंट कौन था? वो था ई गार्डनर। कुमाऊं का पहला कमिश्नर भी यही था और नेपाल दरबार में जो पहला ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव था वो भी गार्डनर था। गोरखा सैनिकों के द्वारा मनमाने ढंग से कर वसूलने को क्या कहते थे? जो गोरखा अधिकारी थे, जो गोरखा प्रशासन था, वो तो टैक्स लेता ही था, लेकिन गोरखा जो सैनिक होते थे ये भी जबरदस्ती लोगों से टैक्स वसूल किया करते थे और उसे बलि बोला जाता था। ठीक है, मूरक्राफ्ट तिब्बत कब पहुंचा था? तो मूरक्राफ्ट की तिब्बत यात्रा, इसको लेकर क्वेश्चन बनता है। दो क्वेश्चन आपको याद करने हैं। मूरक्राफ्ट तिब्बत 1812 में पहुंचा, मूरक्राफ्ट टिहरी 1820 में आया और इसी मूरक्राफ्ट ने सुदर्शन शाह को कलाविदों का शिरोमणि बोला था। ठीक है, अंग्रेजों ने सत्रह में किसे नेपाल की आंतरिक स्थिति का पता लगाने के लिए भेजा था? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। देखिए सत्रह सौ पचानवे की अगर हम बात करते हैं, कुमाऊं में गोरखा शासन चल रहा है, ठीक है, गढ़वाल में हालांकि अभी नहीं है। अंग्रेजों के द्वारा नेपाल का जो आंतरिक स्थिति थी उसका पता करने के लिए मौलवी अब्दुल कादिर को भेजा गया था। ठीक है, इसके बाद अंग्रेजों ने 1802-1803 में एक और अधिकारी को भेजा जिसका नाम था कैप्टन नॉक्स। इसको भी याद रखना है। ठीक है, कैप्टन नॉक्स को कब भेजा? 1802-1803 में। इसके बाद जब गढ़वाल पर भी गोरखाओं का शासन हो गया, फिर से स्थिति का पता लगाने के लिए अंग्रेजों ने 1808 में एक और अंग्रेज अधिकारी रैपर को यहां पर भेजा। तो क्वेश्चन बनता है, रैपर उत्तराखंड में कब आया? 1808 में आया था और इसी रैपर ने देहरादून को सुविस्तृत गांव की संज्ञा दी थी। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, किस किस को भेजा? पिचानवे में मौलवी अब्दुल कादिर, 1802, 1803 में कैप्टन नोक्स और 1808 में सैपर को यहां सर्वेक्षण के लिए भेजा था। ठीक है, अब बात करेंगे अंग्रेजों के साथ गोरखाओं का जो युद्ध हुआ उसके बारे में, ठीक है। देखिए, तत्कालीन नेपाली प्रधानमंत्री कौन था? अगर हम बात करते हैं, जब गोरखा और अंग्रेजों के मध्य में युद्ध हुआ उस समय नेपाल का प्रधानमंत्री भीमसेन थापा था। युद्ध का कारण क्या था? युद्ध का कारण था गोरखपुर का बुटवल प्रांत, ठीक है। जो बुटवल प्रांत था यह पहले अंग्रेजों के अधिकार में होता था, लेकिन 1804 में इस पर गोरखाओं ने अधिकार कर लिया। अंग्रेजों ने बड़ी कोशिश करी खाली करवाने की। उसके बाद अंग्रेजों ने 1814 में अप्रैल में इस पर दोबारा से कब्जा किया, लेकिन अगले ही महीने मई के महीने में गोरखाओं ने दोबारा से बुटवल प्रांत पर कब्जा कर दिया। इसके बाद अंग्रेजों ने फिर से कोशिश करी बातचीत की, जब गोरखा नहीं माने तो युद्ध की घोषणा कर दी गई नवंबर 1814 में। तो ये युद्ध का आपको याद रखना है, ठीक है। बुटवल प्रांत इनके मध्य कारण था, तात्कालिक कारण, और युद्ध की घोषणा नवंबर 1814 में कर दी जाती है। और कौन करता है युद्ध की घोषणा? भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड मोयरा करता है। लॉर्ड मोयरा हेस्टिंग का ही दूसरा नाम था, क्योंकि उस समय गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड हेस्टिंग भारत का गवर्नर जनरल था। इसको आपने याद करना है, ठीक है। यहां पर मोयरा है, लेकिन आपको दोनों नाम एक ही व्यक्ति के मानकर चल रहे हैं, हेस्टिंग और मोयरा, ठीक है। तो युद्ध की घोषणा कब करी गई? नवंबर 1814 में। चार जनरलों को यहां पर भेजा गया अंग्रेजों की तरफ से। चार जनरल कौन-कौन थे, अब उनको देखते हैं। देखिए, चार ब्रिटिश जनरल आए। पहला था जनरल मार्ले। जनरल मार्ले ने काठमांडू पर हमला किया, ठीक है। दूसरा था जनरल जे एस वुड, इसने गोरखपुर पर हमला किया, यानी कि जो बुटवल प्रांत वाला इलाका था। एक को सीधा नेपाल भेजा, एक को गोरखपुर पर भेजा। एक था जनरल जिलेस्पी जिसने देहरादून पर आक्रमण किया, ठीक है। और ये काफी इंपॉर्टेंट जनरल था, क्योंकि जो चार जनरल आए थे उसमें से ये वाला जनरल यहां पर मारा जाता है। तो ये क्वेश्चन बनता है कि किस अंग्रेज जनरल की मृत्यु यहां पर हो जाती है युद्ध के दौरान? जनरल जिलेस्पी, ठीक है। इसने देहरादून पर आक्रमण किया। जिलेस्पी ने खलंगा और नालापानी के किले पर आक्रमण किया, इसीलिए ये जो युद्ध था इसका, जिलेस्पी का, इसे खलंगा का युद्ध या नालापानी का युद्ध बोला जाता है। इसी युद्ध में ये मारा जाता है। और इसके सामने गोरखा सेनापति कौन था? इसके साथ लड़ रहा था बलभद्र सिंह थापा। इसको आपने याद करना है, ठीक है। तो जनरल जिलेस्पी देहरादून पर आक्रमण करता है, खलंगा और नालापानी के किले पर हमला करता है, और खलंगा का युद्ध या नालापानी का युद्ध, इसी युद्ध में जिलेस्पी मारा जाता है, ठीक है। हालांकि बलभद्र सिंह थापा कहीं पर बताया गया है कि इसकी भी मृत्यु हो जाती है, कहीं पर बताया कि ये नहीं मारा जाता, ये यहां पर नहीं मारा जाता है, ठीक है। इसको याद करना है। प्रीवियस वीडियो में हमने जो पुरानी वीडियोस थी हमारी, वहां पर हमने देखा था कि ये मारा गया था, लेकिन आपको इसको अब करेक्ट करना है। बलभद्र सिंह थापा नहीं मारा जाता, केवल जिलेस्पी यहां पर मारा जाता है, ठीक है।
जो चौथा जनरल था वो था जनरल ऑक्टरलोनी, और इन चार जनरलों में सबसे योग्य जो था वो ऑक्टरलोनी ही था, ठीक है। इसने नेपाल के पश्चिमी भाग पर आक्रमण किया था, यानी कि हिमाचल प्रदेश की साइड से इसने नेपाल पर आक्रमण किया। तो इसको आपने याद करना है, डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा। देखिए पूरे सिस्टमेटिक नोट्स मैंने यहां पर बनाए हैं, बिल्कुल सीरियल वाइज हम चले। हमने युद्ध के बारे में बात करी, अब सारे जनरलों के बारे में हमने बात कर दी, किस जनरल से क्या क्वेश्चन बनता है वो हमने देखा। जिलेस्पी से बनता है, बस आपको उसे याद करना है कि जिलेस्पी ने किस गोरखा सेनापति के साथ युद्ध किया था, बलभद्र सिंह थापा, उसका नाम याद करना है। कौन से युद्ध में मारा गया, खलंगा या जिसे नाला पानी का युद्ध भी कहते हैं। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। अब युद्ध के बाद होगी संधि। देखिए ई गार्डनर और बम शाह के बीच में एक संधि होती है 27 अप्रैल 1815 को। यह संगौली की संधि नहीं थी, बस एक ऐसी ही संधि होती है गार्डनर और बम शाह के बीच में, ठीक है। एक और संधि होती है 1815 में ही, मई में होती है, 15 मई 1815 को अमर सिंह थापा और जो ऑक्टरलोनी था, इन दोनों के बीच एक संधि होती है जिसे मलावगढ़ की संधि बोला जाता है। यह 1815 में होती है ऑक्टरलोनी और अमर सिंह थापा के बीच में। इसके बाद एक और संधि होती है जो आपके दिसंबर 1815 में होती है। 2 दिसंबर 1815 को यह संधि नेपाल के जो राजा थे, उनके जो राजपुरोहित थे गजराज मिश्र, उनके और एक अंग्रेज अधिकारी जिसका नाम था कर्नल ब्रैडशॉ, इनके बीच में 2 दिसंबर 1815 को एक संधि होती है और यही संधि संगौली की संधि होती है, ठीक है। इसी संधि की पुष्टि नेपाल दरबार के द्वारा 4 मार्च 1816 को की जाती है। इसको आपने याद करना है, ठीक है। संधि तो दिसंबर में हो जाती है ब्रैडशॉ और गजराज मिश्र के मध्य में। जब गजराज मिश्र वापस नेपाल जाते हैं, जो उनके पुरोहित थे, नेपाल दरबार में लोग नहीं मानते संधि को, कहते हैं कि हमें आक्रमण करना चाहिए। तभी जो ब्रिटिश सेना थी ऑक्टरलोनी के नेतृत्व में फरवरी में 1816 में काठमांडू के निकट सेना पहुंच जाती है। अब गोरखाओं के पास कोई चारा नहीं था और वो इस संधि की पुष्टि कर देते हैं। कब करते हैं? 4 मार्च 1816 को। तो ये क्वेश्चन भी बनता है, ठीक है। चलिए, ये भी पेपर में पूछा गया था कि जो संगौली की संधि है, इसमें जो ये संगौली है, कहां पर ये संधि हुई थी, उसी का नाम है, ठीक है। संगौली वर्तमान में कहां है? तो वर्तमान में ये आपके बिहार में पड़ता है, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे अंग्रेजी शासन के बारे में। अंग्रेजी शासन के बारे में हम बात करेंगे और सभी कुमाऊं कमिश्नरों के बारे में हम इनको देखेंगे, ठीक है। कुमाऊं का पहला कमिश्नर कौन था? तो कुमाऊं का पहला कमिश्नर था ई गार्डनर, ठीक है। एडवर्ड गार्डनर इसका पूरा नाम है। ये कुमाऊं का पहला कमिश्नर था।
मई 1815 में इसे कुमाऊं का कमिश्नर नियुक्त किया जाता है और केवल 9 महीने ही ये कुमाऊं का कमिश्नर रहता है। उसके बाद काठमांडू कोर्ट में राजनैतिक एजेंट के रूप में इसे भेज दिया जाता है। जैसा हमने ऊपर बोला था, अंग्रेजी रेजिडेंट के रूप में, ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव के रूप में इसे काठमांडू कोर्ट यानी नेपाल भेज दिया जाता है। तो कौन था पहला कुमाऊं का कमिश्नर? ई गार्डनर पहला कुमाऊं कमिश्नर था। ठीक है, कुमाऊं का जो पहला भूमि बंदोबस्त था वो भी गार्डनर के द्वारा किया गया। आगे हम पूरा भूमि बंदोबस्त के बारे में बात करेंगे, सारी चीजें वहां पर क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, बस इसको याद करना है, काठमांडू कोर्ट में राजनैतिक एजेंट के रूप में सबसे पहले किसको भेजा गया था? गार्डनर को भेजा गया था। अब आता है दूसरा कुमाऊं कमिश्नर। दूसरा कुमाऊं कमिश्नर था विलियम ट्रेल। विलियम ट्रेल की बात करें तो ये अप्रैल 1816 में सहायक कमिश्नर बनकर आता है। ठीक है, 16 से लेकर के 17 तक ये सहायक कमिश्नर रहता है और उसके बाद ये 17 से लेकर के 35 तक कुमाऊं का कमिश्नर रहता है। ठीक है, विलियम ट्रेल ने कुमाऊं को कितने परगनों में बांटा था? सीधा क्वेश्चन बनता है। विलियम ट्रेल ने कुमाऊं को 26 परगनों में बांटा था। ठीक है, 9 पटवारी के पद किसने सृजित किए थे? तो 9 पटवारी के पद ये भी विलियम ट्रेल ने सृजित किए, 1819 में सृजित किए थे। एक और चीज याद करनी है, क्वेश्चन आता है डाक सेवा को लेकर के। अल्मोड़ा और श्रीनगर के बीच में सबसे पहले डाक सेवा शुरू होती है 1815 में। इस डाक सेवा की शुरुआत गार्डनर करवाता है। ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लेना। जो डाक सेवा, ये क्वेश्चन पेपर में बन चुका है, 2019 हाईकोर्ट में आया था। ये उत्तराखंड में सबसे पहले डाक सेवा किस किस के मध्य में शुरू हुई? तो अल्मोड़ा और श्रीनगर 1815 में हुई, गार्डनर ने करवाई और फिर पूरे उत्तराखंड में इसको विलियम ट्रेल ने करवाया। तो अगर उत्तराखंड पूछेगा तो विलियम ट्रेल पहली बार किसने करा? तो गार्डनर। ठीक है, कुमाऊं में आबकारी विभाग की स्थापना भी विलियम ट्रेल करता है। कुमाऊं में आबकारी, आबकारी विभाग और 1822 में बनता है और इसकी स्थापना भी कौन करता है? विलियम ट्रेल। ठीक है, कूली बेगार के समाधान के लिए खच्चर सेना का निर्माण भी कौन करता है? विलियम ट्रेल करता है। तो सारे कमिश्नरों की बात करेंगे और सारे बिल्कुल टू द पॉइंट्स में हैं, तो इनको रिवाइज करते हुए जरूर चलें। इसके बाद हम वनों के बारे में भी बात करेंगे, वन आंदोलन के बारे में बात करेंगे, भूमि बंदोबस्त के बारे में हम बात करेंगे, सारी चीजें हम यहां पर देखेंगे। तो कूली बेगार के समाधान के लिए खच्चर सेना का गठन विलियम ट्रेल ने किया था और ये सेना भी उसने 1822 में बनाई थी। इसके बाद कूली बेगार के समाधान के लिए प्रयास करता है हेनरी रैमजे। हेनरी रैमजे क्या करता है? हेनरी रैमजे जो कैदी थे उनको कूली के काम में लगाता है। इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, खच्चर सेना ट्रेल ने बनाई थी और जेल के कैदियों को किसने लगाया था? हेनरी रैमजे ने लगाया था।
अस्सी साला बंदोबस्त किसने किया था? तो अस्सी साला बंदोबस्त भी विलियम ट्रेल के द्वारा किया गया था, जिसे हम 1823 में मानते हैं कि 1823 में यह किया गया था। ठीक है, भूमि बंदोबस्त करवाया था इसने और उसी को 80 साला बंदोबस्त बोला जाता है। आगे हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, ट्रेल पर हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप लगा था। देखिए, ये अंग्रेज था, एक ईसाई था। ईसाई होने के बावजूद इसके ऊपर हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप लगा था। और ये क्वेश्चन पिछले साल पेपर में पूछा गया था कि इनमें से किस कमिश्नर पर हिंदू धर्म के प्रचार का आरोप लगा, वो था विलियम ट्रेल। ठीक है, डबल लॉक व्यवस्था विलियम ट्रेल ने कब शुरू करी? तो विलियम ट्रेल के द्वारा डबल लॉक व्यवस्था 1824 में शुरू की गई। ठीक है, जो सरकारी खजाना था उस पर नियंत्रण के लिए इसने डबल लॉक व्यवस्था शुरू करी थी 1824 में। साल वनों की कटाई पर प्रतिबंध कब लगाया? तो वन प्रबंधन का जो पहला प्रयास था वो भी विलियम ट्रेल ने करा था और साल वनों की कटाई पर इसने प्रतिबंध 1826 में लगा दिया था। अल्मोड़ा जेल कब बनी? बहुत बार पेपर में आता है। अल्मोड़ा जेल 1816 में बनी, पौड़ी जेल आपके 1821 में बनी। ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। पौड़ी जेल कहीं कहीं पर अठारह भी है, आपको उसको याद नहीं करना है, आपको पहला रेफरेंस 21 को ही देना है। ठीक है, ट्रेल की एक बहुत महत्वपूर्ण किताब है जिसका नाम है स्ट्रेटिकल स्केच ऑफ कुमाऊनी। ये किताब किसकी है? विलियम ट्रेल की है। ट्रेल गर्दी की जांच के लिए कौन सा अंग्रेज अधिकारी कुमाऊं में आया था? तो ट्रेल गर्दी की जांच के लिए मिस्टर ग्लेन यहां पर आया था। ठीक है, इसको आपने याद करना है, 1822 में आया था ट्रेल गर्दी की जांच के लिए। ट्रेल न्यायिक कमिश्नर थे, ये किसने बोला? तो ट्रेल को न्यायिक कमिश्नर एटकिंसन ने बोला है। ठीक है, इसे आपने याद करना है। और ट्रेल के शासन को मां बाप सरकार भी इसी ने बोला है, एटकिंसन ने बोला है, इसको भी आपने याद करना है। तो विलियम ट्रेल से जुड़े हुए, क्योंकि विलियम ट्रेल एक काफी इंपॉर्टेंट कमिश्नर था, उससे जुड़े हुए सभी तथ्यों को हमने यहां पर देखा। चलिए अब बात करेंगे जॉर्ज गोबान के बारे में। देखिए, विलियम ट्रेल के बाद एक टेम्पररी कमिश्नर यहां पर नियुक्त किया जाता है जिसका नाम था मोजले स्मिथ। ठीक है, ये कुमाऊं का पहला कार्यवाहक कमिश्नर था। इसको याद नहीं करना, केवल इतना याद करना, ट्रेल के बाद ये कार्यवाहक बना था। जो तीसरा कमिश्नर बनकर आया वो था जॉर्ज गोबान। जॉर्ज गोबान का काल अगर हम बात करें तो दो महत्वपूर्ण घटनाएं। पहला, दास प्रथा का इसने अंत करा कुमाऊं में 1836 में। ठीक है, इसी के काल में जो बाल विक्रय और महिला विक्रय होता था उसको इसने उस प्रथा को बंद कर दिया था। इसके अलावा अल्मोड़ा थाना की स्थापना 1837 में इसी के काल में होती है।
कुमाऊं का पहला थाना था अल्मोड़ा थाना, जो 1837 में बनता है गोबान के काल में, ठीक है। गोबान के ही काल में एक महत्वपूर्ण पद था सदर आमीन। सदर अमीन का पद भी इसी के काल में सृजित हुआ 1837 में, इसको भी याद करेंगे। और इसके खिलाफ भी काफी सारी शिकायतें की गई थी अंग्रेज के जो बड़े अधिकारी थे। तो इसकी जांच के लिए कौन आया था? जैसे ट्रेल की जांच के लिए कौन आया था? मिस्टर ग्लेन। इसी प्रकार इसकी जांच के लिए बर्ड नामक अधिकारी आया था, ठीक है। तो बर्ड किसकी जांच के लिए आया? आपको याद करना है गोबान के लिए। ग्लेन किसके लिए आया था? ट्रेल के लिए आया था, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे कुमाऊं कमिश्नर का चौथा जो कमिश्नर था, जो कुमाऊं कमिश्नरी का चौथा कमिश्नर था टॉम लूशिंगटन। लूशिंगटन को लेकर भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं। इसका टाइम पीरियड 1838 से लेकर 1848 तक था। नैनीताल नगर पालिका के लिए अधिनियम बनाया गया 1842 में। किसके काल में? लूशिंगटन के काल में। नैनीताल का नगरीकरण भी इसी के काल में शुरू हुआ था, ठीक है। बागेश्वर में गोमती नदी के ऊपर पुल का निर्माण किसने करवाया था? तो बागेश्वर में गोमती नदी पर पुल का निर्माण 1848 में लूशिंगटन ने ही करवाया था, ठीक है। अल्मोड़ा में डिस्पेंसरी कमेटी, इसका गठन किसने करवाया? तो अल्मोड़ा में डिस्पेंसरी कमेटी का गठन भी इसी के द्वारा करवाया गया था। हालांकि 1848 में ही इसकी मृत्यु होती है, लेकिन ये सारे काम इसी के काल में हुए। लूशिंगटन को लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको याद करना है, लूशिंगटन पहला कुमाऊं कमिश्नर था जिसकी मृत्यु पद पर रहते हुए होती है, ठीक है। यात्रा मार्गों पर स्वदेशी चिकित्सक की नियुक्ति भी कौन करवाता है? लूशिंगटन करवाता है 1840 में। अठारह में इसी के काल में, लूशिंगटन के काल में जो कैप्टन हडलस्टन था, ये श्रीनगर में एक स्कूल की स्थापना करता है, इसको भी आपने याद करना है। और इसी के काल में, लूशिंगटन के काल में तराई जिले का गठन भी किया जाता है 1842 में, इसको भी आपने याद करना है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कार्य जो लूशिंगटन के काल में हुए थे। लूशिंगटन को लेकर के एक क्वेश्चन और याद करना, कुमाऊं का आदि कवि किसे माना जाता है? गुमानी पंत को, ठीक है। गुमानी पंत ने किस कमिश्नर की तारीफ करी है? तो लूशिंगटन की तारीफ गुमानी पंत ने भी करी है, इसको भी आपने याद करना है, हो सकता है क्वेश्चन बन जाए, ठीक है। अगला आता है John Hallett Batten. John Hallett Batten की बात करें तो इसके काल को ब्रिटिश शासन का स्वर्ण काल बोला जाता है। अगर आपसे पूछेगा कि उत्तराखंड में ब्रिटिश शासन का स्वर्ण काल किसको बोला जाता है, तो बैटन के काल को। आपने ट्रेल नहीं करना, रैमजे नहीं करना, आपने लूशिंगटन नहीं करना, किसको टिक करना है? बैटन को टिक करना है, ठीक है।
इसके काल में जो प्रमुख हुआ घटना वो था इसका 20 साला बंदोबस्त, ठीक है। इसने भी एक भूमि बंदोबस्त करवाया था, ये ओवरऑल आठवां भूमि बंदोबस्त था। गढ़वाल में ये भूमि बंदोबस्त इसने 1840 में करवाया जब ये सहायक कमिश्नर था। उसके बाद 1844 में इसी के नेतृत्व में बंदोबस्त होता है कुमाऊं में, वो भी इसी के नेतृत्व में होता है जब ये सहायक था किसका, लुशिंगटन का, ठीक है। तो ये दोनों भूमि बंदोबस्त जो कि आठवां भूमि बंदोबस्त था, गढ़वाल में 40 में हुआ, कुमाऊं में 44 में हुआ, किसने करवाए थे? बेटन के द्वारा करवाए गए थे लुशिंगटन के काल में, ठीक है। प्रशिक्षित पटवारियों की नियुक्ति की शुरुआत भी किसने करी थी? इसी के द्वारा करी गई थी, ठीक है। यानी कि जो प्रॉपर ट्रेनिंग वगैरह होगी पटवारियों के लिए, वो सारी शुरुआत किसने करी? बेटन के द्वारा करी गई। अल्मोड़ा में लंदन मिशनरी सोसाइटी की स्थापना इसी के काल में होती है। सीधा क्वेश्चन बनेगा, लंदन मिशनरी सोसाइटी कब हुई स्थापना? आप बताएंगे 1850। पहला प्रश्न किसने करी? पादरी रेवरेंड ने। कहां करी? अल्मोड़ा में। और चौथा प्रश्न बनेगा किसके काल में करी? आप बताएंगे बेटन के काल में, ठीक है, इसको याद करेंगे। कमिश्नरी स्थानांतरित करी इसने अल्मोड़ा से नैनीताल लेकर गया 1855 में। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। कुमाऊं कमिश्नरी का हेडक्वार्टर अल्मोड़ा से नैनीताल कब लाया गया? 1855 में लाया गया। यात्रियों के लिए डाक बंगले कब खोले गए? तो इसी के द्वारा, बेटन के द्वारा यात्रियों के लिए डाक बंगले अठारह सौ उनचास में खोल दिए गए थे, ठीक है। इसके काल को ब्रिटिश शासन का स्वर्ण काल माना जाता है, जैसा हमने शुरुआत में बात करी थी, ठीक है। तो यह है बेटन, जिसको लेकर आपसे क्वेश्चन बनते हैं। अब बात करेंगे हेनरी रैमजे के बारे में। हेनरी रैमजे से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके बनते हैं, तो इसको आपको अच्छे से नोट करते हुए चलना है। सबसे पहले हेनरी रैमजे का काल देख लीजिए, 1856 से लेकर के अठारह तक, यानी 28 साल ये कुमाऊं का कमिश्नर रहता है, ठीक है। 1840 में हेनरी रैमजे सहायक कमिश्नर बन जाता है, यानी कि 40 से लेकर 56 तक कितने साल? 16 साल ये कुमाऊं में, कुमाऊं कमिश्नरी में सहायक कमिश्नर रहता है, असिस्टेंट कमिश्नर रहता है, और उसके बाद 28 साल ये कमिश्नर के पद पर रहता है, यानी टोटल 44 साल ये यहाँ पे शासन करता है। ये क्वेश्चन एक पेपर में पूछा गया था, हेनरी रैमजे को किस वर्ष सहायक कमिश्नर नियुक्त किया गया? 1840 में, ठीक है। हेनरी रैमजे किसका चचेरा भाई था? कुछ दिन पहले ही हमने देखा था, जो डलहौजी था, भारत का गवर्नर जनरल, इसका चचेरा भाई था हेनरी रैमजे। इसको भी याद करना है। हेनरी रैमजे किस देश का था? देखिए अंग्रेज था तो इसका मतलब ये नहीं है कि ब्रिटेन का था, हेनरी रैमजे आपके स्कॉटलैंड का था, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। किस देश का था? स्कॉटलैंड का।
हेनरी रैमजे को कुमाऊं का मुकुट रहित राजा, राजा बोला जाता है, यानी कुमाऊं का बेताज बादशाह किसको बोला जाता है? हेनरी रैमजे को बोला जाता है, ठीक है। लूशिंगटन की बेटी से इसकी शादी होती है। जो चौथा कुमाऊं कमिश्नर था लूशिंगटन, उसी की बेटी से इसकी शादी होती है। क्वेश्चन बन जाएगा जैसे पेपर में पूछा गया था आपसे, डलहौजी का चचेरा भाई कौन था, हो सकता है पूछ ले लूशिंगटन का दामाद कौन है, हेनरी रैमजे ही उसका दामाद था, ठीक है। गणेश की गैर नामक जगह पर उनके रहने के लिए इसने व्यवस्था करी थी। किसके लिए? कुष्ठ रोगियों के लिए। देखिए कुष्ठ रोगियों पर भी ध्यान देने वाला कमिश्नर कौन था? हेनरी रैमजे। और ना सिर्फ इसने तब ध्यान दिया जब ये कमिश्नर बना, उससे पहले ही उनके लिए काफी कार्य ये कर चुका था, जिसमें पहला काम गणेश की गैर नामक जगह पर इसने 1848 में कुष्ठ रोगियों के लिए रहने की व्यवस्था करी। उसके बाद कुष्ठ रोगियों के लिए आश्रम और चिकित्सालयों की स्थापना इसने अठारह सौ चौवन में करी। इन दोनों को आपने याद करना है, ठीक है। कुष्ठ रोगियों पर इसने ध्यान दिया था। कुमाऊं में अंग्रेजों को बसाने का विरोध किया था हेनरी रैमजे ने। यह क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है, किस कमिश्नर ने या किस अंग्रेज अधिकारी ने कुमाऊं में अंग्रेजों को बसाने का विरोध किया, तो वो भी हेनरी रैमजे था। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। हमने बात करी हेनरी रैमजे कब से कब तक रहा कुमाऊं का कमिश्नर, अठारह सौ चौरासी तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा, छप्पन से लेकर। ऐसा नहीं है कि जैसे ही इसका चौरासी में ये पद से हटा और सीधा यहां से चला गया। हेनरी रैमजे कुमाऊं में अठारह सौ बयानवे तक रहा था, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। बहुत कम चांस है लेकिन फिर भी आप इसको याद करें। नेक्स्ट है, अब यहां पर हम बात करेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान हेनरी रैमजे ने क्या-क्या कार्य किए। सबसे पहले क्वेश्चन तो यही बनता है, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई उस समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? हेनरी रैमजे उस समय कुमाऊं का कमिश्नर था, ठीक है। इसने कुमाऊं में मार्शल लॉ लागू कर दिया, और जब मैं कुमाऊं कहता हूं यानी कुमाऊं कमिश्नरी की बात हो रही है, ठीक है। ऐसे नहीं कि केवल कुमाऊं की और ब्रिटिश गढ़वाल की हम बात नहीं कर रहे, कुमाऊं यानी कुमाऊं कमिश्नरी जिसमें ब्रिटिश गढ़वाल शामिल है। तो इसने मार्शल लॉ यहां पर लागू कर दिया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान रणवीर सेना का इसने गठन किया। रोहिलखंड का जो कमिश्नर था अलेक्जेंडर, वहां से यह भाग कर आया, इसको भी शरण देने का काम हेनरी रैमजे ने करा, ठीक है। हल्द्वानी में क्रांति के दमन के लिए मैक्सवेल को इसने भेजा। ये सारे पॉइंट आपको याद करने हैं सत्तावन की क्रांति के दौरान के रैमजे के कार्य, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे इससे रिलेटेड और इंपॉर्टेंट तथ्यों की। हेनरी रैमजे ने किस वर्ष हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन किया था? हेनरी रैमजे ने हिल साइड सेफ्टी कमेटी इसका गठन अठारह सौ सड़सठ में किया। यह क्वेश्चन बहुत बार पेपर में आया है। हिल साइड सेफ्टी कमेटी कब बनी? अठारह सौ सड़सठ में नैनीताल में बनी थी।
आपदा प्रबंधन का पहला प्रयास किसने किया? अगर आपसे पूछेगा, रैमजे ने ही किया था और यही वो प्रयास था। दरअसल अठारह सौ सड़सठ में नैनीताल में काफी भीषण भूस्खलन होता है, भूकंप यहां पर आता है। उसी की जांच के लिए कि किस तरीके से आया, क्या-क्या इसके कारण थे और उसको किस तरीके से मैनेज किया जा सकता है, आपदा को प्रबंधन किया जा सकता है, उसी के लिए हिल साइड सेफ्टी कमेटी बनी थी अठारह सौ सड़सठ में नैनीताल में। इसी के साथ याद करना है, कुमाऊं में आपदा प्रबंधन का पहला प्रयास किसने किया? रैमजे ने किया। जैसे ऊपर हमने पढ़ा ट्रेल के बारे में, वन प्रबंधन का पहला प्रयास किसने किया था? ट्रेल ने किया था, ठीक है। भारत का पहला मेथोडिस्ट चर्च कहां खुला था? तो भारत का जो पहला चर्च अगर हम कहें तो नैनीताल में खोला गया। पहला मेथोडिस्ट चर्च नैनीताल में अठारह सौ अट्ठावन में खोला गया और इसे पादरी विलियम बटलर ने खोला, रैमजे के सहयोग से इसे खोला गया था, ठीक है। कुमाऊं के पहले कंजर्वेटर कौन थे? तो कुमाऊं का पहला कंजर्वेटर था हेनरी रैमजे, ठीक है। देखिए, वनों के प्रबंधन को लेकर कोई अलग सा वन विभाग तो था ही नहीं, तो कंजर्वेटर नियुक्त किया जाता था और कुमाऊं का पहला कंजर्वेटर हेनरी रैमजे को नियुक्त किया गया। हेनरी रैमजे ने क्या-क्या महत्वपूर्ण कार्य किए? पहला, ठेकेदारी प्रथा को इसने समाप्त कर दिया। क्वेश्चन बनता है कि कुमाऊं कमिश्नरी में ठेकेदारी प्रथा को किसने समाप्त किया? हेनरी रैमजे ने समाप्त किया अठारह सौ अट्ठावन में, जब ये कुमाऊं का पहला कंजर्वेटर बना। हेनरी रैमजे के ही द्वारा इसी के कंजर्वेटर काल के दौरान इसने अठारह सौ इकसठ में पहला वन बंदोबस्त किया। देखिए, हम भूमि बंदोबस्त की बात नहीं कर रहे, भूमि बंदोबस्त अलग है। पहला वन बंदोबस्त का प्रयास किसने किया था? ट्रेल ने। पहला वन बंदोबस्त किसने किया? ये किया रैमजे ने अठारह सौ इकसठ में, ठीक है। अठारह सौ इकसठ में ही हेनरी रैमजे ने तराई भाबर के वनों की रिपोर्ट भी तैयार करवाई, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। तो कंजर्वेटर को लेकर के सारे प्रश्न एक जगह पर आपको मिल गए। पहला कंजर्वेटर रैमजे था, ठेकेदारी प्रथा को खत्म किया, पहला वन बंदोबस्त किया, तराई भाबर के वनों की रिपोर्ट करवाई। ये कब तक कंजर्वेटर के पद पर रहा? क्योंकि कमिश्नर तो ये चौरासी तक रहा, लेकिन चौरासी तक ये कंजर्वेटर नहीं रहा, ये कंजर्वेटर रहा अठारह सौ अड़सठ तक, ठीक है। क्योंकि आप जानते हैं अठारह सौ अड़सठ में कुमाऊं वन विभाग का गठन हो जाता है और अगले ही साल अठारह सौ उनहत्तर में गढ़वाल वन विभाग का गठन हो जाता है, ठीक है। राजस्व पुलिस व्यवस्था की शुरुआत किसने करी थी? तो उत्तराखंड के अंदर वर्तमान में भी और काफी सारा इसको लेकर विवाद भी है, राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू है। इसकी शुरुआत जो करी थी राजस्व पुलिस व्यवस्था की 1874 में रैमजे ने ही इसको शुरू किया था और बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है।
तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना किसने करी थी? तो तराई इंप्रूवमेंट फंड इसकी स्थापना भी अठारह सौ तिरासी में रैमजे के द्वारा करी गई थी, ठीक है। तराई में नहरों का जाल बिछाने का जो श्रेय जाता है वो रैमजे को ही जाता है और तराई का विश्वकर्मा भी रैमजे को बोला जाता है। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाएगा। तराई का विश्वकर्मा किसको कहते हैं? हेनरी रैमजे को। तराई इंप्रूवमेंट फंड कब बना? अठारह सौ तिरासी में बना था, ठीक है। तो ये हेनरी रैमजे को लेकर के प्रश्न थे। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो रैमजे को लेकर आपसे पूछा जाता है, देखिए एक और चीज याद करना, जो एक महत्वपूर्ण अधिनियम था अधिसूचित जिला अधिनियम, शेड्यूल डिस्ट्रिक्ट एक्ट हम जिसको कहते हैं, 1874 में जो आया था रैमजे के ही काल में आया था, इसको भी याद करना। क्यों यह अधिनियम महत्वपूर्ण है? क्योंकि ब्रिटिश काल के 74 के बाद मैक्सिमम जितने नियम बनते हैं उत्तराखंड में वो सब इसी अधिनियम के तहत बनते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट नियम जो था 1931 में हम पढ़ेंगे वन पंचायतों का गठन होता है उत्तराखंड में। उन वन पंचायतों का गठन जो 1931 में हुआ इसी अधिनियम के तहत हुआ था, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। तो ये अधिनियम भी कब पारित हुआ? रैमजे के काल में। एक और चीज, रैमजे के काल में भी एक अधिकारी आया था यहां की न्यायिक व्यवस्था की जांच के लिए, उसका नाम क्या था? उसका नाम था पी वैली, ठीक है। पी वैली करके एक अधिकारी था, अठारह सौ उनहत्तर में ये यहां पर आया, रैमजे के काल में जो न्यायिक व्यवस्था है उसकी जांच के लिए आया था, ठीक है। इसको भी आपने ध्यान करना है। अगला है रैमजे के बाद बनने वाला कुमाऊं कमिश्नर। देखिए कुमाऊं कमिश्नर टोटल हुए थे 24, या यूं कहें 23 प्लस 1, 23 ब्रिटिश थे, एक भारतीय था। इन 24 में से केवल जो शुरुआत के 6 कमिश्नर हैं जिनके बारे में हमने ऊपर बात करी, चाहे वो गार्डनर हो, ट्रेल हो, गुबान हो, लूशिंगटन हो, बेटन और रैमजे, ये 6 आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद से आपसे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते, एक दो से ही क्वेश्चन बन जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन अगर हम बाकी के कमिश्नरों में देखें तो वो ये वाला क्वेश्चन आपका बन सकता है। रैमजे तक सबको याद होता है कौन-कौन कमिश्नर था, सबके क्रम याद होते हैं। रैमजे के बाद कौन कमिश्नर बना? रैमजे के बाद फिशर कुमाऊं का कमिश्नर बना था। ये कुमाऊं का सातवां कमिश्नर था। रैमजे के बाद कमिश्नर बना चौरासी से लेकर पिचासी तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा था, ठीक है, इसको याद करना है। फिशर के बाद आठवां कुमाऊं कमिश्नर कौन था? एच जी रॉस। ये पिचासी से लेकर सतासी तक कुमाऊं का कमिश्नर रहा। इसके काल की महत्वपूर्ण घटनाएं क्या थी? गढ़वाल राइफल की स्थापना इसी के काल में होती है, कांग्रेस की स्थापना भी इसी के काल में होती है। ये दोनों तथ्य आपको याद करने हैं, ठीक है। गढ़वाल राइफल्स और कांग्रेस दोनों के आप जानते हैं, गढ़वाल राइफल सतासी में बनी और आपकी कांग्रेस अठारह सौ पिचासी में बनी थी, ठीक है।
अगला है commissioner J R Grigg. J R Grigg की बात करें, ये कुमाऊं का नौवां कमिश्नर था। अट्ठासी से लेकर उन्नबे तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा। इसके काल की महत्वपूर्ण घटना अठारह में घटित हुई, जब कुमाऊं में लाइसेंस नीति को लाया गया था। देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद पूरे भारत में लाइसेंस नीति को लाया गया, यानी हथियार रखने के लिए आपको लाइसेंस चाहिए होता, लेकिन रैमजे के कहने पर उत्तराखंड में उसे लागू नहीं किया गया। ठीक है, अठारह सौ अट्ठावन में पूरे भारत में लाया गया, लेकिन बाद में कुमाऊं में भी लाया गया लाइसेंस नीति को, और ये अठारह में आया इसी अस्किन के काल में। ठीक है, इसको आपने याद कर, इसी ग्रिग के काल में, ठीक है, ग्रिग के काल में आया था, इसको आपने याद करना है। दसवां कुमाऊं कमिश्नर बना आपका जी ई अस्किन। जी ई अस्किन की बात करें, उन्नबे से लेकर बयानवे तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा और इसके काल की महत्वपूर्ण घटना अठारह सौ इक्यानवे में होती है, जब नैनीताल और अल्मोड़ा नाम के दो नए जिले बना दिए जाते हैं। ठीक है, तो नैनीताल का गठन इसी के काल में हुआ था। ग्यारहवां कुमाऊं कमिश्नर था डी टी रॉबर्ट्स। ये अठारह सौ बयानवे से लेकर अठारह सौ चौरानवे तक कुमाऊं का ग्यारहवां कमिश्नर रहा। इसके काल की महत्वपूर्ण घटना हुई पहली वन नीति। कब आई थी? इसी के काल में आई अठारह सौ चौरानवे में। ब्रिटिश काल की जो पहली वन नीति थी वो चौरानवे में आई थी। मुक्तेश्वर में पशु अनुसंधान संस्थान, इसकी स्थापना तिरानवे में होती है। एल्फ्रेड लिंगार्ड इसकी स्थापना करता है और इसी के काल में करता है। ठीक है, फिर आया बारहवां कुमाऊं कमिश्नर ई ई ग्रीज। ये कुमाऊं का बारहवां कमिश्नर था। अठारह सौ चौरानवे से अट्ठानवे तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा। इसके काल में कोई विशेष घटना नहीं हुई, केवल एक घटना आपको याद करनी है, अठारह सौ सत्तानवे की घटना, जब उत्तराखंड की एक अलग मांग पहली बार सामने आई थी। ठीक है, अगला आता है तेरहवां कुमाऊं commissioner R E Hamblin. R E Hamblin 1899 से लेकर 1902 तक कुमाऊं का कमिश्नर रहा, तेरहवां कुमाऊं कमिश्नर। इसी के काल में गढ़वाल यूनियन की स्थापना होती है 1901 में, और इसी के काल में देहरादून में रेल पहुंचती है। इसको क्वेश्चन बन सकता है, देहरादून रेलवे कब बनी? तो 1900 में बनी थी, हम जानते हैं, हैम्बलिन के काल में बनी थी। ठीक है, यहां से आपको ज्यादातर कमिश्नरों के नाम नहीं आते, केवल घटना पूछी जाती है, तो आपको इन घटनाओं का भी रिवीजन साथ में हो जाता है। अगला है एम डब्ल्यू शेक्सपियर। इसकी बात करें, ये 1903 से लेकर 1905 तक कुमाऊं का चौदहवां कमिश्नर रहा और इसी के काल में गढ़वाली समाचार पत्र 1905 में आया था। इसको भी आपने याद करना है। अगला आता है कैंपबेल। कैंपबेल कुमाऊं का पंद्रहवां कमिश्नर था। 1906 से लेकर 14 तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा। इसके काल में क्या-क्या महत्वपूर्ण घटनाएं घटी देखिए। सबसे पहले कूली एजेंसी जो 1908 में बनी थी, इसी के काल में बनी थी, कैंपबेल के काल में।
1908 में बनी, किसके द्वारा और इसके पहले सचिव भी कौन थे? जोध सिंह नेगी, इन्हीं का महत्वपूर्ण योगदान था, ठीक है। और इस कूली एजेंसी को समाप्त कर दिया गया था 1923 में, इसको भी याद करना है। लेकिन बनी कब? 1908 में, कैंपबेल के काल में। कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन 1909 में बना, ये भी इसी के काल में बना, ठीक है। ग्लौघी परियोजना ये भी इसी के काल में बनी थी, ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। अगला कमिश्नर आता है पी वेंडम। पी वेंडम जिसका पूरा नाम था पर्सी वेंडम, इसको लेकर भी क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले इसका कार्यकाल 1914 से लेकर के 1924 तक था, 10 साल ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा, 16वां कमिश्नर था। इसी के काल में कुमाऊं परिषद की स्थापना होती है 1916 में। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, कुमाऊं परिषद की स्थापना के समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? आपका P Wyndham. Kumaon water rules जो 1917 में आते हैं इसी के काल में बने थे, ठीक है। हालांकि इनमें बाद में संशोधन किया गया 1930 में। आपको दोनों याद करने हैं, एग्जाम में क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। आपसे कुमाऊं वाटर रूल्स पूछा है या कुमाऊं वाटर रूल्स में संशोधन पूछा है। रूल्स पूछेगा तो आप बताएंगे 1917 और इनमें संशोधन कब किया गया आप बताएंगे 1930, ठीक है। आए कब थे? विंडम के काल में आए थे। कूली प्रथा का अंत हम जानते हैं 13-14 जनवरी 1921 को होता है, वो भी विंडम के काल में होता है, ठीक है। व्यापक वन आंदोलन ये भी विंडम के काल में होते हैं, 1911 से लेकर के 1917 के बीच में उत्तराखंड में व्यापक वन आंदोलन चले थे, इसको आपने याद करना है, ठीक है। कुमाऊं ग्रीवेंस कमेटी का गठन, ठीक है, फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी होगा ये, इसका गठन भी विंडम के ही काल में होता है, विंडम ही इसका अध्यक्ष भी होता है, ठीक है। 13 अप्रैल 1921 को इस कमेटी का गठन होता है, ठीक है। कुमाऊं फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी इसका पूरा नाम है। डेट सहित पेपर में आता है तो डेट सहित आपको याद करना है। कब बनी थी? 13 अप्रैल 1921। कौन इस कमेटी का अध्यक्ष था? कुमाऊं कमिश्नर खुद पी विंडम इसका अध्यक्ष था, ठीक है। क्योंकि हमने देखा वन आंदोलन काफी चले। ग्रीवेंस कमेटी का मतलब हो गया शिकायत समाधान कमेटी, यानी कि जो उनकी शिकायतों को सुनेगी, जो आपदाएं, जो जो आपत्तियां हैं लोगों को, उनका ये निपटारा करेगी, उसके संबंध में अपनी सिफारिश देगी। इसका काम था ग्रीवेंस कमेटी का। तो कुमाऊं फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी 13 अप्रैल 1921 को बनी, विंडम इसका अध्यक्ष था और इस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट कब जारी करी? इसने अपनी रिपोर्ट 28 अक्टूबर 1921 को दी थी सरकार को, ठीक है। इसको आपने याद करना है। पी विंडम की बात करें, असहयोग आंदोलन के समय भी कुमाऊं कमिश्नर कौन था? पी विंडम था, ठीक है। अगला आता है सत्रहवां कुमाऊं कमिश्नर जिसका नाम था एन सी स्टिफ, ठीक है। कहीं पर स्टिफ है और कहीं पर स्टाइफ भी इसको लिखा गया है, ठीक है, तो एक ही बात है। 1925 से लेकर के 31 तक ये कमिश्नर रहा और इसके काल की दो महत्वपूर्ण घटनाएं, पहला रवाई कांड 30 मई 1930 और दूसरा पेशावर कांड 30 अप्रैल 1930। दोनों आपको याद करना है, कमिश्नर उस समय स्टाइफ था।
अगला आता है बीसवां यहाँ पर आपका कमिश्नर इबटसन, क्योंकि जो बीच में आया आपके सत्रह के बाद अट्ठारह उन्नीस वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे, ठीक है। बीसवां कुमाऊं कमिश्नर था इबटसन, जो कि 1935 से लेकर के उन्नीस सौ उनतालीस तक कुमाऊं का कमिश्नर रहा। इसके काल का कोई महत्वपूर्ण घटना तो नहीं है, लेकिन इससे जुड़ा हुआ एक प्रश्न है, हम पढ़ेंगे अभी आगे जाकर जब हम भूमि बंदोबस्त के बारे में बात करेंगे तो ब्रिटिश काल का अंतिम भूमि बंदोबस्त 1928 में होता है, यही इबटसन उसे करवाता है। बाद में जाके ये कमिश्नर भी बनता है 1935 से लेकर के उनतालीस तक, ठीक है। अगला आता है जो महत्वपूर्ण है जेसी एक्टन। जेसी एक्टन की बात करें, ये 1941 से लेकर के 1943 तक कुमाऊं का कमिश्नर रहता है। इसके काल में क्या-क्या घटनाएं होती हैं? सबसे महत्वपूर्ण घटना, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चला और उस समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? जेसी एक्टन। इसी के साथ सल्ट गोली कांड भी होता है उत्तराखंड में, काफी इंपॉर्टेंट ये कांड था, उत्तराखंड का बारदोली इसको बोला जाता है। इसके होने पर भी कमिश्नर कौन था? एक्टन इस समय यहाँ का कमिश्नर था, ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। सल्ट गोली कांड कब हुआ था आप सभी जानते हैं, डेट 5 सितंबर 1942 को हुआ था। तो ये दोनों घटनाएं किसके काल की हैं? जेसी एक्टन के। अगला आता है तेईसवां कमिश्नर। तेईसवां कमिश्नर था डब्ल्यू फिनले, ठीक है, डब्ल्यू फिनले है केवल। तो डब्ल्यू फिनले कुमाऊं का तेईसवां और आखिरी ब्रिटिश कमिश्नर था। 1943 से लेकर उन्नीस तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा। इसी के काल में 1945 में कुमाऊं रेजिमेंट का गठन होता है। आजादी के समय में भी डब्ल्यू फिनले यहाँ का कमिश्नर था। क्वेश्चन बनेगा, जब भारत आजाद हुआ उस समय कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? फिनले यहाँ का कमिश्नर था। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। और इसके बाद कमिश्नर बनता है भारत का पहला कमिश्नर के एल मेहता, यानी कि पहला इंडियन कमिश्नर जिसका नाम के एल मेहता था। ये उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 1948 तक कुमाऊं कमिश्नर के पद पर रहे थे। तो टोटल कितने कुमाऊं कमिश्नर रहे? 24 रहे। आखिरी थे के एल मेहता, आखिरी अंग्रेज था फिनले। दोनों का नाम आपको याद करना है, ठीक है। तो ये हमने पूरे कुमाऊं कमिश्नरों के बारे में बात करी। अब हम बात करेंगे अंग्रेज, वन, भूमि और कृषि से संबंधित प्रश्नों के बारे में, ठीक है। चलिए, दूसरा वन बंदोबस्त किसके द्वारा किया गया? ऊपर हमने पहला वन बंदोबस्त पढ़ा था, आपको ध्यान होगा 1861 में रैमजे ने करवाया था। दूसरा वन बंदोबस्त स्टीफी और नेल्सन के द्वारा करवाया गया। ये वाला जो वन बंदोबस्त था 1911 से लेकर के 1917 के मध्य में करवाया गया था। किसने करवाया था? स्टीफी और नेल्सन ने करवाया था। इस बंदोबस्त में इन्होंने क्या किया, जो गांव के लोग थे उनकी भूमि को भी वन भूमि घोषित कर दिया। इसीलिए हमने ऊपर पढ़ा था विंडम के काल में 11 से लेकर 17 तक व्यापक वन आंदोलन हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है।
किस वन अधिकारी ने भूमि को ए बी सी वर्ग में बांट दिया था? तो ए वर्ग, बी वर्ग, सी वर्ग, तीन वर्गों में भूमि को बांटा था नेल्सन ने, ठीक है, इसी नेल्सन ने बांट दिया था, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। किस वर्ष गढ़वाल के वनों को दो भागों में बांटा गया? तो गढ़वाल के वनों को दो भागों में, कौन-कौन से भाग थे वह? एक थे उत्तरी गढ़वाल वन और एक दक्षिणी गढ़वाल वन, तो दो भागों में बांटा गया 1914 में, ठीक है। इसको भी आपने याद रखना है कि गढ़वाल के जंगलों को दो भागों में, उत्तरी और दक्षिणी, कब बांटा गया? 14 में बांटा गया। इसके बाद दो साल के बाद 1916 में उत्तरी गढ़वाल के लिए ऑसमोस्टन नाम का एक अधिकारी था उसने, और दक्षिणी गढ़वाल के लिए भोला नाम का एक व्यक्ति था उसने पंचवर्षीय योजना का निर्माण किया। क्वेश्चन बन जाएगा, वनों को दो वर्गों में कब बांटा? 14। इनके लिए पंचवर्षीय योजनाएं किस किसने बनवाई? तो उत्तर के लिए ऑसमोस्टन, दक्षिण के लिए भोला, और ये 16 में बनी। 1924 में जो ये दो वर्गों में बांटा गया था, उत्तरी और दक्षिणी, फिर से दोनों को एक कर दिया गया, इसको भी याद करना है, ठीक है। 14 में अलग-अलग किया गया, 24 में 10 साल बाद फिर से एक कर दिया गया, ठीक है। उत्तराखंड में आलू की खेती किसने शुरू करी थी? तो उत्तराखंड में आलू की खेती मेजर यंग के द्वारा शुरू की गई थी, 1823 में इसने शुरू करी थी, ठीक है। अगर हम बात करते हैं विदेशी आलू की, तो विदेशी आलू की खेती हैरी बर्जर ने शुरू करी थी, 1864 में इसने शुरू करी थी। जो मेजर यंग था इसने देहरादून में इसकी शुरू का शुरुआत करी और हैरी बर्जर के द्वारा नैनीताल में विदेशी आलू की शुरुआत करी गई। इसको भी आपने याद करना है, दोनों क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। खेती शुरू करेगा पूछेगा तो मेजर यंग, विदेशी खेती पूछेगा तो हैरी बर्जर, ठीक है, दोनों का नाम याद करना है। एक और चीज, जैसे क्वेश्चन पिछली बार पूछा गया था कि चाय के लिए जो चाय की पौध थी अंग्रेज कहां से लेकर आए, चाइना से मंगवाई थी। उसी प्रकार अगर आपसे पूछा जाता है जो केसर था, केसर कहां से मंगवाते थे अंग्रेज, तो केसर इन्होंने यूरोप में हॉलैंड से मंगवाया था, जिसे नीदरलैंड भी कहते हैं। जैतून कहां से मंगवाया था इन्होंने, जैतून इन्होंने फ्रांस से मंगवाया था। इसके अलावा स्ट्रॉबेरी इन्होंने इंग्लैंड से मंगवाई थी, ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। नेपाल से अल्मोड़ा के वनों में चीड़ प्राप्त करने की अनुमति किसने मांगी थी? देखिए, अल्मोड़ा में गोरखाओं का शासन था 1809 में। भारत का गवर्नर जनरल उस समय लॉर्ड मिंटो था। मिंटो के द्वारा नेपाल से अनुमति मांगी गई कि क्या हम चीड़ के वनों से, यहाँ से अल्मोड़ा में जो वन है उनसे चीड़ प्राप्त कर सकते हैं, तो इसको भी आपको याद करना है, ठीक है। चीड़ के वृक्षों से लीसा टिपान की शुरुआत कब से की गई थी? 1890 में करी गई थी। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, 1809 में गोरखाओं ने अनुमति नहीं दी थी। इसको भी आपने याद करना है। लीसा टिपान के लिए चीड़ के वृक्ष प्राप्त करना चाहते थे जो अंग्रेज गोरखाओं ने नहीं दिया। अंग्रेजों ने चीड़ के वृक्षों से लीसा टिपान कब शुरू किया? 1890 से शुरू किया। यह क्वेश्चन बनता है।
किस वर्ष सभी बेनाप भूमि को संरक्षित वन घोषित किया गया? तो कौन से साल में सभी बेनाप भूमि या बेनाम भूमि की भी अगर हम बात करें उसे संरक्षित वन यानी सरकारी वन घोषित कर दिया अठारह सौ तिरानवे में। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। संरक्षित वनों को दो भागों में, खुले वन और बंद वन में कब बांटा गया? तो संरक्षित वनों को भी दो वर्गों में बांटा गया 1903 में, ठीक है। वन पंचायतों का गठन कब किया गया था? तो ऊपर हमने देखा था तो जिला अधिसूचित अधिनियम था 1874, उसी के तहत वन पंचायतों का गठन कुमाऊं में 1931 में होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पेपर में आया है। सबसे पहले वन पंचायतों का गठन कब हुआ? 1931 में हुआ। इतना याद करना, जो चमोली वाला इलाका है यहां पर वन पंचायत 1932 में बनी, बाकी पूरे राज्य में 31 में बन गई थी, ठीक है। कुमाऊं में बेलाडोना की खेती किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो बेलाडोना की खेती कुमाऊं में नॉर्मन गिल के द्वारा शुरू की गई थी 1903 में। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है, क्वेश्चन बन जाता है। कुमाऊं में सबसे पहले बेलाडोना की खेती कौन शुरू करता है? नॉर्मन गिल, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे अंग्रेज और चाय के बारे में, ठीक है। 1824 में किसने उत्तराखंड में चाय की खेती करने का सुझाव दिया था? देखिए उत्तराखंड में चाय की खेती की अगर हम शुरुआत की बात करते हैं, ये शुरू करा था बिशप हेबर ने। 1824 में इसने सुझाव दिया था और छोटे स्तर पर चाय की खेती को इसने शुरू कर दिया था। उसके बाद 1827 में उत्तराखंड में एक व्यक्ति आता है जिसका नाम था डॉक्टर रायले, ठीक है। और यही डॉक्टर रायले 1834 में बड़े स्तर पर, ठीक है, 1835 में बड़े स्तर पर चाय की खेती की शुरुआत करता है। छोटे स्तर पर पूछेगा, पहली बार पूछेगा तो बिशप हेबर, व्यापक स्तर पर पूछेगा तो आप बताएंगे डॉक्टर रायले। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कब करता है? 1835 में। अल्मोड़ा के लक्ष्मेश्वर में चाय का बगीचा किसने स्थापित किया था? तो अल्मोड़ा के लक्ष्मेश्वर में चाय का बगीचा फॉकनर के द्वारा स्थापित किया गया था। इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। इसी फॉकनर ने जो कुमाऊं की चाय थी उसकी तुलना चाइना से आने वाली जो उलांग चाय थी उसके साथ करी थी, इसी फॉकनर ने, ठीक है। वर्ष 1850 में चीनी चाय विशेषज्ञ जो गढ़वाल आया था, तो पिछले साल ये क्वेश्चन बना था। चीनी चाय विशेषज्ञ जो गढ़वाल आया उसका नाम था एस आई वांग। कब आया था? 1850 में, ठीक है। पौड़ी में किसके द्वारा सरकारी चाय फैक्ट्री की स्थापना करी गई? तो पौड़ी में सरकारी चाय फैक्ट्री डी ए चौफिन के द्वारा बनाई गई थी। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, डी ए चौफिन के द्वारा। किस वर्ष नैनीताल जिले में यूरोपियों द्वारा पांच चाय के बागान स्थापित किए गए थे? तो यूरोपियों के द्वारा पांच चाय के बागान स्थापित हुए नैनीताल में 1928 में इनको स्थापित किया गया था, ठीक है। और कहां कहां पर इनको स्थापित किया गया था? देखिए, भवाली में मिस्टर न्यूटन ने चाय का बागान स्थापित किया, भवाली में ही मिस्टर मुलियन ने करा, भीमताल में मिस्टर जोन्स ने करा, रामगढ़ में डेरियाज ने करा और घोड़ाखाल में व्हीलर के द्वारा चाय बागान स्थापित किए गए। हालांकि बाद में यहाँ पर इन्होंने कई सारी चीजें भी उगाई और फल उद्यान भी इनको बोला जाता है। ठीक है, क्वेश्चन बनता है डेरियाज ने अपना उद्यान कहाँ पर लगवाया, आप बताएंगे रामगढ़ में। जोन्स ने कहाँ पर लगवाया, आप बताएंगे भीमताल में। मुलियन और जो न्यूटन था इन दोनों का कहाँ पर था, तो इन दोनों का भवाली में था। इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, इसके अलावा एक और चीज आपको याद करनी है। ऊपर हमने बात करी अल्मोड़ा के लक्ष्मेश्वर में किसने लगाया था चाय बागान, ये लगाया था फॉकनर ने। 1843 में पौड़ी के अंदर यानी कि पौड़ी और गडोलिया में किसने चाय बागान लगाए, तो ये लगाए थे कैप्टन हडलस्टन ने। पिछले साल पेपर में पूछा गया था। ठीक है, पौड़ी और गडोलिया में चाय बागान किसने स्थापित करे 1843 में, कैप्टन हडलस्टन ने करा। इसको भी याद करेंगे। ठीक है, और देहरादून में भी एक चाय बागान लगवाया गया 1844 में, जिसे जेमिसन ने लगवाया था। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको याद करने हैं। ठीक है, चलिए अब बात करेंगे कुछ प्रमुख गार्डन और उद्यानों के बारे में। ठीक है, सबसे पहला है आपका कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन। ऊपर हमने इसके बारे में बात करी थी। इसकी स्थापना 1909 में हुई, ज्योलीकोट नैनीताल में इसे स्थापित किया गया था। ठीक है, Kumaon government garden. Kumaon government garden का कार्यभार किसको सौंपा गया था, कौन इसका हेड बनाया गया था, नॉर्मन गिल को बनाया गया था। ठीक है, और यही नॉर्मन गिल था जिसके काल को कुमाऊं के अंदर बागवानी विकास का स्वर्ण काल माना जाता है। ठीक है, नॉर्मन गिल को। जब ये नॉर्मन गिल यहां से वापस गया इंग्लैंड, तो किसको अपना सारा काम ये देकर गया यहां का, इसका ही एक क्लर्क था, इसी के साथ काम करता था, जिसका नाम था रामलाल शाह। इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, सरकार द्वारा वृक्षों की आठ प्रजातियों को आरक्षित वृक्ष किस वर्ष घोषित किया गया? तो सरकार ने वृक्षों की आठ प्रजातियों को संरक्षित वृक्ष घोषित कर दिया अठारह सौ चौरानवे में। हमने ऊपर क्या बात करी थी आपको याद होगा, पहली वन नीति ब्रिटिश काल की चौरानवे में आती है और इसी के तहत आठ प्रजातियों को, वृक्षों की आठ प्रजातियों को संरक्षित घोषित कर दिया जाता है, यानी उनकी कटाई पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। संरक्षित वनों के लिए नियम यहां पर बना दिए जाते हैं। ठीक है, इसी वन नीति के तहत। चौबटिया उद्यान की स्थापना कब हुई? कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन के बाद ये बहुत बार पूछा जाता है। चौबटिया उद्यान अठारह सौ उनहत्तर में बना। इसके पहले सुपरिटेंडेंट डब्ल्यू क्रो थे और इसी चौबटिया उद्यान में हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन ये 1932 में स्थापित किया गया। तीनों क्वेश्चन आपको याद करने हैं, पेपर में पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला है हॉर्टिकल्चर प्रयोग एवं प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना 1934 में करी गई थी। भवाली में इंपीरियल पोटैटो रिसर्च स्टेशन की स्थापना कब की गई? तो ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। भवाली में इंपीरियल पोटैटो रिसर्च स्टेशन इसकी स्थापना 1943 में करी गई थी, ठीक है। अल्मोड़ा में विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान इसकी स्थापना कब हुई? ये क्वेश्चन एक ही पेपर में दो बार आया था, ठीक है। जो अल्मोड़ा में है आपका विवेकानंद कृषि पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, इसकी स्थापना जो होती है 1924 में होती है, लेकिन 1924 में ये कोलकाता में बना था। हमें पूछा है अल्मोड़ा में कब लाया गया, तो अल्मोड़ा में ये 1936 में लाया गया। स्थापना 24 में होती है कोलकाता में, इसके संस्थापक बोसी सेन थे। उस पेपर में पहले आपको पूछा गया विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान अल्मोड़ा कब आया, आपने बताया 36, और दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था इसके संस्थापक का नाम बोसी सेन, ठीक है। चलिए अब हम ब्रिटिश काल के भूमि बंदोबस्त के बारे में बात करेंगे, ठीक है। ब्रिटिश काल से अब तक गढ़वाल में कितने भूमि बंदोबस्त हुए हैं? तो ब्रिटिश काल से लेकर के अब तक की अगर हम बात करें टोटल 12 भूमि बंदोबस्त हुए हैं, जिसमें से 11 भूमि बंदोबस्त ब्रिटिश काल में हुए और आज़ादी के बाद केवल एक हुआ 1960 से 64 के बीच में, ठीक है। 1815 में गार्डनर के नेतृत्व में कुमाऊं में और गढ़वाल में ट्रेल ने किया था। 1815 में पहला भूमि बंदोबस्त इन्होंने करवाया था, कुमाऊं के अंदर गार्डनर के नेतृत्व में हुआ और गढ़वाल में ट्रेल के नेतृत्व में करवाया गया। इसके बाद दूसरा भूमि बंदोबस्त 1816 में उसे विलियम ट्रेल ने करवाया, फिर 1817 में हुआ उसे भी विलियम ट्रेल ने करवाया। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। किसके भूमि बंदोबस्त को 80 साला बंदोबस्त बोला जाता है? तो ऊपर हमने बात करी थी 80 साला बंदोबस्त के बारे में। विलियम ट्रेल के 1823 में इसने एक भूमि बंदोबस्त करवाया था, इसी को 80 साला बंदोबस्त बोला जाता है, ठीक है। यह भूमि बंदोबस्त पहला भूमि बंदोबस्त था जो 5 साल के लिए करवाया गया था, इसीलिए इसे पंचशाला बंदोबस्त भी बोला जाता है, ठीक है। विलियम ट्रेल की बात करें तो इसने 1816 में करवाया, 17 में करवाया, 1820 में भी करवाया, 23 में करवाया, 28 में करवाया, 33 में करवाया। 11 जो भूमि बंदोबस्त ब्रिटिश काल में हुए उनमें से 7 भूमि बंदोबस्त विलियम ट्रेल ने ही करवाए थे, जिसमें सबसे प्रचलित कौन था? इसका 1823 का 80 साला बंदोबस्त, ठीक है। पहला 20 साला बंदोबस्त किसने करवाया था? तो पहला 20 साला बंदोबस्त ये करवाया था बेटन ने, ठीक है। बेटन के द्वारा जो भूमि बंदोबस्त करवाया गया ये गढ़वाल में हुआ आपके 1840 में, जैसा हमने ऊपर देखा, और कुमाऊं में हुआ 1844 में। ओवरऑल ये आपका आठवां भूमि बंदोबस्त था, इसको भी आपने याद करना है, ठीक है, पूछा जाता है।
पहली बार वैज्ञानिक पद्धति से किया गया भूमि बंदोबस्त कौन सा था? तो पहली बार वैज्ञानिक पद्धति से जो भूमि बंदोबस्त किया गया वो आपका विकेट बंदोबस्त था। कुमाऊं कमिश्नरी का नौवां भूमि बंदोबस्त था। ठीक है, एक छोटा सा करेक्शन करना, 1815 में गार्डनर ने कुमाऊं में करवाया और 16 में ट्रेल के द्वारा गढ़वाल के अंदर करवाया गया। उसके बाद 17 में गार्डनर करवाता, ट्रेल करवाता है दोनों जगहों पर, फिर 20 में, 23 में, 28 में और 33 में। ठीक है, इनको याद करना। तो 6 करवाता है क्योंकि एक जो था वो संयुक्त रूप से गार्डनर और ट्रेल ने करवाया था, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, वापस क्वेश्चन पे आते हैं। हम बात कर रहे थे पहली बार वैज्ञानिक पद्धति से किया गया भूमि बंदोबस्त, ये था आपका विकेट बंदोबस्त। विकेट बंदोबस्त आपके अठारह से 1873 के बीच में किया गया। ये भूमि बंदोबस्त नौवां भूमि बंदोबस्त था और पहला 30 साला भूमि बंदोबस्त था। ठीक है, इस भूमि बंदोबस्त में पर्वतीय भूमि को 5 भागों में बांट दिया गया। कौन-कौन से 5 भाग थे? पहला था तलाऊ भूमि, नदी घाटों की भूमि जहां पर सिंचाई की व्यवस्था हो उसे तलाऊ बोला गया। दूसरा था उपराऊ, जहां पर पर्वतीय क्षेत्रों के ऊंचे स्थानों पर जो भूमि है उसे बोला गया उपराऊ। फिर आती है उपराऊ दोयम, ये उपराऊ अव्वल थी, ये उपराऊ दोयम, द्वितीय श्रेणी की अव्वल भूमि, इसको बोला गया उपराऊ दोयम। ठीक है, फिर आती है इजरान, निम्न श्रेणी की उबड़ खाबड़ भूमि को इजरान बोला गया। और फिर आती है खील भूमि, जो कंटील भूमि थी उसे खील भूमि यहां पर बोला गया। ठीक है, इसको भी आपने याद करना है, क्वेश्चन यहां से बन जाते हैं। चलिए, गढ़वाल में 10वां भूमि बंदोबस्त किसने करवाया था? 9 हमने देख लिए। 10वां भूमि बंदोबस्त गढ़वाल में ई पो के नेतृत्व में करवाया गया। ठीक है, यह भूमि बंदोबस्त अठारह सौ तिरानवे में होता है, इसे आपने याद करना है। हालांकि अलग-अलग डेट्स आपको इसकी देखने को मिलती हैं, कहीं पर 1890 से लेकर 96 आपको देखने को मिलता है, कहीं-कहीं पर 1887 भी है, लेकिन जो इसका उपयुक्त आंसर है 87 को याद नहीं करना, 93 को आपने याद करना है। और अगर रेंज पूछेगा तो 90 से लेकर 96 को आपने याद करना है। क्यों 93 इसका उपयुक्त आंसर है? क्योंकि हमने देखा जो आपका तेरहवां भूमि बंदोबस्त, नौवां भूमि बंदोबस्त था अठारह से 73 के बीच में हुआ था, यानी 63 में शुरू हुआ था, 30 साल के लिए था, तो 93 तक तो रहेगा। ठीक है, 93 में फिर दोबारा से इसको शुरू किया गया, तो इसको आपने याद करना है। गढ़वाल में 10वां भूमि बंदोबस्त ई पो करवाता है और कुमाऊं में गूंज एक अधिकारी था, इसके नेतृत्व में 10वां भूमि बंदोबस्त होता है। ठीक है, ब्रिटिश काल का 11वां भूमि बंदोबस्त और अंतिम भूमि बंदोबस्त कब और किसके नेतृत्व में हुआ? 10 हमने देख लिए। 11वां भूमि बंदोबस्त ब्रिटिश काल का 1928 में होता है, इबटसन के नेतृत्व में होता है और ये भूमि बंदोबस्त सिर्फ गढ़वाल में होता है, यानी कुमाऊं में 11वां वाला नहीं होता। इसको भी आपने याद करना है, 1928 में हुआ था और केवल गढ़वाल में किया गया।
बारहवां भूमि बंदोबस्त जो उत्तराखंड में करवाया गया वो यूपी सरकार ने 1960 से चौंसठ के बीच में करवाया था, ठीक है। ये अंतिम भूमि बंदोबस्त था जो भारत यहाँ उत्तराखंड में हुआ था, ठीक है। अब बात करेंगे ब्रिटिश काल के महत्वपूर्ण वन लाइनरों के बारे में। यहां से भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। देखिए, अंग्रेजों ने सर्वप्रथम किस स्थान पर भांग की फैक्ट्री लगाई थी? तो अंग्रेजों ने सबसे पहले भांग की फैक्ट्री काशीपुर में लगाई थी। किस वर्ष कुमाऊं क्षेत्र को इलाहाबाद हाईकोर्ट के न्याय अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत लाया गया था? तो ये लाया गया 1926 में। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। जो कुमाऊं कमिश्नर था इसको भी या पूरे कुमाऊं क्षेत्र को इलाहाबाद हाईकोर्ट के अधिकार क्षेत्र में कब लाया गया? 1926 में लाया गया, पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए, कुमाऊं जल नियम कब बनाए गए थे? हमने ऊपर पढ़ा था ना कुमाऊं वाटर रूल्स, तो वही हिंदी में दे दिया। कुमाऊं जल नियम 1917 में बने, 1930 में इनमें संशोधन किया गया। ईसाई धर्म की शिक्षा लेने वाला पहला गढ़वाली कौन था? तो ईसाई धर्म की उसको स्वीकार करने वाला, उसकी शिक्षा लेने वाला पहला गढ़वाली था ख्याली रमोड़ा, ठीक है, रमोड़ा होगा यहाँ पर। ख्याली रमोड़ा पहला गढ़वाली था जिसने ईसाई धर्म को स्वीकार किया। इसे गढ़वाल का पीटर भी बोला जाता है, इसको भी आपने याद करना है। घराटों पर कर लगाने का सुझाव किसने दिया था? तो जो पंचक्की होते थे, जो घराट होते थे, इनके ऊपर टैक्स लगाने का सुझाव बैकेट ने दिया था, ठीक है। 1861 में पहली बार घराटों पर टैक्स लगाए जाते हैं पिसाई के आधार पर, और 1922 में सालाना कर इन पर लगा दिया जाता है। यानी इकसठ में पिसाई के आधार पर लगते हैं, जितनी आप पिसाई करेंगे उस हिसाब से टैक्स देंगे। और 1922 में इसे वार्षिक कर दे दिया जाता है, चाहे आप पिसाई करें या ना करें आपको इतना टैक्स देना होगा। इसको आपने याद करना है, ठीक है। किस वर्ष काशीपुर परगने को तराई में शामिल किया गया था? काशीपुर परगने को तराई में 1870 में शामिल किया गया, इसे आपने याद करना है, ठीक है। किस वर्ष तराई क्षेत्र में कुमाऊं भाबर खेतिहार न्याय निधि का गठन किया गया? यह क्वेश्चन प्रीवियस ईयर आपसे पूछा गया था। तराई क्षेत्र में कुमाऊं भाबर खेतिहार न्यास निधि, इसका गठन 1906 में हुआ था, ठीक है। तराई भाबर के पटवारी और कानूनगो की नियुक्ति संबंधी नियम कब निर्धारित किए गए थे? तो ये भी आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है। तराई भाबर में पटवारी और कानूनगो की नियुक्ति से रिलेटेड जो रूल्स बनाए गए, इनका निर्धारण अठारह सौ सत्तानवे में किया गया। और इनको लागू कब किया गया? इनको लागू 1906-1907 में किया गया। दोनों क्वेश्चन याद करने हैं, नियम बनाए कब गए? सत्तानवे में, लागू कब किए गए? तो 1906-1907 में। इसी प्रकार तराई क्षेत्र में चराई का नियम और शुल्क का निर्धारण, तो चराई संबंधी नियम कब लागू किए गए? इनका निर्धारण और लागू 1909 में हुआ था। दोनों याद करने हैं, ये तीनों वर्ष इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है।
तराई में नहर प्रणाली किसने विकसित करी थी? तो देखिए, तराई में नहरों का जाल बिछाने का जो श्रेय जाता है वो रैमजे को जाता है, लेकिन अगर अधिकारी का नाम पूछे तो कैप्टन जोन्स के द्वारा इस नहर प्रणाली को विकसित किया गया था। अब क्योंकि इकसठ में किया है, इकसठ किसका काल है? रैमजे का काल है, तो इसीलिए रैमजे को भी श्रेय जाता है। और अधिकारी पूछ लेगा, यानी जिसने काम किया उसका नाम था कैप्टन जोन्स। दोनों बातें आपने याद करना है, ठीक है। तो तराई में नहर प्रणाली विकसित करने का श्रेय कैप्टन जोन्स को है और काशीपुर परगने में जेसी मैकडोनल्ड को जाता है, ठीक है। तराई क्षेत्र में बंदोबस्त किसने करवाया था, अगर ये पूछ लिया जाए तो बोल्डरसन करके एक नाम है जिसका नाम आपको याद करना है, इसने तराई में बंदोबस्त करवाया था, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी आपसे पूछा जाता है, आपने याद करना है। सबसे पहले बात करेंगे हम स्वतंत्रता आंदोलन के बारे में। देखिए, उत्तराखंड के पहले स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? तो राज्य का पहला स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा को माना जाता है। कालू मेहरा जब क्रांति हुई अठारह सौ सत्तावन की, उस दौरान ये एक्टिव थे। इन्होंने क्रांतिवीर नामक एक संगठन बनाया था। इनके संगठन का नाम बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। तो कालू मेहरा ने कौन सा संगठन बनाया था? क्रांतिवीर। कब बनाया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान। इसीलिए इनको राज्य का पहला स्वतंत्रता सेनानी माना जाता है। कालू मेहरा कहां से संबंधित थे? तो इनके गांव था बिसुंग गांव, जो कि आपके लोहा घाट चंपावत में पड़ता है। पूछा जा सकता है, बताओ राज्य के पहले स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा का संबंध किस गांव से था? आप बताएंगे बिसुंग गांव चंपावत, ठीक है। इनके समकालीन अवध के नवाब कौन थे? तो इनके समकालीन अवध के नवाब वाजिद अली शाह थे और इनके साथ कालू मेहरा के अच्छे संबंध थे। इन्हीं के कहने पर, इन्हीं के सुझावों पर इन्होंने क्रांतिवीर नामक संगठन बनाया था। तो इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान ही एक और महत्वपूर्ण घटना घटती है। हमने ब्रिटिश शासन में भी बात करी थी, हेनरी रैमजे के जब हमने बारे में पढ़ा कि अठारह सौ सत्तावन में एक हज़ार आंदोलनकारियों ने हल्द्वानी पर अधिकार कर लिया था, ठीक है, और अगले ही दिन वापस अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया। तो इसको भी याद रखना है, पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला जो इंपॉर्टेंट यहां से क्वेश्चन बनते हैं, बिल्कुल सीरियल वाइज चलेंगे 1947 तक, ठीक है। डिबेटिंग क्लब की स्थापना, देखिए क्वेश्चन बनता है अल्मोड़ा में या कुमाऊं में डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब की गई? डिबेटिंग क्लब आपके 1870 में बना और इसकी स्थापना अल्मोड़ा में की जाती है, ठीक है।
डिबेटिंग क्लब को स्थापित करने का जो सुझाव था, जो इसका पूरा प्रारूप था, वो बनाया किसने था? वो बनाया था बुद्धि बल्लभ पंत ने, ठीक है। और इसका संरक्षक किसको नियुक्त किया गया था? तो डिबेटिंग क्लब का संरक्षक भीम सिंह को नियुक्त किया गया था। ये दोनों नाम आपने याद करने हैं। कब बना डिबेटिंग क्लब? 1870 में। और इसी डिबेटिंग क्लब के द्वारा एक अखबार निकाला गया जिसे अल्मोड़ा अखबार कहते हैं। इसके बारे में हम पत्र पत्रिका वाले टॉपिक में ज्यादा डिटेल में बात करेंगे। यहां पर बस इतना याद कर लीजिए, 1870 में डिबेटिंग क्लब बनता है और अगले ही साल यह आपका अल्मोड़ा अखबार निकालता है, ठीक है। अल्मोड़ा अखबार के पहले संपादक बुद्धि बल्लभ पंत को बनाया जाता है, ठीक है। 1913 में बद्रीदत्त पांडे इस अखबार के संपादक बनते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, बद्रीदत्त पांडे किस वर्ष अल्मोड़ा अखबार के संपादक बने? 1913 में। और अल्मोड़ा अखबार बंद कब हो गया? 1918 में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अल्मोड़ा अखबार, डिबेटिंग क्लब, इसको लेकर के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है जो यहां से क्वेश्चन बनते हैं, अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल के समर्थन में सभा का आयोजन कब हुआ था? देखिए इल्बर्ट बिल आप सभी जानते हैं लॉर्ड रिपन के टाइम पर आया था और इस बिल में यह कहा गया था कि कोई जो भारतीय जज है वो किसी अंग्रेज के मामले में भी सुनवाई कर सकता है। ये सारे प्रावधान इस बिल में थे, ठीक है, इल्बर्ट बिल में। और इसका समर्थन में एक सभा होती है उत्तराखंड में, अल्मोड़ा में होती है, अठारह में होती है और ये सभा बुद्धि बल्लभ पंत के नेतृत्व में होती है। तो इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। चलिए, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में किसने भाग लिया था? देखिए जो कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन हुआ था 1886 में, इसमें ज्वालादत्त जोशी के द्वारा भाग लिया गया। इसे भी आपने याद करना है, पेपर में पूछा जाता है। हैप्पी क्लब की स्थापना किसने करी थी? हैप्पी क्लब आपके अल्मोड़ा में बनाया गया था, 1903 में इसकी स्थापना होती है। मुख्य संस्थापक इसके गोविंद बल्लभ पंत थे, जिसमें उनका साथ हरगोविंद पंत ने भी दिया था। तो दोनों का नाम याद करेंगे, अगर एक व्यक्ति का नाम पूछने को आएगा आप गोविंद बल्लभ पंत का नाम आप बताएंगे, ठीक है। दोनों को लेकर के आपसे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं। गोविंद बल्लभ पंत जिनको उन्नीस सौ सत्तावन में भारत रत्न मिला, राज्य के एकमात्र व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न मिला है, ठीक है। हरगोविंद पंत की बात करें तो ब्राह्मणों के द्वारा हल न चलाने की प्रथा को हरगोविंद पंत ने 1928 में स्वयं हल चलाकर तोड़ा था। तो दोनों को लेकर क्वेश्चन आपने याद करने हैं, ठीक है। हैप्पी क्लब कब बना? 1903 अल्मोड़ा में बना, यह भी पेपर में आता है, ठीक है।
अगले हैं रास बिहारी बोस और देहरादून। देखिए, रास बिहारी बोस को लेकर के क्वेश्चन बनता है कि इनमें से कौन से क्रांतिकारी फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट में कर्मचारी के रूप में काम करते थे? तो कौन करते थे? रास बिहारी बोस, ठीक है। देहरादून में ही एक टैगोर विला है, वहीं पर इनकी सारी सभाएं होती थी और लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर जो बम फेंकने की योजना बनाई गई थी इनके द्वारा, इनके साथियों के द्वारा, वो भी इसी विला में बनी थी 1912 में। इसे आपने याद करना है, ठीक है। तो कौन सा क्रांतिकारी था जो एफआरआई में कर्मचारी के तौर पे काम करता था? रास बिहारी बोस। कहां पर इनकी सभाएं होती थी? टैगोर विला, जहां पर बम फेंकने की योजना भी बनी थी, ठीक है। अगला जो इंपॉर्टेंट है जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो है आपका गढ़वाल यूनियन। गढ़वाल यूनियन की बात करें, गढ़वाल यूनियन 1901 में स्थापित होती है। मुख्य योगदान जो इसकी स्थापना में था वो तारादत्त गैरोला का था, ठीक है। गढ़वाल यूनियन के द्वारा एक पत्र निकाला जाता है, गढ़वाली समाचार पत्र। दो बातें याद करनी है। पहला, गढ़वाल यूनियन का गठन कब हुआ? 1901, ठीक है। और इसी गढ़वाल यूनियन ने गढ़वाली नाम का एक समाचार पत्र निकाला, 1905 से निकाला, और यह पत्र देहरादून से आता था। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। और इसके पहले संपादक कौन थे? तो इसके पहले संपादक गिरजादत्त नैथानी को बनाया गया था। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अगला है गढ़वाल भ्रात मंडल। गढ़वाल भ्रात मंडल की स्थापना कब होती है? 1907 में गढ़वाल भ्रात मंडल की स्थापना हो जाती है, लखनऊ में इसे स्थापित किया जाता है, ठीक है। गढ़वाल भ्रात मंडल, इसको लेकर के ढेर सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं। देखिए, स्थापना होती है 1907 में, लखनऊ में इसकी स्थापना होती है। गढ़वाल भ्रात मंडल के जो संस्थापक थे मथुरा प्रसाद नैथानी इसके संस्थापक थे, ठीक है। इस जो ये भ्रात मंडल था, इसकी जो पहली बैठक होती है ये आपके 1908 में होती है, कोटद्वार में इस बैठक का आयोजन होता है, जिसके अध्यक्ष कुलानंद बर्थवाल थे। इसको भी याद करना है। गठन 1907, लखनऊ, संस्थापक मथुरा प्रसाद नैथानी, लेकिन पहली बैठक कोटद्वार 1908, कुलानंद बर्थवाल, ठीक है। इसी प्रकार गढ़वाल भ्रात मंडल की अगर हम दूसरी बैठक की बात करें, आमतौर पर आपसे पहली ही बैठक पूछी जाती है। दूसरी बैठक इसकी 1909 में होती है, ये टिहरी में आयोजित होती है, प्रताप सिंह इसकी अध्यक्षता करते हैं। इसके बाद तीसरी बैठक इसकी 1910 में होती है, श्रीनगर में आयोजित होती है, चक्रधर जुयाल इसकी अध्यक्षता करते हैं। उसके बाद 11 और 12 में भी होती है, चौथी और पांचवी। और सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका अंतिम, जो इसको खत्म किया गया या इसका विलय किया गया 1914 में।
1914 में इस गढ़वाल भ्रात मंडल का विलय और जो ऊपर हमने पढ़ा गढ़वाल यूनियन, इन दोनों का विलय एक नई कमेटी बनाई जाती है नारायण सिंह असवाल के नेतृत्व में, और उसके साथ इसका विलय, इन दोनों का विलय, गढ़वाल भ्रात मंडल और गढ़वाल यूनियन दोनों का विलय कर दिया जाता है। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। तो इसके शुरुआत के तीन अधिवेशन आपको याद करने हैं और उसके बाद सीधा आपने विलय याद करना है 1914 में, ठीक है। व्यापक जन आंदोलन की अगर हम बात करें, व्यापक वन आंदोलन की बात करें 1911 से 1917 के बीच, और उत्तराखंड में स्वतंत्रता आंदोलन जो चला उसको और ज्यादा बल देने में महत्वपूर्ण योगदान वन आंदोलनों का भी रहा था, ठीक है। जो उत्तराखंड में वन आंदोलन के इतर और आंदोलन चले हमारे, जैसे कोटा खर्रा आंदोलन था, इसके अलावा जो हमारे अदर अदर आंदोलन थे जैसे पानी राखो आंदोलन, ठीक है, शिल्पकार आंदोलन, इन सब आंदोलनों के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे पृथक राज्य आंदोलन के साथ, ठीक है। व्यापक वन आंदोलन, इसके बारे में हमने कल भी देखा था, ये आपके 1911 से 1917 के बीच चला। इस दौरान जो महत्वपूर्ण घटना जो हमने कल डिस्कस करी थी, गढ़वाल के वनों को उत्तरी गढ़वाल और दक्षिणी गढ़वाल दो भागों में बांट दिया गया 1914 में, ठीक है। उत्तर गढ़वाल के लिए पंचवर्षीय योजना ओसमोस्टन ने बनाई 1916 में। दक्षिण गढ़वाल के लिए भोला नाम के व्यक्ति ने पंचवर्षीय योजना बनाई और 1924 में इन दोनों भागों को वापस से इनका एकीकरण कर दिया जाता है। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। वन आंदोलन को लेकर के वनों से संबंधित फैक्ट हमने कल भी देखे थे कि वन प्रबंधन किया गया था, वन बंदोबस्त किया गया था 1911 से 17 के दौरान स्टीफी और नेल्सन के द्वारा। ये दूसरा वन बंदोबस्त था। पहला वन बंदोबस्त 1861 में हेनरी रैमजे करता है। वन प्रबंधन का पहला प्रयास किसने किया था? विलियम ट्रेल ने 1826 में, जब उसने साल के वृक्ष पर प्रतिबंध लगा दिया था उसकी कटाई पर, ठीक है। और हमने ये भी देखा था कल कि भूमि को ए बी सी तीन वर्गों में किसने बांटा था? नेल्सन ने बांटा था। ये सारे फैक्ट आपको याद करने हैं, ठीक है। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना, अल्मोड़ा कांग्रेस को लेकर के ढेर सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं। अल्मोड़ा कांग्रेस आपकी 1912 में बनी थी, ठीक है, इसको आपने याद करना है। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब होती है? 1912 में। और गढ़वाल कांग्रेस कब बनती है? 1918 में, ठीक है। स्वामी सत्यदेव ने शुद्ध साहित्य समिति का गठन कब किया था? देखिए, शुद्ध साहित्य समिति इसका गठन 1913 में होता है। स्वामी सत्यदेव के द्वारा इसका गठन किया जाता है और ये आपके अल्मोड़ा में बनाई जाती है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है।
स्वामी सत्यदेव ने शुद्ध साहित्य समिति बनाई। एक और व्यक्ति हैं जिनका नाम है सत्य प्रसाद रतूड़ी, उन्होंने 1935 में टिहरी के अंदर बाल सभा का गठन किया था। दोनों व्यक्तियों के क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। जो सत्यदेव थे इन्होंने साहित्य के लिए काम किया और बाल सभा किसने बनाई? सत्य प्रसाद रतूड़ी ने 1935 में टिहरी में, ठीक है। काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना किसने करी थी? तो काशीपुर में प्रेम सभा जीबी पंत ने 1914 में बनाई और काशीपुर में ही 1918 में गोविंद बल्लभ पंत ने खद्दर आश्रम की स्थापना भी करी थी। तो दोनों याद करने हैं। काशीपुर में प्रेम सभा बहुत बार आता है 1914 में, ठीक है, और 1918 में खद्दर आश्रम, ठीक है। अल्मोड़ा होम रूल लीग की स्थापना कब हुई थी? देखिए अल्मोड़ा होम रूल लीग की अगर हम बात करें, इसकी स्थापना 1914 मानी जाती है, ठीक है। हालांकि जो ये लीग बनी थी होम रूल लीग, बद्रीदत्त पांडे और उनके सहयोगियों ने जो बाल गंगाधर तिलक थे उनकी लीग को देखकर बनाया था, लेकिन जैसा हम जानते हैं आयोग हर बार इसका उत्तर 1914 को ही मानता है और भारत में होम रूल लीग तिलक के द्वारा अप्रैल 1916 में खोली जाती है। तो ये थोड़ा सा इसमें कॉन्ट्रडिक्शन है, यानी कि दोनों आपस में मैच नहीं होते, लेकिन फिर भी आपको 1914 को ही याद करना है क्योंकि आयोग ने जब जब इस क्वेश्चन को दिया है परीक्षा में हर बार 1914 ही वो आंसर मानता है, ठीक है। तिलक ने होम रूल लीग खोली थी अप्रैल 1916 में और एनी बेसेंट ने भी होम रूल लीग खोली थी सितंबर 1916 में, ठीक है। और बद्रीदत्त पांडे का एक फेमस स्टेटमेंट भी है, हमने छली बुढ़िया बसंती की होम रूल लीग नहीं खोली है, हमने तिलक वाली लीग की स्थापना करी है। तो ये किसने कहा था? बद्रीदत्त पांडे ने ये स्टेटमेंट दिया था, ठीक है। तो इन तीनों को आपको याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। एक और चीज, देहरादून में होम रूल लीग की शाखा किसने स्थापित करी? ये पिछले साल आपसे पूछा गया था। तो देहरादून में होम रूल लीग की शाखा स्वामी विचारानंद सरस्वती के द्वारा स्थापित की गई, 1918 में इसे यहां पर स्थापित किया गया था, ठीक है। देहरादून में राजनैतिक चेतना जागृत करने का श्रेय किसको दिया जाता है? यह क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है। देहरादून में राजनैतिक चेतना जागृत करने का श्रेय आर्य समाज को दिया जाता है, ठीक है। आर्य समाज को लेकर के दो तीन बातें, दो तीन साल हैं जो आपको याद करने हैं, क्योंकि आर्य समाज उत्तराखंड के अलग-अलग स्थानों पर इसकी शाखा खोली गई, हो सकता है पूछ ले। जैसे होम रूल लीग की शाखा पूछी गई, देहरादून में कब खोली गई थी? 1918। किसने खोली? स्वामी विचारानंद सरस्वती। आर्य समाज अगर हम भारत में बात करते हैं, भारत में आर्य समाज की स्थापना 1875 में होती है, ठीक है, इसको याद करना है, दयानंद सरस्वती इसकी स्थापना करते हैं।
इसके बाद क्या होता है, देखिए इसके बाद जो जसपुर है आपका, जसपुर में आर्य समाज बनती है 1880 में, देहरादून में आर्य समाज अठारह में बन जाती है, 79 में बन जाती है, जसपुर में 80 में बनती है, काशीपुर में 1881 में, हल्द्वानी में जो आर्य समाज था अठारह सौ अट्ठानवे में खोली जाती है, रामनगर में 1904 में खोली जाती है, अल्मोड़ा के अंदर 1916 में और रानीखेत में 1932 में आर्य समाज की शाखा खोली जाती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष जो आपको याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए, तिलक और बद्रीदत्त पांडे की चार भेंट। देखिए बद्रीदत्त पांडे राज जो बाल गंगाधर तिलक थे उनको अपना राजनीतिक गुरु मानते थे और उनके साथ बद्रीदत्त पांडे की चार मुलाकात होती है और इन्हीं चार मुलाकातों को वो चार धाम यात्रा के समान बोलते हैं, ठीक है। तो कब कब मिले, कहां कहां मिले, आपको पता होना चाहिए। बद्रीदत्त पांडे और बाल गंगाधर तिलक की पहली मुलाकात 1905 में होती है बनारस में, ठीक है। दूसरी मुलाकात इनकी 1916 में होती है लखनऊ अधिवेशन में। तीसरी मुलाकात कलकत्ता में होती है 1917 के दौरान, ठीक है। और इसी दौरान बद्रीदत्त पांडे उनको अल्मोड़ा आने का न्योता देते हैं। और चौथी और अंतिम मुलाकात 1919 में अमृतसर में होती है, ठीक है। और इसी मुलाकात के बाद बद्रीदत्त पांडे कहते हैं कि मेरी चार धाम की यात्रा यहां पर समाप्त हो गई। इसको भी आपने याद करना है, हो सकता है पूछ लिया जाए, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे कुमाऊं परिषद और उसके अधिवेशनों के बारे में। बहुत बार यहां से क्वेश्चन बनता है। कुमाऊं परिषद की स्थापना की बात करें, कुमाऊं परिषद आपके 1916 में बनी थी, नैनीताल में इसकी स्थापना करी गई थी, ठीक है। कुमाऊं परिषद की पहली कल्पना किसने करी थी? तो कुमाऊं परिषद की पहली कल्पना अल्मोड़ा अखबार ने करी थी, 1908 में करी थी। अल्मोड़ा अखबार ने अपने एक लेख में कहा था इस प्रकार की एक संस्था होनी चाहिए जो राज्य के जो स्थानीय मुद्दे हैं, जो ज्वलंत मुद्दे हैं, उन पर कार्य कर सके, उनके लिए सरकार पर दबाव बना सके। तो कुमाऊं परिषद की जो पहली कल्पना थी किसने करी थी? अल्मोड़ा अखबार ने करी थी, ठीक है। अब हम कुमाऊं परिषद के अधिवेशनों को यहां पर देखेंगे। देखिए सबसे पहला अधिवेशन कुमाऊं परिषद का सितंबर 1917 में होता है, ये आपके अल्मोड़ा में आयोजित होता है। देखिए गठन 1916 नैनीताल है, लेकिन पहला अधिवेशन 17 अल्मोड़ा है। दोनों बातें याद करनी है, ठीक है। पहले अधिवेशन की अध्यक्षता जयदत्त जोशी के द्वारा की गई थी, इसको याद करेंगे, ठीक है।
दूसरा अधिवेशन कुमाऊं परिषद का दिसंबर 1918 में होता है और ये आपके हल्द्वानी में आयोजित किया जाता है। इसकी अध्यक्षता तारादत्त गैरोला के द्वारा करी गई थी, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। एक और चीज यहां पर आपको याद करना है तारादत्त गैरोला को लेकर के, यहीं पर याद कर लीजिए, 1904 में तारादत्त गैरोला ने सरोला सभा का गठन किया था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आता है। सरोला सभा को राज्य की पहली जातीय सभा माना जाता है, ठीक है, इसको भी आपने याद करना है। कुमाऊं परिषद का जो तीसरा अधिवेशन होता है, यहां से आपसे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं। तीसरा अधिवेशन अक्टूबर 1919 में होता है। यह अधिवेशन कोटद्वार में आयोजित किया जाता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन तो यही बन गया, कहां पर हुआ? कोटद्वार। इंपॉर्टेंट इसलिए है, कुमाऊं परिषद का एकमात्र अधिवेशन जो गढ़वाल में हुआ था वो यही वाला था, ठीक है। इसके अध्यक्ष होते हैं बद्रीदत्त जोशी। ध्यान करना, जोशी होते हैं, बद्रीदत्त पांडे नहीं, बद्रीदत्त पांडे आगे आएंगे, ठीक है। तो कौन थे इसके अध्यक्ष? बद्रीदत्त जोशी। इसी अधिवेशन में जंगलात संबंधी प्रस्ताव रखा जाता है, कौन रखते हैं? प्रेम बल्लभ पांडे। और इसी अधिवेशन में कूली उतार संबंधी एक प्रस्ताव रखा जाता है जिसे मथुरा प्रसाद नैथानी के द्वारा रखा जाता है। तो दोनों बातें आपने याद करनी है, ठीक है। कोटद्वार अधिवेशन को गुरु परंपरा के लिए भी जाना जाता है। सीधा क्वेश्चन बनेगा, किस अधिवेशन को गुरु परंपरा के लिए जाना जाता है? कोटद्वार अधिवेशन, ठीक है। कोटद्वार अधिवेशन को ही हिंदू मुस्लिम एकता के लिए भी जाना जाता है, इसको भी याद करना है। क्वेश्चन बन सकता है कि कुमाऊं परिषद के किस अधिवेशन को हिंदू मुस्लिम एकता के लिए जाना जाता है? कोटद्वार अधिवेशन, जो कि तीसरा अधिवेशन था। हिंदू मुस्लिम एकता के प्रेरणा कौन माने जाते हैं? बद्रीदत्त पांडे माने जाते हैं, ठीक है। चलिए, इसके बाद होता है कुमाऊं परिषद का चौथा अधिवेशन। चौथा अधिवेशन दिसंबर 1920 में होता है। इसकी अध्यक्षता हरगोविंद पंत करते हैं और इसका आयोजन काशीपुर में किया जाता है, ठीक है, इसको याद करेंगे। पांचवा अधिवेशन 1923 में होता है, टनकपुर में इसका आयोजन होता है और इसकी अध्यक्षता बद्रीदत्त पांडे के द्वारा की जाती है। कुमाऊं परिषद का छठवां और अंतिम अधिवेशन होता है 1926 में, अल्मोड़ा रानीखेत में यह अधिवेशन होता है। इसकी अध्यक्षता बैरिस्टर मुकुंदी लाल करते हैं और यहीं पर कांग्रेस में इसका विलय कर दिया जाता है। तो दो महत्वपूर्ण प्रश्न आपको इस अधिवेशन को लेकर पूछे जाते हैं। पहला, कहां हुआ, किसने अध्यक्षता करी और कब करी। और दूसरा इंपॉर्टेंट प्रश्न कि कांग्रेस में कुमाऊं परिषद का विलय कब किया गया? 1926 में कर दिया गया। ये बहुत बार पूछा गया है कि कांग्रेस में कुमाऊं परिषद का विलय कब हुआ? 1926 में हुआ, ठीक है। चलिए, गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना, ऊपर हमने अल्मोड़ा कांग्रेस देखा था, ठीक है, 1912 में। गढ़वाल कांग्रेस 1918 में बनती है। इसी प्रकार एक और चीज यहीं पर याद कर लीजिए, ऊपर हमने पढ़ा था डिबेटिंग क्लब जो अल्मोड़ा में बना था। कब बना था अल्मोड़ा में debating club? 1870। Garhwal debating club अगर आपसे पूछा जाएगा, गढ़वाल डिबेटिंग क्लब 1885 में बना। उसी प्रकार अल्मोड़ा कांग्रेस या कुमाऊं कांग्रेस पूछेगा तो 1912 और गढ़वाल कांग्रेस पूछेगा 1918। गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना करने में दो महत्वपूर्ण व्यक्तियों का योगदान था। एक थे अनसुईया प्रसाद बहुगुणा, जिनको गढ़केसरी कहा जाता है, और दूसरे व्यक्ति थे बैरिस्टर मुकुंदी लाल। दोनों का नाम याद करेंगे। और फिर यही दो व्यक्ति अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन में जो 1919 में होता है उसमें भी गढ़वाल का प्रतिनिधित्व करते हैं। दोनों क्वेश्चन बनते हैं कि गढ़वाल कांग्रेस का गठन किसने किया, कब किया और राज्य के किन दो नेताओं ने 1919 के अधिवेशन में भाग लिया, मुकुंदी लाल और अनसुईया प्रसाद बहुगुणा। ठीक है, चलिए, तो ये हमने कुमाऊं परिषद को देखा, हमने होम रूल लीग को देखा, Garhwal Congress, Kumaon Congress, happy club, debating club, इन सबको हमने देखा। अब बात करेंगे कुली बेगार प्रथा को लेकर के। कुली बेगार प्रथा को लेकर भी आपसे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो ये पूरा टॉपिक आपका यहीं पर रिवाइज हो जाएगा। चलिए इसको देखते हैं। देखिए, कुली बेगार प्रथा की अगर हम बात करते हैं, इसके तहत मुख्यतः तीन प्रकार की प्रथाएं थी। कौन-कौन सी थी? देखिए, पहली है कुली उतार। कुली उतार में क्या होता था, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में बना था कि कुली बर्दयास के तहत क्या होता था, ठीक है, तो आपको तीनों पता होने चाहिए। कुली उतार के तहत निःशुल्क कूलियों की व्यवस्था करनी होती थी, यानी कोई अंग्रेज या कोई अंग्रेज अधिकारी अगर किसी गांव में जाता है तो उसके सामान को लाने के लिए, ले जाने के लिए, उतारने के लिए, चढ़ाने के लिए उसे निःशुल्क कूली देने होते थे, यानी कि उसका सामान उतारने का किसी को पैसा नहीं दिया जाता था, ठीक है। दूसरा होता था कुली बेगार, यानी निःशुल्क कार्य करवाना, यानी उनकी देखभाल के लिए, उनके सारे काम करने के लिए आदमी देने होते थे जो फ्री में काम करते थे, जिसका कोई पैसा उनको नहीं मिलता था, उसे कहा जाता था कुली बेगार, यानी कि बिना मजदूरी के बेगारी करना, काम वहां पर करना। और तीसरा था कूली बर्दयाश, जिसके तहत वो अधिकारी या वो अंग्रेज जहां पर रहेंगे उनके खाने पीने की व्यवस्था, उनको फ्री में राशन वगैरह दिया जाएगा, ये कहता है कूली बर्दयाश। तो तीनों आपको याद करने हैं, पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, कूली प्रथा को खत्म करने के लिए खच्चर सेना किसने बनाई थी? तो जब हमने विलियम ट्रेल के बारे में बात करी थी तो इसने कूली प्रथा के समाधान के लिए खच्चर सेना का गठन किया था 1822 में। इसी प्रकार कैदियों को कूली के काम में किसने लगवाया था? रैमजे ने लगवाया था, इसे भी आपने याद करना है। लॉर्ड कर्जन को कूली प्रथा की जानकारी किसने दी? तो ये दी थी गौरी दत्त बिष्ट ने। देखिए लॉर्ड कर्जन जो था ये भारत का गवर्नर जनरल था, यानी कि भारत का वाइसरॉय था। 1903 में ये यहां पर आया था और इसको कूली प्रथा के बारे में अवगत कराया, उसके बारे में जानकारी दी गौरीदत्त बिष्ट ने। इनका नाम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए, कूली एजेंसी की स्थापना कब की गई? ये तो थी कूली प्रथा और उसके समाधान के लिए क्या-क्या किए गए। इसके समाधान के लिए एक और चीज करी गई थी, कूली एजेंसी, ठीक है। कूली एजेंसी की अगर हम बात करते हैं, कूली एजेंसी 1908 में स्थापित की गई थी, ठीक है। और किसने करी थी? इसकी स्थापना जोध सिंह नेगी के द्वारा उन्हीं के नेतृत्व में करी गई और जोध सिंह नेगी ही इसके पहले सचिव थे, ठीक है। जो अध्यक्ष होता था कूली एजेंसी का वो कुमाऊं का कमिश्नर होता था, ठीक है। तो इसमें सचिव ही महत्वपूर्ण पद होता था। तो पहले सचिव इसके जोध सिंह नेगी थे। कूली एजेंसी के दूसरे सचिव तारादत्त गैरोला थे और तीसरे और अंतिम सचिव शालिग्राम सिंह थे। तीनों का नाम आपने याद करना है। कूली एजेंसी 1908 में बनती है, 1923 में कूली एजेंसी समाप्त कर दी जाती है, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। एक और चीज याद करनी है, कूली प्रथा के विरुद्ध एकजुट होकर कार्य करने का आह्वान किसने किया था? तो कौन से राष्ट्रीय नेता थे जिन्होंने कूली प्रथा के विरुद्ध एकजुट होने का आह्वान 1917 में किया? इनका नाम था मदन मोहन मालवीय, ठीक है। इनको भी आपने याद करना है, हो सकता है पूछ लिया जाए। कुली बेगार का अंत, कुली बेगार प्रथा कब खत्म हुई? 13-14 जनवरी 1921 में सरयू नदी के तट पर बागेश्वर में लगभग चालीस हजार आंदोलनकारी वहां पर मौजूद थे। बद्रीदत्त पांडे उनका नेतृत्व कर रहे थे और उन्हीं की उपस्थिति में जो सारे रजिस्टर थे, जो जिसमें पूरे गांव का हिसाब रखा जाता था, कूली बेगार से संबंधी सारे रजिस्टर को सरयू नदी में बहा दिया गया और कभी भी कूली ना करने की शपथ वहां पर ली गई और इसी को अंत माना गया कूली बेगार का अंत, ठीक है। तो कूली बेगार प्रथा कब समाप्त हुई? 13-14 जनवरी 1921 को। किस नदी में बहाए गए रजिस्टर? सरयू नदी। कहां पर? बागेश्वर। और किसके नेतृत्व में? बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में। अगर हम कूली बेगार प्रथा के खिलाफ अगर हम विरोध की बात करते हैं, विरोध पहले से चला आ रहा था, लेकिन जो पहला मजबूत विरोध इसका किया गया वो अल्मोड़ा के खतियाड़ी गांव में 1903 में हुआ था। यहीं से शुरुआत मानी जाती है इस आंदोलन की। हालांकि पहले भी कई बार इसका विरोध हुआ था, इसीलिए खच्चर सेना बनी ट्रेल के काल में, रैमजे ने कैदियों को लगाया, लेकिन जो इसने आग पकड़ी वो 1903 का जो खत्याड़ी गांव में जब इस प्रथा का विरोध किया गया वहां से हुआ था, ठीक है।
1904 में अगले ही साल जो इलाहाबाद हाईकोर्ट था उसने भी कूली बेगार को अवैध घोषित कर दिया था, जिससे इस आंदोलन को और ज्यादा बल मिला। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। आंदोलन की शुरुआत खतियाड़ी गांव से होती है, अल्मोड़ा से। असहयोग आंदोलन की पहली ईंट और रक्तहीन क्रांति किसको बोला जाता है? तो असहयोग आंदोलन की पहली ईंट और रक्तहीन क्रांति कूली आंदोलन को ही बोला जाता है, ठीक है। कुली बेगार आंदोलन को जो ये चला था, इसको रक्तहीन क्रांति की संज्ञा किसने दी थी, ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो कूली प्रथा जो ये अंत किया गया, कुली बेगार आंदोलन, इसे रक्तहीन क्रांति की संज्ञा महात्मा गांधी के द्वारा दी गई थी, ठीक है। जब इस प्रथा को समाप्त किया गया 13-14 जनवरी 1921 में, उस समय डेप्यूटी कमिश्नर कौन था? तो डाइबल उस समय डेप्यूटी कमिश्नर था। कुमाऊं कमिश्नर आप सभी जानते हैं, कल हमने पढ़ा था, पी विंडम इस समय कुमाऊं का कमिश्नर था। डेप्यूटी कमिश्नर इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब ये सारी चीजें हुई, यहां पर सरयू नदी के तट पर बागेश्वर में रजिस्टर बहाई गई, शपथ ली गई, उस समय जो ये डाइबल था ये भी वहीं पर मौजूद था, ठीक है। ये वहां पर भीड़ के ऊपर गोलियां चलवाना चाहता था लेकिन नहीं चला पाया था, क्योंकि इससे बद्रीदत्त पांडे ने कहा कि डाइबल आप कितनी गोलियां चलाओगे, आपके पास गोलियां सीमित हैं और लोग यहां पर असंख्यित हैं, ठीक है। तो डाइबल वहां पर मौजूद था, हो सकता है नाम पूछ लिया जाए तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट किताब कुली बेगार प्रथा के ऊपर, उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा, ये किताब किसकी है? तो ये किताब शेखर पाठक की है, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। गढ़वाल में कुली बेगार प्रथा का नेतृत्व किसने किया? यह जो कुली बेगार आंदोलन था गढ़वाल के ककोड़ा खाल में, ये किया अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा ने। और दुगड्डा में किसके नेतृत्व में हुआ ये? ये हुआ मुकुंदी लाल के नेतृत्व में। तो गढ़वाल में यही दो नेता सक्रिय थे, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। गांधी जी की कुमाऊं यात्रा, पिछले साल पेपर में पूछा गया था महात्मा गांधी पहली बार कुमाऊं में कब आए थे? तो महात्मा गांधी पहली बार कुमाऊं में 14 जून से लेकर के 2 जुलाई तक उन्नीस सौ उनतीस में आए थे। वर्ष आपसे पूछा गया था, इसे आपने याद करना है, ठीक है। इससे पहले ये हरिद्वार आ चुके थे, ठीक है, हरिद्वार कुंभ मेले में आए थे 1915 में, उसे भी आपने याद करना है। लेकिन कुमाऊं नहीं गए थे। कुमाऊं पहली बार ये उन्नीस सौ उनतीस में गए। 12 दिनों तक गांधी जी कौसानी में रुके। कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड बोला। यहीं पर अनाशक्ति योग के नाम से गीता पर भूमिका इन्होंने लिखी, टीका लिखा, और जहां पर लिखा उसे अनाशक्ति आश्रम कहते हैं। इसके बाद इन्होंने गढ़वाल की यात्रा भी करी इसी साल 16 से 24 अक्टूबर के मध्य में, तो इसे आपने याद करना है, बनता है, ठीक है।
अब आते हैं नमक सत्याग्रह में जो शामिल थे उत्तराखंडी, उनके बारे में। देखिए, महात्मा गांधी ने दांडी मार्च निकाला था, ठीक है। उस दौरान उनके साथ टोटल 78 अनुयायी उनके साथ शामिल थे जब शुरुआत करी थी। आगे जाके तो हजारों लोग शामिल हुए, लेकिन जब उन्होंने चलना शुरू किया 12 मार्च 1930 को जब दांडी मार्च उन्होंने निकाला, उसमें उनके साथ 78 अनुयायी थे उनके, जिसमें से तीन जो थे वो उत्तराखंड के थे। कौन कौन थे उनके नाम पूछे जाते हैं। पहले व्यक्ति थे ज्योतिराम कांडपाल, दूसरे थे भैरवदत्त जोशी और तीसरे थे गोरखा वीर खड़क बहादुर। इन तीनों व्यक्तियों के नाम आपको याद होने चाहिए जो महात्मा गांधी के साथ दांडी मार्च में शामिल थे, ठीक है। इसमें ज्योतिराम कांडपाल को लेकर के एक क्वेश्चन और याद कर लेना, देघाट में उद्योग मंदिर आश्रम किसने स्थापित किया था? ज्योतिराम कांडपाल ने स्थापित किया था, ठीक है। चलिए, ब्रिटिश गढ़वाल का पहला राजनैतिक सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ब्रिटिश गढ़वाल का जो पहला राजनैतिक सम्मेलन था ये 1930 में हुआ, दुगड्डा में इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। अगला जो महत्वपूर्ण घटना घटती है वो है पेशावर कांड। पेशावर कांड आपका कब हुआ? 23 अप्रैल 1930 को पेशावर कांड घटित हुआ। बहुत बार हम पेशावर कांड को रिवाइज कर चुके हैं, जल्दी से इसके पॉइंट्स को देख लेते हैं। हुआ क्या था पेशावर कांड में? निहत्थे अफगान आंदोलनकारियों पर गोली चलाने से मना कर दिया था, ठीक है। आंदोलनकारियों का नेतृत्व खान अब्दुल गफार खान कर रहे थे, इनको सीमांत गांधी भी कहते हैं। स्थान कहाँ था? तो पेशावर का एक बाजार है किस्सा खानी बाजार, वहीं पर यह घटना घटी जिसे हम पेशावर कांड कहते हैं। पेशावर कांड के नायक कौन थे? चंद्र सिंह गढ़वाली। इनका संबंध कौन सी रेजिमेंट से था? दो बटे अट्ठारह गढ़वाल राइफल से इनका संबंध था। संबंधित ब्रिटिश अधिकारी कौन था जिसने गोली चलाने का आदेश दिया? कैप्टन रिकेट। और आदेश को नहीं माना चंद्र सिंह गढ़वाली ने, और यही इस घटना के, इस कांड के नायक थे, ठीक है। इस घटना से प्रभावित होकर गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा किसने करी थी? मोतीलाल नेहरू ने 23 अप्रैल के दिन को गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा करी थी। इसको भी याद करना है। एक और क्वेश्चन चंद्र सिंह गढ़वाली को लेकर पूछा जाता है कि चंद्र सिंह गढ़वाली के प्रेरणा स्रोत कौन थे? इनके प्रेरणा स्रोत थे भजन सिंह। इनका नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। अगला है गड़ौदिया स्टोर डकैती कांड। गड़ौदिया स्टोर डकैती कांड कब हुआ था? 1930 में हुआ। और इससे संबंधित व्यक्ति कौन है राज्य की अगर हम बात करें तो भवानी सिंह रावत इससे संबंधित व्यक्ति हैं। और यही भवानी सिंह रावत जो चंद्रशेखर आजाद थे उनके मित्र थे। उनका जो संगठन था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, उसके राज्य से एकमात्र सदस्य थे। इन्हीं के साथ चंद्र सिंह आजाद दुगड्डा में भी आए थे और इन्हीं भवानी सिंह रावत के द्वारा दुगड्डा में शहीद मेले की शुरुआत भी की जाती है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपको इनके साथ याद करने हैं, ठीक है।
लैंसडॉन में अमन सभा की स्थापना कब की गई थी? अमन सभा बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा क्वेश्चन बनेगा कहां स्थापित हुई, तो अमन सभा आपके लैंसडॉन में बनी थी और इसका गठन 1930 में हुआ था। क्यों बनाई गई थी अमन सभा? लैंसडॉन में राष्ट्रवादी आंदोलन से बचाना, लैंसडॉन को राष्ट्रवादी आंदोलन से बचाना, क्योंकि राष्ट्रवादी आंदोलन उस समय काफी तेज गति से बढ़ रहे थे। लैंसडॉन एक सैनिक छावनी थी, अठारह सौ सतासी से बनी हुई थी सैनिक छावनी। तो वहां पर जो राष्ट्रीय आंदोलन है ज्यादा पहुंच ना उनकी हो पाए, ज्यादा वो फैल ना पाए, उसी लिए अंग्रेजों की तरफ से ही एक सभा बनाई गई थी, अमन सभा, जिसका काम था इन आंदोलनों को लैंसडॉन छावनी में जितना हो सके उनके प्रभाव को कम वो कर सकें। ठीक है, इसको आपने याद करना है। अगला है मद्रास बम कांड। मद्रास बम कांड से संबंधित व्यक्ति कौन है? तो मद्रास बम कांड से संबंधित हैं इंद्र सिंह गढ़वाली। इनका नाम आपने याद करना है। 1933 के आसपास ये घटना हुई थी और इसी से रिलेटेड है ऊटी बैंक कांड। इससे संबंधित व्यक्ति कौन है? तो बच्चूलाल भट्ट इससे संबंधित हैं, ऊटी बैंक कांड से। ये भी आपका 1933 के आसपास हुआ था। तो दोनों 1933 के हैं, दोनों महत्वपूर्ण कांड, दोनों आपको याद करने हैं। ठीक है, अगली जो महत्वपूर्ण घटना घटी, अल्मोड़ा नगर पालिका पर तिरंगा किसने फहराया था? तो अल्मोड़ा नगर पालिका पर तिरंगा फहराने का काम विष्णु देवी शाह के द्वारा किया गया था। ठीक है, विष्णु देवी शाह की अगर हम बात करें तो इनके साथ इनके कुछ साथी महिलाएं भी थी, जिसमें सबसे प्रमुख थी कुंती वर्मा। कुंती वर्मा को अंग्रेज इतने डरे हुए थे कुंती वर्मा से, उन्होंने आदेश जारी कर दिया था कि कुंती वर्मा को जिंदा या मुर्दा पकड़ा जाए। क्वेश्चन बन सकता है कि किस महिला को अंग्रेजों के द्वारा जिंदा या मृत पकड़ने का आदेश दिया गया था? कुंती वर्मा को। ठीक है, इसे आपने याद करना है। चनौदा में गांधी आश्रम की स्थापना किसने करी थी? तो चनौदा यानी कि सोमेश्वर में अल्मोड़ा के अंदर गांधी आश्रम 1937 में बनाया गया था। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है कि गांधी आश्रम की स्थापना अल्मोड़ा में चनौदा में किसने करी? आप बताते हैं शांतिलाल त्रिवेदी ने करी। कब करी? आप बताएंगे 1937 में करी। और ये जो आश्रम था इसे बंद कब करवा दिया गया अंग्रेजों की तरफ से? 2 सितंबर 1942 को इसे बंद करवा दिया गया। दोनों याद करेंगे। ठीक है, उत्तराखंड में व्यक्तिगत सत्याग्रह। अब उत्तराखंड में व्यक्तिगत सत्याग्रह होते हैं, यहां से भी टॉपिक से भी आपके क्वेश्चन बन जाते हैं। व्यक्तिगत सत्याग्रह की पहली बैठक कहां हुई थी? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह की पहली बैठक डाडा मंडी में होती है। 1940 में इस बैठक को आयोजित किया गया था। ठीक है, प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? इनका नाम था जगमोहन सिंह नेगी। क्वेश्चन बनता है, उत्तराखंड के पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? जगमोहन सिंह नेगी। पहली महिला व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थी? भागीरथी देवी। दोनों नाम आपने याद करने हैं, ठीक है। पहली महिला पूछेगा या पहले व्यक्ति पूछेगा तो आप बताएंगे जगमोहन सिंह नेगी, और पहली महिला पूछेगा तो आप बताएंगे भागीरथी देवी। कुमाऊं के अंदर सत्याग्रह आंदोलन का जो नायक माना जाता है, कुमाऊं में अगर हम बात करें तो वो माना जाता है प्रताप सिंह को। और अगर हम चमोली की बात करें, चमोली की साइड अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा को इसका नायक माना जाता है, ठीक है। चलिए, गांधी जी की शिष्य सरला बहन, सरला बहन को लेकर भी आपसे कुछ क्वेश्चन बनते हैं, उनको देख लेते हैं। महात्मा गांधी की एक शिष्य थी जिनका नाम था सरला बहन। इनका वास्तविक नाम कैथरीन हाइलामन था। इन्होंने कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना करी। इसके अलग-अलग वर्ष आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन जो ज्यादा आपको देखने को मिलता है वो 1941 मिलता है, तो आप भी इसी को याद करते हुए चलें। हालांकि कुछ बुक्स में दिया है कि 1941 में ये यहां पर आई थी, लेकिन मैक्सिमम 1941 इसकी स्थापना मानी जाती है, ठीक है। तो कहां पर इन्होंने स्थापना करी थी? लक्ष्मी आश्रम की कौसानी में करी थी, इसे आपने याद करना है। इन्हीं सरला बहन के प्रेरणा से महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने का काम किसने किया था? तुलसी देवी ने किया था। और इन्हीं तुलसी देवी ने एक नारा भी दिया था, रो नहीं आगे बढ़ो। ये नारा किसने दिया? तुलसी देवी। किससे जुड़ी हुई थी? सरला बहन के कौसानी में जो लक्ष्मी आश्रम है इससे, ठीक है। इसके अलावा दो महिलाएं और थी जो लक्ष्मी आश्रम से जुड़ी हुई थी और जिन्होंने सर्वोदय का प्रचार प्रसार किया था। इनका नाम था कमला और बसंती। दोनों नाम आपने याद करने हैं, ठीक है। गांधी जी की एक और शिष्य जिनका नाम था मीरा बहन। गांधी जी की दूसरी विदेशी शिष्य कौन थी? मीरा बहन। इनका वास्तविक नाम था मेडलिन स्लैड और मेडलिन स्लैड ने ऋषिकेश में पशुलोक की स्थापना करी थी। तो दोनों बातें आपने याद करनी है, ठीक है। अगला है भारत छोड़ो आंदोलन। अब हम भारत छोड़ो आंदोलन पे आ गए, बिल्कुल हम सीक्वेंस वाइज चले। अठारह सौ सत्तावन से हमने शुरू किया था, अब हम भारत छोड़ो आंदोलन पर आ गए हैं, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होता है अगस्त 1942 से और इस दौरान कुमाऊं का कमिश्नर कौन था? कुमाऊं का कमिश्नर था एक्टन, ठीक है। कल की वीडियो में देखा था जेसी एक्टन, ये कुमाऊं का कमिश्नर था। आपसे क्वेश्चन बनता है कि भारत छोड़ो आंदोलन का सबसे ज्यादा प्रभाव उत्तराखंड में कहां पड़ा? तो ये पड़ा अल्मोड़ा के अंदर, इसको आपने याद करना है, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अल्मोड़ा में सबसे पहले किसे नजरबंद किया गया था? हरगोविंद पंत को नजरबंद यहां पर किया गया, इसे भी आपने याद करना है। एक और चीज, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो लोग यहां पर गिरफ्तार हुए, खासतौर पर नैनीताल की साइड, उन लोगों की मुफ्त में पैरवी किसने करी थी? इंद्र सिंह नयाल ने करी थी, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। चलिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कुछ विशेष घटनाएं उत्तराखंड में होती हैं, कुछ कांड होते हैं, गोली कांड, उनके बारे में प्रश्न बन जाते हैं। जैसे एक था आपका देघाट गोली कांड। देघाट गोलीकांड आपके 18 अगस्त 1942 को होता है। कहीं कहीं पर इसे 19 अगस्त भी दिया है, ठीक है, 1942। तो दोनों डेट आपको याद करनी है, ज्यादातर आपको 18 देखने को मिलेगा। देघाट गोलीकांड में कौन-कौन शहीद हो गए थे? हीरामणि, हरिकृष्ण और बद्रीदत्त कांडपाल यहाँ पे शहीद हो गए थे, ठीक है। दूसरी जो महत्वपूर्ण घटना है जहां से आपके ज्यादा प्रश्न बनते हैं, सालम गोलीकांड। सालम गोलीकांड 25 अगस्त 1942 को हुआ। इस गोलीकांड में टीका सिंह और नरसिंह धानक ये शहीद हो गए थे, ठीक है। सालम की क्रांति का प्रेरणा ये किसको कहते हैं? ये कहते हैं राम सिंह आजाद को। अब कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर उपनाम आएंगे, उनको आपने याद करना है, ठीक है, सालम से जुड़े हुए। सालम की क्रांति का प्रेरणा राम सिंह आजाद को कहते हैं। जो राम सिंह आजाद थे ये कहां से गिरफ्तार किए गए? ये गिरफ्तार हुए बद्रीनाथ से, ठीक है। इनका केस किसने लड़ा? इनका केस लड़ा गोपाल स्वरूप पाठक ने। और जैसा मैं आपको हर बार बताता हूं, इनका नाम आपने याद करना है क्योंकि ये वकील किसके थे? राम सिंह आजाद के वकील बने थे, उनकी पैरवी करी थी। और यही गोपाल स्वरूप पाठक बाद में जाके भारत के वाइस प्रेसिडेंट भी बनते हैं, उपराष्ट्रपति भी बनते हैं। तो इसीलिए आपको नाम याद करना है, ठीक है। चलिए, सालम में राजनैतिक चेतना के जनक कौन माने जाते हैं? तो सालम में राजनैतिक चेतना का जनक राम सिंह धोनी को माना जाता है और इन्हीं राम सिंह धोनी को भारत माता का सच्चा सपूत भी बोला जाता है। तो ये दोनों उपनाम किसके हैं? राम सिंह धोनी के। और इन्हीं राम सिंह धोनी के द्वारा एक समाचार पत्र निकाला जाता है जिसके बारे में पिछले साल पूछा गया था, बंधु नामक समाचार पत्र किसने निकाला था? इन्हीं राम सिंह धोनी ने निकाला था। सालम का भगत सिंह किसको बोला जाता है? तो सालम का भगत सिंह या सालम का शेर, ये प्रताप सिंह बोरा को बोला जाता है, ठीक है। ये सारे नाम आपने याद करने हैं, राजनीतिक चेतना का जनक, इसके अलावा सालम की क्रांति का प्रेरणा, ये सारे उपनाम आपको याद होने चाहिए, ठीक है। अब अगला जो गोलीकांड हुआ वो था सल्ट गोलीकांड। सल्ट गोलीकांड जो घटित हुआ आपका ये 5 सितंबर 1942 को हुआ, सबसे इंपॉर्टेंट डेट है। सल्ट में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो एसडीएम जो था यहाँ का उस समय जॉनसन, इसने गोली यहाँ पर चलवाई थी। क्या हुआ यहाँ पर? जो गंगादेव या गंगाराम खीमादेव थे वो यहाँ पर शहीद हो गए। चूड़ामणि और बहादुर सिंह ये दोनों घायल हो गए थे शुरुआत में, बाद में ये भी शहीद हो गए। तो सल्ट गोली कांड में गंगाराम, खीमादेव, चूड़ामणि, बहादुर सिंह ये सभी लोग यहाँ पे शहीद हो गए थे और इसीलिए आज भी सल्ट क्षेत्र में आपका 5 सितंबर को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसे भी आपने याद करना है।
कुमाऊं का बारदोली किसे कहते हैं? तो कुमाऊं का बारदोली सल्ट क्षेत्र को कहते हैं। और किसने कहा था? महात्मा गांधी ने इसे कुमाऊं का बारदोली कहा था, ठीक है। सल्ट में शहीद स्मृति दिवस कब मनाते हैं? बहुत बार ये क्वेश्चन पेपर में आया है। 5 सितंबर को शहीद स्मृति दिवस मनाया जाता है, ठीक है। ये हमने देखा कुमाऊं का बारदोली या उत्तराखंड का बारदोली। क्वेश्चन बने अगर जैसे पिछली बार बना था गढ़वाल का बारदोली, तो गढ़वाल का बारदोली गुजड़ू को बोला जाता है, ठीक है। जो गुजड़ू आंदोलन था इसे गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है। आपसे तीन बार पूछा जाता है, तीन प्रकार के बारदोली आपसे पूछे जाते हैं। पहला उत्तराखंड का बारदोली, कुमाऊं का बारदोली और गढ़वाल का बारदोली। उत्तराखंड और कुमाऊं का पूछे तो सल्ट को बताएंगे, गढ़वाल का पूछेगा तो गुजड़ू को बताएंगे, ठीक है। गुजड़ू आंदोलन के प्रेरणा कौन थे? तो ये थे राम प्रसाद नौटियाल, इनका नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। सिलांगी में राष्ट्रीय विद्यालय किसने खोला था? तो सिलांगी में राष्ट्रीय विद्यालय सदानंद कुकरेती के द्वारा खोला गया था, ठीक है। और ताड़ी खेत में प्रेम विद्यालय किसने खोला? देवकीनंदन पांडे और भगीरथ पांडे के द्वारा ताड़ी खेत में प्रेम विद्यालय खोला गया। ये दोनों भी आपने याद करने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं आजाद हिंद फौज में जो उत्तराखंडी शामिल थे उनके बारे में, क्योंकि यहां से भी क्वेश्चन बन जाते हैं। आजाद हिंद फौज में उत्तराखंड के कितने सैनिक शामिल थे? तो लगभग ढाई हजार सैनिक उत्तराखंड के थे आजाद हिंद फौज में, यानी कि लगभग 12%। जो गढ़वाल राइफल्स की दो महत्वपूर्ण बटालियन थी, एक आपकी दो बटे अट्ठारह और एक आपकी पांच बटे अट्ठारह, ये दोनों बटालियन 1942 में आजाद हिंद फौज में शामिल हो जाती हैं, ठीक है। इसे भी आपने याद करना है। सुभाष चंद्र बोस के निजी सहायक कौन थे? तो सुभाष चंद्र बोस के निजी सहायक के रूप में बुद्धिशरण रावत को नियुक्त किया गया था। आजाद हिंद फौज में कर्नल पद तक पहुंचने वाले राज्य के व्यक्ति कौन थे? पितृशरण रतूड़ी इनका नाम था, ठीक है। पीसी रतूड़ी इनका शॉर्ट नेम है, ठीक है। सिंगापुर स्थित ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल का कमांडर किसे नियुक्त किया गया? तो चंद्र सिंह नेगी को नियुक्त किया गया। नेताजी के अंगरक्षक बटालियन के कमांडर कौन थे? तो नेताजी यानी सुभाष चंद्र बोस के जो अंगरक्षक बटालियन थी इसका कमांडर मेजर देव सिंह दानू को चुना गया था। ये कुछ महत्वपूर्ण अधिकारी जो आपको पता होने चाहिए। अगले हैं और इंपॉर्टेंट हैं वीर केसरी चंद। वीर केसरी चंद किस वर्ष आजाद हिंद फौज में शहीद, अ, शामिल हुए थे? ये शामिल हुए थे 1942 में, ठीक है। और शहीद कब किए गए इनको? इनको फांसी की सजा 3 मई 1945 को दे दी गई। इसीलिए 3 मई को हर साल जो चकराता वाला इलाका है वहां पर इनकी स्मृति में मेला लगता है, इनकी स्मृति के रूप में उसे मनाया जाता है, ठीक है। तो इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। चौलीथात में मेला लगता है इन्हीं केसरी चंद के स्मृति में, इसे भी याद करेंगे, ठीक है। फांसी कब दी गई थी? 3 मई 1945।
अब कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर हैं स्वतंत्रता आंदोलन को लेकर के, उत्तराखंड का जो आधुनिक इतिहास है उसको लेकर के। देखिए, देशभक्त उपाधि किसको दी गई थी? तो देशभक्त बोला जाता था विक्टर मोहन जोशी को, ठीक है। विक्टर मोहन जोशी को महात्मा गांधी ने भी उपाधि दी थी। महात्मा गांधी ने विक्टर मोहन जोशी को ईसाई समुदाय का उत्कृष्ट पुष्प कहा था। किसने बोला? गांधी ने। किसे बोला? विक्टर मोहन जोशी को, ठीक है। लोकनायक के नाम से राज्य के किस नेता को जाना जाता है? हरगोविंद पंत को लोकनायक बोला जाता था, ठीक है। आर्य समाजी पंडित किसे कहा जाता था? आर्य समाजी पंडित ये बोला जाता था बच्ची राम आर्य को, ठीक है। शौकांचल का भूषण किसे कहते हैं? शौकांचल का भूषण रूपा देवी को बोला जाता है। वंदे मातरम का कुमाऊनी में अनुवाद किसने किया था? ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया था। वंदे मातरम का कुमाऊनी में अनुवाद हरिराम त्रिपाठी ने किया था, 1906 में किया था। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। संयुक्त प्रांत की अस्पृश्यता विरोधी समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए, संयुक्त प्रांत यानी आज का उत्तर प्रदेश, इसमें एक समिति बनाई जाती है अस्पृश्यता विरोधी समिति। इस समिति का जो अध्यक्ष बनाया जाता है वो हृदयनाथ कुंजरू को बनाया जाता है। इसी समिति के अंतर्गत दो उप समितियां बनाई जाती हैं, एक गढ़वाल के लिए और एक कुमाऊं के लिए। तो जो गढ़वाल के लिए अस्पृश्यता विरोधी समिति बनी, इसका अध्यक्ष मुकुंदी लाल को बनाया गया और कुमाऊं के लिए इसका अध्यक्ष इंद्र सिंह नयाल को बनाया गया। ये दोनों बातें आपको याद करनी है। संयुक्त प्रांत का कौन है? हृदयनाथ कुंजरू। गढ़वाल के लिए बैरिस्टर मुकुंदी लाल और कुमाऊं के लिए इंद्र सिंह नयाल, ठीक है, इसे भी ध्यान करेंगे। अब हम बात करेंगे प्रमुख पत्र पत्रिकाओं के बारे में, ठीक है। इनको लेकर भी बिल्कुल टू द पॉइंट्स मैंने नोट्स बनाए हैं ताकि आपका एक क्विक रिवीजन पत्र पत्रिकाओं का हो सके। चलिए अब इसको देखते हैं। उत्तराखंड में प्रथम प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र कौन था? तो राज्य के अंदर सबसे पहले प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र द हिल्स था। यह समाचार पत्र 1842 में आया। यह समाचार पत्र आपके मसूरी से आता था और यह समाचार पत्र के संपादक जॉन मैकेनिन थे। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। क्वेश्चन बनता है, पूछा जाएगा, कहां से आता था, किसने निकाला, कब आया, ये सारी बातें पूछी जाती हैं। ये वाला समाचार पत्र आपके 1850 में बंद हो गया था। नेक्स्ट है, 1850 के आसपास मैफिसलाइट समाचार पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? 50 में द हिल्स बंद हो गया था। 50 में ही मैफिसलाइट करके एक समाचार पत्र का प्रकाशन किया गया जिसके संपादक जॉन लेग थे। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। चलिए राज्य का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? तो राज्य का पहला हिंदी समाचार पत्र समय विनोद पत्र था, ठीक है। जो समय विनोद था इसकी शुरुआत 1868 से होती है। इसके जो संपादक थे जयदत्त जोशी इसके संपादक थे और जसपुर से यह आता था। तो इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है। इसकी स्थापना और इसके संपादक ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद करेंगे। अगर हम बात करें, ये तो राज्य का पहला हिंदी था, भारत के पहले हिंदी की अगर हम बात करें उसको भी यहीं पर याद कर लीजिए, हो सकता है पूछ लिया जाए। भारत का जो पहला हिंदी समाचार पत्र था उसका नाम था उदर्त उदंत मार्तंड, ठीक है। इसके संपादक कौन थे? जुगल किशोर इसके संपादक थे। 30 मई 1826 को यह शुरू हुआ था। क्योंकि 30 मई को शुरू हुआ इसीलिए हर साल 30 मई को हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है। दोनों बातें याद करेंगे, ठीक है। अल्मोड़ा अखबार की बात करते हैं। ऊपर हमने कुछ क्वेश्चन देखे थे, डिटेल में हम यहां पर देखेंगे। अल्मोड़ा अखबार शुरू हुआ 1871 में, जैसा हमने बात करी थी। डिबेटिंग क्लब 1870 में बनती है और उस डिबेटिंग क्लब के द्वारा यह अखबार 1871 में निकाला जाता है। इसको निकालने का सुझाव किसने दिया था? विलियम मूर ने दिया था, ठीक है। डिबेटिंग क्लब को यह सुझाव दिया कि आपको एक पत्र निकालना चाहिए और अगले साल से ये शुरू कर देते हैं। किसने दिया था? विलियम मूर ने। अल्मोड़ा अखबार का रजिस्ट्रेशन नंबर क्या था? तो अल्मोड़ा अखबार का रजिस्ट्रेशन नंबर था 10, ठीक है। समकालीन अंग्रेजी पत्र कौन था इसके? तो अल्मोड़ा अखबार के समकालीन एक प्रसिद्ध अंग्रेजी पत्र था पायनियर, इसको भी आपने याद करना है। बद्रीदत्त पांडे किस वर्ष अल्मोड़ा अखबार के संपादक बने? 1913 में बने, ठीक है। अगर हम अल्मोड़ा अखबार के संपादकों का क्रम देखते हैं तो देखिए, सबसे पहले बने बुद्धि बल्लभ पंत, दूसरे संपादक थे इम्तियाज अली, तीसरे संपादक थे जीवानंद जोशी, चौथे थे सदानंद सनवाल, चौथे उसके बाद पांचवें थे विष्णुदत्त जोशी और छठे और अंतिम संपादक थे पतिदत्त पांडे। दोनों याद करने हैं, क्वेश्चन बन जाते हैं। अगला है, देहरादून से गढ़वाली अखबार का प्रकाशन कब शुरू हुआ था? एक और चीज, हमने ऊपर अल्मोड़ा अखबार की बात करी, 1913 में बद्रीदत्त पांडे उसके संपादक बनते हैं और 1918 में वो पत्र बंद हो जाता है। तो बंद भी आपको याद करना है, पूछा जा सकता है, ठीक है। जो गढ़वाली अखबार था इसके बारे में भी हमने ऊपर बात करी थी, 1905 में ये आया था। गढ़वाल यूनियन जो 1901 में बनी थी उसके द्वारा इसे निकाला गया था, ठीक है। इसके पहले संपादक जो थे वो गिरिजादत्त नैथानी थे और इसके पहले अंक में सत्यशरण रतूड़ी की एक प्रसिद्ध कविता उठो गढ़वाली को प्रकाशित किया गया था, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। जो ये गढ़वाली अखबार था इसके केवल तीन ही संपादक हुए, जिसमें पहले थे आपके गिरिजादत्त नैथानी, दूसरे संपादक थे तारादत्त गैरोला और तीसरे संपादक थे इसके जो विशंबर दत्त चंदोला हैं, ठीक है। तो तीनों का नाम आपने याद करना है। शुरुआत इसकी 1905 में होती है, उन्नीस सौ बावन तक ये चलता है, ठीक है। चलिए गढ़वाल पत्रकारिता का पितामह किसे बोला जाता है? देखिए, गढ़वाल पत्रकारिता का पितामह या उत्तराखंड में पत्रकारिता का पितामह अगर आपको पूछेगा तो आप बताएंगे विशंबर दत्त चंदोला। और गढ़वाल में पत्रकारिता का जनक आपसे पूछा जाएगा, ये तो पितामह है, अगर जनक पूछा जाएगा तब आप गिरिजादत्त नैथानी का नाम लेंगे। ठीक है, दोनों बातें याद करेंगे। गढ़वाल में प्रकाशित पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? गढ़वाल से कौन सा था पहला समाचार पत्र जो हिंदी में आता था? यह था आपका गढ़वाल समाचार। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, पूछा जा सकता है। यह जो समाचार पत्र था 1902 में इसकी शुरुआत होती है। इसके संपादक भी गिरिजादत्त नैथानी थे। ठीक है, जो गढ़वाली था उससे पहले यह आ चुका था, तो 1902 में आया था, लेकिन 1904 में यह पत्र बंद हो जाता है। ठीक है, लेकिन बाद में 1913 से इसे दोबारा निकाला जाता है और तब ये दुगड्डा से आता है। पहले लैंसडाउन से आता था, बाद में ये दुगड्डा से आना शुरू हो गया। इसे भी याद करना है, दो में हुआ था, चार में बंद हुआ, तेरह में दोबारा से शुरू हो गया। दोनों बार संपादक कौन थे? गिरिजादत्त नैथानी। ठीक है, गढ़वाली भाषा का पहला मासिक पत्र कौन सा था? अब गढ़वाली भाषा की बात करें तो इसका पहला मासिक पत्र जो था ये था आपका विशाल कीर्ति। विशाल कीर्ति की बात करें, विशाल कीर्ति आपका 1913 में शुरू हुआ, पौड़ी से आता था, सदानंद कुकरेती के द्वारा इसे निकाला गया। विशाल कीर्ति 13 से लेकर के 1917 तक आता था, इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, और फिर 1917 से आपका कौन सा समाचार पत्र आता है? पुरुषार्थ नामक समाचार पत्र शुरू कर दिया जाता है। और उसी पुरुषार्थ समाचार पत्र में एक लाइन छपी थी, खबर छपी थी अल्मोड़ा अखबार के बारे में कि एक फायर के तीन शिकार, कूली, मुर्गी और अल्मोड़ा अखबार। किसमें छपा था? पुरुषार्थ में छपा था। अल्मोड़ा से हस्तलिखित अखबार बाजार बंधु का प्रकाशन कब हुआ था? तो अल्मोड़ा से एक हस्तलिखित अखबार आता था जिसका नाम था बाजार बंधु, ये 1913 में आया। 1922 में लैंसडाउन से तरुण कुमाऊं का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? देखिए, तरुण कुमाऊं इसकी शुरुआत करी थी बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने, ये लैंसडाउन से आता था, 1922 में इसकी शुरुआत होती है। स्वाधीन प्रजा समाचार पत्र कहां से आता था? स्वाधीन प्रजा समाचार पत्र की अगर हम बात करते हैं, इसकी शुरुआत होती है अल्मोड़ा से। इसके जो संपादक थे उनका नाम था विक्टर मोहन जोशी। तो आपको संपादक का नाम याद करना है। और दूसरा, यह पत्र 1930 में आना शुरू हुआ। कहां से आता था, किसने निकाला और किस वर्ष निकाला, तीनों बातें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, कुमाऊं कुमुद समाचार पत्र पहले किस नाम से प्रकाशित होता था? देखिए, कुमाऊं कुमुद की अगर हम बात करते हैं, ये वाला समाचार पत्र का नाम पहले जिला समाचार होता था, इसे आपने याद करना है। 1922 में अल्मोड़ा से इसकी शुरुआत होती है, जिला समाचार इसका नाम था, लेकिन 1925 में इसका नाम बदलकर कुमाऊं कुमुद कर दिया जाता है। ठीक है, इसके जो संपादक थे पूर्णचंद उनका नाम था। ठीक है, गढ़देश समाचार पत्र कहां से प्रकाशित होता था? जो गढ़देश समाचार पत्र है यह आपके कोटद्वार से आता था, इसे आपने याद रखना है, ठीक है। 1928 में कोटद्वार से ये आने लगा। इसके संपादक कृपाराम मिश्र थे, उनका नाम भी बहुत बार आता है। अल्मोड़ा से समता नामक साप्ताहिक पत्र का संपादन किसने और कब शुरू किया था? तो समता नाम का एक समाचार पत्र ये अल्मोड़ा से आता था और इसकी शुरुआत हरिप्रसाद टमटा ने करी थी 1934 में। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, क्वेश्चन बन जाता है। गढ़वाल से हितैषी नामक पत्र का संपादन किसने किया था? तो एक और समाचार पत्र हितैषी, और इसका जो संपादन किया पीताम्बर दत्त पसबोला ने किया। 1935 से यह समाचार पत्र आता था, ठीक है। कोटद्वार से संदेश नामक पत्र कब निकाला गया था? तो संदेश नामक पत्र जो है ये भी कोटद्वार से आता था, कृपाराम मिश्र और इस बार उनके साथी थे हरिराम मिश्र, इन दोनों ने निकाला, 1938 में ये आया था, ठीक है। हल्द्वानी से जागृत जनता का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया? तो जागृत जनता समाचार पत्र ये हल्द्वानी से आता था, इसके संपादक थे पीताम्बर पांडे, ठीक है। 1939 में ये आने लगा था, ठीक है। चलिए उन्नीस सौ उनतालीस में लैंसडाउन से कर्मभूमि का प्रकाशन किसने किया था? तो उन्नीस सौ उनतालीस में लैंसडाउन से एक पत्र आता था कर्मभूमि, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी लोकेशन और वर्ष बहुत बार पेपर में आया है। इसकी शुरुआत होती है लैंसडाउन से, भैरव दत्त धूलिया और भक्त दर्शन इसके संपादक थे, ठीक है। उन्नीस सौ उनतालीस में अल्मोड़ा से शोभन सिंह जीना ने कौन सा साप्ताहिक पत्र निकाला था? तो उन्नीस सौ उनतालीस में अल्मोड़ा से एक और पत्र निकला पताका, जिसके संपादक थे शोभन सिंह जीना, ठीक है। किस पत्र को रियासती पत्र भी बोला जाता था? तो रियासती पत्र के नाम से युगवाणी को जाना जाता था, ठीक है। युगवाणी समाचार पत्र की अगर हम बात करें तो टिहरी राज्य जो प्रजामंडल था उसके बारे में ये लिखता था और उसी के कारण इसे रियासती पत्र बोला गया। इसकी शुरुआत होती है उन्नीस सौ सैंतालीस से, लेकिन ये पत्र टिहरी रियासत के बारे में लिखता था, टिहरी प्रजामंडल के बारे में लिखता था, लेकिन ये टिहरी से नहीं आता था, ये पत्र आपके देहरादून से आता था, ठीक है। युगवाणी कब शुरू हुआ? आपके उन्नीस सौ सैंतालीस से, और इसके संपादक कौन थे? इसके संपादक थे भगवती प्रसाद पांथरी और गोपेश्वर कोठियाल, ठीक है। 1948 में हिमाचल नामक साप्ताहिक पत्रिका को किसने शुरू किया था? देखिए 1948 में मसूरी से एक और पत्र निकला हिमाचल नाम का, और इस पत्र को सत्य प्रसाद रतूड़ी के द्वारा शुरू किया गया था, इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। रानीखेत से प्रजाबंधु पत्र का संपादन किसने किया था? तो प्रजाबंधु समाचार पत्र आपके अल्मोड़ा रानीखेत से आता था, इसके संपादक थे जयदत्त वेला और इसकी शुरुआत इन्होंने उन्नीस से करी थी। इसे भी याद करेंगे, ठीक है। राज्य का पहला प्रकाशित प्रथम दैनिक पत्र कौन सा था? तो देखिए राज्य का पहला दैनिक पत्र अगर हम बात करें तो वो था आपका पर्वतिया, ठीक है। इसे आपने याद करना है। उत्तराखंड का पहला दैनिक पत्र ये पर्वतिया था। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में होती है और इसके जो संपादक थे उनका नाम था विष्णु दत्त उनियाल, ठीक है। इसे भी आपने याद करना है, पेपर में बन सकता है। पृथक राज्य आंदोलन मॉडर्न हिस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके यहां से भी बन जाते हैं ब्रिटिश के बाद, ठीक है। चलिए देखिए पृथक राज्य आंदोलन की अगर हम बात करते हैं, इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? कहा जाता है सबसे पहले एक अलग क्षेत्र की मांग करी थी, जो यहां का पर्वतीय इलाका था, इसकी मांग सबसे पहले अठारह सौ सत्तानवे में करी गई थी, ठीक है। लेकिन जो गढ़वाल का क्षेत्र है और जो कुमाऊं का क्षेत्र है, उन दोनों को मिलाकर जो पहली बार मांग करी गई राज्य बनाने की, एक अलग राज्य बनाने की, वो मांग 1938 में करी गई थी। तो यहीं से हम इसको शुरू करेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन होता है श्रीनगर में 5 से 6 मई 1938 को इस अधिवेशन को यहां पर किया जाता है। इस अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू और विजय लक्ष्मी पंडित भी शामिल होते हैं और पहली बार गढ़वाल और कुमाऊं को मिलाकर एक अलग राज्य बनाने की जो मांग करी गई वो यहीं पर करी गई थी। इसे आपने याद करना है, ठीक है। बिल्कुल जो सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सबका हम क्विक रिवीजन करते हुए चलेंगे और सारे नोट्स बिल्कुल सीरियल वाइज हैं, तो आपको और अच्छे से इनको याद करने में और लिंक करके पढ़ने में भी आसानी होगी। इसके बाद आपको याद करना है गढ़देश सेवा संघ। गढ़देश सेवा संघ आपका 1938 में बनता है, दिल्ली में इसकी स्थापना होती है। देखिए दिल्ली के अंदर जो उत्तराखंड के प्रवासी लोग वहां पर रह रहे थे उन सबके द्वारा एक सम्मेलन का आयोजित किया जाता है वहीं पर, और उसी सम्मेलन में गढ़देश सेवा संघ की स्थापना होती है। कौन थे इसके संस्थापक? श्रीदेव सुमन इसके संस्थापक थे। दो क्वेश्चन याद करने हैं। गढ़देश सेवा संघ कहां बना? दिल्ली में। और कब बना? 1938 में। इसका भी जो गठन किया गया था इस सेवा संघ का, इसका गठन भी पृथक राज्य आंदोलन के लिए यानी कि पृथक राज्य की मांग के लिए किया गया था। इसी ही गढ़देश सेवा संघ का नाम बदलकर बाद में यानी कि अगले ही साल 1939 में इसका नाम बदलकर हिमालय सेवा संघ कर दिया जाता है। दोनों क्वेश्चन पेपर में पूछे जा चुके हैं, कब हुआ स्थापना, कहां हुआ और इसका नाम क्या बदला गया। हो सकता है अगली बार पूछ ले कब बदला गया नाम, तो 1939 भी आपने याद करना है, ठीक है।
उत्तरांचल के पर्वतीय भूभाग को विशेष वर्ग में रखने की मांग किसने करी थी? जो उत्तराखंड का यानी कि जो उत्तरांचल का जो पर्वतीय भूभाग है, पूरा इलाका ही ये पर्वतीय है, इसे एक अलग विशेष वर्ग में रखने की जो मांग करी थी ये बद्रीदत्त पांडे ने करी थी और 1946 में हल्द्वानी में उन्होंने इस मांग को किया था। यहां पर जो उस समय यहां के मुख्यमंत्री थे जीबी पंत, वो भी शामिल थे, उन्होंने इस मांग को अस्वीकार कर दिया था। इसको याद करना है, 1946 में बद्रीदत्त पांडे ने कहां पर यह मांग करी थी? हल्द्वानी में करी थी, इसे आपको याद करना है, ठीक है। इसके बाद संविधान सभा के सामने अलग राज्य की मांग ये किसने करी? ये करी थी हरगोविंद पंत ने 1947 में, ठीक है। और धर आयोग जब बनाया गया, इसके सामने दोबारा से मांग करी बद्रीदत्त पांडे ने 1948 में। ये सारे जो घटनाक्रम है इनको आपको याद करना है, ठीक है, किसने कब मांग करी थी, ठीक है। पर्वतीय विकास जन समिति, इसका गठन कब किया गया? तो पर्वतीय विकास जन समिति इसका गठन 1950 में किया गया था। और इस समिति का मेन उद्देश्य क्या था? ये जो पर्वतीय विकास जन समिति बनी थी, इसका उद्देश्य था हिमाचल और उत्तरांचल को मिलाकर एक बड़ा हिमालयी राज्य गठन करने का इसका विजन था। तो इसी के लिए इस समिति का गठन किया गया था। इसको इससे रिलेटेड अपने सिफारिशें सरकार को देनी थी। तो इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। एक और चीज आपने यहां पर याद करना है, इस समिति जो ये बनी थी पृथक राज्य पर बनने वाली ये पहली समिति थी। हालांकि इसके उद्देश्यों में केवल उत्तराखंड नहीं था, इसके उद्देश्य में शामिल था कि हिमाचल और उत्तरांचल दोनों को मिलाकर एक अलग हिमालयी राज्य बनाया जाए। तो इसको आपने याद करना है। केवल आपसे वर्ष पूछा जाता है कब बनी थी, 1950 में, ठीक है। मानवेंद्र शाह के द्वारा आंदोलनों की शुरुआत कब करी गई? मानवेंद्र शाह जो टिहरी के अंतिम नरेश थे, इनके द्वारा अलग राज्य की मांग इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन से शुरू करी। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तावन में जो योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे उस समय टी टी कृष्णाचारी, उनके साथ इन्होंने मुलाकात करी थी और उनके सामने यह मांग करी थी कि एक अलग राज्य होना चाहिए। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। सरकारी गजट में पहली बार उत्तराखंड शब्द का प्रयोग कब किया गया था? देखिए, अगर हम उत्तराखंड शब्द की बात करते हैं, इस शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले अगर किसी व्यक्ति ने प्रयोग किया जो माना जाता है गंगादत्त पांडे को माना जाता है, ठीक है। गंगादत्त पांडे ने 1948 के करीब इस शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल किया, ठीक है। लेकिन सरकारी गजट की अगर हम बात करते हैं तो सरकारी गजट में उत्तराखंड शब्द का इस्तेमाल पहली बार 1960 में किया गया था, जब तीन बड़े जिलों का गठन किया गया, चमोली, पिथौरागढ़ और उत्तरकाशी, तब इस शब्द का इस्तेमाल किया गया था। तो इसको आपने याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ठीक है।
पर्वतीय राज्य परिषद का गठन कब किया गया? तो पर्वतीय राज्य परिषद की बात करते हैं, इसका गठन होता है 24-25 जून 1967 को रामनगर में इसका गठन किया जाता है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट समितियां हैं, परिषद हैं और इनके जुड़े हुए व्यक्ति और इनके कुछ महत्वपूर्ण काम, यही आपका पूरा राज्य आंदोलन है जिसको आपको याद करना है, ठीक है। और बिल्कुल to the point serial wise आपको याद करना है। जैसे यहां पर नोट्स हैं। पर्वतीय राज्य परिषद की बात करते हैं तो ये आपके 1967 में बनती है। इसका गठन रामनगर में होता है। इसका अध्यक्ष दया कृष्ण पांडे को बनाया जाता है। इसके उपाध्यक्ष गोविंद सिंह मेहरा होते हैं। इसके महासचिव नारायण दत्त सुंदरियाल होते हैं, ठीक है। इनको लेकर के एक इंपॉर्टेंट किताब है, उसको भी हम आगे देखेंगे। पुनर्गठन की बात करें तो जो ये पर्वतीय राज्य परिषद है, गठन होता है सड़सठ में, पुनर्गठन होता है 1973 में, और 1973 में इसमें दो व्यक्तियों को और शामिल किया जाता है, प्रताप सिंह नेगी और नरेंद्र सिंह बिष्ट इसमें शामिल होते हैं, और इसका एक नया नाम दिया जाता है पृथक पर्वतीय राज्य परिषद। तो इसको आपने याद करना है, ठीक है। गठन सड़सठ में, पुनर्गठन आपका तिहत्तर में, ठीक है। चलिए, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, इसके अलावा महासचिव, ये सारे नाम आपको पता होने चाहिए। दिल्ली में प्रदर्शन का नेतृत्व किसने किया था? तो पृथक राज्य आंदोलन को लेकर के दिल्ली में प्रदर्शन का नेतृत्व किया ऋषि बल्लभ सुंदरियाल ने 1968 में। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। किसने किया था दिल्ली में प्रदर्शन? ऋषि बल्लभ सुंदरियाल, 1968। पर्वतीय विकास परिषद, अब हमने ऊपर देखी थी पर्वतीय राज्य परिषद, अब हम देखेंगे पर्वतीय विकास परिषद, और इसको लेकर के दो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके निकलेंगे जो इसी पॉइंट के साथ यहां पर क्लियर हो जाएंगे। देखिए, पर्वतीय विकास परिषद की बात करते हैं तो ये आपके 1969 में बनी थी, ठीक है। किस वर्ष में बनी? 1969। इसका गठन राज्य सरकार के द्वारा किया गया, ठीक है। इसकी बनने की जो घोषणा हुई थी ये 1967 में हुई थी, ठीक है। 1967 में यूपी सरकार ने बोला कि हम एक पर्वतीय विकास परिषद का गठन करेंगे, लेकिन हुआ नहीं। 1968 में यूपी सरकार के द्वारा पर्वतीय विकास मंत्रालय का गठन किया जाता है। इसको याद करेंगे, मंत्रालय कब बनता है? 1968 में, और अगले साल 1969 में पर्वतीय विकास परिषद का गठन किया जाता है। तो तीनों बातें याद करनी है, घोषणा सड़सठ में, मंत्रालय अड़सठ में, परिषद उनहत्तर में, ठीक है। इसी के साथ एक और चीज याद करना, पर्वतीय विकास निगम, क्योंकि ये पर्वतीय विकास परिषद है तो इसी के साथ याद कर लीजिए पर्वतीय विकास निगम। ये कब बना? ये बना 1971 में, और यही विकास निगम आगे जाके दो भागों में टूटता है, एक से निकलता है कुमाऊं मंडल विकास निगम और एक निकलता है गढ़वाल मंडल विकास निगम। ये दोनों के दोनों किससे बने थे? इसी निगम से बने थे जो 1971 में बना था, ठीक है। इसी का विभाजन होता है 1976 में।
हम जानते हैं जो दोनों निगम हैं, गढ़वाल मंडल विकास निगम, कुमाऊं मंडल विकास निगम, पेपर में पूछा गया है। तो 1976 में इसका विभाजन होता है इस निगम का और ये दोनों बनते हैं। 30 मार्च को आपका कुमाऊं मंडल विकास निगम, 31 मार्च को गढ़वाल मंडल विकास निगम। डेट उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, 1976 आपने याद करना है, इसी से टूट कर बनते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद करना है, ठीक है। अगला है कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा। पिछले पेपर में आपको इसको लेकर के क्वेश्चन बना था, कुमाऊं संकल्प की घोषणा कब करी गई और किसके द्वारा करी गई। तो जो कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा है इसका गठन होता है 3 अक्टूबर 1970 को, ठीक है। कौन इसका गठन करते हैं, इसकी स्थापना करते हैं पीसी जोशी। पूरा नाम था पूर्ण चंद्र जोशी, ठीक है। ये सीपीएम के नेता थे, ठीक है, कम्युनिस्ट थे और इनके द्वारा कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया जाता है और इन्हीं के द्वारा 1970 में ही कुमाऊं संकल्प की घोषणा भी की जाती है। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। ये डेट सहित पूछा जाता है, इसको याद धरना है, ठीक है। चलिए अगला है उत्तरांचल परिषद। उत्तरांचल परिषद की बात करते हैं, इसकी स्थापना 1972 में होती है। नैनीताल में उत्तरांचल परिषद का गठन किया जाता है, ठीक है। इसी परिषद के द्वारा 1973 में दिल्ली चलो का नारा दिया जाता है। तो दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? उत्तरांचल परिषद ने दिया था राज्य आंदोलन के दौरान, ठीक है। दिल्ली में वोट क्लब पर यह धरना देते हैं। बद्रीनाथ से लेकर के वोट क्लब दिल्ली तक ये रैली निकालते हैं, यहां से पूरी पदयात्रा करते हैं। किसके नेतृत्व में? प्रताप सिंह नेगी के नेतृत्व में, ठीक है। तो पूरी पदयात्रा होती है, इसके नेतृत्वकर्ता प्रताप सिंह नेगी होते हैं और दिल्ली में वोट क्लब पर ये धरना देते हैं। तो उत्तरांचल परिषद को लेकर के ये सारे घटनाएं आपको याद करनी है। अगला है उत्तराखंड युवा परिषद। उत्तराखंड युवा परिषद या उत्तराखंड युवा मोर्चा, दोनों नाम आपको देखने को मिलते हैं, ज्यादातर युवा परिषद देखने को मिलता है। उत्तराखंड युवा परिषद 1976 में बनती है और इसके द्वारा जो महत्वपूर्ण कार्य किया जाता है 1978 में ये संसद का घेराव करते हैं। तो इसको याद करना है, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आपसे आया है कि संसद का घेराव किसके द्वारा किया गया, कब किया गया और जिसने किया वो कब बना। तो किसने किया? युवा परिषद ने। कब बनी? 76 में। कब किया घेराव? 78 में, ठीक है। उत्तरांचल राज्य परिषद, उत्तरांचल राज्य परिषद ये कब बनी? ये बनी 1979 में। और इसका गठन किसने किया? त्रिपेंद्र सिंह नेगी ने किया, जो कि जनता सरकार के एक सांसद थे। इनके द्वारा अलग राज्य के लिए उत्तरांचल राज्य परिषद का गठन किया गया 1979 में, ठीक है। अब आएगा सबसे महत्वपूर्ण, जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके इस टॉपिक से बनते हैं, एक सम्मेलन है पर्वतीय जन विकास सम्मेलन। सीधा क्वेश्चन बनेगा, पर्वतीय जन विकास सम्मेलन 1979 में कहां आयोजित किया गया? क्यों इंपॉर्टेंट है अभी आप देखेंगे। इसका आयोजन मसूरी में होता है। 24-25 जुलाई 1979 को मसूरी में एक सम्मेलन होता है जिसे हम कहते हैं पर्वतीय जन विकास सम्मेलन, और इसी सम्मेलन में उत्तराखंड क्रांति दल का गठन किया जाता है। तो यूकेडी की स्थापना, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत बार आया है यूकेडी को लेकर के। इसकी स्थापना 1979 में होती है, मसूरी में इसकी स्थापना होती है, डेट सहित याद करना है और किस सम्मेलन में होती है यह भी आपको पता होना चाहिए। उत्तराखंड क्रांति दल के पहले अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? तो पहला अध्यक्ष देवीदत्त पंत को बनाया जाता है। और इनको लेकर के पिछले साल एक क्वेश्चन आया था कि कौन से जो अध्यक्ष हैं, राजनेता हैं जो प्रकाश मिति यानी कि भौतिकी विज्ञान से भी संबंधित हैं, तो वो भी देवीदत्त पंत हैं, ठीक है, इनका नाम आपने याद करना है। कुमाऊं विश्वविद्यालय के कुलपति थे और उत्तराखंड क्रांति दल के पहले अध्यक्ष बने थे। यूकेडी का लक्ष्य क्या था? यूकेडी का जो गठन किया गया वो आठ जिलों को मिलाकर अलग राज्य बनाने के उद्देश्य से इसका गठन किया गया। यूकेडी के पहले विधायक कौन थे? तो उत्तराखंड क्रांति दल 79 में ही बनता है, ठीक है, और इसके पहले विधायक 1980 में रानीखेत से चुने जाते हैं जिनका नाम था जसवंत सिंह बिष्ट। इनका नाम भी याद करना है, आगे जाके यह हमको और क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। अगला है ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन की साइकिल यात्रा। जो ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन था, इन्होंने भी अलग राज्य के लिए यहां पर एक यात्रा निकाली। 1984 में इन्होंने साइकिल यात्रा निकाली जो कि लगभग 900 किलोमीटर की यात्रा थी। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। उत्तराखंड क्रांति दल का विभाजन कब हुआ था? तो यूकेडी की स्थापना 79 में होती है, ठीक है। इसका जो विभाजन होता है ये 87 में हो जाता है, यानी कि जैसे हम पढ़ते हैं ना हिस्ट्री में कांग्रेस का विभाजन हो गया, उसी प्रकार यहां पर यूकेडी का विभाजन होता है उन्नीस सौ सत्तासी में होता है और इसके अध्यक्ष काशी सिंह एरी बन जाते हैं। क्वेश्चन बन सकता है यूकेडी का विभाजन कब हुआ और विभाजन के बाद अध्यक्ष किसे बनाया गया, तो काशी सिंह एरी यहां पर अध्यक्ष बने। इसी वर्ष यानी 87 में ही पहली बार हरिद्वार को उत्तराखंड में शामिल करने की मांग भी करी गई, ठीक है। हरिद्वार को पहली बार उत्तराखंड में शामिल करने की मांग कब करी गई? तो 1987 में ही करी गई थी, ठीक है, इसको भी याद करेंगे। त्रिवेंद्र पंवार का संसद में पत्र बम इन्होंने कब फेंका? यानी कि इन्होंने संसद में पर्चे फेंके थे और ये फेंके थे 23 अप्रैल 1987 को। उन्नीस सौ सत्तासी की तीन महत्वपूर्ण घटनाएं आपने याद करनी है। पहला, यूकेडी का विभाजन, काशी सिंह एरी अध्यक्ष। दूसरा, हरिद्वार को उत्तराखंड में शामिल करने की मांग, पहली बार राष्ट्रपति को ज्ञापन भी सौंपा गया। और तीसरा, संसद में पर्चे फेंके गए त्रिवेंद्र पंवार के द्वारा। ये तीनों घटनाएं आपने याद करनी है, ठीक है।
भाजपा का अल्मोड़ा सम्मेलन, बीजेपी का एक सम्मेलन होता है अल्मोड़ा में, उन्नीस सौ सत्तासी में ही होता है। चौथी महत्वपूर्ण घटना सत्तासी की। इस सम्मेलन की अध्यक्षता बीजेपी के बड़े नेता लालकृष्ण आडवाणी करते हैं और इसी सम्मेलन में बीजेपी ने पर्वतीय क्षेत्र को अलग राज्य दर्जा देने की बात को मान लिया था। तो क्वेश्चन बनेगा, भाजपा ने इस मांग को कब माना? उन्नीस सौ सत्तासी के सम्मेलन में माना, जो कि अल्मोड़ा में हुआ, जिसकी अध्यक्षता एल के आडवाणी ने करी थी। ठीक है, लेकिन यहां पर क्या माना गया? यह माना गया कि राज्य तो बनेगा लेकिन नाम उत्तराखंड नहीं उत्तरांचल किया जाएगा। तो इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, उत्तरांचल उत्थान परिषद कब बनी? तो उत्तरांचल उत्थान परिषद ये बनी 1988 में, शोभन सिंह जीना के द्वारा इसका गठन किया गया था। ठीक है, उत्तरांचल उत्थान परिषद, इसका गठन भी अल्मोड़ा में होता है, शोभन सिंह जीना इसके प्रमुख बनाए जाते हैं। उत्तरांचल संयुक्त संघर्ष समिति, इसका गठन कब होता है? तो उत्तरांचल संयुक्त संघर्ष समिति की बात करते हैं तो ये होता है उन्नीस सौ उन्नबे में, दिल्ली में इसका गठन होता है और इसके प्रमुख द्वारिका प्रसाद उनियाल बनाए जाते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट संगठन जो बाद में बने ये ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाते हैं। ठीक है, उत्थान परिषद शोभन सिंह जीना, संयुक्त संघर्ष समिति उत्तरांचल की तो उन्नीस सौ उन्नबे द्वारिका प्रसाद उनियाल इसके प्रमुख होते हैं। यूपी विधानसभा में पृथक राज्य का पहला प्रस्ताव किसने रखा था? तो यहां पर ऐसा होगा ये पृथक, ठीक है, तो यूपी विधानसभा के अंदर अलग राज्य का जो पहला प्रस्ताव रखा गया ये 1990 में रखा गया और किसके द्वारा रखा गया? वही जसवंत सिंह बिष्ट, जो कि यूकेडी के पहले विधायक थे, रानीखेत से ये विधायक चुने गए थे। ठीक है, भाजपा के घोषणा पत्र में पृथक राज्य को शामिल किया गया 1991 में। क्वेश्चन बनता है, पहला राजनीतिक दल जिसने अपने घोषणा पत्र में पृथक राज्य को मांग को शामिल किया था, तो बीजेपी ने किया था, उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में किया था। इसको आपने याद करना है। बाद में सरकार बनती है बीजेपी की और यहां से वो प्रस्ताव को पारित करके केंद्र के पास भेज देते हैं, लेकिन वहां से कोई भी जवाब नहीं आता है। तो सबसे पहले शामिल किसने किया? बीजेपी ने किया था। ठीक है, यूकेडी का पहला ब्लूप्रिंट कब जारी किया गया? इसको लेकर भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। उत्तराखंड क्रांति दल ने अपना पहला ब्लूप्रिंट उन्नीस सौ बयानवे में जारी किया। इसमें इन्होंने गैरसैंण को राजधानी बनाने की बात कही और उसका नाम चंद्रनगर इन्होंने रखा। क्वेश्चन बन सकता है कि उन्नीस सौ बयानवे के यूकेडी के ब्लूप्रिंट में उत्तराखंड की प्रस्तावित राजधानी का नाम क्या रखा गया था? तो गैरसैंण नहीं बताएंगे, गैरसैंण बननी थी राजधानी, लेकिन उसका नाम क्या होगा? उसका नाम चंद्रनगर रखा गया था। ठीक है, संयुक्त उत्तराखंड राज्य मोर्चा कब गठित किया गया? तो संयुक्त उत्तराखंड राज्य मोर्चा, इसकी स्थापना अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में होती है। बहादुर राम टमटा के द्वारा इसे स्थापित किया जाता है। ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे का वर्ष काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ चौरानवे में ही एक और फ्रंट बनता है, उत्तराखंड पीपल्स फ्रंट। ये कब बना? तो ये भी आपका उन्नीस सौ चौरानवे में बना। ठीक है, जो सारे महत्वपूर्ण घटनाक्रम होते हैं वो सब आपके उन्नीस सौ चौरानवे में ही होते हैं। अभी हम सारे घटनाक्रम को देखेंगे। रमाशंकर कौशिक समिति, इसका गठन कब किया गया था? देखिए, रमाशंकर कौशिक समिति को लेकर के आपसे दो तीन साल पूछे जाते हैं। जैसे गठन कब हुआ, कहीं पर उन्नीस सौ तिरानवे है, कहीं पर उन्नीस सौ चौरानवे है। मैक्सिमम जो आपको देखने को मिलता है इस समिति का गठन जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे में देखने को मिलता है। तो पहला रेफरेंस आप जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को देंगे और मई जून के महीने में ये अपनी रिपोर्ट भी सबमिट कर देते हैं। ठीक है, तो रमाशंकर कौशिक, पहला क्वेश्चन तो यही आपका बन गया था एक बार पेपर में कि मुलायम सिंह यादव के द्वारा जो कौशिक समिति बनाई गई थी, पृथक राज्य के लिए इन्होंने बनाई थी कि अपनी सिफारिश इसने देनी थी, इस समिति का पूरा नाम क्या था? तो ये जो कौशिक समिति है इसका पूरा नाम था रमाशंकर कौशिक, इनको आपने याद करना है। ठीक है, समिति का गठन किसने किया? मुलायम सिंह यादव ने किया, जो उस समय यूपी के सीएम थे। इस समिति ने अपनी रिपोर्ट मई उन्नीस सौ चौरानवे में दी। अपनी सिफारिशों में इस समिति ने बोला कि गैरसैंण राजधानी होनी चाहिए, अलग राज्य बनना चाहिए, उसकी राजधानी गैरसैंण होनी चाहिए और मंडल की संख्या तीन मंडल यहां पर होने चाहिए। क्वेश्चन बनता है, किस समिति ने राज्य में जो प्रस्तावित राज्य था तीन मंडल की सिफारिश करी थी? तो किसने करी थी? रमाशंकर कौशिक समिति ने, और इसने गैरसैंण की भी सिफारिश करी थी। आगे जब हम देखेंगे, जब दीक्षित आयोग बनता है, दीक्षित आयोग गैरसैंण को मना कर देता है और देहरादून और काशीपुर की सिफारिश करता है, लेकिन रमाशंकर कौशिक समिति ने गैरसैंण की सिफारिश करी, तीन मंडल की सिफारिश करी, जिसमें से दो मंडल तो ऑलरेडी हमारे पास थे, गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल। तीसरा इन्होंने बोला तराई मंडल भी होना चाहिए, इसको आपने याद करना है। बाद में इसी समिति ने जो सिफारिशें करी थी उनके ऊपर और अच्छे से सुझाव देने के लिए, उनकी समीक्षा के लिए एक और समिति बनाई गई, विनोद बड़थ्वाल समिति। तो इसका काम भी सेम वही था रमाशंकर कौशिक समिति जैसा, इसका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन बनता है, यूपी सरकार ने नई आरक्षण व्यवस्था कब लागू करी थी? देखिए, यूपी सरकार के द्वारा नई आरक्षण व्यवस्था को लागू किया गया जून उन्नीस सौ चौरानवे में। जून 1994 में यूपी सरकार ने नई आरक्षण व्यवस्था वो लेकर आए, जिसके तहत सरकारी नौकरी और शिक्षण संस्थानों में 50% सीटें उन्होंने ओबीसी के लिए रिजर्व्ड कर दी।
इसको लेकर के जो उत्तराखंड का पर्वतीय इलाका था, यहाँ पर काफी ज्यादा इसका विरोध देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पर ओबीसी की जो संख्या थी वो काफी कम थी, 2 से 3% उनकी संख्या थी और जो यानी कि बहुत कम मात्रा में थे, और उनके लिए आपने 50% सीटें फ्री कर दी यहाँ पर, यानी कि उनको रिजर्व कर दिया। तो इसको लेकर पर्वतीय इलाके में यानी कि जो आज का उत्तराखंड है यहाँ पर भारी विरोध देखने को मिला और यही महत्वपूर्ण कारण हुआ उन्नीस सौ चौरानवे का जो वर्ष था वो महत्वपूर्ण घटनाक्रमों से भर गया। ठीक है, तो नई आरक्षण व्यवस्था कब लाई गई? जून उन्नीस सौ चौरानवे में, जिसमें 50% सीटें ओबीसी के लिए रिजर्व्ड कर दी गई। इसी आरक्षण व्यवस्था के विरुद्ध इंद्रमणि बड़ोनी अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे से अनशन पर बैठ गए। इसके बाद काशी सिंह एरी वो भी अनशन पर बैठ गए 15 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे से। ठीक है, ये दोनों बातें आपने याद करनी है। इसी आरक्षण के विरोध में पौड़ी के अंदर क्या हुआ, कुछ अनशनकारी थे यहाँ पर, उनके ऊपर पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज कर दिया गया, जिसमें एक व्यक्ति जीत बहादुर गुरुंग का निधन हो गया, वे यहाँ पे शहीद हो गए। तो ये जानी जाती है पौड़ी क्रांति के नाम से। क्वेश्चन बनेगा पौड़ी क्रांति कब हुई, आप बताएंगे 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे, क्योंकि यहाँ पे जो अनशनकारी कर रहे थे, जो अनशन थे यहाँ पर कर रहे, उनके ऊपर लाठीचार्ज हुआ, एक व्यक्ति जीत बहादुर गुरुंग यहाँ पर शहीद हो गए। जो ये अनशन चल रहा था ये आरक्षण के विरोध में चल रहा था, लेकिन अब यहां पर क्योंकि एक व्यक्ति शहीद हो गए थे, पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज किया गया, आक्रोश धीरे-धीरे बढ़ता गया और इसी घटना के बाद जो ये आरक्षण का विरोध ज्यादा किया जा रहा था, आरक्षण के हट करके अब ये पृथक राज्य को लेकर के आगे निकल पड़े थे। तो ये घटना उसी के लिए महत्वपूर्ण साबित हुई कि जो मांग अभी जो मेन मांग थी, राज्य आंदोलन तो चल ही रहा था लेकिन वो अपना अपनी गति से चल रहा था, उसको जो तीव्र गति प्रदान करी गई वो था वह आरक्षण व्यवस्था और उसके बाद ये वाली घटना जिसे हम पौड़ी क्रांति कहते हैं। तो इसमें शहीद कौन हुए, नाम आपसे पूछे जाते हैं, नाम आपने याद करना है। ठीक है, घटना की तिथि भी याद करेंगे। अगला हुआ खटीमा गोलीकांड। अब अगस्त में ही एक घटना हुई थी, 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा में लोगों के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा था, शांतिपूर्ण जुलूस वहां पर निकाला जा रहा था और वहां पर भी गोलीबारी हो जाती है जिसमें कई सारे लोग शहीद हो जाते हैं, जिसमें आपके प्रताप सिंह थे, सलीम अहमद थे, भगवान सिंह, धर्मानंद भट्ट, गोपीचंद, परमजीत सिंह, रामपाल सिंह और भुवन सिंह। तो ये लोग यहाँ पे शहीद हो जाते हैं और इस घटना को काला दिवस के रूप में माना जाता है। इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, खटीमा गोली कांड कब हुआ? 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे और इसे ही काला दिवस बोला जाता है। ठीक है, इसमें कौन-कौन शहीद हुए सभी के नाम यहां पर लिखे हैं, आगे जाकर हम सारे एक साथ देखेंगे, लेकिन आपको इनको यहीं से भी याद करते हुए चलें। ठीक है, कई बार क्वेश्चन बन जाता है।
इसके बाद अगले ही दिन होता है मसूरी कांड। हुआ ये कि खटीमा गोलीकांड के में जो शहीद हुए थे उनको श्रद्धांजलि के लिए और अपना प्रदर्शन दिखाने के लिए शांतिपूर्ण जुलूस फिर से निकला। ये मसूरी में निकला, लेकिन फिर से यहां पर पुलिस के द्वारा जो किया गया, इन पर बल का इस्तेमाल किया गया। ठीक है, खटीमा गोलीकांड के विरोध में यहां पर प्रदर्शन हो रहे थे और फिर से यहां पर पुलिस और प्रदर्शनकारियों में झड़प हो जाती है। इस घटना को मसूरी कांड के नाम से जाना जाता है। मसूरी कांड 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ, यानी खटीमा गोलीकांड के अगले दिन। इसमें जो पुलिस उपधीक्षक थे, जो डीएसपी थे वहां के, उमाकांत त्रिपाठी, ये भी शहीद हो जाते हैं। और इनके साथ-साथ प्रदर्शनकारियों में बेलमती चौहान, हंसा धनई, राय सिंह भंगारी, धनपत सिंह, मदन मोहन मामगई, बलवीर सिंह होगा यहां पर, बलवीर सिंह नेगी, जेठू सिंह और उमाशंकर हमने जैसा देखा, तो ये लोग यहां पे शहीद हो जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो इनमें नाम आपसे पूछे जाते हैं, सारे नाम इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन जो दो महिलाएं यहां पर शहीद हुई थी इनके नाम आपसे ज्यादा पूछे जाते हैं। ये किस घटना में शहीद हुए? मसूरी कांड में शहीद हुए। ठीक है, अगला है बाटा घाटा कांड। देखिए जो मसूरी कांड हुआ, अब उनके लोगों को श्रद्धांजलि देने के लिए जो उसमें शहीद हुए थे, यहां पर फिर से एक जुलूस निकला, शांतिपूर्ण जुलूस, लेकिन पुलिस के द्वारा यहां पर लाठीचार्ज किया गया, जिसमें भी कुछ लोग फिर से यहां पर शहीद हो गए थे। तो बाटा घाटा कांड ये हुआ मसूरी में 15 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को यह घटना घटी थी। ठीक है, इसको आपने याद करना है। उत्तराखंड छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन कब किया गया? सबसे इंपॉर्टेंट समिति है, इसको भी याद करना। उत्तराखंड छात्र युवा संघर्ष समिति ये बनती है आपकी 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। ठीक है, इसमें सारे छात्र शामिल थे और इन्होंने डिसाइड किया था, क्योंकि सितंबर में बन रही है, इन्होंने डिसाइड किया था कि हम 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के दिन दिल्ली में प्रदर्शन करेंगे और 1 अक्टूबर को ये निकल जाते हैं। लेकिन 1 और 2 अक्टूबर की जो रात में होता है, इनको रामपुर तिराहा पर रोक लिया जाता है और फिर जो यहाँ पर घटना घटती है उसे ही हम रामपुर तिराहा कांड या मुजफ्फरनगर कांड के नाम से जानते हैं। तो इसको आपने याद करना है, कौन सी समिति के छात्र इसमें शामिल थे? उत्तराखंड छात्र युवा संघर्ष समिति। गठन होता है सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में, 2 अक्टूबर को दिल्ली जाते हुए मुजफ्फरनगर कांड होता है, रामपुर तिराहा कांड होता है, पुलिस की बर्बरता यहां पर देखने को मिलती है। ठीक है, महिलाओं के साथ यहां पर अभद्रता भी की जाती है और इसी घटना को क्रूर शासक की क्रूर साजिश बोला जाता है। काला दिवस बोलेगा तो खटीमा गोली कांड, क्रूर शासक की क्रूर साजिश बोलेगा तो आप बताएंगे रामपुर तिराहा कांड या जिसे मुजफ्फरनगर कांड भी कहते हैं।
इस घटना में सूर्य प्रकाश थपलियाल, राजेश लखेड़ा, रविंद्र सिंह रावत, सत्येंद्र चौहान, गिरीश भद्री, अशोक कुमार केशव और राजेश नेगी, ये सभी लोग यहाँ पर शहीद हो जाते हैं। तो इसको भी आपने याद करना है। मुजफ्फरनगर कांड को लेकर के जो चंडी प्रसाद भट्ट थे, उन्होंने भी अपना एक स्टेटमेंट दिया था। पूछा जा सकता है ये स्टेटमेंट किसने दिया था? तो मुजफ्फरनगर कांड को देश के सभ्य समाज पर एक कलंक बताया था किसने? चंडी प्रसाद भट्ट ने। ठीक है, इसको भी याद करेंगे। ये सारी घटनाएँ आपको याद करनी है, पेपर में डेट सहित पूछी जाती हैं। मिलाने के लिए आता है कि बताओ खटीमा कांड कब हुआ, रामपुर तिराहा कांड कब हुआ, बाटाघाटा कांड कब हुआ, ये सारे आपको याद करने। ठीक है, मसूरी कांड कब हुआ, श्रीयंत्र टापू कांड कब हुआ, ये सारी चीजें याद होनी चाहिए। संविधान बचाओ यात्रा। अब देखिए जब इतनी सारी घटनाएँ घट गई आपके सितंबर और अक्टूबर के महीने में, तो अगले साल यानी कि 25 जनवरी उन्नीस को, क्योंकि हम जानते हैं 26 जनवरी को क्या होता है, गणतंत्र दिवस, 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाया जाता है, इसको भी याद करना है। 25 जनवरी को यानी गणतंत्र दिवस से एक दिन पहले एक यात्रा निकाली जाती है उत्तरांचल आंदोलन समिति के द्वारा, जिसका नाम था संविधान बचाओ यात्रा। कब निकाली गई? 25 जनवरी उन्नीस को। ठीक है, अगला महत्वपूर्ण जो घटना होती है यहां पर घटित, ये थी श्रीयंत्र टापू कांड। श्रीयंत्र टापू कांड जो आपका श्रीनगर में हुआ, 10 नवंबर उन्नीस को यहां पर प्रदर्शन कर यहां पर कर रहे थे और फिर से पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज किया जाता है, जिसमें रशोधर, यशोधर बेंजवाल और राजेश रावत शहीद हो जाते हैं। यहां पर इन दोनों का नाम भी आपसे पूछा जाता है घटना के साथ कि यशोधर बेंजवाल, राजेश रावत किस घटना में शहीद हुए, श्रीयंत्र टापू कांड में। और कब हुआ था यह घटना? 10 नवंबर उन्नीस को हुआ था। यहां पर ध्यान रखना, चौरानवे मत करना, ये पिचानवे में हुआ था। ठीक है, चलिए नए राज्य निर्माण की घोषणा। अब जब इतने सारे कांड यहां पर हो गए, इतने सारे लोग यहां पर शहीद हो गए, तो सरकार पर भी और दबाव बना और अगले साल यानी 1996 में, क्योंकि श्रीयंत्र टापू कांड होता है नवंबर 95 में, अगले साल 15 अगस्त के दिन लाल किले की प्राचीर से जो उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे एच डी देवगौड़ा, ये घोषणा करते हैं नए राज्य के निर्माण की। क्वेश्चन बनता है, नए राज्य निर्माण की घोषणा कब की गई? आप बताएँगे 15 अगस्त 1996। किसके द्वारा करी गई? तत्कालीन प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने करी। उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? देखिए राष्ट्रपति कब, जब घोषणा करी गई है राज्य की, अभी राज्य बना नहीं है, घोषणा के समय शंकर दयाल शर्मा थे। और इसीलिए मैंने साथ में यहां पर वर्ष भी इनका लिखा है, कार्यकाल उन्नीस से लेकर के उन्नीस सौ सत्तानवे तक। तो बयानवे से लेकर सत्तानवे तक यानी जो उन्नीस सौ चौरानवे जो सारे महत्वपूर्ण घटनाएं घटी उस दौरान भारत के राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा थे। इनका नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। यूपी का सीएम भी पूछा जाता, लेकिन उस समय जब घोषणा करी गई यूपी में कोई सीएम नहीं था। यूपी में 1995 से लेकर 1997 तक राष्ट्रपति शासन यहां पर लागू था, तो उस समय जब घोषणा करी गई कोई सीएम नहीं था। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। अब पृथक राज्य की घोषणा हो चुकी है। विधेयक आता है उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक 2000। कब आया आप बताएंगे, नाम में ही है 2000। इस विधेयक को लोकसभा में पेश कब किया गया? लोकसभा में पेश हुआ 27 जुलाई 2000 को। लोकसभा से पारित हो गया 1 अगस्त 2000 को। राज्यसभा से पारित हो गया 10 अगस्त 2000 को। राष्ट्रपति के आर नारायण ने हस्ताक्षर कर दिए 28 अगस्त 2000 को। ये चार इंपॉर्टेंट डेट्स आपको याद करनी है। बिल पेश कब हुआ, दोनों सदनों से कब पारित हुआ, राष्ट्रपति ने कब हस्ताक्षर करे, और अब राष्ट्रपति कौन है? अब राष्ट्रपति के आर नारायण है, ठीक है। तेरह जिलों को मिलाकर उत्तरांचल का गठन कर दिया गया 9 नवंबर 2000 को। भारत के 27वें राज्य के रूप में इसका गठन किया जाता है, ठीक है। न केवल उत्तराखंड का, 2000 में उत्तराखंड के साथ साथ दो राज्य और बनते हैं। एक राज्य था आपका छत्तीसगढ़, ठीक है, ये कब बना? ये भी 2000 में बना। 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ बना और 14 नवंबर 2000 को झारखंड बना, 9 नवंबर को उत्तराखंड बना। तीनों आपको याद करने हैं, पूछे जाते हैं डेट सहित, ठीक है। अस्थायी राजधानी किसे बनाया गया? तो इसकी जो टेम्पररी राजधानी थी उत्तराखंड की, ये देहरादून को बनाया गया। वर्तमान में देहरादून उत्तराखंड की शीतकालीन राजधानी है, ठीक है। उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी आप सभी जानते हैं गैरसैंण है, इसके बारे में भी हम अभी बात करेंगे। जब उत्तराखंड का गठन हुआ 9 नवंबर 2000 को, उस समय केंद्र में कौन थे? तो उस समय केंद्र में एनडीए की सरकार थी, प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, इनका नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। उस समय यूपी के मुख्यमंत्री कौन थे? तो यूपी के सीएम उस समय राजनाथ सिंह थे, ठीक है। राज्यपाल कौन बनाए गए? नए राज्य के पहले राज्यपाल सुरजीत सिंह बरनाला को बनाया गया। अंतरिम मुख्यमंत्री कौन बनाए गए? यानी उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री, उनका नाम था नित्यानंद स्वामी, ठीक है। और इसको सरकारी गजट में, जब ये बिल पास हुआ तो सरकारी गजट में इसे कौन सी कानून संख्या दी गई? 28 इसे दिया गया। इसको भी आपने याद करना है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी और फिर सरकारी गजट। 1 जनवरी 2007 से इसका नाम उत्तराखंड हो गया, क्योंकि 9 नवंबर को जो बना था उसका नाम क्या था? उत्तरांचल, और उत्तरांचल से उत्तराखंड नाम परिवर्तन 1 जनवरी 2007 से हो गया। तो इसको भी आपने याद करना है। तो हमने राज्य गठित कर लिया है, राज्य का नाम भी बदल दिया है। अब इसको लेकर के और इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है उनको देखेंगे। सबसे पहले राजधानी को लेकर के कुछ क्वेश्चन बनते हैं, तो राजधानी को यहां पर सुनिश्चित करते हैं। चलिए, स्थायी राजधानी चयन आयोग, इसका गठन कब किया गया? तो स्थायी राजधानी चयन आयोग जनवरी 2001 में बनाया गया था, ठीक है। हालांकि उस समय ज्यादा ये सक्रिय नहीं होता है। बाद में इसके अध्यक्ष बनाए जाते हैं 2003 में जाकर के वीरेंद्र दीक्षित इसके अध्यक्ष बनते हैं और इन्हीं का नाम आपको याद करना है। अगर पूछेगा राजधानी चयन आयोग का अध्यक्ष कौन था, आपको सिर्फ इनका नाम याद करना है, वीरेंद्र दीक्षित, ठीक है। हो सकता है पूछ ले कि दीक्षित आयोग का संबंध किससे था, तो राजधानी चयन से था, ठीक है। पूरा नाम वीरेंद्र दीक्षित। इनके द्वारा जो वीरेंद्र दीक्षित थे, इन्होंने गैरसैंण को खारिज कर दिया कि गैरसैंण राजधानी नहीं बन सकती। इन्होंने पहली सिफारिश देहरादून की करी, दूसरी सिफारिश इन्होंने काशीपुर की करी, तीसरी सिफारिश इन्होंने रामनगर की करी, फिर ऋषिकेश की करी और तब जाके इन्होंने कहा कि अगर इन चारों में भी ना बनाए तब आप गैरसैंण में बना लीजिए। तो पूछा जाता है वीरेंद्र दीक्षित आयोग ने दूसरी राजधानी के रूप में किसे यहां पर दिया? देहरादून के बाद। देहरादून के बाद इन्होंने काशीपुर को सिफारिश किया था, ठीक है। चलिए, भराड़ी सैण में द्वितीय विधानसभा भवन का शिलान्यास कब किया गया? तो गैरसैंण में ही है आपका भराड़ी सैण, यहीं पर दूसरा विधानसभा भवन है, ठीक है। पहला कहाँ है? देहरादून है। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो दूसरा विधानसभा भवन आपके भराड़ी सैण में है, इसका शिलान्यास 14 जनवरी 2013 को किया गया। गैरसैंण में राज्य विधानसभा की पहली बैठक कब की गई? ये की गई 9 से 11 जून 2014 को, ठीक है। राज्य विधानसभा की पहली बैठक पूछी है तो 2014। नए विधानसभा भवन में पहली बैठक ये होती है 2017 में। दोनों क्वेश्चन आपने याद करने हैं, ठीक है, दोनों पूछे जाते हैं। गैरसैंण ग्रीष्मकालीन राजधानी कब घोषित हुआ था? देखिए, गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी उत्तराखंड की 4 मार्च 2020 को घोषित किया गया। इसको आपने याद करना है, ठीक है। घोषणा कब होती है? 4 मार्च को। और अधिसूचना इसको लेकर कब जारी की जाती है, यानी आधिकारिक तौर पर गैरसैंण उत्तराखंड की राजधानी कब बनता है? 8 जून 2020 करना इसको, ठीक है, मार्च नहीं होगा। 8 जून 2020 को इसकी अधिसूचना जारी होती है और आधिकारिक तौर पर गैरसैंण उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बन जाता है। इसको आपने याद करना है। यहां पर क्या होगा? 8 जून 2020। गैरसैंण विकास परिषद, इसका गठन कब किया गया था? तो गैरसैंण विकास परिषद आपके 2014 में ही बन गई थी। इसको भी ध्यान करेंगे, पूछा जा सकता है, ठीक है। अब हमने अलग राज्य भी बनवा दिया, अब हमने राजधानी को भी देख लिया। अब कुछ इंपॉर्टेंट किताबें जो राजधानी, जो आपका राज्य आंदोलन था, इसको लेकर यहां पर बनी थी, ठीक है। चलिए इनको देखते हैं।
पहला है उत्तरांचल प्रदेश क्यों, ये किताब किसकी है? तो ये किताब भगत सिंह कोश्यारी की है। उत्तरांचल राज्य क्यों और कैसे, ये किताब हरीश चंद्र ढौंडियाल की है। पृथक पर्वतीय राज्य, ये किताब किसकी है? इंद्रमणि बड़ोनी की है। उत्तराखंड पर्वतीय राज्य, यह किताब नारायण दत्त सुंदरियाल की है। उत्तराखंड क्रांति दल क्यों, ये किताब द्वारिका प्रसाद उनियाल की है। देखिए सभी नाम अगर हम देखें, मैक्सिमम नाम यहाँ पर पॉपुलर हैं। भगत सिंह कोश्यारी हो गए, इंद्रमणि बड़ोनी हो गए, नारायण दत्त सुंदरियाल हो गए, द्वारिका प्रसाद उनियाल हो गए, तो सारे नाम आपको याद करना है, ठीक है। हरीश चंद्र ढौंडियाल। उत्तराखंड राज्य और उसका स्वरूप, ये पुस्तक किसकी है? यूके डी ने इसको निकाला था, ठीक है, उत्तराखंड क्रांति दल ने। उत्तराखंड आंदोलन पर एक नजर, ये किताब किसकी है? तो ये है आपके राजा बहुगुणा की ये किताब है। इसको भी आपने याद करना है, पेपर में पूछी जा सकती है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे राज्य आंदोलन के शहीद। हालांकि नाम हम इनके ऊपर देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पे सभी को एक साथ देख लेंगे। सबसे पहले अगस्त क्रांति होती है 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को, इसमें शहीद हुए थे जीत बहादुर गुरुंग, ठीक है। फिर आता है खटीमा कांड 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, जिसमें प्रताप सिंह, सलीम अहमद, भगवान सिंह, धर्मानंद, गोपीचंद, परमजीत सिंह, रामपाल और भुवन सिंह शहीद हुए थे खटीमा गोली कांड में। फिर होता है मसूरी कांड 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, जिसमें बेलमती चौहान, हंसा धनाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इनके बाद राय सिंह पंगारी, धनपत सिंह, मदन मोहन ममगाई, बलवीर सिंह नेगी, जेठू सिंह, उमाशंकर त्रिपाठी जो डीएसपी थे वे शहीद होते हैं। फिर होता है मुजफ्फरनगर कांड 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को, जिसमें सूर्यप्रकाश थपलियाल, राजेश लखेड़ा, रविंद्र सिंह रावत, सत्येंद्र चौहान, गिरीश भद्री, अशोक कुमार केशव और राजेश नेगी शहीद हो जाते हैं। इसके बाद जो मुजफ्फरनगर कांड था ये 2 अक्टूबर को हुआ। इसके विरोध में फिर अलग-अलग जगहों पर उत्तराखंड में प्रदर्शन किए गए 3 अक्टूबर को, जिसमें फिर से दोबारा से यहां पर लोग शहीद हुए। देहरादून में 3 अक्टूबर के प्रदर्शनों की बात करें मुजफ्फरनगर कांड के विरोध में, तो राजेश रावत, दीपक वालिया, जयनंद बहुगुणा, बलवंत सिंह जंगवान ये यहां पर शहीद हुए। कोटद्वार में पृथ्वी सिंह और राकेश देवरानी शहीद हुए और नैनीताल में प्रताप सिंह बिष्ट शहीद हुए। कब हुए? 3 अक्टूबर को उन्नीस सौ चौरानवे को मुजफ्फरनगर कांड के विरोध में। और फिर हमने देखा था श्रीयंत्र टापू कांड जो 10 नवंबर को हुआ उन्नीस सौ पचानवे करना, ठीक है, उन्नीस सौ पचानवे, जिसमें कौन होते हैं? यशोधर बेंजवाल और राजेश रावत। तो इनके नाम भी आपने याद करने हैं, ठीक है। चलिए अब उत्तराखंड के शासन प्रशासन के बारे में बात करेंगे। केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने यहां पर लिए हैं, जैसे पंचायत व्यवस्था को लेकर के, राज्य के महत्वपूर्ण प्रशासन को लेकर के, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, इनको हम कवर कर चुके हैं, इनके अनुच्छेदों को भी हम कई बार देख चुके हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट पदाधिकारी देखेंगे, पंचायत, नगर पंचायत, इनके बारे में बात करेंगे और फिर चलेंगे हमारे विभिन्न आंदोलनों की तरफ, ठीक है।
ब्रिटिश गढ़वाल में कुमाऊं में कितने परगने थे? तो ब्रिटिश गढ़वाल में कुमाऊं में आपके 19 परगने थे और पट्टियों की संख्या 125 थी। यहीं अगर हम गढ़वाल की बात करें तो गढ़वाल में 11 परगने थे और पट्टियों की संख्या छियासी थी। तो दोनों आपने याद करने हैं, कुमाऊं में 19 125, गढ़वाल में 11 छियासी। ठीक है, अगला है हमारा, राज्यपाल द्वारा महाधिवक्ता की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? जो महाधिवक्ता होते हैं इनकी नियुक्ति राज्यपाल करते हैं और इनकी नियुक्ति आर्टिकल 165 के तहत होती है। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है, आपसे क्वेश्चन बनता है महाधिवक्ता का कार्यकाल कितना होता है। तो महाधिवक्ता का कार्यकाल नियत नहीं है, ठीक है, इनका कार्यकाल कोई फिक्स नहीं है, राज्यपाल की इच्छा पर यह अपने पद पर रहते हैं। एक और क्वेश्चन बनता है इसको लेकर के, जिस वजह से मैंने इस क्वेश्चन को यहां पर लिया है, उत्तराखंड के पहले महाधिवक्ता कौन थे? इसको लेकर के डाउट होता है कि पहले महाधिवक्ता कौन थे। देखिए, उत्तराखंड के जो पहले महाधिवक्ता थे इनका नाम है ललिता प्रसाद नैथानी। ठीक है, ये कब बने थे? ये बने थे जब अंतरिम सरकार आई थी। बाद में जब निर्वाचित सरकार आई, कांग्रेस की सरकार आई, तो कांग्रेस के द्वारा जिसे बनाया गया उनका नाम था मेहरबान सिंह नेगी। तो अंतरिम सरकार में पहले थे ललिता प्रसाद नैथानी और निर्वाचित सरकार में पहले थे मेहरबान सिंह नेगी। इसीलिए डाउट होता है कि पहले कौन थे। जैसे हम मुख्यमंत्रियों की बात करते हैं, पहले निर्वाचित कौन है? एनडी तिवारी। लेकिन अगर आपसे सिर्फ पूछा जाए उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री का नाम बताइए, तब आप एनडी तिवारी का नहीं नित्यानंद स्वामी का बताते हैं। तो जब तक पूछा ना जाए कि प्रथम अंतरिम सरकार के बताइए या निर्वाचित सरकार के बताइए, आप पहले का ही नाम बताएंगे जो ललिता प्रसाद नैथानी है, अंतरिम सरकार में थे और बाद में जब निर्वाचित सरकार आती है तब पहले कौन बनते हैं? मेहरबान सिंह नेगी। इसीलिए आपको इसको याद करना है, ठीक है। विधानसभा का गठन किस आर्टिकल के तहत किया जाता है? तो विधानसभा का गठन आर्टिकल 170 के तहत किया जाता है। आर्टिकल 168 ये कहता है कि विधानमंडल होगा, आर्टिकल एक सौ उनहत्तर कहता है विधान परिषद होगी और आर्टिकल 170 कहता है विधानसभा होगी। ठीक है, राज्य गठन से पूर्व इस क्षेत्र में कितनी विधानसभा सीटें थी? यानी कि जो तेरह जिलों वाला इलाका था उत्तराखंड, इसमें कितनी सीटें थी विधानसभा की पूछी है। ठीक है, तो विधानसभा की यहां पर केवल 22 सीटें थी। और विधान परिषद की बात करें तो विधान परिषद में यहां पर टोटल 9 सीटें थी। इसको आपने याद करना है। तो टोटल विधानमंडल की कितनी हो गई? टोटल विधानमंडल की हो गई 31 सीटें। तो विधानसभा पूछेगा तो 22, विधान परिषद पूछेगा तो 9, विधानमंडल पूछेगा तो 31। ठीक है, वर्तमान में कितनी विधानसभा की सीटें हैं उत्तराखंड में? वर्तमान में 70 विधानसभा सीटें हैं, ठीक है। चलिए, जो 104वां संविधान संशोधन हुआ है उसके तहत जो एंग्लो इंडियन को नियुक्त किया जाता था, मनोनीत किया जाता था, अब उसको समाप्त कर दिया गया है। 104वां संविधान संशोधन 2019 में ये हुआ, इसीलिए अब 70 प्लस एक नहीं होता, केवल 70 सीटें हैं। और इन 70 सीटों में से 15 सीटें रिजर्व्ड हैं। इन 15 में से दो सीटें एसटी के लिए हैं और 13 सीटें एससी के लिए हैं, इसको भी याद करेंगे। अंतरिम विधानसभा में कितने सदस्य थे? देखिए, अंतरिम विधानसभा में 30 सदस्य थे, 22 ये थे और 9 ये थे, टोटल कितने हो रहे थे? 31। लेकिन तुरंत एक व्यक्ति का जो कार्यकाल था वो इसी दौरान समाप्त हो जाता है, तो कितने बच गए? 30 बन गए और उन्हीं से मिलाकर अंतरिम विधानसभा का गठन किया जाता है। इन 30 में ज्यादातर जो विधायक थे वो बीजेपी के थे। अगर हम संख्या की बात करें तो 30 में से 23 जो विधायक थे इनमें से वो बीजेपी के थे, तो बीजेपी का ही मुख्यमंत्री बना। पहले मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी बने और फिर बने भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है। चलिए, उत्तराखंड के पहले राज्यपाल कौन थे? तो उत्तराखंड के पहले राज्यपाल सुरजीत सिंह बरनाला, जैसे हमने ऊपर देखा। पहली महिला राज्यपाल कौन थी? मार्गरेट आल्वा, इनका नाम पूछा जाता है, ये ओवरऑल चौथी राज्यपाल थी, ठीक है। वर्तमान की बात करें, वर्तमान में कौन है राज्यपाल? गुरमीत सिंह वर्तमान में राज्यपाल हैं, ओवरऑल आठवें राज्यपाल हैं, ठीक है। उत्तराखंड के पहले अंतरिम मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तराखंड के पहले अंतरिम मुख्यमंत्री थे नित्यानंद स्वामी और दूसरे अंतरिम मुख्यमंत्री थे भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है। विधानसभा के अंतरिम अध्यक्ष कौन थे? तो विधानसभा के अंतरिम अध्यक्ष थे प्रकाश पंत, ठीक है। विधानसभा का पहला सत्र 9 जनवरी 2001 में शुरू होता है। पहले निर्वाचित अध्यक्ष कौन थे? यशपाल आर्य, ये तो अंतरिम थे। पहले निर्वाचित थे यशपाल आर्य और पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? ऋतु खंडूरी भूषण, इनका नाम आपने याद करना है, ठीक है। ये पहली महिला है, पहले निर्वाचित और पहले अंतरिम। प्रथम विधानसभा चुनाव कब हुए थे? तो पहले विधानसभा चुनाव 14 फरवरी 2002 में हुए थे, इसे आपने याद करना है, ठीक है। पहली वाली चीज हमेशा आपसे पूछी जाती है तो इसको ध्यान रखेंगे। राज्य के किस विधायक को प्रथम उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार मिला था? तो पहला उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार इसे किसे सम्मानित किया गया था? प्रकाश पंत को किया गया था 2008 में, ठीक है। क्वेश्चन बन सकता है। इसके बाद 2009 में प्रीतम सिंह को मिला, 2010 में जोत सिंह गुनसोला को मिला, 2011 में अमृता रावत को मिला, 2012 में मदन कौशिक को मिला, 2013 में इंदिरा हृदयेश को मिला। हालांकि उसके बाद की जानकारी नहीं है कि किस किस को मिला या मिला भी कि नहीं मिला, तो फिलहाल आपको इनको याद करना है। ये छह अवार्ड पूछे जा सकते हैं, ठीक है।
राज्य के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? देखिए, राज्य के जो पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री थे एनडी तिवारी, जैसे हमने ऊपर बात करी, पहले मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी, दूसरे मुख्यमंत्री भगत सिंह कोश्यारी, लेकिन पहले निर्वाचित पूछेगा एनडी तिवारी का नाम आप लेंगे, ठीक है। उत्तराखंड में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो उत्तराखंड के अंदर लोकसभा की पांच सीटें यहां पर हैं, इसे आपने याद करना है, ठीक है। और राज्यसभा की पूछेगा तो उत्तराखंड में राज्यसभा की तीन सीटें आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। पंचायती राज व्यवस्था को त्रिस्तरीय किस वर्ष किया गया था? तो पंचायती राज व्यवस्था को त्रिस्तरीय 1961 में किया गया था, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर। ग्राम सभा की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? तो ग्राम सभा की स्थापना राज्य सरकार के द्वारा की जाती है, ठीक है। पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा कब दिया गया था? तो पंचायती राज को जो संवैधानिक दर्जा दिया गया ये 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में दिया गया और इसके लिए तिहत्तरवां संशोधन किया गया था, ठीक है। पंचायती राज में महिलाओं के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? तो पंचायत व्यवस्था में उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो महिलाओं के लिए यहां पर 50% आरक्षण है और ये आरक्षण 2008 से है। और किसके काल से है? तो बीसी खंडूरी जो थे, भुवन चंद्र खंडूरी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री, उनके काल में हुआ था, ठीक है। पंचायती राज व्यवस्था का सबसे शीर्ष निकाय कौन होता है? तो पंचायती राज व्यवस्था जैसे हमने बात करी तीन स्तर पर यह होती है। सबसे शीर्ष पर होता है जिला पंचायत, ठीक है, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर होता है। दूसरे नंबर पर होता है आपका क्षेत्र पंचायत जो ब्लॉक लेवल पर होता है, और तीसरा होता है आपकी ग्राम पंचायत जो ग्राम लेवल पर होती है। इसको आपने याद करना है, ठीक है। जो जिला पंचायत होता है इसका जो सचिव होता है, इस कौन होता है? इसका सचिव होता है सीडीओ, चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर, या फिर डीपीआरओ जो होता है वो इसका सचिव होता है, डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज ऑफिसर। इसे आपने याद करना है। एक और क्वेश्चन बनता है, उत्तराखंड के द्वारा अपना पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? तो उत्तराखंड ने अपना पंचायती राज अधिनियम 4 अप्रैल 2016 को लागू किया था, इसको भी ध्यान करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, जिला पंचायत और ग्राम पंचायत के मध्य कड़ी के रूप में कार्य करता है। तो जिला पंचायत और ग्राम पंचायत, जिला पंचायत सबसे शीर्ष निकाय, ये सबसे नीचे का निकाय, इन दोनों के बीच में कड़ी का काम क्षेत्र पंचायत करता है जो कि ब्लॉक लेवल पर होता है, ठीक है। और क्षेत्र पंचायत में अगर हम बात करें अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है सदस्यों की, तो क्षेत्र पंचायत के सदस्यों की अधिकतम संख्या 40 हो सकती है, न्यूनतम संख्या 20 हो सकती है और अधिकतम 40 हो सकती है। इसके जो सचिव होते हैं क्षेत्र पंचायत के वो बीडीओ होते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है।
इसी प्रकार अगर हम ग्राम पंचायत की बात करते हैं तो ग्राम पंचायत में आपके मिनिमम अगर हम बात करें सात सदस्य होते हैं और अधिकतम पंद्रह सदस्य हो जाते हैं, ठीक है। ग्राम पंचायत में सदस्यों की संख्या की अगर हम बात करें, पहले ये संख्या पांच से पंद्रह थी, अब ये सात से पंद्रह है, ठीक है। और ग्राम पंचायत का सचिव कौन होता है? ग्राम पंचायत का सचिव वीडीओ होता है, ठीक है। BDO block development officer, VDO village development officer, ठीक है। एक और चीज याद करनी है, ग्राम पंचायत का, क्षेत्र पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? जैसे लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष, इसी प्रकार ग्राम पंचायत का सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र 21 वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है। राज्य में नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? तो नगर में, राज्य के अंदर नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली, इसकी शुरुआत 1916 में होती है। संयुक्त प्रांत टाउन एरिया अधिनियम 1916 के तहत की जाती है। हो सकता है आपसे पूछ ले ये अधिनियम कब आया, या पूछ ले ये प्रणाली कब आई। हालांकि ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है, नगरीय स्वायत्त शासन प्रणाली 1916, अधिनियम भी आपने याद करना है, ठीक है। नगर निकायों को संवैधानिक दर्जा कब दिया गया था? नगर निकायों को संवैधानिक दर्जा उन्नीस सौ तिरानवे में दिया गया। चौहत्तरवां संविधान संशोधन इसके लिए किया गया था। नगर निगम का गठन कितनी जनसंख्या होने पर होता है? तो किसी क्षेत्र में नगर निगम का जो गठन किया जाता है, मैदानों में अगर एक लाख से ज्यादा की आबादी है और पहाड़ों में नब्बे हजार से ज्यादा की आबादी है तो नगर निगम का गठन किया जाता है। नगर पालिका परिषद की बात करें, क्योंकि ग्राम पंचायत भी तीन स्तर पर है, निकाय भी आपके जो शहरी निकाय हैं वो भी तीन स्तर पर है। सबसे ऊपर नगर निगम आता है, फिर आती है नगर पालिका परिषद। नगर पालिका परिषद मैदानों में पचास हजार से एक लाख के बीच अगर जनसंख्या है वहां पर नगर पालिका बनेगी। एक लाख के ऊपर हो गया तो नगर निगम बनेगा। पहाड़ों में नब्बे हजार तक अगर जनसंख्या है, ठीक है, तो नगर पालिका, नब्बे हजार के ऊपर हो गया तो नगर निगम। नगर पंचायत की बात करें तो जहां पर जनसंख्या पांच से पचास हजार के बीच में होती है वहां पर नगर पंचायत होता है, चाहे पहाड़ हो चाहे मैदान हो। तो पांच से पचास हजार हो तो नगर पंचायत, पचास हजार से एक लाख हो नगर पालिका मैदानों में, पचास हजार से नब्बे हजार हो पहाड़ों में तो नगर पालिका, और इससे ऊपर चला जाए तो नगर निगम, ठीक है। अगर हम बात करें वर्तमान में कितनी नगर निगम है उत्तराखंड में, वर्तमान में नौ नगर निगम है, नगर पालिका आपकी इकतालीस है और नगर पंचायत आपकी सैंतालीस है, इनको भी आपने याद करना है। दो हज़ार ग्यारह में राज्य में किस नए विभाग का सृजन किया गया था? दो हज़ार ग्यारह में एक नया विभाग बना, सुराज, भ्रष्टाचार उन्मूलन और जनसेवा। कब बना? आपका दो हज़ार ग्यारह में। मंत्री परिषद में अधिकतम मंत्रियों की संख्या कितनी हो सकती है? तो मंत्री परिषद में अधिकतम मंत्रियों की संख्या सीएम समेत की अगर हम बात करें बारह हो सकती है उत्तराखंड में, ठीक है।
उत्तराखंड विधानसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं, यानी एसटी कैटेगरी के लिए। एसटी कैटेगरी के लिए उत्तराखंड में दो सीटें हैं और एससी कैटेगरी के लिए उत्तराखंड में तेरह सीटें रिजर्व्ड हैं। टोटल कितनी सीटें रिजर्व्ड हैं? पंद्रह सीटें रिजर्व्ड हैं। इसको आपने याद करना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे उत्तराखंड के दोनों मंडल और तेरह के तेरह जिलों की स्थापना के बारे में, किस प्रकार उत्तराखंड का राज्य बना और ये मंडल और जिले यहां पर बने। चलिए इनको देखते हैं। सबसे पहले कुमाऊं मंडल की बात करते हैं। कुमाऊं मंडल आपका अठारह सौ चौवन में बना था, इसका हेडक्वार्टर नैनीताल में है। गढ़वाल मंडल आपके उन्नीस सौ उनहत्तर में बना और इसका हेडक्वार्टर आपके पौड़ी में है। दोनों याद करेंगे, मंडलों के वर्ष आपसे पूछे जाते हैं। कुमाऊं मंडल अठारह सौ चौवन, गढ़वाल मंडल उन्नीस सौ उनहत्तर, ठीक है। अब जिलों की बात करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं किस जनपद में, किस मंडल में कितने जिले हैं। कुमाऊं मंडल में आपके छह जिले हैं, गढ़वाल में आपके सात जिले हैं, ठीक है। टोटल कितने हैं? तेरह। देहरादून की बात करते हैं। देहरादून जनपद का गठन 1817 में होता है, ठीक है। और जब भी हम देहरादून जनपद की बात करते हैं, इसके साथ कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष होते हैं जो आपको याद करने होते हैं, ठीक है। 1817 में देहरादून जिले का गठन हो जाता है। 1817 में जब इसका गठन होता है, इसे सहारनपुर मंडल में शामिल कर दिया जाता है। अठारह में देहरादून को मेरठ मंडल में शामिल कर दिया जाता है। 1871 में देहरादून को स्वतंत्र जिला घोषित किया जाता है। जिला बना 17 में, स्वतंत्र जिला बना 71 में, ठीक है। और उसके बाद 1975 में, यानी कि लगभग 100 साल के बाद, इसे मेरठ मंडल से निकालकर गढ़वाल मंडल में शामिल कर दिया जाता है। तो यह था आपका देहरादून जनपद, ठीक है। दूसरा जनपद है उत्तराखंड का पौड़ी गढ़वाल। इसका गठन 1840 में होता है, इसे आपने याद करना है। फिर आते हैं आपके दो जिले, अल्मोड़ा और नैनीताल। अल्मोड़ा और नैनीताल आपके अठारह सौ इक्यानवे में बनते हैं, ठीक है। जो कुमाऊं मंडल था या जो कुमाऊं जिला था उस समय, क्योंकि उस समय दो ही थे, कुमाऊं जिला था और इधर आपका ब्रिटिश गढ़वाल था, ठीक है। कुमाऊं का विभाजन कर दिया जाता है अल्मोड़ा और नैनीताल में अठारह सौ इक्यानवे में। और ये स्थिति अब जो उत्तराखंड की है, यानी चार जिले, पहला आपका देहरादून, दूसरा आपका पौड़ी गढ़वाल, अल्मोड़ा और नैनीताल, यही चार जिले अब उत्तराखंड में रहेंगे आजादी तक, ठीक है। और साथ में एक रियासत, टिहरी रियासत, ठीक है। ये स्थिति रहती है उत्तराखंड में भारत की आजादी तक। इसके बाद टिहरी गढ़वाल का गठन होता है 1 अगस्त 1949 को, डेट सहित आता है, ठीक है। 1 अगस्त 1949 को टिहरी रियासत को जिले के रूप में गठित कर दिया जाता है। भारत में इसका विलय हो जाता है और उत्तर प्रदेश का 50वां जिला बन जाता है टिहरी गढ़वाल, ठीक है।
इसके बाद उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़ उत्तराखंड के तीन सबसे बड़े जिलों का गठन किया जाता है 1960 में 24 फरवरी को। डेट याद करेंगे, 24 फरवरी 1960 को उत्तरकाशी जिले को टिहरी से अलग कर दिया जाता है, चमोली को पौड़ी से अलग कर दिया जाता है, पिथौरागढ़ को अल्मोड़ा से अलग कर दिया जाता है और तीन नए जिले बनते हैं जो उत्तराखंड के तीन सबसे बड़े जिले हैं, जिसमें सबसे बड़ा चमोली है, फिर उत्तरकाशी है और फिर आपका पिथौरागढ़ है 1960। ठीक है, फिर आता है हरिद्वार 1988 में बनता है, 28 दिसंबर 1988 को हरिद्वार जिले का गठन हो जाता है। फिर आता है आपका उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर आपके उन्नीस में बनता है। ठीक है, इसको आपने याद करना है। 30 सितंबर उन्नीस को उधम सिंह नगर का गठन होता है जनपद के रूप में और इसको नैनीताल से अलग किया जाता है। ठीक है, फिर आते हैं हमारे ग्यारहवें, बारहवें और तेरहवें जिले, जिसमें आपका रुद्रप्रयाग, चंपावत और बागेश्वर, ये तीनों जिले आपके उन्नीस सौ सत्तानवे में बनते हैं। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे में अगर हम बात करते हैं, तीन जिले बने आपके, जिसमें जो आपका रुद्रप्रयाग है ये बना 16 सितंबर को। ठीक है, इसी के साथ जो आपका बागेश्वर है ये भी 16 सितंबर को बना, चंपावत आपका 15 सितंबर को बना। तीनों की डेट आपको याद करनी है। ठीक है, वर्ष तीनों का सेम है उन्नीस सौ सत्तानवे। जो रुद्रप्रयाग था इसे टिहरी, पौड़ी और चमोली इन इनका कुछ कुछ हिस्सा लिया गया और रुद्रप्रयाग जिला बनाया गया। जो चंपावत था इसे पिथौरागढ़ से अलग किया गया और जो बागेश्वर था इसे आपका अल्मोड़ा से अलग किया गया। तो तीनों आपको याद करने हैं किस किस से अलग हुए वो भी हमने यहां पर देखे। ठीक है, कुमाऊं के कितने जिले गढ़वाल से जुड़े हुए हैं, इसको हम जब भूगोल करेंगे उत्तराखंड का वहां पर भी देखेंगे। क्वेश्चन बना है कुमाऊं के कितने जिले ऐसे हैं जो गढ़वाल की सीमा को टच करते हैं। चार जिले कुमाऊं के ऐसे हैं। देखिए अल्मोड़ा, नैनीताल, बागेश्वर और पिथौरागढ़, चार जिले जो गढ़वाल को टच करते हैं। और गढ़वाल के कितने करते हैं कुमाऊं से, तो गढ़वाल के आपके केवल दो जिले करते हैं, चमोली और पौड़ी गढ़वाल। ठीक है, कैसे में करते हैं देखिए, जैसे मान लीजिए यहां पर ये मैप है, इधर आपका ये हिस्सा जो है गढ़वाल में आ जाता है। ठीक है, यहां पर आपका पौड़ी हो गया, इधर आपका चमोली हो गया। इधर की बात करें कुमाऊं में तो ये सारे जिले छोटे छोटे जिले हैं। इधर आपका नैनीताल हो जाता है, फिर इधर से अल्मोड़ा आ जाता है, फिर इधर से आपका जो बागेश्वर है और साइड में आपका पिथौरागढ़ आ जाता है। तो इधर से चार टच करते हैं, लेकिन इधर से केवल दो ही टच करते हैं। इसको आपने याद करना है। एक बार आप मैप में देखेंगे आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, कुमाऊं के कितने करते हैं, चार करते हैं। गढ़वाल के कितने करेंगे, दो करते हैं। ठीक है, चलिए अब बात करेंगे विभिन्न आंदोलन वन लाइनर के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट आंदोलन है, इनसे जुड़े हुए तथ्यों को देखेंगे। पहला आंदोलन है डोला पालकी आंदोलन। डोला पालकी आंदोलन जो था ये आपका दलितों को डोला, जो डोली थी उसमें बैठने के अधिकार से संबंधित था, शिल्पकारों से संबंधित था और इसका नेतृत्व जयानंद भारती ने किया था। सीधा क्वेश्चन बनता है, डोला पालकी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? जयानंद भारती ने किया। टिहरी में चला ढांडक आंदोलन किससे संबंधित था? तो टिहरी में एक आंदोलन चला ढांडक आंदोलन, ये मजदूरों से संबंधित था। कुंजड़ी वन आंदोलन, इसका नेतृत्व किसने किया था? कुंजड़ी वन आंदोलन अमर सिंह के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया और ये आपके टिहरी में चला था 1903-1904 के काल में, ठीक है। भूमिहीन किसानों को भूमि उपलब्ध कराने से संबंधित कौन सा आंदोलन है? जो भूमिहीन किसान हैं उनको भूमि उपलब्ध कराने के लिए एक आंदोलन चला जिसे हम कोटा खर्रा आंदोलन कहते हैं, ठीक है, इसको भी याद करेंगे। कनकटा आंदोलन जो था, कनकटा बैल आंदोलन, ये किससे संबंधित है? तो कनकटा बैल आंदोलन आपके भ्रष्टाचार से संबंधित था, ठीक है। उफरेखाल गांव में पानी को कमी को दूर करने के लिए कौन सा आंदोलन चला? तो उफरेखाल गांव पौड़ी में पड़ता है और यहां पर पानी की कमी को दूर करने के लिए पानी राखो आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। और किसके द्वारा यह आंदोलन चलाया गया था? नेतृत्व इसका सच्चिदानंद भारती के द्वारा किया गया। इसकी अगर हम वर्ष की बात करें तो आपको दो वर्ष देखने को मिलते हैं, 1988 और उन्नीस सौ उन्नबे। पहला रेफरेंस आपको उन्नीस सौ उन्नबे को देना है, ठीक है। इन्हीं सच्चिदानंद भारती के द्वारा एक संस्था बनाई जाती है, दूधातोली लोक विकास संस्थान। इसकी स्थापना कौन करते हैं? सच्चिदानंद भारती। और कब करते हैं? 1982 में, ठीक है। बांज वृक्ष काटने के विरोध में कौन सा आंदोलन चला था? तो बांज वृक्ष काटने के विरोध में डूंगी पैंतोली आंदोलन चला था चमोली जनपद में। क्वेश्चन बनेगा, डूंगी पैंतोली आंदोलन किससे संबंधित है? बांज वृक्ष के काटने से संबंधित है, उसके विरोध से संबंधित है। रक्षा सूत्र आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? रक्षा सूत्र आंदोलन, इसका नेतृत्व सुरेश भाई के द्वारा किया गया। इसको आपने याद करना है, ठीक है। टिहरी के भिलंगना क्षेत्र में यह आंदोलन चला, उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी शुरुआत होती है और इसी आंदोलन का एक फेमस नारा था, ऊंचाई पर पेड़ रहेंगे, नदी ग्लेशियर टिके रहेंगे। किसका नारा था? रक्षा सूत्र आंदोलन का नारा था, ठीक है। टिहरी में आधुनिक किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो टिहरी में आधुनिक किसान आंदोलन, इसका जनक गोपाल सिंह राणा को माना जाता है। बीज बचाओ आंदोलन किसने शुरू किया था? तो बीज बचाओ आंदोलन आपके टिहरी में शुरू हुआ और इसका नेतृत्व विजय जरधारी के द्वारा किया गया, ठीक है।
उत्तराखंड में शराब विरोधी आंदोलन काफी चला यहाँ पर, आजादी के बाद से ही ये चला और इसी शराब विरोधी आंदोलन से दो महत्वपूर्ण प्रश्न आपको याद करने हैं। पहला प्रश्न, इसी शराब विरोधी आंदोलन के दौरान उत्तराखंड संघर्ष वाहिनी, जिसने इस आंदोलन को नेतृत्व दिया बाद में, इसी संघर्ष वाहिनी के द्वारा उन्नीस सौ चौरासी में एक नारा दिया गया, नशा नहीं रोजगार दो। ये नारा किसने दिया और कब दिया, ये क्वेश्चन बनता है। तो शराब विरोधी आंदोलन के दौरान इसको दिया गया, संघर्ष वाहिनी ने दिया, उन्नीस सौ चौरासी में दिया। एक और क्वेश्चन जो शराबी से रिलेटेड आता है, शराब से संबंधित आंदोलन से पूछा जाता है कि इनका नेतृत्व किस महिला के द्वारा किया गया। तो शराब का विरोध उत्तराखंड में टिंचरी माई के द्वारा किया गया, ठीक है, इसको आपने याद करना है। टिंचरी माई जो कि शराब विरोधी के लिए जानी जाती हैं, शराब विरोध का इन्होंने काफी ज्यादा विरोध किया था, आंदोलन का नेतृत्व किया था। टिंचरी माई का वास्तविक नाम क्या था? दीपा नौटियाल इनका वास्तविक नाम था, ठीक है। अगला आंदोलन चला चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन की शुरुआत 1974 में होती है, रेणी गांव चमोली से इस आंदोलन की शुरुआत होती है। इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता थी गौरा देवी, जिनको चिपको वुमन के नाम से जाना जाता है। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, गौरा देवी को। इस आंदोलन का एक नारा जो पूछा जाता है 1977 में आया था, क्या है जंगल का उपकार, मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहने के आधार। ये नारा किसका था? ये नारा चिपको आंदोलन का था, ठीक है। चिपको आंदोलन को प्रसिद्ध करने का श्रेय किसको जाता है? तो चिपको आंदोलन को प्रसिद्ध करने का श्रेय सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट को जाता है। हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा ये बहुत बार पेपर में आया है, तो हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा सुंदरलाल बहुगुणा ने दिया था, ठीक है। चंडी प्रसाद भट्ट को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कब दिया गया था? तो चंडी प्रसाद भट्ट को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 1982 में दिया गया था, ठीक है। झपटो छीनो आंदोलन ये किससे संबंधित था? तो झपटो छीनो आंदोलन ये आपके उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ था, ठीक है। और नंदा देवी नेशनल पार्क का प्रबंधन ग्रामीणों को देने के लिए इस आंदोलन को चलाया गया था, जिसका नाम था झपटो छीनो आंदोलन, ठीक है। नंदा देवी जो नेशनल पार्क है उसका प्रबंधन ग्रामीण अपने हाथ में चाहते थे और इसी के लिए उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में 15 जुलाई को अपने जानवरों के साथ वो यहाँ पर पार्क में घुस जाते हैं, ठीक है। तो जबरन घुस जाते हैं और इसी का नाम क्या है? झपटो छीनो आंदोलन। वर्ष याद करना है उन्नीस सौ अट्ठानवे। और क्यों चला था? नंदा देवी नेशनल पार्क का जो प्रबंधन है अपने हाथ में लेने के लिए, ग्रामीणों के हाथ में देने के लिए, ठीक है। अगला है हमारा मैती आंदोलन। मैती आंदोलन इसकी शुरुआत होती है उन्नीस सौ छियानवे में, कल्याण सिंह रावत इसके जनक थे। बहुत बार क्वेश्चन आता है कि इनमें से मैती आंदोलन का जनक कौन था, तो कल्याण सिंह रावत मैती आंदोलन के जनक थे। और किस वर्ष इसकी शुरुआत होती है? इसकी शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे में होती है। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन यहां से बन जाता है।
तो प्रतीक चिन्हों का निर्धारण उत्तराखंड के कब किया गया था? सन 2001 में किया गया था। उत्तराखंड का राज्य चिन्ह क्या है ये भी हम देख चुके हैं कि एक गोलाकार मुद्रा है, तीन पर्वत चोटियां हैं, नीचे चार नदी की लहरें हैं और बीच वाली चोटी के ऊपर अशोक की लाट है जिसके नीचे लिखा गया है सतमेव जयते। तो वो उत्तराखंड का राज्य चिन्ह है। कब निर्धारित हुए थे प्रतीक चिन्ह उत्तराखंड के? सन 2001 में। अब बात करेंगे यहां से जो प्रतीक चिन्ह है। सबसे पहले उत्तराखंड का राज्य पुष्प क्या है? उत्तराखंड का राज्य पुष्प है ब्रह्म कमल। ब्रह्म कमल किस ऊंचाई पर पाया जाता है? डायरेक्ट क्वेश्चन बेस करेंगे, ठीक है। ब्रह्म कमल आपके 4800 से 6000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। ब्रह्म कमल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ब्रह्म कमल का वैज्ञानिक नाम सोसूरिया अव्वेलेटा है। ब्रह्म कमल किस कुल का पौधा है? तो ये आपके एस्टेरेसी कुल का पौधा है, ठीक है। ब्रह्म कमल का स्थानीय नाम है कौल पदम, इसको भी ध्यान करेंगे। महाभारत में ब्रह्म कमल को क्या बोला गया है? तो महाभारत में ब्रह्म कमल को सौगंधिक पुष्प बोला गया है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में ब्रह्म कमल को दूधा फूल बोला जाता है। इसके अलावा कश्मीर में ब्रह्म कमल को गलगल बोला जाता है, इसको भी ध्यान करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में ब्रह्म कमल की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, 24 प्रजातियां। पूरी दुनिया में कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं ब्रह्म कमल की? 210 प्रजातियां। ब्रह्म कमल के खिलने का समय क्या है? तो ब्रह्म कमल के खिलने का समय है जुलाई से सितंबर के मध्य में, इसको आपने ध्यान रखना है। ब्रह्म कमल से सारे फैक्ट हमने देखे। नेक्स्ट है हमारा राज्य पक्षी। उत्तराखंड का राज्य पक्षी क्या है, कौन है? तो उत्तराखंड का राज्य पक्षी है मोनाल। मोनाल को हिमालय का मयूर भी कहते हैं। इसका स्थानीय नाम है मोनाल या मनियाल। क्वेश्चन बनेगा, स्थानीय नाम बताइए, मोनाल या मनियाल। उत्तराखंड में मोनाल की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो उत्तराखंड में मोनाल की चार प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। मोनाल का जो मोनाल है उत्तराखंड का राज्य पक्षी तो है, साथ में नेपाल का राष्ट्रीय पक्षी भी है, इसको भी याद करेंगे। नेपाल में इसे डंगन बोला जाता है। भूटान में जो मोनाल है इसे भूप बोला जाता है। इसके अलावा कश्मीर में इसे सुनाल बोला जाता है। सिक्किम में मोनाल को चामदोंग बोला जाता है। इसको भी आपने याद करना है, जो आपको, ठीक है, जो आपके पहले के नोट्स हैं बस साथ में उनको खोलकर रखिए और जो जो नई बातें लगे रिवाइज करते हुए चले अपने नोट्स के साथ। और कुछ नई बातें, क्योंकि हम कई सारी किताबों को मिक्सचर यहां पर पढ़ रहे हैं, तो उनको वहीं पर लिखते हुए चलें, अलग से नोट्स आपने नहीं बनाने हैं, ठीक है।
मोनाल किस ऊंचाई पर पाई जाती है? तो मोनाल ढाई हजार से पांच हजार मीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। मोनाल में ही नर प्रजाति कौन है? तो वो है आपकी डफिया। देखिए मोनाल और डफिया दोनों एक ही प्रजाति के पक्षी हैं। जो मोनाल है ये मादा है, जो डफिया है ये नर है, इसको भी ध्यान करेंगे। मोनाल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मोनाल का वैज्ञानिक नाम है लोफोफोरस इम्पीजेनस, इसका वैज्ञानिक नाम है। मोनाल का प्रिय भोजन क्या है? मोनाल का प्रिय भोजन आलू है। ये भी बहुत बार क्वेश्चन आता है, मोनाल को या किसकी फसल को मोनाल सबसे ज्यादा नुकसान करती है? आलू की फसल को। राज्य के वन्यजीव संरक्षण बोर्ड द्वारा पहली बार इसकी गणना 2008 में कराई गई थी। क्वेश्चन बनेगा, मोनाल की गणना सबसे पहले कब कराई गई? 2008 में। तब इनकी कितनी संख्या निकली थी? तब उस समय 2008 की अगर हम बात करें, जब पहली बार इनकी गणना हुई, 919 मोनाल राज्य में थे। ठीक है, नेक्स्ट है राज्य पशु। उत्तराखंड का राज्य पशु कौन है? कस्तूरी मृग। कस्तूरी मृग किस ऊंचाई पर पाया जाता है? तो कस्तूरी मृग आपके 3600 से 4400 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। कस्तूरी मृग का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मास्कस काइसोगास्टर इसका वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, इसका अन्य नाम क्या है? तो कस्तूरी मृग को हिमालयन मस्क डियर भी बोला जाता है। ठीक है, इसके सूंघने की और सुनने की क्षमता काफी तेज होती है। क्वेश्चन बनता है आपसे, कस्तूरी मृग की विशेषता क्या है? इसकी तीव्र सूंघने की शक्ति या कम सूंघने की शक्ति, इस तरीके से। तो इसकी सूंघने और सुनने की शक्ति काफी तीव्र है। ठीक है, कस्तूरी मृग में आत्मरक्षा के लिए दो दांत होते हैं। कस्तूरी मृग का प्रिय भोजन केदार पाती है। गर्भधारण अवधि कितनी होती है कस्तूरी मृग में? ये छह माह की होती है। जो एक कस्तूरी मृग होता है, इसकी अगर हम आयु की बात करें, एवरेज एज की बात करें, तो 20 वर्ष का इनका जीवन काल होता है। गर्भधारण अवधि इनमें 6 महीने की होती है। कस्तूरी मृग से कस्तूरी एक बार में कितनी ग्राम प्राप्त की जा सकती है? तो एक बार में केवल 30 से 45 ग्राम आप कस्तूरी प्राप्त कर सकते हो एक कस्तूरी मृग से। जो कस्तूरी प्राप्त होती है ये केवल नर कस्तूरी से प्राप्त होती है, इसको भी ध्यान रखना। जो मादा कस्तूरी मृग होता है उससे हमें कस्तूरी नहीं मिलती, केवल किससे मिलती है? नर से, वो भी हर 3 साल के अंतराल में। ठीक है, यानी ऐसा कस्तूरी मृग जो नर है, एक साल से ज्यादा उसकी उम्र है और उससे हमें कस्तूरी मिलती है एक बार में 30 से 45 ग्राम, और ये कस्तूरी हर 3 साल के अंतराल में मिलती है। ठीक है, इसको ध्यान करेंगे।
कस्तूरी का रासायनिक नाम क्या है? तो कस्तूरी जो हमें इससे मिलती है इसका रासायनिक नाम है मिथाइल ट्राइक्लोरो पेंटाडेकेनॉल, इसका केमिकल नेम है, इसका रासायनिक नाम है, इसको भी याद करना है। नेक्स्ट है कस्तूरी मृग के संरक्षण के लिए किए गए कार्य। कस्तूरी मृग क्योंकि इससे कस्तूरी प्राप्त होती है, काफी सारा इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका अवैध शिकार भी होता है। उसी को रोकने के लिए, इनके संरक्षण के लिए कुछ कार्य किए गए हैं, उनको देखते हैं। केदारनाथ वन्यजीव विहार, इसकी स्थापना कब की गई? तो केदारनाथ वन्यजीव विहार आपके 1972 में बना। ये आपके चमोली में है और कुछ हिस्सा इसका रुद्रप्रयाग में भी फैला है, ठीक है, इसको भी ध्यान रखना है। जो केदारनाथ वन्यजीव विहार है मेन आपका चमोली में है, लेकिन कुछ हिस्सा रुद्रप्रयाग में भी आता है। स्थापना कब हुई? 1972 में, ठीक है। दूसरा, मेहरूड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान संस्थान, इसकी लोकेशन को लेकर बहुत सारा डाउट रहता है कि ये कौन से जिले में है। याद रखना आपके बागेश्वर में है। 1977 में इसकी स्थापना हुई थी। फिर आता है चमोली का कांचुला खर्क, जहां पर कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र स्थापित है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र कहां स्थित है? आपके कांचुला खर्क में, चमोली जनपद में। और कब बनाया गया? 1982 में इसे बनाया गया था, ठीक है। और इसके साथ आता है आस्कोट अभयारण्य। सबसे ज्यादा कस्तूरी मृग यहीं पर पाए जाते हैं और इसकी स्थापना 1986 में हुई। ये आपके पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कार्य जो कस्तूरी मृग के संरक्षण के लिए किए गए, किस जनपद में है, कब इनका गठन हुआ, ये सब आपसे पूछे जाते हैं। एक पेपर में तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो चमोली का कांचुला खर्क है किसके लिए प्रसिद्ध है, तो आप बताएंगे कस्तूरी मृग प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र के लिए, इसको ध्यान करेंगे, ठीक है। साथ साथ में मैं आपको बताते हुए चलूंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन किस तरीके से आपसे पेपर में पूछे जा चुके हैं पहले के। नेक्स्ट है राज्य वृक्ष। उत्तराखंड का राज्य वृक्ष क्या है? उत्तराखंड का राज्य वृक्ष है बुरांश। बुरांश का वनस्पतिक नाम क्या है? तो बुरांश का वनस्पतिक नाम है रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम, इसका वनस्पतिक नाम है। अगर हम इसके कुल की बात करें, ये किस कुल का वृक्ष है, तो यह आपके एरिकेसी कुल का वृक्ष है। जैसे हमने ब्रह्मकमल को देखा वो एस्टेरेसी कुल का था, इसी प्रकार जो आपका बुरांश है ये एरिकेसी कुल का है। बुरांश का जो वृक्ष है यह विशुद्ध एक पर्वतीय वृक्ष है, यानी केवल पर्वतों में ही हो सकता है, मैदानों में इसे नहीं उगाया जा सकता। तो एक विशुद्ध पर्वतीय वृक्ष है, एरिकेसी कुल का है। यह 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। जो बुरांश के वृक्ष हैं किस ऊंचाई पर पाए जाते हैं? 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर।
इसका रंग कैसा होता है जब बुरांश के वृक्षों पे फूल लगते हैं तो किस रंग का होता है? देखिए चटक लाल से इनकी शुरुआत होती है, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है ये जो चटक लाल था रंग फीका होता जाता है और एक ऊंचाई के बाद 11000 फीट की ऊंचाई के बाद आपको सफेद बुरांश देखने को मिलते हैं। इसको भी याद करेंगे, ठीक है। इसका हमने वैज्ञानिक नाम यहां पर देखा, वनस्पतिक नाम रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम। हिमाचल प्रदेश में बुरांश को बुरांशो बोला जाता है। इसके अलावा नेपाल में बुरांश को गुरांश बोला जाता है। इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बुरांश वृक्ष में फूल खिलने का समय कितना है? तो ये है आपका अब फरवरी से अप्रैल के मध्य में इसमें फूल लगते हैं। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बनता है। सफेद बुरांश हमने देख लिए 11000 फीट की ऊंचाई पर। बुरांश को संरक्षित वृक्ष कब घोषित किया गया? 1974 में इसे संरक्षित वृक्ष घोषित किया गया, ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा राज्य फल। उत्तराखंड का राज्य फल क्या है? उत्तराखंड का राज्य फल है काफल। काफल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मिरिका एस्टुलेंटा इसका वैज्ञानिक नाम है, इसको भी याद करेंगे। उत्तराखंड की अगर हम बात करें राज्य मिठाई कौन सी है, कई बार हो सकता है पूछ लिया जाए, तो राज्य मिठाई है आपकी बाल मिठाई, ठीक है। और ये क्वेश्चन पेपर में बन चुका है कि कौन सा जनपद बाल मिठाई का घर उपनाम से जाना जाता है। आप सभी जानते हैं अल्मोड़ा की बाल मिठाई न केवल उत्तराखंड में बल्कि पूरे देश में काफी ज्यादा फेमस है, तो इसको आपने याद रखना है, बाल मिठाई का घर अल्मोड़ा को बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है राज्य तितली। उत्तराखंड की राज्य तितली कौन है? उत्तराखंड की राजकीय तितली है कॉमन पिकॉक, ठीक है। 2016 में कॉमन पिकॉक या लोक मोर को राज्य तितली घोषित किया गया था, इसे लोक मोर भी बोला जाता है। कब घोषित किया गया कॉमन पिकॉक को राज्य तितली? 2016। तितली को राज्य चिन्ह घोषित करने वाला उत्तराखंड देश का दूसरा राज्य है, ठीक है। यानी कि अपने प्रतीक चिन्हों में, जैसे हमने राज्य वाद्ययंत्र की हम देखेंगे, राज्य खेल, राज्य पुष्प, इसी प्रकार राज्य तितली घोषित करने वाला उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य है? दूसरा राज्य है। इससे पहले कौन है? पहले आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने भी एक तितली है जिसे कहते हैं ब्लू मॉर्मन, उसे राजकीय तितली घोषित किया है। तो किसी तितली को राज्य तितली बनाने वाला उत्तराखंड देश का दूसरा राज्य है। कब बनाया? 2016, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? अगर हम बात करें कॉमन पिकॉक की, इसका वैज्ञानिक नाम है पेपिलियो बाइनर, इसका वैज्ञानिक नाम है। जो ये तितली है इसका रंग मोर के जैसा है, ठीक है, मोर के जैसे ये दिखती है, इसीलिए इसका नाम क्या है? कॉमन पिकॉक, ठीक है। जो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड है उसने 1996 में इस कॉमन पिकॉक को भारत की सबसे सुंदर तितली का खिताब दिया था। कब दिया? 1996।
वैज्ञानिक नाम हमने देख लिया। देहरादून के लच्छीवाला में बटरफ्लाई पार्क कब खोला गया? तो बटरफ्लाई पार्क आपका कहां है? तितली पार्क, सीधा क्वेश्चन बनेगा, आपके देहरादून के लच्छीवाला में है और इसे 2016 में ही खोला गया था, इसको भी याद करना है। नेक्स्ट है राज्य खेल। उत्तराखंड का राज्य खेल क्या है? उत्तराखंड का राजकीय खेल है फुटबॉल। कब घोषित किया गया? 2011। उत्तराखंड का राज्य गीत क्या है? तो उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि शत शत नमन, ये उत्तराखंड का राज्य गीत है जिसे 2016 में घोषित किया गया। ठीक है, कब अपनाया गया उत्तराखंड का राज्य गीत? 2016। इसके लेखक कौन है राज्य गीत के? तो राज्य गीत के लेखक हैं हेमंत बिष्ट। और जो ये गीत गाया गया है किसके द्वारा गाया गया है? नरेंद्र सिंह नेगी और अनुराधा निराला जी के द्वारा इसे गाया गया है। ठीक है, इसको याद करेंगे। दर्जा कब दिया गया था? 2016 में इसे दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट है राज्य वाद्य यंत्र। उत्तराखंड का राजकीय वाद्य यंत्र क्या है? ढोल। कब घोषित किया गया? 2015 में। और किसकी सिफारिश पर किया गया? भंडारी कमेटी की सिफारिश पर ढोल को उत्तराखंड का राजकीय वाद्य यंत्र घोषित किया गया। उत्तराखंड में ढोल सागर के एकमात्र ज्ञाता कौन है? ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ढोल से ही संबंधित है, तो यहीं पर इसको याद कर लेंगे। ठीक है, उत्तराखंड में ढोल सागर के एकमात्र ज्ञाता हैं उत्तम दास। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा द्वितीय राजभाषा। उत्तराखंड की प्रथम राजभाषा आप जानते हैं हिंदी है। दूसरी राजभाषा कौन है? यह है संस्कृत। कब से है? 2010 से। उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा संस्कृत है, 2010 से यह उत्तराखंड की राजभाषा है, इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा संपूर्ण उत्तराखंड का इतिहास जिसका मास्टर वीडियो हमने यहां पर देखा। उत्तराखंड का पूरा इतिहास आपका यहां पर कवर हुआ। बिल्कुल स्टार्टिंग से हमने इसको शुरू किया था और राज्य गठन के बाद शासन व्यवस्था प्रतीक चिन्हों तक हमने इसको कवर किया। अब आपको उत्तराखंड की हिस्ट्री कहीं और से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, पूरा इतिहास आपका सिंगल वीडियो के साथ कवर हो चुका है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको यहां पर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you friends.